दलो ने तो खुलासा कर दिया था, अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई हैं, कॉंग्रेस गुरेज कर गई थी, तुनमूल कॉंग्रेस भी गुरेज कर गई थी, यहां बात थोड़ी सी उल्जन भरी हो जाती है क्या? यह समाजवादी पार्टी उत्तरपदेश की बात कर रहे हैं, और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का, कि जो लाप पहुचा सकते हैं, सरकार में रह करके, वो चंदा नहीं बोलाया सकता है, और जिस तरह बीजेपी को मिला है, वो चंदा नहीं है बीजेपी का, पर कारवाई कर रहे हैं कि आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ एलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और साथ बजे कि अर्विंद केजरिवाल के हाँ एडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है यह सुप्रीम कोर्ड माने सुप्रीम कोर्ड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सीए लागू खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा उने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था है उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है आप एवी पी न्यूज नहीं देखते हैं लगता है सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बैस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूं और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है एवी पी एवी पी चैनल न बन जाए ABVP ना बन जाए हम आपको रखे आगे वाले हैं हम जनता को आगे रखने वाले हैं हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ते जो और चैनल है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनित क्यों करते हैं हम लोग और डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकॉर्ड मनाने जा रहे हैं जूटे मुकदमों का क्या जो चाहिए उसको मुकदमा लगा दिया जूटे मुकदमे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकदमे लग रहे हैं यहां पर और उत्तपदेश में एक उधान नहीं कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकदमे लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कास्टोडियल डैथ में नंबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरचित अगर कही है तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट वुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके आकड़े कहां हैं दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेट मीट के जिसमें देश के प्रधान मंती जी आये बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारवाई हुए है बटाइस सरकार की कार खाने लग गए और उन कार खाने लगने से इतनों को नौकरी मिले आखर पर, केंडर सरकार हो ये डबल- 엔जिन जो सरकार है, यूपी की सरकार कहती है ब्रश्टाचार के खिलाब हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आंकड़े आते हैं जो बाते आती हैं चैराहुल गांदी हो सोनिया गांदी हो नाशनल हेरल केस में वो जमानत पर हैं तेजस्वी आदव को समन दिये जा रह ही है उसमें आपका भी नाम आ जाता है वो कह रहे हैं यह सब का नंबर लगाने वाले हैं यह ब्रश्टाचारियों का गड़बंदन है यह इंडिया अगर ब्रश्टाचारियों का गड़बंदन है तो जिन पर कभी CBI ED income test से चापे लगते थे बाते जिनतां पार्टी में ज जाच न चल लए हो जिस समय से EDC वे income tax की जाच हुई वो बीजेपी में चले गए वो जाचे खतम हो गई बड़े पतों पर बैठे हुए इसी तरह बंगाल में उधारण है इस तरह यूपी में उधारण है और जो लोग भश्टाचार की बात कर रहे हैं यह तमाम सवाल लीजिए आप और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया पूर्मान चल एकसे उस पर चल करके देख लिए आपको डिफरेंस नजर आ जाएगा और बुंदेल खंड एकस पर जिसका उद्गार्ण परतामन तुजी ने किया आज चल केवल भष्टताचार लें देने कि मुनाफ़ा जादा है कमाने देने लोगों को वह भष्टताचार निए लोगों को पद दे करके खुश करें किया वह भष्टताचार निया आप अगर बीजेपी के साथ है तो आपको सिकुरिटी मिल जाएगी कैटिगरी बदल लाब देना, जरूर से ज़्यादे लाब देना, क्या वो ब्रष्टाचार नहीं है? पर जनता के जहन में बीजेपी पर ब्रष्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है, ये बात मानते हैं आप? जनता जान गई है कि इन से ज़्यादा भेष्टाचार किसी सरकार ने ने किया होगा इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में क्या हो तर पदेश के सब गड़े बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पाँच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नो और कई परिख्चाएं कैंसल कैये परिश्टा चार नहीं है इनके बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे क्या STF ने नहीं पकला उनको और फिर सब चांचे STF कोई क्यों जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ क्या हुआ BJP के सरकार नहीं थी बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया क्या ये भिष्टाचार नहीं है साट लाग बच्चों का आपने भविस्थ अंदकार में डाल दिया ये BJP के लिए भिष्टाचार नहीं है क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं क्या होई कल्प ना कर सकता है कि एक नौजबान ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख कर के जाता है पत्र में कि इन धिग्रियों का क्या होगा अपने माभाप को लिख कर के जाता है कि मैं जला कर कर जा रहा हूं इन धिग्रियों से क्या फाइदा कि मुझे नौकरी नहीं मिल लए इसी तरह फुरुजबाद की एक बेटी जब पैपर कैंसल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने ये भरष्टाचार नहीं है आरच्छन को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर ना देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भरष्टाचार करकर के आरच्छड खा रही है मुख्वंतीजी सदन में कहते है कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्वंतीजी जारी नहीं कर पाए क्या ये बश्टा चार नहीं है बेमानी नहीं है पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है नारेटिव बिल्डिंग में आप कमजोर पड़ते हैं क्या बीजेपी के मुकाबले बीजेपी पर खजाना है खजाना लुटा रहे हैं वो नेरेटिव कैसे क्रेट होगा आप खजाना भर भर करकर गयर पैकेज दे देंगे खजाने की बात आई हम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जैन चौधरी से मैं ने इंटव्यू किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवणनी है पलटने नहीं वाले थे बीजेपी ने पलट दिया उचाल दिया आपकी चवणनी को तो तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे या खिलेश दो पर क्यों मान गए वो कहा साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी, चेह मिल रही थी और चेह में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थी ये बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा अलाइंस हुआ ये बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंक से भी कि आपके पास समीकर्ड क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने सुिकार किया केवल एक सवाल मजफ़नगर का था मैंने उनसे का कि अगर मुजफर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने कहा मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरिंदम मलिक उनसे मिल करके आए और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ? जैनत ऐसे छोड़ कर चले गए राजय सभा भी दी आपने सवाल ये नहीं है इससे बड़ा सवाल ये कि एक लोग सभा नहीं हमने हमने दोका काया दो लोग सभा कोई हमने जिस समय उनके बिधायक आये थे और राजय सभा मांग की थी उन्होंने उस समय उन से मैंने कहा दे कि हमारा साथ देना हूँ उन सभी बिधायकों ने कहा दे कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसमें बहुत साथ दान है हर चीज से स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया, आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा, नहीं बहने रास्ता नहीं दिखाया, कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं, हम रोकते नहीं उने, पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई, अगर आप कोई जीतने वाला प् कर सकता हूं, क्या मैं राजस्वा की डिमांड पूरी कर सकता हूं, क्या मैं मैं एमेस्टी की डिमांड पूरी कर सकता हूं, या खेल कुछ और है, जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है, कि ये सब लोग एक और PDA बनाने चले थे, कॉंग्रस के साथ मिलकर, और प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइंस हो जाए जिससे में शुरुआती दौर में बात हुए थी नितीश कुमार जी से उससे में भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख्य विपक्ष की भूमिका में आए तो उसके नेत्त में इंडिया गरवंदन बनी और वही रास्ता में अपनाया उसी रास्तिवे में चल लाओं नितीश कुमार का आपने जिक्र किया नितीश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामखा की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागडबंदन की और से बातें बहुत सारी हो सकती है लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थे नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीमी रिटायर हो जाएंगे सोच वे बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर की रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रेस की एक कमजोरी रही? एक कमजोरी किसी की नहीं है पर सित्यों के हिसाफ से जो फैसले हो उसमें जो confusion हुआ या जो भी रिंड़े लिए गए वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जन्हें प्रधानमंतरी बना था और बीजेपी की साजिश देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं दरवाजे खुले हैं अब चुनाओ की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गठबंदन पर होली का तेवार ना होता तो nominations हो गए होते अब तो nominations हो रहे हैं तब बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचार धाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो ego clashes हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गठबंदन नहीं बन पाया या जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिखरा है इंडिया गठबंदन बन चुका है दिखरा है और हमें उम्मीद है कि भारती जनता पार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा भारती जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं क्लारिफिकेशन चाहूंगा P for पिछड़ा दीफ और दलित तो है एफ और क्या है ये आदी आबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अल्पसंख्यक भी पिछड़ा दलित अगड़ी भी हो जाते हैं आदी आबादी भी हैं अल्पसंख्यक भी हैं आदिवासी भी हैं और PDA दुखी अगड़े भी हैं इसमें, इसमें कम से कम कोशिस की है, समाजवादी लोगों ने कि PDA के अंबरेला कहता है, सब को जोड़ा जाए, सब का साथ सब का विकास क्या है, कम से कम वो कह रहे हैं नारा दे रहे हैं, लेकिन वो नारे का असर नहीं है, जो काम करना चाहि वो नहीं हो रहा, सब का साथ तो है, लेकिन गैरा बड़ाबरी नहीं खतम होती ही सब के साथ में, ये PDA जो है, वो गैर बड़ाबरी खतम करने का नारा है, जो समाजी नया है, उसका नारा है PDA. अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है क्या आपकी तरफ से, जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में, MY Factor, कि मुस्लिम यादव एक वोट बैंक, एक समी करन, वो आपके लिए भी काम करता है, वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है, अब वो माई ब आप पर चले गए, और बाप भी वही, आपका PDA ही है, बहुजन, आदिवासी और पूर जो हैं, उन लोगों की वो बात कर रहे हैं, आप भी यही कोशिश कर रहे हैं, या इस टू लिटल टू लेट? यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही, जो समाजवादियों नारे कभी 80s में, 90s में दिये, वही नारे हैं आज, लेकिन वही नाम बदल गया, अगर कभी संसुपाने बांदीगाट, वो वाला नारा था तो आज PDA वाला नारा है, तो कोशिश यही है, कि इस अम्ब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए, अपना ग्रुप बड़ आना चाहते हैं, जो हावादिक हिसाब से हक सम्मान मिलना चाहिए, वो नहीं मिल पा रहा है, यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे, बैठे रहे, उन्हें अरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है, उनको नौकरी नहीं दिया रही है, जो नई विवस्ता अरेक्षड की है उससे पिष्डे दलितों का सबसे ज़्यादे हक चीना जा रहा है ये मूल भावना के साथ खिलबार है उसके लिए नारा पीडिये है आज मदर्सों का कैंसिल कर दिया गया एक्ट जो बना था उस एनियम और एक्ट को खतम कर दिया गया ति उनको हको दिनाने का नारा है आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबसे ज़्यादे असुरच्छित माहिला है और जो कुछ विवस्थाएं बनाए थी चाहिए वो डाइल 100 बनाया था या 1090 बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी इसलिए PDA एक बड़ा नारा है जिसके तैदम सबनों को जोड़ने का का आदी आबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंदर मोदी और बीजे पी वहाँ कहीं आगे आप से निकल गई लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे जादा असुरचित महिलाएं अगर कहीं है तो भारती इंता पार्टी की सरकार वे वो आखड़े बताते हैं यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूं और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ किसी महिला के साथ अन्याय नहीं हो रहा हो और जो विवस्था हैं बनाई दी सुरक्षा को ले करके वो सब समाप्त कर दी इनोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दिये हैं कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.3-6 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुजान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया आखिलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल लेविल पर पार्टी है और बहुत सारे मद्दाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है इसलिए नैशनल मुद्दों को ले करके और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हो काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी नैशनल इमेज नहीं बना पाती है हाला कि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलियें वो एक्जेंप्ररी काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गड़वंदन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गड़वंदन में इसलिए समाजवादी पार्टी साथ हाई है अमेठी से रहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं कॉंग्रिस पार्टी क्या फैसला लेगी उसके बारे में मैं चर्चा नहीं कर सकता हूँ आपकी निजी राय तो होगी जो भी कॉंग्रिस पार्टी फैसला लेगी हमारा पूरा केडर और पूरा संग्ठन उसकी मदद करेगा एक उर्जा एक उत्साहा बनता है ना मैं ये फैसला नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रिस किसको लड़ाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी जहां भी जिस वित्यासी को उतारेगी जितनी भी गड़बंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ ख़ड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा फिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखिलेश चुनाव लड़ने चाहिए लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई ए आयम आयम वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखिलेश यादव वहां ग अगर किसी लोकसवा सीट को लेकर के चर्चा उनसे हुई है तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है आजड़ी आजम खान साब वहां से कई बार रहे हैं लोकसवा के सांसाथ उन्होंने जिताया है कई बार बिधायग रहे हैं उनका छेत रहें तो क्या लोकतन में उनकी राय नही तो चुनाव लड़ेंगे जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी क्या राय दी जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं यह मान कर चलूँ आप चुनाव लडने वाले हैं चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव लडने वाले हैं चुनाव लडना चाही है चुनाव लडना चीए उर्जा और उट साहा आपके कारेकरताओं में तभी आएगी कि अख्लेश भहिया आ गए मैदान में मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ और लोकसवा चुनाव लड़ लड़े थे पहली दफ़ा लेकर उसके बाद सदन में गया मैं 19 में मैं लड़ाँ क्योंकि परसिति के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्टीफा देना पड़ा आएगा चुनाव तो फिर लड़ा जाएगा चुनाव तो चुनाव लड़ा जाएगा एक और जो आरोब BJP लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोब में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसेसरी बहस इसलिए BJP करती क्योंकि BJP मुकाबला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहा हूँ हो सकता मैंने आपका न देखा हूँ लेकिन वो चैनल जिसको एक नाप पर तो मैं शुकाय दर्ज कराऊंगा अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मैं आप देखना शुरू करना हूँ लेकिन शर्त ही ही है कि यह A.V.V.P. चैनल न बन जाए हो ही नहीं सकता यह यहाँ पर मैं खुला एलान कर रहा हूँ आप अपनी सीट का नाम बताने को तयार नहीं मैं खुला एलान कर रहा हूँ A.V.P. News A.V.P. News रहेगा आपको रखे आगे रखेगा A.V.V.P. कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना बीजे पी अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं बात P.D.A. की करते हैं और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा उसको लड़ने के लिए फैसला लेगी पाटी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्स का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरुन गांदी को चुनाब लड़ाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चप्षा नहीं ही मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है अगर कोई अच्छा प्रत्यासी मिल जाएगा बीजेपी के लोग हमारे प्रत्यासी पे डाका मार रहे हैं अगर कोई उनके पार्टी का प्रत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं पर एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से बीजेपी ने लोगों को समझाया उनकी नबस टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ ब्रश्ताचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वे पक्षो अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है यह बार ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थे हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो बूत का आखरी दिन का management है आखरी दिन का जो management है रात से लेकर के सुबह तक वाला यह परचार खत्म होने के बास से लेकर के बोट डालने के समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यही कर रहे है मैं नहीं कह सकता हूं सीधा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धनबल है उनके पास वो management है कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिए 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्रचार कैसे करें नेताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जाहाज में नहीं बेज सकते विज्ञापन नहीं दे सकते इश्टहार नहीं लगा सकते ये विद्वाविलाब जो शब्द होता है बहुत अच्छा शब्द नहीं है वो हार की खीज है या ये हकीकत है के बल एकाउंट सीज़ नहीं हो रहे हैं मुख्यमंत्री सीज़ हो रहे हैं आप सोचिए ये हार का डर नहीं है बीजेपी का बीजेपी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो इलेक्शन फेस करते ये हार चुके है इसलिए नेरीटीव बदलने के लिए ये काम किये जा रहे हैं क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है जिन किसानों से इन्हों ने ये कहा कि आपकी आये दोगनी होगी जिन किसानों को कहा कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको आप बताईए क्या है इन्होंने तैयारी की उसके लिए आपने दिल्ली से कहा कि हमने एरिकल्चर इंफरेस्टेक्शर के लिए एक लाख क्रोड रुपे रखें बजट में आप बताईए एक्सप्रेस वे के किनारे या उत्तफदेस में एक भी मंडी बनाई हो इन्होंने बताओ आखर किस जगह किसान जाकर के MSP ले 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 या लावकारी मूल ले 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 जिन्होंने ये कहा कि हम आई दोगनी कर देंगे क्या किसान की आज महंगाई इस महंगाई में आई दोगनी हो गई जब डीजल, पैट्रॉल, जीस्टी और हर किटनासक दवाई से लेकर के जरुत की चीज किसान की महंगी है तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े इसलिए भारती जन्ता पार्टी इस तरह का काम कर रही है इलेक्टोर बॉंड्स में इनकी घंटी बज गई उसका जवाब इनके पास नहीं जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे है ये चलने वाली नहीं इस बार इस बार देश का किसान, देश का मजदूर, देश का नौज़मान इनका घमंड चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसभा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गुन सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है आप मुझसे बेतर जानते इतने साल आपने राजनीती की है जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता देती है बोट कम हुआ बीजेपी का कम उतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था वही मेरा सवाल है बिपक्ष का बोट बढ़ा इसलिए मैंने आप से कहा बीजेपी अपने मैनेजमेंट से जीत रही है मुद्दों से नहीं जीत रही है अगर मुद्दों से जीत रही होती तो बुनियादी मुद्दे आम जनता के मुद्दे से भातिन तबाटी भाग क्यों रही है अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दू 2019 के लोकसबा चुनाव की बात करें तो 6,000 रुपए की किसान कल्यान सम्मान निधी BJP लेकर आई लोगों ने हाथो हाथ लिया और राहुल गांदी ये कहते रह गए जी मेरी एक नियाय योजना भी है 72,000 रुपए दूँगा 6,000 रुपए महीने के दूँगा और 6,000 रुपए साल 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोसा किया बारती जनता पार्टी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई हैं गरीब के उपर, किसान के उपर जो लोग विश्गुरु बनाने की बात कर रहे हैं जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनास दे रहे हैं राशन दे रहे हैं कोई कलपना कर सकता है यह अर्थववस्ता क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है एक फीजदी जन्त संख्या के पास 40.1 एक फीजदी संपत्ती है यह सच्चाई है जो आकड़े दिखने यह जिम्यदारी समाजवादियों की या और निभिपक्ष के लोगों की है कि जन्ता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर के जाये हो जन्ता दुखी बैटी है कॉमन मिनिमम्म प्रोग्राम क्यों नहीं आ रहा तो चुनाब आ गए अधिज़ जोषना हो गई अधिज़ उचना जारी हो गई कॉमन मिनिमम्म प्रोग्राम तो आए गई आएगा समाज़वादी पार्टी का विजन डॉक्यमेंट भी आएगा और विजन डॉक्यमेंट कम से कम यह आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती इनता पार्टी की सरकार ने पंद्रे लाग करोड किसान का वो उध्योग पतियों को कर्ज माफ किया है क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता हमारे विजन डॉक्यमेंट में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों देश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन माउन मिनिमम प्रोग्राम में आखरी सवाल, योगी कह गए 80 में 80, आप कितनी सीट जीतने वाले हैं? 80 हराओ, नौगरी पाओ, 80 हराओ, संकट बचाओ, 80 हराओ, लोक्तंद बचाओ कितना हराओ 80 में से, आप कितने जीतेंगे? एक के अलावा सब हार जाएंगे, एक कौन बच गए? अब कोई हो सकता है, एक हो कोई? अचा, प्रदान मंतरी बचेंगे सिर्फ ये मैं नहीं कितना करता हूँ, एक के अलावा सब हारने वाले हैं एक के अलावा सब हारने वाले हैं, चार जून को देखते हैं, दूद का दूद, पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आपाए, कीमती वक्त निकाला, बहुत-बहुत शुक्रिया, इस सत्र में घोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धन्यवाद। आपकी पार्टी समेथ 10 दलों ने तो खुलासा कर दिया था, अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है Congress गुरेज कर गई थी, तुनमूल Congress भी गुरेज कर गई थी, यहां बात थोड़ी सी उल्जन भरी हो जाती है यह समाजवादी पार्टी उत्तफदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रहे करके वह चंदा नहीं बोला या सकता है और जिस तरह BGP को मिला है वह चंदा नहीं है BGP का BGP किसी के आड में छिप नहीं सकती है यह unektorile bond नहीं है यह BGP का बैंट बज गया है ये इससे छिपना चाहते हैं इसलिए ध्यान अटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं क्या करबना कर तकते हैं आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ एलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्यौरा और साथ बजे अर्विंद केजरिवाल के हाँ इडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्शन बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है या सुप्रीम कोर्ड माने सुप्रीम कोर्ड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सी एलाओ उखड दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा हूँने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जादा है कि जो आकड़े निकल कर का रहे है उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP न्यूज नहीं देखते हैं सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बैस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP, AVP चैनल न बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ? ABVP चैनल न बन जाए हम आपको रखे आगे वाले हैं क्योंकि जो और चैनल है हम जनता को आगे रखने वाले हैं, हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ जो और चैनल है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है, उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया, इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए, जेल जाने का, जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग डरी होता हम और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकार्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकद्मों का क्या जो चाहिए उसको मुकद्मा लगा दिया जूटे मुकद्मे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकद्मे लग रहे हैं यहां पर और उत्तवदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकत में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरच्चित अगर कही हैं तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके अकड़े कहां है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती जी आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं बताएश सरकार के कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया परकेंदर सरकार हो ये डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रस्टाचार के खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आकड़े आते हैं जो बाते आती हैं चैराहूल गांदी ओ, सोनिया गांदी ओ, नाशनल हेरल केस में वो जमानत पर हैं तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं ममताब एनर जी उनके बतीजे को उनके उपर कारवाई हो रही है उसमें आपका भी नाम आ जाता है वो कह रहे हैं, यह सबका नंबर लगाने वाले हैं यह भरष्टाचारियों का गड़बंदन है यह इंडिया अगर भरष्टाचारियों का गड़बंदन है तो जिन पर कभी CBI, ED, Income Tax के चापे लगते थे भारष्टाचा पार्टी में जाते ही उन संस्थाओं का क्या हुआ महराष्ट उठा लीजे आप महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है जो भारष्टाचा पार्टी में है उस पर ED, CBI, Income Tax की पहले जाच न चल लई हो जिस समय से ED, CBI, Income Tax की जाच हुई वो बीजेपी में चले गए वो जाच है खतम हो गई बड़े पदों पर बैठे हो गई इसी तरह बंगाल में उधारण है इस तरह यूपी में उधारण है और जो लोग भिश्टाचार की बात कर रहे है ये तमाम सवाल खड़े हुए है कभी एक्सप्रेस पे जाईए आप आगरा लखनू पे भी चल लीजिए आप और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया पुर्मान चल एक्सप्रेस उस पे चल करके देख लीजिए अगर भर्ष्टाचार शामिल नहीं था अगर क्वालिटी से कंप्रुमाइज नहीं किया था सरकार ने तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर तो केवल भर्ष्टाचार लें देने कि मुनाफ़ा ज़ाद है कमाने देने लोगों को वह भर्ष्टाचार नहीं है लोगों को पद दे करके खुश करने क्या वह भर्ष्टाचार नहीं है आप अगर बीजेपी के साथ हैं तो आपको सिक्यूर्टी मिल जाएगी कैटिगरी बदल जाएगी क्या वह भर्ष्टाचार नहीं है लाब देना, जरूरत से ज़्यादे लाब देना, क्या वो भ्रष्टाचार नहीं है? पर जनता के जहन में BJP पर भ्रष्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है, ये बात मानते हैं आप? जनता जान गई है कि इन से ज़्यादा भेष्टाचार किसी सरकार ने ने किया होगा इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में क्या उत्रपदेश के सब गड़े बंद हो गए एक paper league, दो paper league, तीन paper league चार paper league, पाँच paper league छे paper league, साथ paper league आठ, नो और कई परिख्षाएं cancel क्या ये प्ष्टाचार नहीं है इनके BJP के कारकरता नेता पकड़े गए जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे क्या STF ने नहीं पकड़ा उनको और फिर सब जाचिन है स्टेफ कोई क्यों जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ क्या हूँ बीजेपी की सरकार नहीं थी बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया क्या यह बिश्टाचार नहीं है साथ लाग बच्चों का आपने भविस्थ अंदकार में डाल दिया ये बीजेपी के लिए भिस्टाचार नहीं है क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं क्या उगी कल्प ना कर सकता है कि एक नौजबान ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख करके जाता है पत्र में कि इन धिग्रियों का क्या होगा अपने माभाप को लिख करके जाता है कि मैं जला करके जा रहा हूं इन धिग्रियों से क्या फाइदा कि मुझे नौकरी नहीं मिल लए इसी तरह फुरुजबाद की एक बेटी जब पैपर कैंसल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने ये भरष्टाचार नहीं है आरच्षण को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर्णा देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भरष्टाचार करकर के आरच्षण खा रही है मुख्वंतिजी सदन में कहते है कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्वंतिजी जारी नहीं कर पाए क्या ये बस्ता चार नहीं है बेमानी नहीं है पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है narrative building में आप कमजोर पढ़ते हैं क्या बीजेपी के मुकाबले बीजेपी पे खजाना है खजाना लुटा रहे हैं वो narrative कैसे create होगा आप खजाना भर भर करकर पैकेज दे देंगे खजाने की बात आई हम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जहन चौधरी से मैंने interview किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवणनी है पलटने नहीं वाले थे बीजेपी ने पलट दिया उचाल दिया आपकी चवणनी को तो तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे या खिलेश दो पर क्यों मान गए वो कहा साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी चै मिल रही थी और चै में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थे ये बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा अलाइंस हुआ ये बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंक से भी कि आपके पास समीकर्ण क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने सुईकार किया केवल एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते है तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने कहा मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरिंद मलिक उनसे मिल करके आए और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ जहनत ऐसे छोड़ कर चले गए राज्यसभा भी दिया आपने सवाल ये नहीं है इससे बड़ा सवाल ये कि एक लोगसभा नहीं हमने हमने धोका खाया दो लोगसभा कोई हमने जिस समय उनके बिधायक आये थे और राजसभा मांग की थी उन्होंने उस समय उनसे मैंने का दे कि हमारा साथ देना उन सभी बिधायकों ने कहा था कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसमें बहुत साथ दान है हर चीज से स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा नहीं बहने रास्ता नहीं दिखाया कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उन्हें पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है उस पर विचार किया सकता है एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं ये डिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूँ क्या मैं राजस्तवा की डिमांड पूरी कर सकता हूँ क्या मैं MLC की डिमांड पूरी कर सकता हूँ या खेल कुछ और है जिस पर ज़्यादा चर्चा नहीं हुई है कि ये सब लोग एक और PDA बनाने चले थे Congress के साथ मिलकर और अखिलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे ये कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाओ नहीं रखा मैं केब सीधा चल लाओं प्रदेश और देश की लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए जिससे में शुरुआती दोर में बात हुए थी नितीश कुमार जी से नाम पर तयार नहीं है सोनियां गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनेतिक भूल थी विपक्षी महागडबंदन की और से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थी नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर के रिट लेकिन मूल बात यही है कि जिन्हें प्रधानमंतरी बना था और बीजेपी की साज़िस देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं दर्वाजे खुले हैं अब चुनाओ की तारीक आ गही है अब क्या बहस करें गठवंदन पर होली के तिवार ना होता तो नॉमिनेशन हो गया होते हैं अब तो नॉमिनेाशन हो रहे हैं तो बहुत देर हो चूपी यह यह आपसी जो विचारधाराओं के मतभेद को तो छोड़िये, जो इगो क्लाशेस हैं, उसकी वज़े से इंडिया मुकम्मल गटबंदन नहीं बन पाया, या जो आप कह रहे थे, ED, CBI, IT, इनको जो छोड़ रखा है, उसका दबाव काम आता दिख रहा है। भारती जनता पाधी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी। आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं, इसमें मैं एक क्लारिफिकेशन चाहूंगा, P for पिछड़ा, D for दलित तो है, A for क्या है ये, आधी आबादी भी हो जाता है, अगड़ा भी हो जाता है, अल्पसंख्यक भी। अगड़ी भी हो जाते हैं, आधी अबादी भी है, अल्पसंख्यक भी है, आदिवासी भी है, और पीड़ी दुखी अगड़ी भी हैं इसमें, इसमें कम से कम कोशिस की है, समाजवादी लोगों ने, कि PDA के अंब्रेला कहता है, सब को जोड़ा जाए, सब का साथ सब का वि हो रहा, सब का साथ तो है, लेकिन गैरा बराबरी नहीं खतम होती सब के साथ में, ये PDA जो है, वो गैर बराबरी खतम करने का नारा है, जो समाजी नया है, उसका नारा है PDA, अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है किया आपकी तरफ से, जो भी भी कर रहे हैं बिहार में, MY Factor की बही मुस्लिम यादव एक वोट बैंक, एक समी करन, वो आपके लिए भी काम करता है, वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है, वो माई बाप पर चले गए, और बाप भी वही है, आपका PDA यह है, बहुजन, आदिवासी और पूर जो है उन लोगों की वो बात कर रहे हैं, आप भी यही कोशिश कर रहे हैं, या इस टू लिटल टू लेट? यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही, जो समाजवादियों नारे कभी 80s में, 90s में दिये, वही नारे हैं आज, लेकिन वही नाम बदल गया, अगर कभी संसुपा ने बांदीगाट, वो वाला नारा थे, तो आज PDA वाला नारा है, तो कोशिश यही है, कि इस अंब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए, अपना ग्रूप बड़ा किया जाए, लोगों को जोड़ा जाए, तभी BJP का मुकाबला हो सकता है, और सबसे ज़्याद में नहीं दिया जा रहा है, उनको नौकरी नहीं दिया रही है, जो नई विवस्ता अरेक्षड की है, उससे पिष्डे दलितों का सबसे ज़्यादे हक चीना जा रहा है, ये मूल भाबना के साथ खिलबार है, उसके लिए नारा PDA है, आज मदरसों का कैंसल कर दिया गया है, एक्ट जो बना था, उस नियम और एक्ट को खतम कर दिया गया, ति ये उनको हाक दिनाने का नारा है, आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है, आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है, क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्याद है, असर अच्छित माहिला हैं, और जो कुछ विवस्था हैं बनाया थी, जाए वो डाइल हंड्रेड बनाया था, या वन जिरो नाइन जिरो बनाया था, वो सब विवस्था खतम कर दिया, इसलिए पीडिये एक बड़ा नारा है, जिसके तैदम सबनों को जोड़ने का काम क कि वहाँ कहीं आगे आप से निकल गई है, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे जादा असुरचित महला हैं अगर कहीं हैं, तो भारते जिम्ता पार्टी की सरकार वे वो आखड़े बताते हैं, यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूं, और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ, किसी महला के साथ अन्यायना हो रहा हो, और जो विवस्ता हैं बनाई दी सुरक्षा को ले करके, वो सब समाप्त कर दी इनोंने, आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दिये हैं, वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.3-6 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी, कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है, या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें, अगले एक ही बात कर लें, मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाये, या उनका रुझान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा, तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मज जबूरी हो गया अखिलेश या दब के लिए, और कॉंग्रेस पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हो, काम अच्छा हो, लेकिन उसके बावज़ूद भी नाशनल इमेज नहीं बना पाती है, हाला कि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलियें, वो एक्जम्प्रेरी काम रहे देश के लिए भी, और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो, इसलिए एक गडवन्दन बड़ा बनना चाहिए, और उस बड़े गडवन्दन में इसलिए समाजवादी पार्टी साथ आई है, अमेठी से राहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए, उस पर जाएक उतसाहा बनता है, ना? ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए, और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए, तो लड़ेंगे? अखिलेश यादव, लड़ने चाहिए, लोगसबा चुनाव लड़ेंगे? ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा, आजम खान से आप जाकर मिलें, गंटे आपकी मुलाकात हुई, ए आएम आएम वाले आरोप लगा रहे हैं, या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है, अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखिलेश यादव वहां गए? देखिए, आधिने आजम खान साब के साथ पूरी पार्टी है, हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ हैं, अगर किसी लोगसभा सीट को ले करके चर्चा उनसे हुई है, तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है? आधिने आजम खान साब वहां से कई बार रहे हैं उनका छेत रहे हैं, तो क्या लोगतत में हम उनकी राय नहीं लेंगे? तो चुनाव लड़ेंगे? नहीं, जो वो राय देंगे, उस पर पार्टी बिचार करेगी. क्या राय दी? जो राय दी, वो हमारे उनके बीच की है. तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ आप चुनाव लड चुनाव लड़ा जाएगा. तो चुनाव लड़ा जाएगा. एक और जो आरोब बीजेपी लगतार आप पर लगाती, वो परिवारवाद का. और उस आरोप में, उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं, पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिकत समय करन पीडिये वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन मे तो किया है. लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं, सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों? यह अननेसेसरी बहस इसलिए बीजेपी करती, क्योंकि बीजेपी मुकाबला नहीं कर सकती. मैंने देखा, मैं कई चैनल देख रहा हूँ, हो सकता मैंने आपका न देखा हूँ, लेकिन वो चैनल जिसको एक नाफिगा जाता हूँ, अगर आप नहीं देख रहे हैं तो. मैं शर्त यह ही है, कि यह A-V-V-P चैनल न बन जाएं. हो ही नहीं सकता. यह यहां पर मैं खुला एलान कर रहा हूँ, आप अपनी सीट का नाम बताने को तैयार नहीं, मैं खुला एलान कर रहा हूँ, A-B-P न्यूज, A-B-P न्यूज रहेगा, आपको रखे आगे रखेगा, A- बैठे थे, दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया. तो इसी में ही तो वो कहती है न, B-J-P, अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं, बात PDA की करते हैं. हाँ, जो बात मैं कहना चाहता था, कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ, नजाने क्या क्या आरोब लगाते थे, वही लोग सुझाव दे रहें कि आप क्या कर रहें हैं, और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा, उसको लगने के लिए फैसला लेगी पार्टी, और ये जनता के बीच में जाने का है, संगर्स का है, फ सुनाब लडाएंगे या समर्थन देंगे, अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है, आपको जानकारी नहीं है, मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है, पर वरुन गानली के लिए दर्वाजे खुले हैं, दर्वाजे नहीं, सॉफ्ट कॉर्णर तो रहेगा पार्टी का अगर कोई अच्छा प्रत्यासी मिल जाएगा बीजेपी के लोग हमारे प्रत्यासी पर डाका मार रहे हैं अगर कोई उनके पार्टी का प्रत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम विचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं पर एक चीज किया आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से बीजेपी ने लोगों को समझाया उनकी नबस टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ ब्रश्ताचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वे पक्षो अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है यह बार ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थे हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो बूत का आखरी दिन का management है आखरी दिन का जो management है रात से लेकर के सुबह तक वाला यह परचार खत्म होने के बास से लेकर के बोट डालने के समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यही कर रहे है मैं नहीं कह सकता हूं सीधा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धनबल है उनके पास वो management है Congress हारोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्रचार कैसे करें निताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जाहाज में नहीं बेज सकते विज्ञापन नहीं दे सकते इश्टहार नहीं लगा सकते ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है बहुत अच्छा शब्द नहीं है वो हार की खीज है या ये हकीकत है के बले account seize नहीं हो रहे है मुख्यमंत्री सीज हो रहे है आप सोचिए ये हार का डर नहीं है बीजेपी का बीजेपी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो election face करते ये हार चुके हैं इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम कहे जा रहे है क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है जिन किसानों से इन्होंने ये कहा कि आपकी आय दोगनी होगी जिन किसानों को कहा कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको आप बताईए क्या इन्होंने त्यारी की उसके लिए आपने दिल्ली से कहा कि हमने agriculture infrastructure के लिए एक लाग करोड रुपए रखें बजट में आप बताईए एक्सप्रेस वे के किनारे या उत्तफदेश में एक भी मंडी बनाई हो उन्होंने बताओ आखर किस जगह किसान जा करके MSP ले ले या लावकारी मूल ले ले जिन्होंने ये कहा कि हम आए दोगनी कर देंगे क्या किसान की आज महंगाई इस महंगाई में आए दोगनी हो गई जब डीजल, पैट्रॉल, जीस्टी और हर कीड़नासक दबाई से ले करके जरुत की चीज किसान की महंगी है तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े इसलिए भारती जन्ता पार्टी इस तरह का काम कर रही है इलेक्टोर बोंड्स में इनकी घंटी बज गई उसका जवाब इनके पास नहीं जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे हैं ये चलने वाली नहीं है इस बार इस बार देश का किसान देश का मजदूर देश का नौजवान इनका घंट चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसभा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गुन सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है आप मुझे से बेतर जानते हैं इतने साल आपने राजनीती की है जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा BJP पर ही क्यों जता देती है बोट कम हुआ BJP का कम उतना नहीं हुआ जितना होना चीए था वही मेरा सवाल है बिपक्ष का बोट बढ़ा इसलिए मैंने आप से कहा BJP अपने मैनेजमेंट से जीत रही है मुद्दों से नहीं जीत रही है अगर मुद्दों से जीत रही होती तो बुनियादी मुद्दे आम जनता के मुद्दे से भाधिन तबाड़ी भाग क्यों रही है जी मेरी एक नियाए योजना भी है 72,000 रुपए दूंगा 6,000 रुपए महीने के दूंगा और 6,000 रुपए साल 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोस्वा किया बारति जनता पाटी पर लेकिं इधर जो परेशानी आई है गरीब के उपर, किसान के उपर जो लोग विश्गुरू बनाने की बात कर रहे है जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनास दे रहे हैं राशन दे रहे हैं कोई कलपना कर सकता है यह अर्थवस्ता क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है एक फीज़्दी जन्त संख्या के पास 40.1 फीज़्दी संपत्ती है यह सच्चाई है जो आकड़े दिखने यह जिम्यदारी समाजवादियों की या और निभिपक्ष के लोगों की है कि जन्ता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर के जाए हूं जन्ता दुखी ही बैटी है कॉमन मिनिमम प्रोग्राम क्यों नहीं आ रहा है तो चुनाव आ गए अधी घोषना हो गई अधी सूचना जारी हो गई कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तो आए गई आएगा समाजवादी पार्टी का विजन डॉकुमेंट भी आएगा और विजन डॉकुमेंट कम से कम यह आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती जिन्ता पार्टी की सरकार ने पंत्रे लाग करोड किसान का उध्योग पतियों का कर्ज माफ किया है क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों देश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन माओन मिनिमम प्रोग्राम में आखरी सवाल योगी कह गए असी में असी आप कितनी सीट जीतने वाले हैं असी हराओ नौगरी पाओ असी हराओ संकट बचाओ असी हराओ लोगथंद बचाओ कितना हरा हो असी में से, आप कितने जीतेंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे, एक कौन बच गए अब कोई हो सकता, एक हो कोई अच्छा, प्रदान मंतरी बचेंगे सिर्फ ये मैं नहीं करता हूँ, एक के अलावा सब हारने वाले हैं, चार जून को देखते हैं, दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा, अखलेश आप आए, कीमती वक्त निकाला, बहुत बहुत शुक्रिया, इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते र हैं, आपकी पार्टी समेट दस दलों ने तो खुलासा कर दिया था, अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई हैं, कॉंग्रस गुरेज कर गई थी, तुनमूल कॉंग्रस भी गुरेज कर गई थी, यहां बात थोड़ी सी उल्जन बरी हो जाती है क्या, ये समाजवादी सुआनि वही तो मैंने का, कि जो लाप पहुचा सकते हैं, सरकार मेरे करके, वो चंदा नहीं बोलाया सकता है, और जिस तरह BJP को मिला है, वो चंदानी है BJP का, BJP किसी की आार में चिप नहीं सकती है, ये लेक्टर बोंड नहीं है, ये बीजवाद बजगिया है, ये इस से आते हैं इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं कि आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ इलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्यौरा और साथ बजे अर्विंद केजरिवाल के यहां एडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है यह सुप्रीम कोड माने सुप्रीम कोड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सी ए लागु खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा हुने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर तो बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP News नहीं देखते हैं लगता है सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP चैनल न बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ ABVP अच्छा ABVP न बन जाए हम आपको रखे आगे वाले हैं क्योंकि जो और चैनल है हम जनता को आगे रखने वाले हैं हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ते जो और चैनल हैं जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर भेस नहीं कर रहे है और जब से क्रेडिबिल्टी चैनलों की खतम हुई है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकार्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकत्मों का क्या जो चाहिए उसको मुकत्मा लगा दिया जूटे मुकत्मे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकत्मे लग रहे हैं यहां पर और उत्तवदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकत में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरच्चितगर कही है तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके आकड़े कहा है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती जी आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं बताएश सरकार के कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रुजगार मिल गया पर केंदर सरकार हो ये डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रश्टाचार के खिलाब हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आखड़े आते हैं जो बाते आती हैं चैराहुल गांदी और सोनिया गांदी और नाशनल हरल केस में वो जमानत पर हैं तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं ममताब एनर जी उनके बतीजे को उनके उपर कारवाई हो रही है उसमें आपका भी नाम आ जाता है वो कह रहे हैं यह सबका नंबर लगाने वाले हैं यह भरष्टाचारियों का गटबंदन है यह इंडिया अगर भरष्टाचारियों का गटबंदन है तो जिन पर कभी महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है जो भरष्टाचारियों पर भरष्टाचारियों की पहले जाचना चल लए हो जिस समय से एडि सीवे इंकम टेक्स की जाच हुई वो बीजेपी में चले गए वो जाचे खतम हो गई बड़े पदों पर बैठे हुए इसी तरह बंगाल में उधारण है इस तरह यूपी में उधारण है और जो लोग भरष्टाचार की बात कर रहे है ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं कभी एक्सप्रेस पे जाईए आप आगर लखनू पे भी चल लीजी आप और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया पुर्वांचल एक्सप्रेस उस पे चल करके देख लीजी आपको डिफरेंस नजर आ जाएगा और बनेल खन एक्सप्रेस जिसका उद्गार ने पुर्दामन दीजी ने किया आज भी काम चल ला है उस पर अगर भरस्टाचार शामिल नहीं था अगर क्वालिटी से कंप्रमोईज नहीं किया था सरकार ने तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर तो केवल भरस्टाचार लेंडेने क्या मुनाफ़ा जाद है कमाने देने लोगं को वो भास्टाचार नहीं है लोगं को पद दे करके खुछ करने था वह भास्टाचार नहीं है आप अगर बीजेपी के साथ हैं तो आपको सिक्रुरिटी मिल जाएगी category बिदे जाएगे, क्या वो भेष्टाचार नहीं है? लाब देना, जरूर से ज़्यादे लाब देना, क्या वो भेष्टाचार नहीं है? पर जनता के जहन में BJP पर भेष्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है, ये बात मानते हैं आप? जनता जान गई है, कि इन से ज़्यादा, भेष्टाचार किसी सरकार नहीं किया होगा, इसका जवाब सरकार के पास क्या है? कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में, क्या उत्तरपदेश के सब गड़े बंद हो गए? एक पेपर लीक, दो पेपर लीक, तीन पेपर लीक, चार पेपर लीक, पाँच पेपर लीक, छे पेपर लीक, साथ पेपर लीक, आठ, नो, और कई परिच्छाएं कैंसल, क्या ये बिश्टाचार नहीं है, इनके BJP के कारकरता नेता पकड़े गए, जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे, क्या STF ने नहीं पकड़ा उनको, और फिर सब चांचे STF कोई क्यों, जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ, क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी, बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया, और पेपर देते समें क्या बसूला नहीं गया, क्या ये बिश्टाचार नहीं है, साथ लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदकार में डाल दिया, ये बीजेपी के लिए बिश्टाचार नहीं है, क्या इन नौकरी के जाता कि मैं जला करके जा रहा हूं इन दिग्रियों से क्या फाइदा कि मुझे नौकरी नी मिल रही इसी तरह फुरुजबाद के एक बेटी जब पैपर कैंसल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने यह भरस्टाचार नहीं है आरच्छन को लेकर के 69,000 यहां बैठे रहे धर्णा देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भरस्टाचार करकर के आरच्छर खा रही है मुख्यवंतिजी सदन में कहते हैं कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्यवंतिजी जारी नहीं कर पाए कि यह बश्टा चार नहीं है बहिमानी पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है नारेटव बिल्दिंग में आप कमजोर पड़ते हैं क्या बीजेपी के मुकाबले बीजेपी पर खाजाना है कि खाजाना लुटा रहे हैं वो नेरेटिव कैसे क् खाजाना भर भर करकर गर पैकेज देंगे खाजाने की बात आई हम चवनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जहन चौधरी से मैं ने इंटिव्यू किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवनी है पलटने नहीं वाल यह बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा अलाइंस हुआ यह बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंग से भी कि आपके पास समीकंड क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो करिवार को लगनाना चाहते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने का मैं बात करना चाहता हूं से वो खुद हरेंदर मलिक उनसे मिल करके आए और अपनी बाचीत की और उसक बड़ा सवाल ये कि एक लोगसवा नहीं हमने दोका खाया, दो लोगसवा कोई हमने, जिस समय उनके बिधायक आये थे और रायसवा मांग की थी उन्होंने, उस समय उनसे मैंने का दे कि हमारा साथ देना, उन सभी बिधायकों ने का दे कि हम आपका साथ देंगे, लेकिन वो स साथ लिया है समाजवादी उन्हें, उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है, लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए, इसमें बहुत साथ दहान है हर चीज से, हर प्रसाद मौरिया को महासचिव बनाया, आखिरकार बाहर का रास्ता दि खाया कि कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उने हैं पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है उस पर विचार किया सकता है एक सीट पर आप थीन सीटें मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं यह डिमांड म पूरी कर सकता हूं क्या मैं MLC की डिमांड पूरी कर सकता हूं यह खेल कुछ और है जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है कि यह सब लोग एक और PDA बनाने चले थे कॉंग्रेस के साथ मिलकर और अखिलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा द आते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइंस हो जाए जिससे में शुरुआती दोर में बात हुए थी नितिश कुमार जी से उससे में भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख विपक्ष की भूमिका में आये तो उसके नेत्रत में इंडिया कि ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितिश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागटबंदन की और से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उ इसमें कॉंग्रस की एक कमजोरी रही कमजोरी किसी की नहीं है पर स्थितियों के साफ से जो फैसलियों उसमें जो कंफ्यूजन हुआ या जो भी रेंड़े लिया गया वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जन्हें प्रधानमंत्री बना था और बीजेपी की सा है गठबंदन पर होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन हो गए होते अब तो नॉमिनेशन हो रहे हैं तो बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचार धाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो इगो क्लाशिस हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गठबंदन नही परदार दिखरा दिखरा आ है इंडिया कठबंदन बन चुका है दिखरा है और हमें उम्मीद है कि भारधी जंता पारटी इस बार हारेगी और जैसे पहले कहा भारधी जंता पारटी का घमर्ढ का घ़ड़ा इस बार जंता फोर देगी आप PDA का फ nominees लेकर चले हैं इस इसमें मैं एक लारिफिकेशन चाहूंगा पीफ और पिछडा दीफ और दलित तो है ए फ और क्या है ये आधी आबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अलपसंक्यक भी निए इस पिछडा दलित अगड़े भी हो जाते हैं आधी अबादी भी है अलपसंक्यक भी है और PDA दुखी अगड़े भी है इसमें इसमें कम से कम कोशिश की है समाजवादी लोगों ने कि PDA के अंब्रेला केता है सबको जोड़ा जाए सबका साथ सबका विकास क्या है कम से कम वो कह रहे हैं नारा दे रहे हैं लेकिन वो नारे का असर नहीं है जो काम करना चाहिए नार परी खतम करने का नारा है जो समाजवादी निया है उसका नारा है PDA अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है क्या आपकी तरफ से जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में MY Factor की बई मुस्लिम यादव एक वोट बैंक एक समी करन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही है आपका PDA यह है बहुजन आदिवासी और पूर जो हैं उन लोगों की वो बात कर रहे हैं आप यही कोशिश कर रहे हैं या इस टू लिटल टू लेट यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही जो समाजवादियों ने नारे कभी 80s में 90s में दिये वही नारे आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदी घाट वो वाला नारा था तो आज PDA वाल लोगों को शामिल किया जाए अपना गुरूब बड़ा किया जाए लोगों को जोड़ा जाए तभी बीजेपी का मुकाबला सो सकता है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और एन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे अड़नानी कराना चाहते हैं जो हाबादी के हिसाब से ह अलितों का सबसे ज़्यादे हक चीना जा रहा है ये मूल भाबना के साथ खिलबार है उसके लिए नारा पीडिये है आज मदर्सों को कैंसिल कर दिया गया है एक्ट जो बना था उस नियम और एक्ट को खतम कर दिया गया ति उनको हक दिनाने का नारा है आदिवासियों के सा भेदवावरा उनके लिए नारा है आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्याद है असरच्छित महिला है और जो कुछ विवस्ता है बनाया थी चाहे वो डायल हंड्रेड बनाया था या वन जिरो नाइन जिरो बनाया था वो सब विवस्ता खतम कर दी इसलिए पीडिय एक बड़ा नारा है जिसके तेधम समनों को जोड़ने का आदी आदी अबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आक हिंद्र मोधी और बीजेपी वहाँ कहीं आगे आप से निकल गई है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे जादा असुरचित महला अगर कहीं है तो भारती इंता पार्टी की सरकार वे वो आखड़े बताते हैं यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूं और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ किसी महला के साथ अन्यायना हो रहा हो और जो विवस्ता हैं बनाई दी सुरक्षा को ले करके वो सब समात कर दी नहीं आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी हैं वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.36 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट ग लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुजान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया अखिलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल इविल पर पार्टी है और बहुत सारे मददाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है इसलिए नैशनल मुद्दों को ले करके और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हों काम अच्छा हो लेकि हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गडवंदन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गडवंदन में इसलिए समाज़ादी पार्टी साथ आई है अमेठी से राहूल गांदी को चमाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं कॉंग्रिस पार्टी क्या फैसला लेगी उसके बारे में चर्चा नहीं कर सकता आपकी निजी रायत होगी जो भी कॉंग्रिस पार्टी फैसला लेगी हमारा पूरा कैड़र और पूरा संगठन उसकी मदद करेगा एक उरजा एक उच्साहा बनता है ना मैं ये फैसला नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रिस किसको लडाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि कॉंग्रिस पार्टी जहां भी जिस पृत्यासी को उतारेगी जितनी भी गटबंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा पिर चोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखलेश यादव लड़ने चाहिए लोग सभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई ए आए मायम वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पका करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखलेश यादव वहां गई देखिए आजम खान साहब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ हैं अगर किसी लोगषभा सीट को लेकर के चर्चा उनका शेत हुई है तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है ऐजनी आजम खान साहब वहां से कई बार रहे हैं लोगषभा के साथ उननोंने जिताय हैं कई बार बिधायक रहे हैं उनका छेत रहे तो क्या लोकतन में उनकी राए नह तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ आप चुनाव लड़ने वाले है चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे और चुनाव लड़ना चीए मैंने इसलिए पहले का चुनाव लड़ना चीए मैंने इसलिए पहले का दो हजार में लड़े थे पहली दफार, लेक उसके बाद सदन में गया मैं, उननिस में मैं लड़ा, क्योंकि परसिति के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्तीफा देना पड़ा, आएगा चुनाओ तो फिर लड़ा जाएगा चुनाओ, तो चुनाओ लड़ा जाएगा, एक और जो आरोप बीजेपी लगतार आप पर लगाती, वो परिवारवाद का, और उस आरोप में, उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं, पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ, कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उमीदवा हैं, सारे यादव उमीदवार मुलायम सिंग परिवार के ही क्यों? यह अननेसेसरी बहस इसलिए बीजेपी करती, क्योंकि बीजेपी मुकाबला नहीं कर सकती, मैंने देखा, मैं कई चैनल देख रहा हूँ, हो सकता मैंने आपका न देखा हूँ, लेकिन वो चैनल, जिसको इस बात पर तो मैं शुकायत दर्ज कर रहा हूँ, अगर आप नहीं देख रहे हैं तो, मैं आप देखना शुरू कर रहा हूँ, लेकिन शर्त यह ही है, कि ये ए वी वी पी चैनल न बन जाए, हो ही नहीं सकता, यह यहाँ पर मैं खुला एलान कर रहा हूँ, आप अपनी लोग सब को आगे नहीं देख सकते हैं, किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे, दूसे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया, तो इसी में ही तो वो कहती है ना, बीजे पी, अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं, बात पी डिये की करते ह जो बात मैं कहना चाहता था, कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ न जाने क्या क्या आरोप लगाते थे, वही लोग सुझाव दे रहे हैं कि आप क्या कर रहे हैं, और जहां जीतने वाली सीट पे जो भी प्रत्यासी जीतेगा, उसको लगने के लिए फैसला लेग इसी को नाम दे दिया और वो चीट करके चला गया, वरुन गांदी कुछ नाम लड़ाएंगे या समर्थन देंगे, अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है, आपको जानकारी नहीं है, मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है, पर वरुन गांदी अगर कोई उनके पार्टी का प्रतासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं पर एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से BJP ने लोगों को समझाया उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ ब्रश्टाचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मुदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वे पक्षकूँ अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है यह बार ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थे हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो बूट का आखरी दिन का management है आखरी दिन का जो management है रात से लेकर के सुबह तक वाला यह परचार खतम होने के बास से लेकर के बोट डालने कि समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं मैं नहीं कह सकता हूं सीधा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धन्द बल है उनके पास वो management है Congress हारोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्रचार कैसे करें नेताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जहाज में नहीं बेज सकते विग्यापन नहीं दे सकते इश्तहार नहीं लगा सकते ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है बहुत अच्छा शब्द नहीं है वो हार की खीज है या ये हकीकत है केबल एकाउंट सीज नहीं हो रहे हैं मुख्यमंत्री सीज हो रहे हैं आप सोचिए ये हार का डर नहीं है बीजेपी का बीजेपी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो इलेक्शन फेस करते हैं ये हार चुके हैं इसलिए नेरिटिव बदलने के लिए ये काम किये जा रहे क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है जिन किसानों से इन्होंने ये कहा कि आपकी आय दोगनी होगी जिन किसानों को कहा कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको आप बताईए क्या है इन्होंने तयारी की उसके लिए आपने दिल्ली से कहा कि हमने एरिकल्चर इंफरेस्टेक्शर के लिए एक लाग क्रोड रुपे रखें बजट में आप बताईए एक्सप्रेस वे के किनारे या उत्तफदेस में एक भी मंडी बनाई हो इन्होंने बताओ आखर किस जगह किसान जाकर के MSP ले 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 या लाबकारी मूले ले ले जिन्होंने ये कहा कि हम आए दोगनी कर देंगे क्या किसान की आज महंगाई इस महंगाई में आए दोगनी हो गई जब डीजल, पेट्रॉल, जीस्टी और हर कीटनासक दवाई से लेकर के जरुत की चीज किसान की महंगी है तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े इसलिए भारती जन्ता पार्टी इस तरह का काम कर रही है इस बार देश का किसान, देश का मजदूर, देश का नौजवान इनका घमंड चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसवा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गुन सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है, आप मुझसे बेतर जानते इतने साल आपने राजनीती की है जनता गाली दे कर भी, गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता देती है बोट कम हुआ बीजेपी का कम उतना नहीं हुआ जितना होना चीए था वही मेरा सवाल है बिपक्ष का बोट बढ़ा, इसलिए मैंने आप से कहा बीजेपी अपने मैनेजमेंट से जीत रही है मुद्दों से नहीं जीत रही है अगर मुद्दों से जीत रही होती है तो बुनियादी मुद्दे आम जनता के मुद्दे से भादिन तबाड़ी भाग क्यों रही है बागती भादिन तबाड़ी उसी में अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दूँ 2019 के लोकसभा चुनाव की बात करें तो 6000 रुपए की किसान कल्यान सम्मान निधी बीजेपी लेकर आई लोगों ने हाथो हाथ लिया और राहुल गांदी ये कहते रह गए जी मेरी एक नियाए योजना भी है 72 रुपए दूँगा 6000 रुपए महीने के दूँगा और 6000 रुपए साल 500 रुपए महीने वाली योजना को हाथो हाथ ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोस्वा किया भारती जनता पार्टी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई है गरीब के उपर किसान के उपर जो लोग विश्गुरु बनाने की बात कर रहे है जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनास दे रहे हैं राशन दे रहे हैं खिला पिला रहे हैं कोई कलपना कर सकता है यह अर्थववस्था क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है लेकि दूसरे लोग लापार है यह सच्चाई है जो आकड़े दिखने यह जिम्यदारी समाजवादियों की या और निभिपक्ष के लोगों की है कि जनता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर के जाए हो जनता दुखी ही बैटी है कॉमन मिनिमम प्रोग्राम क्यो नहीं आ रहा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती जनता पाड़ी की सरकार ने 15 लाग करोड किसान का उद्योग पतियों का कर्ज माफ किया है क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों और देश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन वाउन मिनिमम प्रोग्राम में आखरी सवाल योगी कह गए असी में असी आप कितनी सीट जीतने वाले हैं? असी हराओ, नौगरी पाओ असी हराओ, संकट बचाओ असी हराओ, लोग थंद बचाओ कितना हराओ असी में से, आप कितने जीतेंगे? एक के अलावा सब हार जाएंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक कौन बच गए? अब कोई हो सकता, एक हो कोई अच्छा, प्रदान मंत्री बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद, पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आ पाए, कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमसकार मुस्कुराते रही है हैं आपकी पार्टी समय दस दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई हैं कॉंग्रस गुरेज कर गई थी तो नमूल वह चंदा नहीं बोलाये क्या हैं और जिस तरह बीजेपी को मिलाये वह चंदा नहीं नहीं है बीजेपी किसी के आर में चिपना playful लेक्टोल बॉल्ड नहीं है यह बीजेपी का बेंड्श गिया है विए इससे झ zitten करना चाहते हैं इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं कि आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ इलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और साथ बजे अर्विंद केजरिवाल के यहां ईडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल मांड की जैसे ही सूशना जारी होती है यह सुप्रीम कोर्ड माने सुप्रीम कोर्ड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सी ए लागु खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा उने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान यटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकने निकल करका रहे हैं उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पे तो बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP News नहीं देखते हैं, लगता है, सीधा सवाल नहीं देखते हैं, यही बैस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ, और मुझे उम्मीद है, और मुझे भरोसा है, ABP, AVP चैनल न बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ? ABVP चैनल न बन जाए हम आपको रखे आगे वाले हैं, हम जनता को आगे रखने वाले हैं, हम जनता के मुद्धे उनके सरुकारों का पीछा नहीं चोड़ते हैं जिस तरीके से बहस और मुद्धों पर होती है, उन मुद्धों पर बहस नहीं कर रहे हैं और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है, मैंने चैनल देखना बंद कर दिया, इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अर्विंद केजरिवाल जेल गए, जेल जाने का, जेल भेजने का सीजन चल रहा है, मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा? अगर डरी होता तो राजनित क्यों करते हैं हम लोग, डरी होता हम, और डर सी ये बास समझ में आ रही है, क्या सरकार और बीजेपी के लोग, ब्रह्मान रिकॉर्ड मनने जा रहे हैं जूटे मुकदमों का क्या? जो चाहिए उसको मुकदमा लगा दिया, जूटे मुकदमे लगा दिये, लोगों पर जूटे मुकदमे लग रहे हैं यहां पर, और उत्तवदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ, जहां पर जूटे मुकदमे लगा करके लोगों को फसाय गया है, और ए जो लोग दावा करते थे कि इन्वेश्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेश्टमेंट वजब आया है और उस इन्वेश्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके हाकड़े कहा है दो आयोजन हुए investment meet के जिसमें देश के प्रधानमंती ची आए बाद में groundbreaking ceremony हुई वो कारखाने कहां लगे हैं बताए सरकार की कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोज़गार मिल गया परकेंदर सरकार हो यह डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रश्टाचार के खिलाब हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आंकडे आते हैं जो बाते आती हैं चहराहul गांदी हो सोनिया गांदी हो नाशनल हैरल केस में वो जमानत पर हैं तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं ममताव एनरजी उनके बतीजे को उनके उपर कारवाई हो रही है उसमें आपका भी नाम आ जाता है वो कह रहे हैं यह सब का नंबर लगाने वाले हैं यह ब्रश्टाचारियों का गटबंदन है यह इंडिया अगर में कोई नेता ऐसा नहीं है जो भारती जनता पार्टी में है उस पर EDCV income tax की पहले जाच न चल लए हो जिस समय से EDCV income tax की जाच हुई वो बीजेपी में चले गए वो जाचे खतम हो गई बड़े पदों पर बैठे हुए इसी तरह बंगाल में उधारण है इस तरह यूपी कभी एक्सप्रेस पे जाईए आप आगरा लखनू पे भी चल लीजिए आप और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया पुर्मानचल एक्सपे उस पे चल करके देख लीजिए आपको डिफरेंस नजर आ जाएगा और बुनेल तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर तो केवल भष्टाचार लें देने कि मुनाफ़ा जाद है कमाने देने हैं लोगों को वो भष्टाचार नहीं है लोगों को पद दे करके खुश करने क्या वो भष्टाचार नहीं है आप अगर बीजेपी के साथ हैं तो आपको सि पर जनता के जहन में ब्रश्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है ये बात मानते हैं आप जनता जान गई है कि इन से जादा भैस्टाचार किसी सरकार ने ने किया होगा इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में क्या उत्तरफदेश के सब गड़े बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तेन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पांच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ और कई परिख्षाएं कैंसल, कै ये परिश्टा चार नहीं है, इनके प्रदेश में पेपर लीग हुआ, क्या होँआ बीजेपी के सरकार नहीं थी, बैठ करके हजार लोगों को पेपर नहीं दिया गया, और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया, क्या ये भिष्टा चार नहीं है, साट लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदकार में जाल दिया, यह बीजेपी के लिए भिष्टाचार नहीं है, क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं, क्या होगी कल्ब ना कर सकता है कि एक नौजमान, ब्रिजेश पाल ये कहता है, और लिख कर के जाता है पत्र में, कि इन धिग्रियों का क्या होगा, अपने माभाप को लिख कर के जाता है, कि मैं जला कर के जा रहा हूँ, इन धिग्रियों से क्या फाइदा, कि मुझे नौकरी नहीं मिल लई, इसी तरह फुरुजबाद के एक बेटी, जब पैपर कैंसल हो गया, तो उसने आत्मधा कर लिया, जान दे दी उसने, यह भिष्टाचार नहीं है, आरच्षण को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे, धर्णा देते रहे, इतने सालों से, सरकार उनका भष्टाचार करकर के आरच्षण खा रही है, मुख्वंतीजी सदन में कहते हैं, कि जब समाजवादी की सरकार थी, 46 में 56 SDM बन जाते थे, मैंने पूछा वो 46 में 56 सुची कहा है, आज तक मुखंतीजी जारी नहीं कर पाए, क्या यह बस्ता चार नहीं है, बहिमानी नहीं है, पर वो आरोप आज भी आप पर मधा जाता है, नारेटिव बिल्दिंग में आप कमजोर पड़ते हैं, क्या बीजेपी के मुकाबले, बीजेपी पे खाजाना है, खाजाना लुटा रहे हैं वो, नेरेटिव कैसे क्रेट होगा, आप खाजाना भर भर करकर पैकेज दे देंगे, खाजाने की बात आई, हम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में, जैन चौधरी से मैंने इंटिव्यू किया, और मैंने का, साथ सी अपने खड़े करना चाह रहे थे, यह बात गलत है, और मैंने कई बार इस बात में कहा, जो उन्होंने परत्यासी कहा, क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा अलाइन्स हुआ, यह बात मैंने उनके सामने रखी, और दलों से भी, कि आपके पास समीकर्ण क्या है, और आपका प अपने कहा, वो मैंने सुिकार किया, केवल एक सवाल मुझफवर नगर का था, मैंने उनसे कहा, कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं, तो हम उस पर भी बिचार कर लेंगे, पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे, और उन्होंने चोटा है, दो बड़ा है, दुख हुआ, जैन तैसे छोड़ कर चले गए, राज्या सभा भी दिया आपने, सवाल ये नहीं है, इस से बड़ा सवाल ये, कि एक लोग सभा नहीं हमने धोका काया, दो लोग सभा कोई हमने, जिस समय उनके बिधायक आये थे, और राज्या सभ चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया, क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है, जिन-जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें, उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है, लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास द दिखाया, कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं, हम रोकते नहीं उन्हें, पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई, अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है, उस पर विचार किया सकता है, एक सीट पर, आप थीन सीटे मांग रहे हैं, और कुछ भी मांग रहे हैं, जिस पर ज़्यादा चर्चा नहीं हुई है, कि ये सब लोग एक और PDA बनाने चले थे, कॉंग्रेस के साथ मिलकर, और अखिलेश को अकेला चोडने वाले थे, और आपने खेल दिया चर्खा दाओ, मैंने तो सुना, आप होकी के खिलाडी थे, ये कुष्टी के गुर, नेत हो जाए, जिस से में शुरुआती दोर में बात ही थी, नितीश कुमार जी से, उस से में भी यही बात थी, कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख विपक्ष की भूमिका में है, तो उसके नेत्त में इंडिया गडबंदन बनी, और वही रास्ता मैंने अपनाया, उसी रास नहीं है, सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर, राहूल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी, विपक्षी महागडबंदन की और से, बातें बहुत सारी हो सकती है, लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चा नहीं है, पर सित्यों के हिसाफ से जो फैसलियों उसमें जो कन्फ्यूजन हुआ या जो भी ने लिए गया वही मुझे दिखता है, लेकिन मूल बात यही है, कि जन्हें प्रधानमंतरी बना था, और बीजेपी की साजिश देखिए, उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटाइर क लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं, दर्वाजे खुले हैं, अब चुनाओ की तारीक आ गई है, अब क्या बहस करें गटबंदन पर, होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन्स हो गए होते हैं, अब तो नॉमिनेशन्स हो रहे हैं, तब बहुत देर हो चुकी है, यह आपसी जो विचारधाराओं के मतभेद को तो छोड़िये, जो इगो क्लाशेस हैं, उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गटबंदन नहीं बन पाया, या जो आप कह रहे थे, ED, CBI, IT, इनको जो छोड़ रखा है, उसका दबाव काम आता दिख रहा है, इंडिया गटबंदन बन चुका है, दिख रहा है, और हमें उम्मीद है कि भार्धी जनता पार्टी इस बार हारेगी, और जैसा मैंने पहले कहा, भार्धी जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी, आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं, इसमें मैं एक लारिफिकेश चाहूंगा, पीफ और पिछड़ा दीफ और दलित तो है, एफ और क्या है, ये आधी आबादी भी हो जाता है, अगड़ा भी हो जाता है, अल्पसंख्यक भी, पिछड़ा दलित, अगड़े भी हो जाते हैं, आधी आबादी भी है, अल्पसंख्यक भी हैं, आदिवासी भी कम से कम वो कह रहे हैं नारा दे रहे हैं लेकिन वो नारे का असर नहीं है जो काम करना चाहिए नारे के तैद वो नहीं हो रहा सबका साथ तो है लेकिन गैरा बड़ाबरी नहीं खतम होती सबके साथ में ये PDA जो है वो गैर बड़ाबरी खतम करने का नारा है जो समाजिक नया है उसका नारा है PDA या is it too little too late यह कोशिस समाजबादियों के हमेशा रही जो समाजबादियों नारे कभी 80's में 90's में दिये वही नारे आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदी घाट वो वाला नारा था तो आज PDA वाला नारा है तो कोशिस यही है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे अर्णानी कराना चाहते है जो हवादी के हसाफ से हग सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे बैठे रहे उन्हें आरेक्षड में नी दिया जा रहा है उनको नौकरी नी दिया रही है जो नई विवस्ता आरेक्षड की है उस से पिषडे दलितों का सबसे ज़्यादे हग चीना जा रहा है यह मूल भाबना के साथ खिलबार है उसके लिए नारा पीडिये है आज मदरसों का कैंसिल कर दिया गया एक्ट जो बना था उस एनियम और एक्ट को खतम कर दिया गया ति ये उनको हग दिनाने का नारा है आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्याद है असर अच्छित महिला हैं और जो कुछ विवस्था हैं बनाए थी चाहिए वो डाइल 100 बनाया था या 1090 बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी इसलिए पीडिये एक बड़ा नारा है जिसके तेधम सबनों को जोड़ने का काम था है आपने आदिया अबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप यह बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंदर मोदी और बीजे पी वहाँ कहीं आगे आप से निकल गई लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे जादा असुरच्चित महिला अगर कहीं है तो भार्टी जिंता पार्टी की सरकार वे वह आखड़े बताते हैं यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ किसी महिला के साथ अन्याय नहीं हो रहा हूँ और जो विवस्था हैं बनाई दी सुरक्षा को लेकर गए वो सब समाथ कर दी इनोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दिये हैं वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.3-6 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल्मانों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुजान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो Congress के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया आखिलेश यादव के लिए Congress Party क्योंकि National Evil पर Party है और बहुत सारे मद्दाता इस बात पर विचार करते हैं कि National Party कौन है इसलिए National मुद्दों को ले करके और कई बार Regional Party के पास मुद्दे अच्छे हो, काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी National Image नहीं बना पाती है हाला कि समाजवादी Party ने जो जो फैसलियें वो एक्जम्पररी काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव नहो इसलिए एक गड़बंदन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गड़बंदन में इसलिए समाजवादी Party साथ हाई है अमेठी से राहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं Congress Party क्या फैसला लेगी उसके बारे में मैं चर्चा नहीं कर सकता हूँ आपकी निजी राय तो होगी जो भी Congress Party फैसला लेगी हमारा पूरा केडर और पूरा संगठन उसकी मदद करेगा एक उर्जा एक उत्साहा बनता है ना मैं ये फैसला नहीं ले सकता हूँ कि Congress किसको लड़ाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि Congress Party जहां भी जिस वृत्यासी को उतारेगी जितनी भी गड़बंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी Party का समर्थक उनका साथ ख़़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा फिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखिलेश चुनाव लड़ने चाहिए लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पका करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखिलेश याद हो वहाँ गए देखिए आजम खान साहब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ है अगर किसी लोगसभा सीट को लेकर के चर्चा उनसे हुई है तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है आज़णी आजम खान साहब वहाँ से कई बार रहे हैं लोगसभा के साथ उन्होंने जिताया है कई बार बिधायक रहे हैं उनका छेथ रहे हैं तो क्या लोगतत में उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे नहीं जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी क्या राय दी जो राय दी वो हमारे उनके पीच की है तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ आप चुनाव लड़ने वाले है चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे और चुनाव लड़ना चीए मैंने इसलिए पहले कहा चुनाव लड़ना चीए मैंने इसलिए पहले कहा और लोकसवा चुनाव लड़ा जाएगा तो फिर लड़ा जाएगा तो चुनाव लड़ा जाएगा एक और जो आरोप BJP लगतारा आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोप में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसेसरी बहस इसलिए BJP करती क्योंकि BJP मुकाबला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहा हूं हो सकता मैंने आपका न देखा हूं लेकिन वो चैनल अब इस बात पर तो मैं शुकाय दर्ज कराऊंगा अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मैं आप देखना शुरू करना हूं लेकिन शर्त ही ही है कि यह ए वी वी पी चैनल न बन जाए हो ही नहीं सकता यहाँ पर मैं खुला एलान कर रहा हूँ, आप अपनी सीट का नाम बताने को तैयार नहीं, मैं खुला एलान कर रहा हूँ, ABP News, ABP News रहेगा, आपको रखे आगे रखेगा, ABVP कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है, क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते, किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे, दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को उटा दिया, तो इसी में ही तो वो कहती है ना, BJP, अपने पर लगाते थे, वही लोग सुझाव दे रहें कि आप क्या कर रहें ये, और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा, उसको लड़ने के लिए फैसला लेगी पाटी, और ये जनता के बीच में जाने का है, संगर्स का है, फैसला, ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी अब लड़ाएंगे या समर्थन देंगे, अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है, आपको जानकारी नहीं है, मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है, पर वरुन गानली के लिए दर्वाजे खुले हैं, दर्वाजे नहीं, सॉफ्ट कॉर्णर त जैसी आरहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं पर एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से BJP ने लोगों को समझाया उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ ब्रश्ताचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वेपक्ष को अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार ये हमारा नारा है ये बात ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थे हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो पूर जो बूत का आखरी दिन का management है आखरी दिन का जो management है रात से लेकर के सुबह तक वाला ये परचार ख़तम होने के बास से लेकर के बोट डालने कि समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं मैं नहीं कह सकता हूं सीधा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं ये जो last moment management है ये कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धन्द बल है उनके पास वो management है Congress आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्लचार कैसे करें नेताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जहाज में नहीं बेज सकते विग्यापन नहीं दे सकते इश्तहार नहीं लगा सकते ये विद्वा शब नहीं है वो हार की खीज है या ये हकीकत है कि बल एकाउंट सीज नहीं हो रहे हैं मुख्यमंत्री सीज हो रहे हैं आप सोचिए ये हार का डर नहीं है बीजेपी का बीजेपी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो election phase करते ये हार चुके हैं इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम किये जा रहे हैं क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है जिन किसानों से इन्होंने ये कहा कि आपकी आय दोगनी होगी जिन किसानों को कहा कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको आप बताईए क्या है इन्होंने तैय कि उसके लिए आपने दिल्ली से कहा कि हमने एरिकल्चर इंफरस्टेक्शर के लिए एक लाख क्रोड रुपे रखे बजट में आप बताईए एक्सप्रेस वे के किनारे या उत्तफदेश में एक भी मंडी बनाई हो इन्होंने बताओ आखिर किस जगह किसान जाकर के MSP ले ल करके जरुत की चीज किसान की महंगी है तो इन तमाम सबालों का जवाब ना देना पड़े इसलिए भारती जन्ता पार्टी इस तरह का काम कर रही है इलेक्टोर बॉंड्स में इनकी घंटी बज गई उसका जवाब इनके पास नहीं जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे है ये चलने वाली नहीं है इस बार इस बार देश का किसान देश का मजदूर देश का नौजमान इनका घंट चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसभा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गुन सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है आप उनसे बेतर जानते इतने साल आपने राजनीती की है जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता दे बोट कम हूआ बीजेपी का कम उतना नहीं हूए जतना होना चाह down वही मेरा सवाल है बिपक्ष का बोट बढ़ा इसलिए मैंने आप से कहा बीजेपी अपने मेनेजमेंट से जीत रही है मुद्दों से नहीं जीत रही है अगर मुद्दों से जीत रही होती तो बुनियादी मुद्दे आम जंता के मुद्दे से भातिन तबाड़ी भाग क्यों रही है उसी में अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दूँ 2019 के लोकसबा चुनाव की बात करें तो 6,000 रुपए की किसान कल्यान सम्मान निधी BJP लेकर आई लोगों ने हातो हात लिया और राहुल गांदी ये कहते रह गए जी मेरी एक न्याय योजना भी है 72,000 रुपए दूँगा 6,000 रुपए महीने के दूँगा और 6,000 रुपए साल 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोस्वा किया भारती जनता पार्टी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई है गरीब के उपर, किसान के उपर जो लोग विश्गुरु बनाने की बात कर रहे है जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनास दे रहे हैं राशन दे रहे हैं, खिला पिला रहे हैं कोई कलपना कर सकता है यह अर्थववस्था क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है एक फीज़दी जन्त संख्या के पास 40.1 एक फीज़दी संपत्ती है यह सच्चाई है जो आकड़े दिखने यह जिम्यदारी समाजवादियों की या और निपपक्ष के लोगों की है कि जन्ता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर कर जाये हैं दुखी ही बैटी है कॉमन मिनिममम प्रोग्राम क्यों नहीं आ रहा है तो चुनाव आ गए अधी घोषना हो गई अधी सूचना जारी हो गई कॉमन मिनिममम प्रोग्राम तो आए गई आएगा समाजवादी पार्टी का विजन डोकुमेंट भी आएगा और विजन डोकुमेंट कम से कम ये आएगा कि खिसान को हम रात क्या दे turkey भारती हिंता पार्टी की सरकार ने पंदर लाग करोड किसान का अध्योग पतियों को करज माफ किया है क्या किसानों का करज माफ नहीं हो सकता हमारे विजन डोकुमेंट में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों और देश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन वाउन मिनिमम प्रोग्राम में आखरी सवाल योगी कह गए असी में असी आप कितनी सीट जीतने वाले हैं? असी हराओ, नौगरी पाओ असी हराओ, संकट बचाओ असी हराओ, लोगठंद बचाओ कितना हराओ असी में से, आप कितने जीतेंगे? एक के अलावा सब हार जाएंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक कौन बच गए? अब कोई हो सकता, एक हो कोई अच्छा, प्रदान मंत्री बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं कितना करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद, पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आप आए, कीमती वक्त निकाला बहुत-बहुत शुक्रिया इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धन्यवाद पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ EDCBI की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा हैं आपकी पार्टी समेट 10 दलों ने खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है कॉंग्रस गुरेज कर गई थी तुनमूल कॉंग्रस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उल्जन भरी हो जाती है क्या यह समाजवादी पार्टी उत्तफडेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के परमाने पही तो वही तो मैंने का कि जो ला पहुचा सकते हैं सरकार मेरे करके वो चन्दा नहीं बोला या सकता है और जिस तरह बीजेपी को मिला है वो चंदा नहीं है BJP का, BJP किसी के आड में छिप नहीं सकती है, यह लेक्टरल बॉन नहीं है, यह BJP का बेंड बज गया है, यह इससे छिपना चाहते हैं, इसलिए ध्यान अटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं, क्या कर अप कॉंग्रस की बोली बोल रहे हैं कि पांच जाता हूं, इलेक्टरल बॉन्ड की जैसे ही सूशना जारी होती है, यह सुप्रीम कोड, माने सुप्रीम कोड की तरफ से, और एलेक्शन कमिशन की तरफ से, सी एलागू उखड दिया, जब उसका कोई असर नहीं दिखा हूने, साड़े चार साल बाद, कानून तो बन गया जाता हूं, उसका ध्यान अटाने के लिए, सवाल उससे भी जाता है, कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं, उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है, बदाईयों पर बहस हो रही है, या और मुद्दों पर बहस हो रही है, आप ABP न्यूज नहीं देखते हैं, लगता है, सी ABP चैनल ना बन जाये, ABP का क्या मसलब हुआ? ABVP नन जाये, हम आपको रखे आगे वाले हैं, हम जनता को आगे रखने वाले हैं, हम जनता के मुद्धे उनके सरुकारों का पीछा नहीं चोड़ती, जो और चैनल हैं, जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है, उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे हैं, और जब से क्रेडिबिल्टी चैनलों की खतम हुई है, मैंने चैनल देखना बंद कर दिया, इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अर्विंद केजरिवाल जेल गए, जेल जाने का, जेल भेजने का सीजन चल रहा है, मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा? अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग? डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है, क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रहमान रिकॉर्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकदमों का क्या? जो चाहिए उसको मुकदमा लगा दिया, जूटे मुकदमे लग यहां पर और उत्तवदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ, जहां पर जूटे मुकदमे लगा करके लोगों को फसाए गया है, और एक नहीं हजारों ऐसे हैं, कस्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी, इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं, महिलाएं और बे हैं, कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है, और उस इन्वेस्टमेंट के तहत नौकरी और रोजगार मिलें, इसके अकड़े कहां हैं, दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेट मीट के, जिसमें देश के प्रधान मंती जी आए, बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हु हम लडाई लड रहे हैं, और इसमें आम आदमी के सामने जो आखड़े आते हैं, जो बाते आती हैं, चैराहुल गांदी हो, सोनिया गांदी हो, नाशनल हेरल केस में, वो जमानत पर हैं, तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं, ममता बैनर जी उनके बतीजे को, उनके उपर कारवाई हो रही है, उसमें आपका भी नाम आ जाता है, वो कह रहे हैं, यह सब का नंबर लगाने वाले हैं, यह ब्रश्टाचारियों का गटबंदन है, यह इंडिया, अगर ब्रश्टाचारियों का गटबंदन है, तो जिन पर कभी CBI, ED, Income Tax के छापे लगते थे, ब्रश्टाचा पार्टी में जाते ही, उन संस्ताओं का क्या हुआ, महराष्ट उठा लीजे आप, महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है, जो ब्रश्टाचा पार्टी में है, उस पर ED, CBI, Income Tax के पहले जाच न चल लगी हो, जिस समय से ED, CBI, Income Tax के जाच हुई, वो बीज उस्ताचार की बात कर रहे हैं, ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं, कभी एक्सप्रेस पे जाईए आप, आगरा लखनू पे भी चल लीजिए आप, और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन, जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया, पुर्मांचल एक्सप्रेस उस प अगर भिष्टाचार शामिल नहीं था, अगर क्वालिटी से कंप्रमोईज नहीं किया था सरकार ने, तो आज भी काम क्यों चल लाएं वहाँ पर, तो केवल भिष्टाचार लें देने, क्या मुनाफ़ा जाद है कमाने देने लोगों को, वो भिष्टाचार नहीं है, लोग से ज़ाद है लाब देना, क्या वह भिष्टाचार नहीं है? पर जनता की जहन में, बीज़ि पी पर भिष्टाचार कारौप चस्पा नहीं हो पा रहा है, ये बात मानते हैं आप? जनता जान गई है कि इन से ज़्यादा भैस्टाचार किसी सरकार ने ने किया होगा इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में क्या होत्तापदेश के सब गड़े बंद हो गए एक पेपर लिक, दो पेपर लिक, तीन पेपर लिक, चार पेपर लिक, पाँच पेपर लिक, छे पेपर लिक, साथ पेपर लिक, आथ, नो और कई परिख्यां ञ INTERACAT इनके बीजेपि के कारकरता नेता पकड़े गए जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे क्या STF ने नहीं पकला उनको और फिर सब चांचे STF कोई क्यों जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया क्या ये भिस्टाचार नहीं है साथ लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदकार में डाल दिया ये बीजेपी के लिए भिस्टाचार नहीं है क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं क्या उगी कल बना कर सकता है कि एक नौजबान ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख करके जाता है पत्र में कि इन धिग्रियों का क्या होगा अपने माभाप को लिख करके जाता है कि मैं जला करके जा रहा हूं इन धिग्रियों से क्या फाइदा कि मुझे नौकरी नहीं मिल रही इसी तरह फुरुजबाद की एक बेटी जब पैपर कैंसिल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने ये भरष्टाचार नहीं है आरच्छन को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर्णा देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भरष्टाचार करकर के आरच्छड खा रही है मुख्यवंतिजी सदन में कहते है कि जब समाजबादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्यवंतिजी जारी नहीं कर पाए क्या ये बस्ता चार नहीं है बेमानी नहीं है पर वो आरोप आज भी आप पर मड़ा जाता है narrative building में आप कमजोर पड़ते हैं क्या बीजेपी के मुकाबले बीजेपी पर खजाना है खजाना लुटा रहे हैं वो narrative कैसे create होगा आप खजाना भर भर करकर गर पैकेज दे देंगे खजाने की बात आई हम चवन्नी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जहन चौधरी से मैंने इंटिव्यू किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवन्नी है पलटने नहीं वाले थे बीजेपी ने पलट दिया उचाल दिया आपकी चवन्नी को तो तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे या खिलेश दो पर क्यों मान गए वो कहा साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी चै मिल रही थी और चै में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थे ये बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा लाइंस हुआ ये बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंक से भी कि आपके पास समीकंड क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने सुईकार किया केवले एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते है तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने कहा मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरिंदर मलिक उनसे मिलकर के आए और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ जहनत ऐसे छोड़ कर चले गए राज्या सभा भी दी आपने सवाल ये नहीं है इससे बड़ा सवाल ये कि एक लोगसभा नहीं हमने हमने दोका काया दो लोगसभा कोई हमने जिस समय उनके बिधायक आये थे और राजसभा मांग की थी उन्होंने उस समय उनसे मैंने का दे कि हमारा साथ देना उन सभी बिधायकों ने कहा था कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसमें बहुत साथ दान है हर चीज़ से स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा नहीं बहने रास्ता नहीं दिखाया कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उन्हें पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है उस पर विचार किया सकता है एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं यह डिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूं क्या मैं राजस्वा की डिमांड पूरी कर सकता हूं क्या मैं MLC की डिमांड पूरी कर सकता हूं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे, ये कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाव ने रखा, मैं केबस सीधा चल ला हूँ प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइंस हो जाए जिससे में शुरुआती दोर में बात ही थी नितिश कुमार जी से, उससे में भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख विपक्ष की भूमिका में आये, तो उसके नेत्त में इंडिया गडवंदन बनी और वही रास्ता में अपनाया, उसी रास्तिवे में चल ला हूँ नितिश कुमार का आपने जिकर किया, नितिश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती, ये नाक की खामखा की लड़ाई की जी ममता बैनर जी, इनके नाम पर तयार नहीं है, सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितिश कुमार के नाम पर, राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी, विपक्षी महागट बंदन की ओर से? बातें बहुत सारी हो सकती हैं, लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थी, नितिश कुमार को, अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे, सोच वो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल, जिसे प्रधानमंती बनना था, उसे सीम होकर क कर देंगे, तो इसमें कॉंग्रस की एक कमजोरी रही? एक कमजोरी किसी की नहीं है, पर स्थित्यों के हिसाफ से जो फैसले हो, इसमें जो कन्फ्यूजन हुआ या जो भी रिंड़े लिए गया है, वही मुझे दिखता है, लेकिन मूल बात यही है, कि जन्हें प्रधानमंत अधरी बना था, और बीजेपी की साजिश देखे, उन्हें ऐसे मुख्यवंति रिटायर कर देंगे, मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं, दरवाजे खुले हैं, अब चुनाओ की तारीक आ गई है, अब क्या बहस करें गठवंदन पे, होली का तेवार ना हो तो नॉमिनेशन्स हो गए होते हैं, अब तो नॉमिनेशन्स हो रहे हैं, तब बहुत देर हो चुकी है, यह आपसी जो विचारधाराओं के मतभेद को छोड़िये, जो इगो क्लाशेस हैं, उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गठवंदन नहीं बन पाया, या जो आप कह रह उसका दबाव काम आता दिख रहा है, इंडिया कठवंदन बन चुका है, दिख रहा है, और हमें उम्मीद है कि भारती जंता पार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा, भारती जंता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जंता फोड़ देगी, आप PDA का फॉर फृप Internet के सभाट लिकर चले हैं इसमें मुद्धे एक क्लारिफिकेशन चाहंगा पीफ और पिछड पार द्ली तो है एफ और क्या है ये आधी आबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अल्पसंक्यक भी पिश्ड़ा दलित अगड़े भी हो जाते हैं आधी आबादी भी है अल्पसंक्यक भी है आदिवासी भी है और पीड़े दुखी अगड़े भी है इसमें मीई इसमें यहां से कम कोशिश की है समाजवाधी लोगों ने कि पीडीय की अंब्रेला के तैक्ट यह सब का साथ सब का विकास क्या है कर चाहिकए औरी लेकिन वह नारे का असर नहीं है जो काम करना चाहिए नारे के तैद वो नहीं हो रहा सबका साथ तो है लेकिन गैरा बराबरी नहीं खतम होती सबके साथ में ये PDA जो है वो गैर बराबरी खतम करने का नारा है जो समाजी नया है उसका नारा है PDA अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है क्या आपकी तरफ से जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में MY Factor की बही मुस्लिम यादव एक वोट बैंक एक समी करन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है या इस टू लिटल टू लेट यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही जो समाजवादियों नारे कभी 80s में 90s में दिये वही नारे हैं आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदीगाट वो वाला नारा था तो आज PDA वाला नारा है तो कोशिश यही है कि इस अंब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए अपना ग्रूप बड़ा किया जाए लोगों को जोड़ा जाए तभी बीजेपी का मुकाबला हो सकता है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे एड़ना नहीं कराना चाहते है जो हवादी के हिसाब से हग सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे बैठे रहे उन्हें आरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है उनको नौकरी नहीं दिया रही है जो नहीं विवस्ता अरेक्षड की है उससे पिष्डे दलितों का सबसे ज़्यादे हग चीना जा रहा है यह मूल भाबना के साथ खिलबाड है उसके लिए नारा पीडिये है आज मदरसों का कैंसिल कर दिया गया है एक्ट जो बना था उस नियम और एक्ट को खतम कर दिया गया ति यह उनको हग दिलाने का नारा है आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्याद है असर अच्छित माहिला है और जो कुछ विवस्था है बनाए थी चाहे वो डाइल हंड्रेड बनाया था या वन जिरो नाइन जिरो बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी इसलिए पीडिये एक बड़ा नारा है जिसके तेधम समनों को जोड़ने का काम करें आपने आदिया अबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप ये बात इमानलारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंदर मोदी और बीजेपी वहाँ कहीं आगे आप से निकल गई लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे ज़्यादा असुरचित महिलाए अगर कहीं है तो भारते इमता पार्टी की सरकार वे वो आखड़े बताते है ये मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ, किसी महिला के साथ अन्यायना हो रहा हो और जो विवस्ता हैं बनाई दी सुरक्षा को लेकर के वो सब समाप्त कर दी नहीं आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी है वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.3-6 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक की बात कर लें मुसल्मानों में सेंड मारी ना कर जाए या उनका रुजान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया अखलेश प्रतिश आदब के लिए Congress Party क्योंकि National level पर Party है और बहुत सारे मददाता इस बात पर विचार करते हैं कि National Party कौन है इसलिए National मुद्दों को ले करके और कई बार Regional Party के पास मुद्दे अच्छे हो, काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी National Image नहीं बना पाती है हला कि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलियें वो exemplary काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराब न हो इसलिए एक गड़वंदन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े हमारा पूरा केढ़र और पूरा संघठन उसकी मदद करेंगा एक उर्जा एक उत्साहा बनता है ना मैं ये फैसला नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रेस के सको डराएगी लेकिन ये भरोसा दिला सकता हूँ कांग्रेस पार्टी जहां भी जिस प्रित्यासी को उतारेगी जितनी भी गड़बंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा फिर चोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा यह चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव चोड़ना चाहिए तो लड़ेंगे अखलेश यादव लड़ने चाहिए लोकसभा चुनाव लड़ेंगे यह बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिलें डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई ए आयम आयम वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे है कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पका करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखलेश यादव वहां गई देखिए आजम खान साहब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ हैं अगर किसी लोकसभा सीट को ल बिधायक रहे हैं उनका छेत रहे हैं तो क्या लोकतत में उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे निजो वो राय देंगे उस पर पार्टी बिचार करेगी क्या राय दी जो राय दी वो हमारे उनके वीच की है तो मतलब मैं यह मान कर चलूँ आप चुनाव कि अमने हैं फर कि यहां तो रख्यार में निएctoral चुंप जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाLU कहांसे लड़ेंगे और चुनाव लड़ रहे हैं तो कहा से लड़ेंगे तो चुनाव लड़ेंगे अ पूर्जा और उत्साहा आपके कारेकरताओं में तब ही आएगी कि अखिलेश वही आ गए मैदान में। मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ। और लोकसवा चुनाओ लड़ लड़े थे पहली दफ़ा। लेकर उसके बार सदन में गया मैं। उननिस में लड़ा हूँ। क्योंकि परसिति के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्टीफा देना पड़ा। आएगा चुनाओ तो फिर लड़ा जाएगा चुनाओ। तो चुनाओ लड़ा जाएगा। एक और जो आरोप बीजेपी लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का। और उस आरोप में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ। कि इस बार आपने एक जातिगत समय करन पीडिये वाला खेल अपने उमीदवारों के चेहन में तो किया है। लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों। यह अन्नेसेसरी बहस इसलिए बीजेपी करती क्योंकि बीजेपी मुकाबला नहीं कर सकती। मैंने देखा, मैं कई चेनल देख रहा हूं, हो सकता मैंने आपका न देखा हूं, लेकिन वो चेनल जिसको एक नाफिकाए जाता हूं। अब इस बात पर तो मैं शुकायत दर्ज करा रहा हूंगा अगर आप नहीं देख रहे हैं तो। मैं खुला एलान कर रहा हूं, एबी पी न्यूज, एबी पी न्यूज रहेगा, आपको रखे आगे रखेगा, एबी वी पी कता ही नहीं होगा। सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है, क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते हैं, किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे, दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया। तो इसी में ही तो वो कहती है ना बीजे पी, अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं, बात पी डिये की करते हैं। कि बीच में जाने का है, संगर्ज का है, फैसला। यही ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया। वरुन गांदी कुछ नाम लड़ाएंगे या समर्थन देंगे। अभी इस पर कोई चर्शा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है। आपको जानकारी नहीं है। मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है। पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले हैं। दर्वाजे नहीं, सॉफ्ट कॉर्णर तो रहेगा, पार्टी का। सॉफ्ट कॉर्णर है। अगर कोई अच्छा प्रत्यासी मिल जाएगा। बीजे पी के लोग हमारे प्रत्यासी पे डाका मार रहे हैं। अगर कोई उनके पार्टी का प्रत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर। तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं। पर एक चीज क्या आप मानेंगे, अखिलेश, आपने मुद्दो की बात की, वो लंबी फेरस्त है, इसमें कोई शक नहीं, कोई शुबा नहीं। दो हजार चौदा में, जिस तरह से बीजेपी ने लोगों को समझाया, उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली, बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार, बहुत हुआ ब्रश्टाचार, बहुत हुई रसोई गैस की मार, अब की बार मुदी सरकार, आपके पास मुद्दे तो हैं पर उसने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या विपक्ष को, अब की बार बीजेपी हार, और अब की बार 400 हार, यह हमारा नारा है, यह बार ठीक है, कि हम लोग traditional politics करते थे, हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है, और जो बूत का आखरी दिन का management है, आखरी दिन का जो management है, रात से लेकर के सुबह तक वाला, यह परचार ख़तम होने के बास से लेकर के बोट डालने के समय तक, जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है, जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं? मैं नहीं कह सकता हूं सीधा, क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो, आप कह सकते हैं, यह जो last moment management है, यह कोई BJP की हुशारी नहीं, BJP के पास सरकार है, धन्दबल है उनके पास, वो management है. कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये, 115 करोड रुपए रोक लिए, हमारी जेब में पैसे नहीं, प्रचार कैसे करें, निताओं को रेल में नहीं बेज सकते, हवाई जहाज में नहीं बेज सकते, विग्यापन नहीं दे सकते, इश्तहार नहीं लगा सकते, ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है, बहुत अच्छा शब्द नहीं है, वो हार की खीज है या ये हकीकत है, के बले account seize नहीं हो रहे हैं, मुख्यमंत्री seize हो रहे हैं, आप सोचिए, ये हार का डर नहीं है बीजेपी का, बीजेपी हार चुकी है, अगर हार का डर होता तो election face करते हैं, ये हार चुके हैं, इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम किये जा रहे हैं, क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है, जिन किसानों से इन्होंने ये कहा, कि आपकी आय दोगनी होगी, जिन किसानों को कहा, कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुक्सान की भरपाई न नहीं, जबकि लाम मिलेगा आपको, आप बताईए क्या है इन्होंने तयारी की उसके लिए, आपने दिल्ली से कहा, कि हमने एरिकल्चर इंफरस्टेक्शर के लिए एक लाग क्रोड रुपे रखें बजट में, आप बताईए एक्सप्रेस वे के किनारे, या उत्तव गुनी हो गई, जब डीजल, पैट्रोल, जीस्टी और हर कीटनासक दवाई से लेकर के जरुत की चीज किसान की महंगी है, तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े, इसलिए भारती जनता पार्टी इस तरह का काम कर रही है, इलेक्टर बॉंड्स में इनकी घंट देश का नौजमान इनका घंट चूर करने जा रहा है बोट डाल करके, दोजार बाइस में जब विदानसभा चुना हुए थे, किसान अंदोलन अपने चरम पर था, और उसकी गुन सुनाई दे रही थी, लेकिन एक भरोसा होता है, आप उनसे बेतर जानते हैं, इतने साल आ आपने राजनीती की है, जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता देती है? बोट कम हुआ बीजेपी का, कम उतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था, वही मेरा सवाल है, बिपक्ष का बोट बढ़ा, इसलिए मैंने आप से कहा, बीजेपी अपने मेनेजमेंट से जीत रही है, मुद्दों से नहीं जीत रही है, अगर मुद्दों से जीत रही होती ह तो बुनियादी मुद्दे आम जन्ता के मुद्दे से भादिन तबाड़ी भाग क्यों रही है? उसी में अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दूँ, 2019 के लोकसवा चुनाव की बात करें, तो 6,000 रुपए की किसान का लियान सम्मान निधी, बीजेपी लेकर आई, लोगों ने हाथो हाथ लिया और राहूल गांदी ये कहते रह गए, जी मेरी एक न्याय योजना भी है, 72,000 रुपए दूँगा, 6,000 रुपए महीने के दूँगा, और 6,000 रुपए साल, 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने, देश की जनता भरोस्वा किया बारती जिनता पार्टी पर, लेकिन इधर जो परेशानी आई हैं गरीब के उपर, किसान के उपर, जो लोग विश्गुरू बनाने की बात कर रहे हैं, जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा, उस भारत में 80 करोड़ लोगों को यह अनास दे रहे हैं, राशन दे रहे हैं, खिला पिला रहे हैं, कोई कल्पना कर सकता है, ये अर्थववस्था क्या है, जहां पर हमारा किसान दुखी है, एक फीज़दी जन्संख्या के पास 40.1 एक फीज़दी संपत्ती है, ये सच्चाई है, जो आकड़े दिखने, ये जिम्यदारी समाज़वादियों की या और निभिपख्ष के लोगों की है, कि जन्ता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर कर जाये हैं, कि जन्ता दुखी ही बैटी है, कॉमन मिनिममम प्रोग्राम क्यों नहीं आ रहा, तो चुनाव आ गए, अधी घोषना हो गई, अधी सुचना जारी हो गई, कॉमन मिनिममम प्रोग्राम तो आए गई आएगा, समाजवादी पार्टी का विजन डॉकुमेंट भी आएगा, और विजन डॉकुमेंट कम से कम यह आएगा, कि किसान को हम रात क्या दें, उधारंड के लिए, भारती इंता पार्टी की सरकार ने, पंद्रे लाग करोड किसान का, वो उध्योग पतियों को कर्ज माफ किया है, क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता, हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा, कि उत्तर प्रदेश के किसानों, देश के किसानों का कर्ज माफ हो, ये सामिल हो हमारे कौन माउन मिनिमम प्रोग्राम में, आखरी सवाल, योगी कह गए 80 में 80, आप कितनी सीट जीतने वाले हैं? 80 हराओ, नौगरी पाओ, 80 हराओ, संकट बचाओ, 80 हराओ, लोक्तंद बचाओ कितना हराओ 80 में से, आप कितनी जीतेंगे? एक के अलावा सब हार जाएंगे, एक कौन बचगे? अब कोई हो सकता एक हो कोई अच्छा प्रदान मंद्री बचेंगे सिर्फ जह मैं नहीं करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जूहन को देखते हैं दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आप आए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धन्यवाद पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ एडी सीबियाई की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा है आपकी पार्टी समेट दस दलों ने खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है कॉंग्रस गुरेज कर गई थी तुनमूल कॉंग्रस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उलजन भरी हो जाती है क्या है यह समाजवादी पार्टी उत्तरप्रदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के पैमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार मेरे करके वो चंदा नहीं बोला या सकता है और जिस तरह BJP को मिला है वो चंदा नहीं है BJP का BJP किसी के आड में छिपने ही सकती है यह लेक्टरोल बॉन्ड नहीं है यह BJP का बैंड बजगिया है यह इससे छिपना चाहते हैं इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे है क्या करबना कर सकते हैं आप कॉंग्रस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बज़े अपलोड हुआ इलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और साथ बज़े अर्विंद केजरिवाल के यहां इडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है या सुप्रीम कोर्ड माने सुप्रीम कोर्ड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से जब उसका कोई असर नहीं दिखा उने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है या और मुद्दों पर तो बहस हो रही है आप ABP News नहीं देखते हैं लगता है सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP चैनल ना बन जाए AVP का क्या मसलब हुआ ABVP चैनल ना बन जाए ABVP ना बन जाए हम आपको रखे आगे वाले हैं हम जनता को आगे रखने वाले हैं हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ती जो और चैनल है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से चैनलों की खतम हुई है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग और डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकार्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकद्मों का क्या जो चाहिए उसको मुकद्मा लगा दिया जूटे मुकद्मे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकद्मे लग रहे हैं यहां पर और उत्तपदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकत में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डेथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे जादा असुरच्चित अगर कही हैं तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके अकड़े कहां है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती ची आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं और उन कारखाने लगने से इतनो को नौक्री रोजगार मिल गया पर केंदर सरकार हो यह डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रश्टाचार के खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आमी के सामने जो आखड़े आते हैं बाते आती हैं चाहे राहूल गांदी हो सोनिया गांदी हो नाशनल हेरल केस में वो जमानत पर हैं तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं ममताव एनरजी उनके बतीजे को उनके उपर कारवाई हो रही है उसमें आपका भी नाम आ जाता है वो कह रहे हैं यह सब का नंबर लगाने वाले हैं यह ब्रश्टाचारियों का गटबंदन है यह इंडिया अगर ब्रश्टाचारियों का गटबंदन है तो जिन पर कभी CBI ED income test के छापे लगते थे बाते जिनतां पार्ड़ी में जाते ही उन संस्थाओं को क्या हुआ महराष्ट उठा लीजे आप महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है जो भार्दी जनता पार्टी में है उस पर EDC way income tax की पहले जाच न चल लए हो जिस समय से EDC way income tax की जाच हुई वो बीजेपी में चले गए वो जाचे खतम हो गई बड़े पदों पर बैठे हुए इसी तरह बंगाल में उधारण है इस तरह यूपी में उधारण है और जो लोग भश्टाचार की बात कर रहे हैं ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं कभी express में जाईए आप आगर लखनू पर भी चल लीजिए आप और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया पूर्मांचल एक से उस पर चल करके देख लीजिए आपको डिफरेंस नजरा जाएगा और बुन्देल खंड एक सपर पर जिसका उद्गार ने प्रतावन त इस ने हैं कि मुनाफ़ा जादфф कमाने देनें लोगों को वह बस्ता चाड़नी है लोगों को पददे करके szerint करे क्जेड़sche और बुश्टा चार्नी आप अगर बीजेपी के साथ हैं तो आपको सेकुरिटी मिल जाएगी केटिगरीं बतल जाएगी क्या वह बस्ता चार नी स्थाड़ुन है कि लाब देना जरूर से ज़्यादे लाप देना तर जन्ता की जहन में भीजेपी पर रश्टाचार कारोप रहा है यह बात मानते हैं उसे जान गई है कि इस से ज़्याद भेष्टाचार किसी सरकार ने ने किया होगा इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में क्या उत्तवधिस के सब गड़े बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पांच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ और कई परिख्षाएं कैंसल क्या ये बश्टा चार नहीं है इनके बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे क्या हेस्टीफ ने नहीं पकड़ा उनको और फिर सब चांचे हेस्टीफ कोई क्यों जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया क्या ये भिष्टा चार नहीं है साट लाग बच्चों का आपने भविस अंदकार में डाल दिया ये बीजेपी के लिए भिष्टाचार नहीं है क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं क्या कोई कल्ब ना कर सकता है कि एक नौजमान ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख करके जाता है पत्र में कि इन धिग्रियों का क्या होगा अपने माभाप को लिख करके जाता कि मैं जला करके जा रहा हूँ इन धिग्रियों से क्या फायदा कि मुझे नौकरी नहीं मिल रही इसी तरह फुरुजबाद की एक बेटी जब पैपर कैंसल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने यह भरष्टाचार नहीं है आरख्षण को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर्णा देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भरष्टाचार करकर के आरख्षण खा रही है मुख्यवंतीजी सदन में कहते है कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्यंतीजी जारी नहीं कर पाए क्या यह बस्ता चार नहीं है बेमानी नहीं है पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है नारेटिव बिल्डिंग में आप कमजोर पड़ते हैं क्या बीजेपी के मुकाबले बीजेपी पे खजाना है खजाना लुटा रहे हैं वो नेरेटिव कैसे क्रेट होगा आप खजाना भर भर करकर गर पैकेज देंगे खजाने की बात आई हम चवन्नी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जैन चौधरी से मैंने इंटिव्यू किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवन्नी है पलटने नहीं वाले थे बीजेपी ने पलट दिया उचाल दिया आपकी चवन्नी को तो तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे आखिलेश दो पर क्यों मान गए वो कह साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी चेह मिल रही थी और चेह में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थे यह बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा अलाइंस हुआ यह बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंक से भी कि आपके पास समीकंड क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने सुईकार किया केवल एक सवाल मुझफ़न नगर का था मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफ़न नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरिंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरिंदर मलिक थे तो उन्होंने कहा मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरिंदर मलिक उनसे मिल करके आई और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ जहन तैसे छोड़ कर चले गए राज्यसभा भी दी आपने सवाल ये नहीं है इससे बड़ा सवाल ये कि एक लोगसभा नहीं हमने हमने दोका खाया दो लोगसभा कोई हमने जिस समय उनके बिधायक आये थे और राजसभा मांग की थी उन्होंने उस समय उनसे मैंने कहा दे कि हमारा साथ देना उन सभी बिधायकों ने कहा दे कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन-जिन साथियों को साथ लिया है समाजवाधी उन्होंने समाजवाधी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाजवाधी पार्टी को कुछ खास दे कर कि नहीं गए इसमें बहुत साब्दान है हर चीज से स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा नि बहने रास्ता नहीं दिखाया कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उने पलवी पटेल भी अब बाहर चली गई अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है उस पर विचार किया है सकता है एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं यह डिमांड में नहीं पूरी कर सकता हूँ क्या मैं राजस्वा की डिमांड पूरी कर सकता हूँ क्या मैं एमेस्टी की डिमांड पूरी कर सकता हूँ यह खेल कुछ और है जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है कि यह सब लोग एक और PDA बनाने चले थे कॉंग्रस के साथ मिलकर और अखेलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे यह कुछ्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाओं नहीं रखा मैं केबल सीधा चल लाओं प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइंस हो जाए जिससे में शुरुआती दौर में बात ही थी नितीश कुमार जी से उससे में भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि कि मुख विपक्ष की भूमिका में आए तो उसके नेत्त में इंडिया गडबंदन बनी और वही रास्ता में ने अपनाया उसी रास्तिवे में चल लाओं नितीश कुमार का आपने जिक्र किया नितीश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामखा की लड़ाई की जी ममताब एनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहूल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागडबंदन की और से बातें बहुत सारी हो सकती है लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थी नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच वे बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर के रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रेस की एक कमजोरी रही कमजोरी किसी की नहीं है पर सित्यों के हिसाफ से जो फैसले हो उसमें जो confusion हुआ या जो भी रिंड़े लिए गए वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जन्हें प्रधानमंतरी बना था और बीजेपी की साजिश देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं दर्वाजे खुले हैं अब चुनाओ की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गठबंदन पर होली का तेवार ना होता तो nominations हो गए होते अब तो nominations हो रहे हैं तब बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचार धाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो ego clashes हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गठबंदन नहीं बन पाया या जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिखरा है इंडिया गठबंदन बन चुका है दिखरा है और हमें उम्मीद है कि भार्धी जनता पार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा भार्धी जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं एक क्लारिफिकेशन चाहूंगा पीफ और पिछड़ा दीफ और दलित तो है एफ और क्या है ये आदी आबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अल्पसंख्यक भी पिछड़ा दलित अगड़ी भी हो जाते हैं आदी आबादी भी है अल्पसंख्यक भी हैं आदिवासी भी हैं, और PDA दुखी अगड़े भी हैं इसमें, इसमें कम से कम कोशिस की है, समाजवादी लोगों ने, कि PDA के अंब्रेला कहता है, सब को जोड़ा जाए, सब का साथ सब का विकास क्या है? कम से कम, वो कह रहे हैं, नारा दे रहे हैं, लेकिन वो नारे का असर नहीं है, जो काम करना चाहिए, नारे के तैद वो नहीं हो रहा है, सब का साथ तो है, लेकिन गैरा बराबरी नहीं खतम होती सब के साथ में, ये PDA जो है, वो गैर बराबरी खतम करने का नारा है, जो समाज यादव वोट बैंक, एक समीकरन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है अब वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही है, आपका PDA ही है बहुजन, आदिवासी और पूर जो है उन लोगों की वो बात कर रहे हैं आप भी यही कोशिश कर रहे हैं या इस टू लिटल टू लेट यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही जो समाजवादियों ने नारे कभी 80s में, 90s में दिये वही नारे आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदी गाट वह वाला नारा था तो आज PDA वाला नारा है तो कोशिश यही है कि इस अंब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए अपना ग्रूप बड़ा किया जाए लोगों को जोड़ा जाए तभी BJP का मुकाबला हो सकता है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे यर्णानी कराना चाहते है जो हवादी के हसाफ से हग सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे, बैठे रहे उन्हें आरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है उनको नौकली नहीं दिया रही है जो नई विवस्ता आरेक्षड की है उससे पिषडे दलितों का सबसे ज़्यादे हग चीना जा रहा है यह मूल भाबना के साथ खिलवार रहे उसके लिए नारा पीटिये है पावरा उनके लिए नारा है आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्याद है असुरच्छित महिला हैं और जो कुछ विवस्था है बनाए थी चाहिए वो डाइल हंड्रेड बनाया था या वन जिरो नाइन जिरो बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी इसलिए पीडिये एक बड़ा नारा है जिसके तेधम सबनों को जोड़ने का आदी आदी आबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंद्र मोदी और बीजेपी वहाँ कहीं आगे आपसे निकल गई है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे जादा असुरचित महिलाएं अगर कहीं है तो भारती इंता पार्टी की सरकार वे वह आखड़े बताते हैं यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ किसी महिला के साथ अन्याय नहीं हो रहा हूँ और जो विवस्था हैं बनाएं दी सुरक्षा को ले करके वो सब समाप्त कर दी नोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी हैं वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.36 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अल्प सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुजान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया आखिलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल इविल पर पार्टी है और बहुत सारे मद्दाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है इसलिए national मुद्दों को ले करके और कई बार regional party के पास मुद्दे अच्छे हो, काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी national image नहीं बना पाती है हाला कि समाजवादी party ने जो जो फैसलियें वो exemplary काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गड़वन्दन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गड़वन्दन में इसलिए समाजवादी party साथ हाई है अमेठी से राहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं Congress Party क्या फैसला लेगी उसके बारे में चर्चा नहीं कर सकता आपकी निजी राय तो होगी जो भी Congress Party फैसला लेगी हमारा पूरा केडर और पूरा संगठन उसकी मदद करेगा एक उर्जा एक उत्साहा बनता है न मैं ये फैसला नहीं ले सकता हूँ कि Congress किसको लड़ाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि Congress Party जहां भी जिस वित्यासी को उतारेगी जितनी भी गटबंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी Party का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा पिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखलेश यादव लड़ने चाहिए लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखिलेश यादो वहाँ गई देखिए आजम खान साब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ है अगर किसी लोकसभा सीट को ले करके चर्चा उनसे हुई है तो दूसरे लोग के क्या तकलीफ है आजड़ी आजम खान साब वहाँ से कई बार रहे हैं लोगसभा के साथ उन्होंने जिताया है कई बार बिधायक रहे हैं उनका छेत रहे है तो क्या लोकतन में उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी क्या राय दी? जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ आप चुनाव लडने वाले हैं चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे और चुनाव लडने वाले हैं तो कहां से लडने वाले हैं चुनाव लडने वाले हैं उर्जा और उत्साः आपके कारेकरताओं में तभी आएगी कि अखिलेश भहिया आगए मैदान में मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ और लोकसवा चुनाव लड़ लड़े थे पहली दफ़ा लेकर उसके बाद सदन में गया मैं 19 में मैं लड़ाँ क्योंकि परसिति के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्टीफा देना पड़ा आएगा चुनाव तो फिर लड़ा जाएगा चुनाव तो चुनाव लड़ा जाएगा एक और जो आरोब BJP लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोब में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसेसरी बहस इसलिए BJP करती क्योंकि BJP मुकाबला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहा हूँ हो सकता मैंने आपका न देखा हूँ लेकिन वो चैनल जिसको एक नाप पर तो मैं शुकाय दर्ज कराऊंगा अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मैं आप देखना शुरू करना हूँ लेकिन शर्त ही ही है कि यह A.V.V.P. चैनल न बन जाए हो ही नहीं सकता यह यहाँ पर मैं खुला एलान कर रहा हूँ आप अपनी सीट का नाम बताने को तयार नहीं मैं खुला एलान कर रहा हूँ A.V.P. News A.V.P. News रहेगा आपको रखे आगे रखेगा A.V.V.P. कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना B.J.P. अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं बात P.D.A. की करते हैं जो बात मैं कहना चाहता था कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ न जाने क्या क्या आरोप लगाते थे वही लोग सुझाव दे रहे हैं कि आप क्या कर रहे हैं और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा उसको लगने के लिए फैसला लेगी पार्टी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्स का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरुन गांदी को चुनाब लडाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले है दर्वाजे नहीं सॉफ्ट कॉर्णर तो रहेगा पार्टी का soft corner है अगर कोई अच्छा परत्यासी मिल जाएगा BJP के लोग हमारे परत्यासी पर डाका मार रहे हैं अगर कोई उनके पार्टी का परत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं और एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से BJP ने लोगों को समझाया उनकी नबस टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ ब्रश्ताचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वे पक्षो अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है, यह बात ठीक है, कि हम लोग traditional politics करते थे, हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है, और जो बूत का आखरी दिन का management है, आखरी दिन का जो management है, रात से लेकर के सुबह तक वाला, या परचार खतम होने के बात से लेकर के बोट डालने के समय तक, जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है, जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं, मैं नहीं कह सकता हूं सीधा, क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो, आप कह सकते हैं, यह जो last moment management है, यह कोई BJP की होशारी नहीं, BJP के पास सरकार है, धनबल है उनके पास, वो management है, कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये, 115 करोड रुपए रोक लिए, हमारी जेब में पैसे नहीं, प्रचार कैसे करें, निताओं को रेल में नहीं बेज सकते, हवाई जहाज में नहीं बेज सकते, विग्यापन नहीं दे सकते, इश्तहार नहीं लगा सकते, ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है, बहुत अच्छा शब्द नहीं है, वो हार की खीज है या ये हकीकत है, के बले account seize नहीं हो रहे हैं, मुख्यमंत्री seize हो रहे हैं, आप सोचिए, ये हार का डर नहीं है बीजेपी का, बीजेपी हार चुकी है, अगर हार का डर होता तो election face करते हैं, ये हार चुके हैं, इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम के जा रहे हैं, क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है, जिन किसानों से इन्होंने ये कहा, कि आपकी आय दोगनी होगी, जिन किसानों को कहा, कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुक्सान की भरपाई नही जबकि लाम मिलेगा आपको, आप बताईए क्या है इन्होंने तयारी की उसके लिए, आपने दिली से कहा, कि हमने agriculture infrastructure के लिए एक लाग करोड रुपे रखें बजट में, आप बताईए expressway के किनारे, या उत्तफदेश में एक भी मंडी बनाई हो इन्होंने बताओ, आखर कि इस जगे किसान जाकर के MSP ले ले ले, या लावकारी मूले ले ले, जिन्होंने ये कहा, कि हम आई दोगनी कर देंगे, क्या किसान की आज मेहंगाई, इस मेहंगाई में आई दोगनी हो गई, जब डीजल, पैट्रॉल, GST और हर किटनासक दबाई से लेकर के जरुत की जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे हैं, ये चलने वाली नहीं इस बार, इस बार देश का किसान, देश का मजदूर, देश का नौजमान, इनका घमंड चूर करने जा रहा है, बोट डाल करके. दोजार बाईस में जब विदानसभा चुना हुए थे, किसान अंदोलन अपने चरम पर था, और उसकी गुन सुनाई दे रही थी, लेकिन एक भरोसा होता है, आप उनसे बेतर जानते हैं, इतने साल आपने राजनीती की है, जनता गाली देकर भी, गरियाकर भी भरोसा का मुतना नहीं जितना होना चाहिए था, वही मेरा सवाल है, बिपक्ष का बोट बढ़ा, इसलिए में आप से कहा, बीजे पी अपने मेनेशमेंट से जीत रही है, मुड़ों से नहीं जीत रही है, अगर मुड़ों से जीत रही होती तो बुनियादी मुद्धे आम जनता क seeking मुद्दे से भादिन तबाड़ी भाग क्यों रही है उसी में अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दूँ 2019 के लोकसबा चुनाव की बात करें तो 6000 रुपए की किसान कल्यान सम्मान निधी BJP लेकर आई लोगों ने हातो हात लिया और राहुल गांदी ये कहते रह गए जी मेरी एक नियाय योजना भी है 72,000 रुपए दूँगा 6000 रुपए महीने के दूँगा और 6000 रुपए साल 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोसा किया अब भार्दिंता पार्टी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई है गरीब के उपर, किसान के उपर जो लोग विश्गुरू बनाने की बात कर रहे है जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनाज दे रहे है राशन दे रहे हैं, किला पिला रहे है कोई कलपना कर सकता है यह अर्थवश्था क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है लेकि दूसरे लोग लापार रहे है यह सच्चाई है जो आकड़े दिखने यह जिम्यदारी समाजवादियों की या और निभिपक्ष के लोगों की है कि जनता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर के जाए हूँ जनता दुखी ही बैटी है Common Minimum Program क्यों नहीं आ रहा है अब तो चुनाव आ गये काड़ी घोषना हो गई या दिस उचना जारी हो गई Common Minimum Program तो आए गई आएगा समाजवादी पार्टी का Vision Document भी आएगा और Vision Document कम से कम यह आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती इनता पार्टी की सरकार ने पंतर लाग करोड किसान का उध्योग पतियों को कर्ज माफ किया है क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता हमारे Vision Document में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों देश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे Convon Minimum Program में आखरी सवाल योगी कह गए असी में असी आप कितनी सीट जीतने वाले हैं असी हराओ नौगरी पाओ असी हराओ संकट बचाओ असी हराओ लोक्थंद बचाओ कितना हराओ असी में से आप कितने जीतेंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक कौन बच गए अब कोई हो सकता एक हो कोई अच्छा प्रदान मंद्री बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आपाए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में घोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुश्कुराते रही है बहुत धन्यवाद 5 में से 3 टॉप 5 में से 3 टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ EDCBI की कारवाई चल रही थी 30 में से 14 हैं आपकी पार्टी समेट 10 दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई हैं Congress गुरेज कर गई थी तुनमूल Congress भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उलजनबरी हो जाती है क्या ये समाजवादी पार्टी उत्तफदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रह करके वो चंदा नहीं बोलाया सकता है और जिस तरह BJP को मिला है वो चंदा नहीं है BJP का BJP किसी के आड में छिप नहीं सकती है ये लेक्टरल बॉन नहीं है ये BJP का बेंड बजगिया है ये इससे छिपना चाहते हैं इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं क्या करबना कर सकते हैं आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बज़े अपलोड हुआ इलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्यौरा और साथ बज़े अर्विंद केजरिवाल के यहां एडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है या सुप्रीम कोर्ड मानि सुप्रीम कोर्ड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सी ए लागू खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा हुने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था तूछी उसका ध्यान अठानी के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं उसे चैनलों पे बहस क्यों नहीं नहीं हुर geen बदाईयों पर तो बहस हो रही है यह और मुद्दों पे तो बहस हो रही है आप ABP News नहीं देखते हैं सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP चैनल न बन जाए AVP का क्या मसलब हुआ ABVP चैनल न बन जाए ABVP न बन जाए हम आपको रखे आगे वाले हैं क्योंकि जो और चैनल है हम जनता को आगे रखने वाले हैं हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ते जो और चैनल है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से क्रेडिबिल्टी चैनलों की खतम हुई है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रहमान रिकार्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकत्मों का क्या जो चाहिए उसको मुकत्मा लगा दिया जूटे मुकत्मे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकत्मे लग रहे हैं यहां पर और उत्तवदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकत में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरच्चितगर कही है तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके अकड़े कहा है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती जी आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं वतायश सरकार के कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरीय रोजगार मिल गया पर केंदर सरकार हो ये डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रष्टाचार के खिलाब हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आखड़े आते हैं, जो बाते आती हैं, चैह राहूल गांदी हो, सोनिया गांदी हो, नाशनल हेरल केस में, वो जमानत पर हैं, तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं, ममता बैनर जी उनके बतीजे को, उनके उपर कारवाई हो रही है, उसमें आपका भी नाम आ जाता है, वो कह रहे हैं, यह सब का नंबर लगाने वाले हैं, यह ब्रश्टाचारियों का गटबंदन है, यह इंडिया, अगर ब्रश्टाचारियों का गटबंदन है, तो जिन पर कभी CBI, ED, इंकम टेस्ट के छापे लगते थे, बाते जिनता पा पाटी में है, उस पर ED, CBI, इंकम टेस्ट की पहले जाच न चल लगी हो, जिस समय से ED, CBI, इंकम टेस्ट की जाच हुई, वो बीजेपी में चले गए, वो जाच है ख़तम हो गई, बडे पदों पर बैठे हुए, इसी तरह बंगाल में उधारण है, इस तरह यूपी में और जो लोग भिष्टा चार की बात कर रहे हैं, ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं, कभी एक्सप्रेस पे जाईए आप, आगरा लखनू पे भी चल लीजिए आप, और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन, जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया, पुर्मांचल ए अगर भिष्टाचार शामिल नहीं था, अगर क्वालिटी से कंप्रमोईज नहीं किया था सरकार ने, तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर, तो केवल भिष्टाचार लेन देने, कि मुनाफ़ा जाद है कमाने देने लोगों को, वो भिष्टाचार नहीं है, लोगों क भिष्टाचार नहीं है, लाब देना, जरूर से जादे लाब देना, क्या वो भिष्टाचार नहीं है, पर जनता के जहन में बीजेपी पर भिष्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है, ये बात मानते हैं आप, जनता जान गई है, कि इन से जादा भिष्टाचार कि सब गड़े बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पांच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ, और कई परिच्छाएं कैंसल, कै ये पिस्टाचार नहीं है, इनके BJP के कारकरता नेता पकड़े ग पेपर लीक हुआ, क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी? बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया? और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया? क्या ये भिष्टाचार नहीं है? साथ लाग बच्चों का आपने भविष्ट अंदकार में डाल दिया? ये बीजेपी के लिए भिष्टाचार नहीं है? क्या ये नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं? क्या उगी कल्प ना कर सकता है कि एक नौजबान, ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख कर के जाता है पत्र में कि इन धिग्रियों का क्या होगा? अपने माभाप को लिख कर के जाता है कि मैं जला कर कर जा रहा हूँ इन धिग्रियों से क्या फायदा कि मुझे नौकरी नहीं मिल रही? इसी तरह फुरुजबाद की एक बेटी जब पैपर कैंसिल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने ये भरष्टाचार नहीं है आरच्छन को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर ना देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भरष्टाचार करकर के आरच्छड खा रही है मुख्यवंतिजी सदन में कहते है कि जब समाजबादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्यवंतिजी जारी नहीं कर पाए क्या यह बस्ता चार नहीं है बेमानी नहीं है पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है नारेटिव बिल्डिंग में आप कमजोर पढ़ते हैं क्या BJP के मुकाबले BJP पर खजाना है खजाना लुटा रहे हैं वो नेरेटिव कैसे क्रेट होगा आप खजाना भर भर कर गर पैकेज दे देंगे प्रदे करना चाह रही थी यह बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रतियासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा लाइंस हुआ यह बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंक से भी कि आपके पास समीकंड क्या है और आपका प्रतियासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने सुईकार किया केवले एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने कहा मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरेंदर मलिक उनसे मिलकर के आई और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ जहन तैसे छोड़ कर चले गए राज्यसभा भी दी आपने सवाल ये नहीं है इससे बड़ा सवाल ये कि एक लोगसभा नहीं हमने हमने दोका खाया दो लोगसभा कोई हमने जिस समय उनके बिधायक आये थे और राजसभा मांग की थी उन्होंने उस समय उनसे मैंने का दे कि हमारा साथ देना उन सभी बिधायकों ने का दे कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाज़ादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसमें बहुत साथदान है हर चीज से स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा नहीं बहने रास्ता नहीं दिखाया कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उने पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है उस पर विचार किया रह सकता है एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं यह दिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूं क्या मैं राजस्वा की दिमांड पूरी कर सकता हूं क्या मैं एमेस्टी की दिमांड पूरी कर सकता हूं या खेल कुछ और है जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है कि यह सब लोग एक और PDA बनाने चले थे कॉंग्रेस के साथ मिलकर और अखिलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे ये कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाओ ने रखा मैं केबस सीधा चल ला हूं प्रदेश और देश कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख्य विपक्ष की भूमिका में आए तो उसके नेत्त में इंडिया गड़बंदन बनी और वही रास्ता मैंने अपनाया उसी रास्ते पर में चल ला हूं नितीश कुमार का आपने जिक्र किया नितीश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामखा की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागट बंदन की और से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थे नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कित हुआ या जो भी रेंड़े लिए गए वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जन्हें प्रधानमंत्री बना था और बीजेपी की साजिश देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं दर्वाजे रोच की है यह आपसी जो विचारधाराओं के मतभेद को छोड़िये जो इगो क्लाशेज हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गटबंदन नहीं बन पाया या जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिख रहे हैं इंडिया गटबं बन चुका है दिख रहा है और हमें उम्मीद है कि भार्धी जनता पार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा भार्धी जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं क्लारिफिकेशन चाहूं अगड़े भी हो जाते हैं आदियावादी भी है अल्फ संकग भी है आदिवासी भी है और पीड़े दुखी अगड़े भी है इसमें इसमें कम से कम कोशिश की है समाजवादी लोगों ने कि PDA के अंब्रेला केता है सब को जोड़ा जाए सबका साथ सबका विकास क्या है कम से कम वो कह रहे हैं नारा दे रहे हैं लेकिन वो नारे का असर नहीं है जो काम करना चाहिए नारे के तैद वो नहीं हो रहा सबका साथ तो है लेकिन गैरा बड़ाबरी नहीं ख़तम होती सबके साथ में ये PDA जो है वो गैर बड़ाबरी ख़तम करने का नारा है जो समाज यादव वोट बैंक, एक समीकरन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है अब वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही आपका PDA ही है बहुजन, आदिवासी और पूर जो है उन लोगों की वो बात कर रहे हैं आप भी यही कोशिश कर रहे हैं या इस टू लिटल टू लेट यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही जो समाजवादियों ने नारे कभी 80s में, 90s में दिये वही नारे हैं आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदीगाट वह वाला नारा थे, तो आज PDA वाला नारा है तो कोशिश यही है कि इस अंब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए अपना ग्रूप बड़ा किया जाए लोगों को जोड़ा जाए तभी BJP का मुकाबला हो सकता है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे एड़ना नहीं कराना चाहते है जो हवादी के हसाफ से हग सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे, बैठे रहे उन्हें आरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है, उनको नौकरी नहीं दिया रही है जो नई विवस्ता अरेक्षड की है उससे पिष्डे दलितों का सबसे ज़्यादे हग चीना जा रहा है यह मूल भाबना के साथ खिलबार है उसके लिए नारा पीडिये है आज मदरसों का कैंसिल कर दिया गया एक्ट जो बना था उस नियम और एक्ट को खतम कर दिया गया ति यह उनको हग दिनाने का नारा है आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है आदि आवादि जिसको सुरच्छा की जरूवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्याद है असरचित माहिला है और जो कुछ विवस्था है बनाए थी चाहिए वो डायल 100 बनाया था या 1090 बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी इसलिए पीडिये एक बड़ा नारा है जिसके तेधम सबनों को जोड़ने का आपने आदिया अबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप ये बात इमानलारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नर ये मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ किसी महिला के साथ अन्याय नहीं हो रहा हो और जो विवस्था हैं बनाई दी सुरक्षा को ले करके वो सब समाप्त कर दी इनोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी हैं वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.3 छे प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुजान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया अखिलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल इविल पर पार्टी है और बहुत सारे मद्दाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है इसलिए national मुद्दों को ले करके और कई बार regional party के पास मुद्दे अच्छे हो, काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी national image नहीं बना पाती है हला कि समाजवादी party ने जो जो फैसलिये वो exemplary काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गड़वंदन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गड़वंदन में इसलिए समाजवादी party साथ हाई है अमेठी से राहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं ये फैसा नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रेस किसको लड़ाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि कॉंग्रेस party जहां भी जिस विर्तियासी को उतारेगी जितनी भी गड़वंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी party का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा पिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखिलेश या दो वहां गई तो क्या लोकतत में उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी क्या राय दी? जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ आप चुनाव लडने वाले हैं चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे? और चुनाव लड़ रहे हैं तो कहा से लड़ेंगे? जो चुनाव लड़ना जीए मैंने इसलिए पहले का चुनाव लड़ना जाए हैं आपके कार्यकर्ताओं में तभी आएगी कि अखिलेश वही आ गए मैधान में मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ और लोकसवा चुनाव लड़े थे पहली दफ़ा लेग, उसके बाद सदन में गिया हूँ एक उननिस में में लड़ा हूँ क्योंकि परसिति के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्टीफा देना पड़ा आएगा चुनाओ तो फिर लड़ा जाएगा चुनाओ तो चुनाओ लड़ा जाएगा एक और जो आरोप BJP लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोप में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक अब इस बात पर तो मैं शुकायद दर्ज कराऊंगा अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मैं आप देखना शुरू कर रहा हूं लेकिन शर्त ही है कि ये एवी वी पी चैनल न बन जाए होई नहीं सकता ये यहां पर मैं खुला एलान कर रहा हूं आप अपनी सीट का नाम बताने को तैयार नहीं मैं खुला एलान कर रहा हूं एवी पी न्यूज एवी पी न्यूज रहेगा आपको रखे आगे रखेगा एवी वी पी कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना बीजेपी अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ नजाने क्या क्या आरोप लगाते थे वही लोग सुझाव दे रहें कि आप क्या कर रहें ये और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा उसको लगने के लिए फैसला लेगी पार्टी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्थ का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरुन गांदी कुछ नाव लड़ाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले है दर्वाजे नहीं सौफ्ट कॉर्णर तो रहेगा पार्टी का soft corner है अगर कोई अच्छा परत्यासी मिल जाएगा BJP के लोग हमारे परत्यासी पर डाका मार रहे हैं अगर कोई उनके पार्टी का परत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं और एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से BJP ने लोगों को समझाया उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ भ्रष्टाचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वे पक्षो अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है, यह बात ठीक है, कि हम लोग traditional politics करते थे, हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है, और जो बूत का आखरी दिन का management है, आखरी दिन का management है, रात से लेकर के सुबह तक वाला, या परचार खतम होने के बात से लेकर के बोट डालने के समय तक, जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है, जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं, मैं नहीं कह सकता हूं सीधा, क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो, आप कह सकते हैं, यह जो last moment management है, यह कोई BJP की होशारी नहीं, BJP के पास सरकार है, धनबल है उनके पास, वो management है, कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये, 115 करोड रुपए रोक लिए, हमारी जेब में पैसे नहीं, प्रचार कैसे करें, निताओं को रेल में नहीं बेज सकते, हवाई जहाज में नहीं बेज सकते, विग्यापन नहीं दे सकते, इश्तहार नहीं लगा सकते, ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है, बहुत अच्छा शब्द नहीं है, वो हार की खीज है या ये हकीकत है, के बले account seize नहीं हो रहे हैं, मुख्यमंत्री seize हो रहे हैं, आप सोचिए, ये हार का डर नहीं है बीजेपी का, बीजेपी हार चुकी है, अगर हार का डर होता तो election face करते हैं, ये हार चुके हैं, इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम कही जा रहे हैं, क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है, जिन किसानों से इन्होंने ये कहा, कि आपकी आय दोगनी होगी, जिन किसानों को कहा, कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुक्सान की भरपाई नह नहीं, जबकि लाम मिलेगा आपको, आप बताईए क्या है, इन्होंने तयारी की उसके लिए, आपने दिली से कहा, कि हमने agriculture infrastructure के लिए, एक लाग क्रोड रुपे रखें बजट में, आप बताईए, एक्सप्रेस वे के किनारे, या उत्तफदेश में एक भी मंडी बनाई हो इन्होंने बताओ, आपकर किस जगे किसान जाकर के MSP ले ले या लावखारी मूले ले ले, जिन्होंने ये कहा, कि हम आई दोगनी कर देंगे, क्या किसान की आज महंगाई, इस महंगाई में आई दोगनी हो गई, जब डीजल, पैट्रॉल, GST और हर किटनासक दबाई से ल गई, उसका जवाब इनके पास नहीं, जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे हैं, ये चलने वाली नहीं है इस बार, इस बार देश का किसान, देश का मजदूर, देश का नौजमान, इनका घमंड चूर करने जा रहा है, बोट डाल करके. दोजार बाईस में जब विदानसभा चुना हुए थे, किसान अंदोलन अपने चरम पर था, और उसकी गुन सुनाई दे रही थी, लेकिन एक भरोसा होता है, आप उनसे बेतर जानते हैं, इतने साल आपने राजनीती की है, जनता गाली देकर भी, गरियाकर भी भरोसा बेजेपी का, कम उतना नहीं हुए जितना होना चीह था, वही मेरा सवाल है, विपखश का बोड बढ़ा, इसलिए में आप से कहा, बीजेपी अपने बेनेजमेंट से जीत रही है, अगर मुदो से जीत रही होती है, तो बुन्यादी मुद्दे आम जंता के मुद्दे से भ बीजेपी लेकर आई, लोगों ने हातो हात लिया और राहुल गांदी ये कहते रहे गए, जी मेरी एक न्याय योजना भी है, 72 रुपए दूंगा, 6 रुपए महीने के दूंगा और 6 रुपए साल, 500 रुपए महीने वाली योजना को हातो हात ले लिया, लोगों ने. देश की जनता भरोसा किया भारती जनता पार्टी पर, लेकिन इधर जो परेशानी आई हैं गरीब के उपर, किसान के उपर, जो लोग विश्गुरू बनाने की बात कर रहे हैं, जो लोग कह रहे हैं विकसित भारत बनेगा, उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनास दे रहे राशन दे रहे हैं, किला पिला रहे हैं, कोई कलपना कर सकता है, यह अर्थववस्था क्या है, जहां पर हमारा किसान दुखी है, एक फीस्दी जनत संख्या के पास 40.1 एक फीस्दी संपत्ती है, यह सच्चाई है, जो आकड़े दिख रहे हैं, यह जिम्धारी समाजवाद कि यह और निभवख्ष के लोगों की है, कि जनता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर गजाए हूं, जनता दुखी ही बैटी है, कौमन मिनिमम प्रोग्राम क्यों नहीं आ रहा है, तो चुनाव आ गए, अधी घोषना हो गई, अधी सुचना जारी हो गई, कौमन मिनि करोड किसान का उद्योग पतियों को कर्ज माफ किया है, क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता, हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा, कि उत्तर प्रदेश के किसानों का कर्ज माफ हो, ये सामिल हो हमारे कौन मिनिमम प्रोग्राम में, आखरी सवाल, योगी कह गए असी म असी हराओ, नौगरी पाओ, असी हराओ, संकट बचाओ, असी हराओ, लोक्थंद बचाओ, कितना हराओ असी में से, आप कितने जीतेंगे, एक के अलावा सब हार जाएंगे, एक कौन बच गए, अब कोई हो सकता है, एक हो कोई, अच्छा प्रदान मंत्री बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आपाए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में घोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धन्यवाद पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ एडी सीबियाई की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा हैं आपकी पार्टी समेट 10 दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है कॉंग्रस गुरेज कर गई थी तुनमूल कॉंग्रस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उलजन भरी हो जाती है क्या यह समाजवादी पार्टी उत्तफदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के पहमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रह करके वो चंदा नहीं बोला जा सकता है और जिस तरह बीजेपी को मिला है वो चंदा नहीं है बीजेपी का कर रहे हैं कि आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ इलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और साथ बजे अर्विंद केजरिवाल के यहां एडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है या सुप्रीम कोड माने सुप्रीम कोड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सी एलाओ उखड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा हूँने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आखड़े निकल कर का रहे हैं उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP न्यूज नहीं देखते हैं सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP चैनल न बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ ABVP अच्छा ABVP न बन जाए हम आपको रखे आगे वाले हैं क्योंकि जो और चैनल है हम जनता को आगे रखने वाले हैं हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ती जो और चैनल है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से Credibility चैनलों की खतम हुई है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग और डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकॉर्ड मनाने जा रहे हैं जूटे मुकदमों का क्या जो चाहिए उसको मुकदमा लगा दिया जूटे मुकदमे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकदमे लग रहे हैं यहां पर और उत्तवदेश में एक उधान नहीं कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकदमे लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरच्चित अगर कही है तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं क कि कहां पर इन्वेस्टमेंट दुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहत नौकरी और रोजगार मिलें इसके आकड़े कहां हैं दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंति जी आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कार ब्रष्टाचार के खिलाब हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आहम आदमी के सामने जो आंकड़े आते हैं जो बाते आती हैं चहराहुल गांदी ओ सोनिया गांदी ओ नाशनल हैरल केस में वो जमानत पर हैं तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं ममताब एनर जी उनके बतीजे को उनके ऊपर कारवाई हो रही है उसमें आपका भी नाम आ जाता है वो कह रहे हैं यह सबका नंबर लगाने वाले हैं यह ब्रष्टाचारियों का गड़बंदन है यह इंडिया अगर ब्रष्टाचारियों का गड़बंदन है तो जिन पर कभी CBI, ED, Income Tax के चापे लगते थे, बार्ष्टाचा पार्टी में जाते ही उन संस्ताओं का क्या हुआ, महराष्ट उठा लीजे आप, महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है, जो भार्ष्टाचा पार्टी में है, उस पर ED, CBI, Income Tax की पहले जाच न चल लई हो, जिस समय से ED, CBI, Income Tax की जा रने हैं, और जो लोग भिष्टाचार की बात कर रहे हैं, ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं, कभी एक्सप्रेस पे जाईए आप, आगरा लखनू पे भी चल लीजिए आप, और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन, जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया, पुर् अगर भिष्टाचार शामिल नहीं था, अगर क्वालिटी से कम्प्रमोईज नहीं किया था सरकार ने, तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर, तो केवल भिष्टाचार लें देने, क्या मुनाफ़ा जाद है कमाने देने लोगों को, वो भिष्टाचार नहीं है, लोग वो भिष्टाचार नहीं है, लाब देना, जरूर से जादे लाब देना, क्या वो भिष्टाचार नहीं है, पर जनता के जहन में बीजेपी पर भिष्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है, ये बात मानते हैं आप, जनता जान गई है, कि इन से जादा भिष्टाचा कि 1 पेपर लीग, दो पेपर लीग, 3 पेपा लीग, 4 पेपा लीग, 5 पेपा लीग, 6 पेपा लीग, 7 पेपा लीग, 8, 9 और कई परिखाइं कैंसल परवरी माइन वही त्रॉ ने तीन परचे लीग हुए बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे, क्या है स्टीएफ ने नहीं पकड़ा उनको, और फिर सब चांचे है स्टीएफ कोई क्यों, जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ, क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी, बैठ करके हजार लोगों को पेपर नहीं दिया गया, और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया, क्या ये भिस्टाचार नहीं है, साट लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदकार में डाल दिया, ये बीजेपी के लिए भिस्टाचार नहीं है, क्या इन नौकरी के बारे में बात कर क्या होगी कल्प ना कर सकता है कि एक नौजवान ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख करके जाता है पत्र में कि इन धिग्रियों का क्या होगा अपने माभाप को लिख करके जाता है कि मैं जला करके जा रहा हूँ इन धिग्रियों से क्या फाइदा कि मुझे नौकरी नहीं मिल लए इसी तरह फुरुजबाद की एक बेटी जब पैपर कैंसल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने ये भरष्टाचार नहीं है आरच्छन को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर्णा देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भरष्टाचार करकर के आरच्छड़ खा रही है मुख्यवंतिजी सदन में कहते है कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्यंतिजी जारी नहीं कर पाए क्या यह बश्टा चार नहीं है बेमानी नहीं है पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है narrative building में आप कमजोर पड़ते हैं क्या BJP के मुकाबले BJP पर खजाना है खजाना लुटा रहे हैं वो narrative कैसे create होगा आप खजाना भर भर करकर गर पैकेज दे देंगे खजाने की बात आई हम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जहन चौधरी से मैं ने interview किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवणनी है पलटने नहिंवाले थे बीज़ेपी ने पलट दिया उचाल दिया आपकी चवणनी को तो तो मैंने साथ सीटे दे रहे थे आखिलेश दो पर क्यों मान गए वो कहा या आई साथ सूथ कुछ नहीं मिल रही थी चेह मिल रही थी और चेह में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थी ये बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा अलाइंस हुआ ये बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंक से भी कि आपके पास समीकंड क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने सुईकार किया केवल एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते है तो हम उस पर भी बिचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने कहा मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरिंद मलिक उनसे मिल करके आए और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ जहनत ऐसे छोड़ कर चले गए राज्यासभा भी दिया आपने सवाल ये नहीं है इससे बड़ा सवाल ये कि एक लोगसभा नहीं हमने हमने धोका खाया दो लोगसभा खोई हमने जिस समय उनके बिधायक आये थे और राजसभा मांग की थी उन्होंने उस समय उनसे मैंने कहा दे कि हमारा साथ देना उन सभी बिधायकों ने कहा था कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसमें बहुत साथ दान है हर चीज से स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा नहीं बहने रास्ता नहीं दिखाया कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उन्हें पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है उस पर विचार किया सकता है एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं ये डिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूँ क्या मैं राजस्तवा की डिमांड पूरी कर सकता हूँ क्या मैं MLC की डिमांड पूरी कर सकता हूँ या खेल कुछ और है जिस पर ज़्यादा चर्चा नहीं हुई है कि ये सब लोग एक और PDA बनाने चले थे कॉंग्रेस के साथ मिलकर और अखिलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे ये कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाव नहीं रखा मैं किवर सीधा चल ला हूँ प्रदेश और देश की लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए जिससे में शुरुआती दोर में बात हुए थी नितीश कुमार जी से उससे में भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख विपक्ष की भूमिका में है तो उसके नेत्त में इंडिया गड़बंदन बनी और वही रास्ता मैंने अपनाया उसी रास्तिवे में चल ला हूँ नितीश कुमार का आपने जिकर किया नितीश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामखां की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागडबंदन की और से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थे नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कित हुआ या जो भी रेंड़े लिए गए वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जन्हें प्रधानमंत्री बना था और बीजेपी की साजिश देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं दर्वाजे देरो चुकी है यह आपसी जो विचारधाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो इगो क्लाशेस हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गटबंदन नहीं बन पाया या जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिख रहा है इंडिया गटबंदन बन चुका है दिख रहा है और हमें उम्मीद है कि भार्धी जनता पार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा भार्धी जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं एक क्लारिफिकेशन चाहूंगा पीफ और पिछड़ा दीफ और दलित तो है एफ और क्या है ये आधी आबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अल्पसंख्यक भी इस पिश्ड़ा दलित अगड़े भी हो जाते हैं आधी अबादी भी है अल्पसंख्यक भी है आधिवासी भी है और पीड़े दुखी अगड़े भी है इसमें इसमें कम से कम कोशिस की है समाजवादी लोगों ने कि PDA के अंब्रेला कहता है सब को जोड़ा जाए सब का कहरें नारा दे रहें लेकिन वो नारे का असर नहीं है जो काम करना चाहिए नारे के तैद वो नहीं हो रहा सबका साथ तो है लेकिन गैरा बड़ाबरी नहीं खतम होती सबके साथ में यह PDA जो है वो गैर बड़ाबरी खतम करने का नारा है जो समाजी नया है उसका नारा है अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है किया आपकी तरफ से जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में MY Factor कि मुस्लिम यादव एक वोट बैंक एक समीकरन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है आप वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही है आपका PDA यह है बहुजन, आदिवासी और पूर जो हैं उन लोगों की वो बात कर रहे हैं आप भी यही कोशिश कर रहे हैं या is it too little too late? नहीं, यह कोशिश समाजबादियों के हमेशा रही जो समाजबादियों ने नारे कभी 80s में, 90s में दिये, वही नारे हैं आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने, बांदीगाट, वो वाला नारा था तो आज PDA वाला नारा है तो कोशिश यही है कि इस अंब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए अपना ग्रूप बड़ा किया जाए, लोगों को जोड़ा जाए तभी बीजेपी का मुकाबला हो सकता है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे गरना नहीं कराना चाहते है जो हवादी के हसाफ से हक सम्मान मिलना चाहिए, वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे, बैठे रहे उन्हें आरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है, उनको नौक्री नहीं दिया रही है जो नहीं विवस्ता अरेक्षड की है उससे पिष्डे दलितों का सबसे ज़्यादे हक चीना जा रहा है यह मूल भाबना के साथ खिलबार है, उसके लिए नारा पीडिये है आज मदर्सों का कैंसिल कर दिया गया जो बना था उस नियम और एक्ट को खतम कर दिया गया तिये उनको हक दिनाने का नारा है आदिवासियों के साथ भेधवावरा उनके लिए नारा है आधि-अवादि जिसको सुरच्छा की जरुवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्याद है असर अच्छित महिला हैं और जो कुछ विवस्था हैं बनाए थी चाहिए वो डायल 100 बनाया था या 1090 बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी इसलिए पीडिये एक बड़ा नारा है जिसके तैदम समनों को जोड़ने का आपने आदिया अबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप यह बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंदर मोदी और बीजेपी वहाँ कहीं आगे आपसे निकल गई है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे जादा असुरचित महिलाएं अगर कहीं है तो भारती इंता पार्टी की सरकार वे वह आखड़े बताते हैं यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ किसी महिला के साथ अन्याय नहीं हो रहा हूँ और जो विवस्थाएं बनाई दी सुरक्षा को ले करके वो सब समाप्त कर दी नोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी हैं वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.36 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुजान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया आखिलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल लेविल पर पार्टी है और बहुत सारे मददाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है इसलिए नैशनल मुद्दों को लेकर के और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हो काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी नैशनल इमेज नहीं बना पाती है हाला कि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलियें वो एक्जम्पलरी काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गडवन्दन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गडवन्दन में इसलिए समाजवादी पार्टी साथ आई है अमेठी से रहूल गांदी को चुमाब लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं कॉंग्रिस पार्टी क्या फैसला लेगी उसके बारे में चर्चा नहीं कर सकता हूँ आपकी निजी रायतो होगी जो भी कॉंग्रिस पार्टी फैसला लेगी हमारा पूरा केढर और पूरा संग्ठन उसकी मदद करेगा एक उर्जा एक उत्साहा बनता है न मैं ये फैसला नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रिस किसको लड़ाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी जहां भी जिस वित्यासी को उतारेगी जितनी भी गड़बंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा फिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखिलेश यादव लड़ने चाहिए लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा देखिए आधिणी आजमखाँ साहब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ है अगर किसी लोकसभा सीट को लेकर के चर्चा उनसे हुई है तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है आधिणी आजमखाँ साहब वहां से कई बार रहें लोकसभ पाकिसान साथ, उन्होंने जिताया है कई बार, बिधायक रहे हैं, उनका छेथ रहे हैं, तो क्या लोक्तत में हम उनकी राय नहीं लेंगे? तो चुनाव लड़ेंगे? नहीं, जो वो राय देंगे, उस पर पार्टी बिचार करेगी. क्या राय दी? जो राय दी, वो हमारे उनके बीच की है. तो मतलब मैं ये मानकर चलूँ, आप चुनाव लड़ने वाले हैं? चुनाव, मैंने आप से कहा, कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा, चुनाव, कहां से लड़ेंगे? तो चुनाव लड़ रहे हैं, क्योंकि चुनाव लड़ना चीह, मैंने इसलिए पहले का, चुनाव लड़ना चीह, चुनाव लड़ना चीह, अपके कारेकरताओं में तब ही आएगी कि अखिलेश वही आगए मैदान में. मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ और लोकसवा चुनाव लड़ लड़े थे पहली दफ़ा लेकर उसके बाद सदन में गया मैं 19 में मैं लड़ा हूँ क्योंकि परसिति के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्टीफा देना पड़ा आएगा चुनाव तो फिर लड़ा जाएगा चुनाव तो चुनाव लड़ा जाएगा एक और जो आरोब BJP लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोब में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उम्मीदवारों के चेहन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उम्मीदवार हैं सारे यादव उम्मीदवार मुलायम सिंग परिवार के ही क्यों यह अन्नेसरी बहस इसलिए बीजेपी करती क्योंकि बीजेपी मुकाबला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहा हूँ हो सकता मैंने आपका न देखा हूँ लेकिन वो चैनल अब इस बात पर तो मैं शुकायत दर्ज कराऊंगा अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मैं आप देखना शुरू करना हूँ लेकिन शर्त ही ही है कि ये ए वी वी पी चैनल न बन जाए हो ही नहीं सकता ये यहां पर मैं खुला एलान कर रहा हूँ आप अपनी सीट का नाम बताने को तयार नहीं मैं खुला एलान कर रहा हूँ ए बी पी न्यूज ए बी पी न्यूज रहेगा आपको रखे आगे रखेगा ए बी वी पी कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को उटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना बीजे पी अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं या बात PDA की करते हैं जो बात मैं कहना चाहता था कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ न जाने क्या क्या आरोब लगाते थे वही लोग सुझाव दे रहे हैं कि आप क्या कर रहे हैं और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी परत्यासी जीतेगा उसको लड़ने के लिए फैसला लेगी पार्टी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्ज का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरुन गांदी कुछ नाम लड़ाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले है दर्वाजे नहीं सॉफ्ट कॉर्णर तो रहेगा पार्टी का soft corner है अगर कोई अच्छा प्रत्यासी मिल जाएगा BJP के लोग हमारे प्रत्यासी पर डाका मार रहे हैं अगर कोई उनके पार्टी का प्रत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं और एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से BJP ने लोगों को समझाया उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ ब्रश्ताचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वे पक्षो अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है यह बात ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थे हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो पूर जो बूत का आखरी दिन का management है आखरी दिन का जो management है रात से लेकर के सुबह तक वाला या परचार खतम होने के बात से लेकर के बोट डालने के समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं मैं नहीं कह सकता हूं सीधा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धन्द बल है उनके पास वो management है Congress हारोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिए 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्रचार कैसे करें नेताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जहाज में नहीं बेज सकते विग्यापन नहीं दे सकते इश्तहार नहीं लगा सकते यह विद्वा शब नहीं है वो हार की खीज है या यह हकीकत है के बल एकाउंट सीज नहीं हो रहे हैं मुख्यमंत्री सीज हो रहे हैं आप सोचिए यह हार का डर नहीं है बीजेपी का बीजेपी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो election phase करते यह हार चुके हैं इसलिए narrative बदलने के लिए यह काम किये जा रहे हैं क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है जिन किसानों से इन्होंने ये कहा कि आपकी आय दोगनी होगी जिन किसानों को कहा कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको आप बताईए क्या है इन्होंने तैय कि उसके लिए आपने दिल्ली से कहा कि हमने एरिकल्चर इंफरस्टेक्शर के लिए एक लाग क्रोड रुपए रखे बजट में आप बताईए एक्सप्रेस वे के किनारे या उत्तव पदेश में एक भी मंडी बनाई हो उन्होंने बताओ आखर किस जगह किसान जाकर के MSP ले करके जरुत की चीज किसान की महंगी है तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े इसलिए भारती जनता पार्टी इस तरह का काम कर रही है इलेक्टर बॉंड्स में इनकी घंटी बजगई उसका जवाब इनके पास नहीं जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे हैं ये चलने वाली नहीं है इस बार इस बार देश का किसान देश का मजदूर देश का नौजमान इनका घंट चूर करने जा रहा है बोट डाल करके दो अजार बाइस में जब विदानसभा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गुन सुनाई दे रही और यह क्यों जता देती है बोट कम हुआ बीजैपी का कम उतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था वही मेरा सवाल है बिपख्ष का बोट बढ़ा इसलिए मैं ले आप से कहा बीजैपी अपने मेनेजमेंट से जीत रही है मुद्दों से जीत रही है अगर मुद्दों से चुनाव की बात करें तो 6,000 रुपए की किसान कल्यान सम्मान निधी BJP लेकर आई लोगों ने हाथो हाथ लिया और राहुल गांदी ये कहते रह गए जी मेरी एक न्याय योजना भी है 72,000 रुपए दूंगा 6,000 रुपए महीने के दूंगा और 6,000 रुपए साल 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोसा किया बारति जनता पार्टी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई हैं गरीब के उपर, किसान के उपर जो लोग विश्गुरु बनाने की बात कर रहे हैं जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड़ लोगों को यह अनास दे रहे हैं राशन दे रहे हैं कोई कलपना कर सकता है ये अर्थववस्ता क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है एक फीज़दी जंख संख्या के पास 40.1 एक फीज़दी संपत्ती है ये सच्चाई है जो आकड़े दिखने ये जिम्यदारी समाजवादियों की या और निभिपक्ष के लोगों की है कि जंता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर के जाए हूं जंता दुखी ही बैटी है कॉमन मिनिममम प्रोग्राम क्यों नहीं आ रहा अब तो चुनाब आ गए गोशना हो गई या दी सूचना जारी हो गई कॉमन मिनिममम प्रोग्राम तो आए गई आएगा समाजवादी पार्टी का विजन डॉकुमेंट भी आएगा और विजन डॉकुमेंट कम से कम ये आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती इनता पार्टी की सरकार ने 15 लाग करोड किसान का उद्योग पतियों को कर्ज माफ किया है क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों देश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन माफ मिनिमम प्रोग्राम में आकरी सवाल योगी कह गए असी में असी आप कितनी सीट जीतने वाले हैं? असी हराओ, नौगरी पाओ असी हराओ, संकट बचाओ असी हराओ, लोक्थंद बचाओ कितना हराओ असी में से, आप कितने जीतेंगे? एक के अलावा सब हार जाएंगे एक कोई हो सकता है, एक हो कोई अच्छा, प्रदान मंतरी बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं करता हूँ, एक के अलावा सब हारने वाले हैं एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं, दूद का दूद, पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आप आए, कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में घोशना पत्र के बस इतना ही नमसकार मुस्कराते रही है पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ एडी सी बियाई की कारवाई चल रही थी 30 में से 14 हैं आपकी पार्टी समेट दस दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है कॉंग्रस गुरेज कर गई थी तुनमूल कॉंग्रस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उल्जन बरी हो जाती है क्या यह समाजवादी पार्टी उत्तरप्रदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रह करके वो चंदा नहीं बोलाया सकता है और जिस तरह बीजेपी को मिला है वो चंदा नहीं है BJP का, BJP किसी के आड में छिपनी सकती है, ये लेक्टरल बॉन नहीं है, ये BJP का बेंड बजगिया है, ये इससे छिपना चाहते हैं, इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं, क्या करपना कर सकते हैं? कॉंग्रस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बज़े अपलोड हुआ, इलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ, पूरा का पूरा ब्यॉरा, और साथ बज़े अर्विंद केजरिवाल के याँ एडी पहुंच जाती है, मैं उससे पहले जाता हूं, इलेक्ट उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है, कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं, उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं हो रही है, बदाईयों पर बहस हो रही है, या और मुद्दों पर बहस हो रही है, आप ABP न्यूज नहीं देखते हैं, लगता है, सीधा सवाल यही बहस हो रही है, लगतार, मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ, और मुझे उम्मीद है, और मुझे भरोसा है, ABP, AVP चैनल ना बन जाए, अच्छा, ABVP ना बन जाए, हम आपको रखे आगे वाले हैं, हम जनता को आगे रखने वाले हैं, हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ती है, जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है, उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे हैं, और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है, मैंने चैनल देखना बंद कर दिया, इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ, अरविंद केजरिवाल जेल गए, जेल जाने का, जेल भेजने का सीजन चल रहा है, मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा, अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हम लोग, और डरी होता, और डर सी ये बास समझ में आ रही है, क्या सरकार विजेपी के लोग, ब्रहमान रिकाड बना ने जा रहा है, जो चाहिए उसको मुकदमा लगा दिया, जुटे मुकदमें लगा दिया, लोगों पर जूटे मुगद में लग रहे हैं यहाँ पर और उत्तबदेश में एक उधार नहीं कई उधार में दे सकता हूँ जहाँ पर जूटे मुगद में लगा करके लोगों को फसाये गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डैथ में नंबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं वो बेटियां सबसे जादा असुरचित अगर कही हैं तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके अकड़े कहां हैं दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती जी आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं बताएश सरकार की कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया पर केंदर सरकार हो ये डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रस्टाचार के खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम नाम आ जाता है वो कह रहे हैं यह सब का नंबर लगाने वाले हैं यह ब्रश्टाचारियों का गटबंदन है यह इंडिया अगर ब्रश्टाचारियों का गटबंदन है तो जिन पर कभी CBI ED इंकम टेक्स के छापे लगते थे बाते जंतां बार्णी में जाते ही उन संस्थाओं का क्या हुआ महराष्ट उठा लीजे आप महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है जो भार्दी जंता पार्टी में है उस पर EDC way इंकम टेक्स की पहले जाच न चल लगी हो जिस समय से EDC way इंकम टेक्स की जाच हुई वो बीजेपी में चले गए वो जाचे खतम हो गई बड़े पदों प बात कर रहे हैं यह तमाम सवाल खड़े हुए हैं कभी एक्सप्रेस पे जाईए आप आगरा लखनू पर भी चल लीजिए आप और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया पुर्वांचल एक्सपर उस पर चल करके देख और बुनेल खंड एक्सपर पे जिसका उद्गार ने प्रतामन दिजिने किया आज भी काम चल ला है उस पर अगर भरस्टाचार शामिल नहीं था अगर क्वालिटी से कंप्रमोईज नहीं किया था सरकार ने तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर तो केवल भरस्टाच लेंदेने कि मुनाफ़ा जादे कमाने देने लोगों को वह भरस्टाचार नहीं है लोगों को पद दे करके खुश करने क्या वह भरस्टाचार नहीं है आप अगर बीजेपी के साथ हैं तो आपको सिकुरिटी मिल जाएगी कैटिकरी बदल जाएगी क्या वह भरस्टाचार इसे ज्यादा भर्ष्टाचार किसी सरकार ने ने किया होगा। इसका जवाब सरकार के पास क्या है? कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में। क्या उत्तरफदेश के सब गड़े बंद हो गए? एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पाँच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ और कई परिख्षाएं कैंसल। परवरी माई में तीन परचे लिए इनके बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे क्या है स्टीफ ने नहीं पकड़ा उनको और फिर सब चांचे है स्टीफ कोई क्यों जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया क्या ये भिस्टाचार नहीं है साथ लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदकार में डाल दिया ये बीजेपी के लिए भिस्टाचार नहीं है क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं, क्या उगी कल्ब ना कर सकता है कि एक नौजमान, ब्रिजेश पाल ये कहता है, और लिख करके जाता है पत्र में, कि इन धिग्रियों का क्या होगा, अपने माभाप को लिख करके जाता है, कि मैं जला करके जा रहा हूं, इन धिग को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहें धर्णा देते रहें इतने सालों से सरकार उनका भ्रष्टाचार करकर के आरक्षड खा रही है मुख्यवंतिजी सदन में कहते हैं कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुखंतिजी जारी नहीं कर पाए क्या यह बस्ता चार नहीं है बेमानी नहीं है पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है नारेटिव बिल्डिंग में आप कमजोर पड़ते हैं क्या बीजेपी के मुकाबले बीजे करने की बात आई हम चवन्नी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जैन चौधरी से मैंने इंटर्व्यू किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवन्नी है पलटने नहीं वाले थे बीजेपी ने पलट दिया उचाल दि आपकी चवन्नी को तो तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे आखिलेश दो पर क्यों मान गए वो कर साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी चै मिल रही थी और चै में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थे ये बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन् कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने सुईकार किया केवले एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उन्से कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हर हरिंदर मलिक थे तो उन्होंने कहा मैं बात करना चाहता हूं से वो खुद हरिंदर मलिक उनसे मिलकर के आई और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ चोटा है दो बड़ा है दुख हुआ जहनत ऐसे छोड़ कर चले गए राज्या सभा भी दी एक लोकस्वा नहीं हमने धोका काया दो लोकस्वा होई हमने जिससमें उनके बिधाय आये थे और रजस्वा मांग की थी उनोंने उसमें उन से मैंने का त उन सभी भिधाय को ने का था कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसमें बहुत साथ दान है हर चीज़ से स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा नहीं बहने रास्ता नहीं दिखाया कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उने पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है उस पे विचार किया सकता है एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं यह डिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूँ क्या मैं राजस्ता की डिमांड पूरी कर सकता हूँ क्या मैं MLC की डिमांड पूरी कर सकता हूँ या खेल कुछ और है जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है कि ये सब लोग एक और PDA बनाने चले थे Congress के साथ मिलकर और अखिलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे ये कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैं मैंने कोई दाव नहीं रखा मैं केब सीधा चल ला हूँ प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए जिस समय शुरुआती दोर में बात वी थी नितिश कुमार जी से उस समय भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्य या नितिश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामखा की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितिश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागट बंदन की और से? बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थे नितीश कुमार को? अब लेकिन वो ऐसे CM ही रिटायर हो जाएंगे सोच वो BJP की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे CM होकर के रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रेस की एक कमजोरी रही? एक कमजोरी किसी की नहीं है परस्थित्यों के हिसाफ से जो फैसले हो उसमें जो confusion हुआ या जो भी रिंड़े लिए गए वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जन्हें प्रधानमंतरी बना था और BJP की साजिश देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं? अब चुनाओ की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गटबंदन पर? होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन्स हो गए होते हैं अब तो नॉमिनेशन्स हो रहे हैं तो बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचारधाराओं के अतभेद को तो छोड़िये जो इगो क्लाशेज हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गटबंदन नहीं बन पाया या जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिख रहा है इंडिया गटबंदन बन चुका है दिख रहा है और हमें उम्मीद है कि भार्थी जन्ता पार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा भार्थी जन्ता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जन्ता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं एक क्लारिफिकेशन चाहूंगा P और पिछडा, D और दलित तो है A for क्या है आधी आभाधी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अल्पसंक्यक भी ने, इस पिछडा दलित अगड़ी भी हो जाते हैं आधी आभाधी भी है अलब संकक भी है आदिवासी भी है और पीड़े दुखी अगड़े भी है इसमें इसमें कम से कम कोशिस की है समाजवादी लोगों ने कि पीड़ीय के अंब्रेला केता है सब को जोड़ा जाए सबका साथ सबका विकास क्या है कम से कम वो कह रहे हैं नारा दे रहे हैं वो गैर बड़ाबरी खतम करने का नारा है जो समाजवादी नया है उसका नारा है पीड़ीय अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है क्या आपकी तरफ से जो तेज़स्वी भी कर रहे हैं बिहार में अमवाई फैक्टर की बही मुस् ηादव क्याद वोट बैंक के समीकरन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेज़स्वी के लिए भी काम करता है अब वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही आपका पीड़ीय जी ए 80s में 90s में दिये वही नारे हैं आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदीगाट वो वाला नारा था तो आज PDA वाला नारा है तो कोशिस यही है कि इस अंब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए अपना गुरूप बड़ा किया जाए लोग अधिक हसाब से हक सम्मान मिलना चीए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे बैठे रहे उन्हें आरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है उनको नौकरी नहीं दिया रही है जो नई विवस्ता आरेक्षड की है उससे पिष्डे दलितों का सबसे जाते हक चीना जा रहा है यह मूल भावना के साथ खिलबाड है उसके लिए नारा पीडिये है आज मदर्सों का कैंसिल कर दिया गया है एक्ट जो बना था उस एन्यम और एक्ट को खतम कर दिया गया ति उनको हक दिनाने का नारा है आदिवासियों के साथ भेधवावरा उन के लिए नारा है आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्याद है असुरच्छित महिला हैं और जो कुछ विवस्था है बनाया थी चाहिए वो डाइल 100 बनाया था या 1090 बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंदर मोदी और बीजेपी वहाँ कहीं आगे आपसे निकल गई है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे ज़्यादा असुरच्छित महिला है अगर कहीं है तो भारती जिम्ता पार्टी की सरकार वे वो आखड़े बतात है वो सब समात कर दी इनोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी हैं वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.36 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल् फिलेश यादब के लिए कांग्रेस पाटी क्योंकि नाशनल इस बात पर विचार करते हैं कि नाशनल पाटी को नाशनल प्रता के लिए ये नाशनल इमेज फैसलियह वो exemplary काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गडवंदन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गडवंदन में इसलिए समाजादी पार्टी साथ आई है अमेठी से राहूल गांदी फैसा लेगी हमारा पूरा केडर और पूरा संगठन उसकी मदद करेगा एक उर्जा एक उत्साह बनता है ना मैं ये फैसा नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रिस किसको लड़ाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि कॉंग्रिस पार्टी जहां भी जिस वर्तियासी को उतारेगी जितनी भी गटबंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी पार्टी क्या समर्थक उनका साथ ख़ड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा फिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे? अखिले चुनाव लड़ने चाहिए लोकसभा चुनाव लड़ेंगे? ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी रामपुर के लिए अपना नाम पका करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखिलेश यादो वहाँ गई देखिए आजम खान साहब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ है अगर किसी लोगसभा सीट को लेकर के चर्चा उनसे हुई है तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है आजड़ी आजम खान साहब वहाँ से कई बार रहे हैं लोगसभा के साथ उन्होंने जिताया है कई बार बिधायक रहे हैं उनका छेत रहे हैं तो क्या लोगतत्त में उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे नहीं जो वो राय देंगे उस पर पार्टी बिचार करेगी क्या राय दी जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं यह मान कर चलूँ आप चुनाव लड़ने वाले है चुनाव मैंने आपसे कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे और चुनाव लड़ना चीए तो कहां से लड़ेंगे मैंने सीले पहले कहा उर्जा और उत्सा आपके कारेकरताओं में तब ही आएगी कि अखिलेश वहिया आगए मैदान में मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ और लोकसवा चुनाव लड़ लड़े थे पहली दफ़ा लेकर उसके बाद सदन में गया मैं उन्निस में मैं लड़ा क्योंकि परसिति के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्तीफा देना पड़ा आएगा चुनाव तो फिर लड़ा जाएगा चुनाव तो चुनाव लड़ा जाएगा एक और जो आरोब बीजेपी लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोब में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसेसरी बहस इसलिए BJP करती क्योंकि BJP मुकाबला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहा हूँ हो सकता मैंने आपका न देखा हूँ लेकिन वो चैनल अब इस बात पर तो मैं शुकायद दर्ज कर रहा हूँ अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मैं आप देखना शुरू कर रहा हूँ लेकिन शर्त ही ही है कि ये AVVP चैनल न बन जाए हो ही नहीं सकता ये यहाँ पर मैं खुला एलान कर रहा हूँ आप अपनी सीट का नाम बताने को तैयार नहीं मैं खुला एलान कर रहा हूँ ABP न्यूज ABP न्यूज रहेगा आपको रखे आगे रखेगा ABVP कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को उटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना BJP अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं बात PDA की करते हैं हाँ जो बात मैं कहना चाहता था कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ न जाने क्या क्या आरोब लगाते थे वही लोग सुझाव दे रहें कि आप क्या कर रहें ये और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा उसको लड़ने के लिए फैसला लेगी पार्टी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्स का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरून गांदी को चना के लिए दर्वाज़े खुले है अगर कोई अच्छा परत्यासी मिल जाएगा बीजेपी के लोग हमारे परत्यासी पे डाका मार रहे है अगर कोई उनके पार्टी का प्रतासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं पर एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से BJP ने लोगों को समझाया उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ ब्रश्ताचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोधी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे ब बेचने का तरीका नहीं आता कि अवे बख्ष को अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है यह बार ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थी हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो बूत का आखरी दिन का management है आखरी दिन का management है रात से लेकर के सुबह तक वाला यह परचार ख़तम होने के बास से लेकर के बोट डालने के समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यहीं कर रहे हैं मैं नहीं कह सकता हूं सीधा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धन्द बल है उनके पास वो management है Congress हारोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्रचार कैसे करें नेताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जाहाज में नहीं बेज सकते विज्ञापन नहीं दे सकते इश्टहार नहीं लगा सकते ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है बहुत अच्छा शब्द नहीं है वो हार की खीज है या ये हकीकत है केबल एकाउंट सीज नहीं हो रहे हैं मुख्यमंत्री सीज हो रहे हैं आप सोचिए ये हार का डर नहीं है बीजेपी का बीजेपी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो इलेक्शन फेस करते हैं ये हार चुके हैं इसलिए नेरिटिव बदलने के लिए ये काम कहे जा रहे ह क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है जिन किसानों से इन्हों ने ये कहा कि आपकी आय दोगनी होगी जिन किसानों को कहा कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको आप बताईए क्या है इन्हों ने तयारी की उसके लिए आपने दिल्ली से कहा कि हमने एरिकल्टियर इंफरेस्टेक्शर के लिए एक लाग क्रोड रुपे रखें बजट में आप बताईए एक्सप्रेस वे के किनारे या उत्तफदेस में एक भी मंडी बनाई हो इन्होंने बताओ आखर किस जगह किसान जाकर के MSP ले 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 या लावकारी मूले ले ले जिन्होंने ये कहा कि हम आई दोगनी कर देंगे क्या किसान की आज महंगाई इस महंगाई में आई दोगनी हो गई जब डीजल, पैट्रॉल, जीस्टी और हर कीटनासक दवाई से ले करके जरुत की चीज किसान की महंगी है तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े इसलिए भारती जन्ता पार्टी इस तरह का काम कर रही है इस बार देश का किसान, देश का मजदूर, देश का नौजवान इनका घमंड चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसवा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गुन सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है, आप मुझसे बेतर जानते हैं इतने साल आपने राजनीती की है जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता देती है बोट कम हुआ बीजेपी का कम उतना नहीं हुए जितना होना चीए था वही मेरा सवाल है बिपक्ष का बोट बढ़ा, इसलिए मैंने आप से कहा बीजेपी अपने मैनेजमेंट से जीत रही है मुद्दों से नहीं जीत रही है अगर मुद्दों से जीत रही होती है तो बुनियादी मुद्दे आम जनता के मुद्दे से भादिन तबाड़ी भाग क्यों रही है भाग ती भादिन तबाड़ी उसी में अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दूँ 2019 के लोकसभा चुनाव की बात करें तो 6000 रुपे की किसान का लियान सम्मान निधी बीजेपी लेकर आई लोगों ने हाथो हाथ लिया और राहुल गांदी ये कहते रह गए जी मेरी एक नियाए योजना भी है 72,000 रुपे दूँगा 6000 रुपे महीने के दूँगा और 6000 रुपे साल 500 रुपे महीने वाली योजना को आथो हाथ ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोस्वा किया बारती जिनता पार्टी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई है गरीब के उपर, किसान के उपर, जो लोग विश्गुरू बनाने की बात कर रहे हैं, जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा, उस भारत में 80 कुरूर लोगों को ये अनाज ने रहे हैं राशन दे रहे हैं किला रहे हैं कोई कल पना कर सकता है यह अर्थवस्ता क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है यह दूज़ें जन्त संख्या के पास चालिष दशमलव एक फीज़े संपत्ती है ये सच्चाई है जो आकड़े दिख रहे ये जिम्यदारी समाजवादियों की या और निभिपख्ष के लोगों की है कि जनता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर के जाए हो जनता दुखी बैटी है Common Minimum Program क्यों नहीं आ रहा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती इनता पाड़ी की सरकार ने 15 लाक क्रोड किसान का उद्योक पतियों के करज माफ किया है क्या किसानों का करज माफ नहीं हो सकता हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा कि उत्तरप्रदेश के किसान और देश के खिशानों का करज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन वाउन मिनिमम प्रोग्राम में आखरी सवाल योगी कह गए असी में असी आप कितनी सीट जीतने वाले हैं? असी हराओ नौगरी पाओ असी हराओ संकट बचाओ असी हराओ लोग्थंद बचाओ कितना हराओ असी में से आप कितने जीतेंगे? एक के अलावा सब हर जाएंगे एक के अलावा सब हर जाएंगे एक कौन बच गए? अब कोई हो सकता एक हो कोई अच्छा प्रदानमंद्री बचेंगे सिर्फ ये मैं नहीं करता हूँ एक के अलावा सब हरने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आप आए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धनेवाद पांच में से तीन टॉप पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ EDCBI की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा हैं आपकी पार्टी समेट दस दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है कॉंगरस गुरेज कर गई थी तुनमूल कॉंगरस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उलजन भरी हो जाती है क्या यह समाजवादी पार्टी उत्तपदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रह करके वो चंदा नहीं बोला या सकता है और जिस तरह बीजेपी को मिला है वो चंदा नहीं है बीजेपी का बीजेपी किसी के आड में छिप नहीं सकती है यह लेक्टरल बोन नहीं है ये बीजेबी का बेंड बज गया है ये इससे छिपना चाहते हैं इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं क्या करबना कर तकते हैं आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ एलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और साथ बजे अर्विंद केजरिवाल के हाँ एडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है या सुप्रीम कोर्ड माने सुप्रीम कोर्ड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सी एलाग उखड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा हूँने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जादा है कि जो आकड़े निकल करका रहे है उससे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP न्यूज नहीं देखते हैं सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बैस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP चैनल न बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ ABVP अच्छा ABVP न बन जाए हम आप को रखे आगे वाले हैं हम जनता को आगे रखने वाले हैं हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ती जो और चैनल है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से क्रेडिबिल्टी चैनलों की खतम हुई है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनित क्यों करते हम लोग डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है किया सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकॉर्ड बनारे जाएगे जूटे मुकदमें का गा कि जो उसको मुकदमा लगा दिया जूटे मुकद में लगा दिये लोगों पर जूटे मुकद में लग रहे हैं यहाँ पर और उत्तवदेश में एक उधान नहीं कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकद में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं, महिलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरचित अगर कही हैं, तो यहां पर हैं, जो लोग दावा करते थे, कि इन्वेस्टमेंट आया है, इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया, साथ साल बात बताएं, कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है, और उस इन्वेस्टमेंट के तहत नौकरी और रोजगार मिलें, इसके अकड़े कहां हैं, दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के, जिसमें देश के प्रधानमंती ची आए, बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई, वो कारखाने कहां लगे हैं, बताए सरकार की कारखाने लग गए, और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया, पर केंदर सरकार हो, ये डबल एंजिन जो सरकार है, यूपी की सरकार कहती है, ब्रश्टाचार के खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं, और इसमें आम आदमी के सामने जो उपर कारवाई हो रही है, उसमें आपका भी नाम आ जाता है, वो कह रहे हैं, ये सबका नंबर लगाने वाले हैं, ये ब्रश्टाचारियों का गटबंदन है, ये इंडिया, अगर ब्रश्टाचारियों का गटबंदन है, तो जिन पर कभी CBI, ED, Income Tax के चापे लगते थे, ब्रश्टाचारियों में जाते ही, उन संस्थाओं का क्या हुआ, महराष्ट उठा लीजे आप, महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है, जो भार्श्टाचारियों में है, उस पर ED, CW Income Tax के पहले जाच न चल लई हो, जिस समय से ED, CW Income Tax के जाच हुई, वो बीजेपी में चले गए, वो जाचे खतम हो गई, बड़े पतों पर बैठे हुए, इसी तरह बंगाल में उधारण है, इस तरह यूपी में उधारण है, और जो लोग भश्टाचार की बात कर रहे हैं, ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं, कभी एक्स्प्रेस में जाईए आप, आगरा पुर्वांचल एक्सप्रेस उस पर चल करके देख लिए, आपको डिफ्रेंस नजर आ जाएगा, और बुन्देल खंड एक्सप्रेस जिसका उद्गार्ण प्रतामन दिजी ने किया, आज भी काम चला है उस पर, अगर भश्टाचार शामिल नहीं था, अगर क्वालिटी से कंप्रिमोईस नहीं कियाता सरकार ने, तो आज भी काम क्यों चला है वहां पर, तो केबल भश्टाचार लिए ने क्या मुनाफ़ जाद है कमाने देने हैं लोगों को, वो भश्टाचार नहीं है, लोगों को पद दे करके खुश करें क्या वो भश्टाचार नहीं है, आप जहन में बीजेपी पर ब्रष्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है ये बात मानते हैं आप जनता जान गई है कि इन से जादा ब्रष्टाचार किसी सरकार ने ने किया होगा इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़्डा मुक्ती में क्या उत्तरफदेश के सब गड़्डे बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पांच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ और कई परिख्षाएं कैंसल, क्या ये बश्टाचार नहीं है, इनके बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए, जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे, क्या है स्टीएफ ने नहीं पकड़ा उनको, और फिर सब चांचे स्टीएफ कोई क्यों, जिस प्रदेश में पेपर ल नहीं है, साथ लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदकार में डाल दिया, ये बीजेपी के लिए भिस्टाचार नहीं है, क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं, क्या उई कल्ब ना कर सकता है कि एक नौजमान, ब्रिजेश पाल ये कहता है, और लिख कर के जाता तो उसने आत्मधा कर लिया, जान दे दी उसने, ये भष्टाचार नहीं है, आरच्षण को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे, धरना देते रहे, इतने सालों से, सरकार उनका भष्टाचार करकर के आरच्षण खा रही है, मुख्वंतिजी सदन में कहते हैं, कि जब स करकार थी, 46 में 56 SDM बन जाते थे, मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है, आज तक मुख्वंतिजी जारी नहीं कर पाए, क्या ये बश्टाचार नहीं है, बेहिमानी नहीं है, पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है, नारेटिव बिल्दिंग में आप कम जो खजाने की बात आई, हम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में, जैन चौधरी से मैंने इंटव्यू किया, और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको, मैंने का आप तो चवणनी है, पलटने नहीं वाले थे, बीजेपी ने पलट दिया, उचाल दिया आपकी चवणनी को तो, तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे अखिलेश, दो पर क्यों मान गए वो कह, साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी, चेह मिल रही थी, और चेह में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थे, ये बात गलत है, और मैंने कई बार इ और आपका प्रतियासी कौन है, उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने का, वो मैंने सुईकार किया, केवल एक सवाल मुझफवर नगर का था, मैंने उनसे का कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं, तो हम उस पर भी विचार कर लें पर आपकी पसंद हरिंदर मलिक थे, और उन्होंने जब मेरी पसंद हरिंदर मलिक थे, तो उन्होंने का, मैं बात करना चाहता हूं उनसे, वो खुद हरिंदर मलिक उनसे मिल कर के आए, और अपनी बाचीत की, और उसके बाद पता लगा, कि गिंती में साथ छोटा है, दो ब आया, दो लोकसभा कोई हमने, जिस समय उनके बिधायक आये थे, और राइसभा मांग की थी उन्होंने, उस समय उनसे मैंने का दे कि हमारा साथ देना, उन सभी बिधायकों ने का दे कि हम आपका साथ देंगे, लेकिन वो साथ नहीं दे पाए, कीजिंदर शेकर, कोभी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया? क्योंकि अब हमारा जो अनुभरः राह है। जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादिय। उन्होंने समाजवादी पार्डी से तो लाव लिया है। लेकिन समाजवादी पार्डी को कुछ खास दे करकेल नहीं गये। इसमें बहुत साब्दान है हर चीज से, हर पैसले से, स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया, आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा, नहीं बहने रास्ता नहीं दिखाया, कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं, हम रोकते नियों नहीं, पल्लवी पटेल भ और कुछ भी मांग रहे हैं, यह डिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूं, क्या मैं राजस्तवा की डिमांड पूरी कर सकता हूं, क्या मैं मैं MLC की डिमांड पूरी कर सकता हूं, यह खेल कुछ और है, जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है, कि यह सब लोग एक और PDA बन प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइंस हो जाए जिससे में शुरुआती दौर में बात वी थी नितीश कुमार जी से उससे में भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख्य विपक्ष की भूमिका में आए तो उसके नेत्वत में इंडिया गडवन्दन बनी और वही रास्ता में अपनाया उसी रास्तिवे में चल ला हूँ नितीश कुमार का आपने जिक्र किया नितीश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामखा की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनियां गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहूल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागट बंदन की ओर से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थी नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर कर रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रस की एक कमजोरी रही किसी की नहीं है पर सित्यों के हिसाफ से जो फैसल इसमेंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं दर्वाजे खुले हैं आप चिनाओ की तारीक आ गयी है अब क्या बहस करें गट बंदन पर होली का तेवार नहोता तो नौमिनेशन हो गए होते आप तो नौमिनेशन हो रहे हैं तो बहुत यह आपसी जो विचारधाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो इगो क्लाशेस हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकम्मल गटबंदन नहीं बन पाया या जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिख रहा है इंडिया गटबंदन बन चुका है दिख रहा है और हमें उम्मीद है कि भार्धी जनता पार्टी इस बार हारेगी और जैसे मैंने पहले कहा भार्धी जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं एक लारिफिकेशन चाहूंगा पीफ और पिछड़ा दीफ और दलित तो है एफ और क्या है ये आधी आबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अलपसंख्यक भी निए इस पिछड़ा दलित अगड चाहिज़ादी लोगोंने के PDA के अंब्रेला केते है तो नहीं हो जाता है सबको जोरा जाए सबका साथ सबका वसक्ता क्या है जो समाजिक नया है उसका नारा है PDA अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है क्या आपकी तरफ से जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में MY Factor की बही मुस्लिम यादव वोट बैंक एक समी करन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है अब वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही आपका PDA यह है बहुजन आदिवासी और पूर जो हैं उन लोगों की वो बात कर रहे हैं आप भी यही कोशिश कर रहे हैं या is it too little too late यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही जो समाजवादियों नहारे कभी 80s में 90s में दिये वही नहारे हैं आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदीगाट वो वाला नहारा था तो आज PDA वाला नहारा है तो कोशिश यही है कि इस अंब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए अपना ग्रूप बड़ा किया जाए लोगों को जोड़ा जाए तभी BJP का मुकाबला हो सकता है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है आप जाद ही अणना नहीं कराना चाहते है जो हवादी के हसाफ से हक सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे बैठे रहे उन्हें आरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है उनको नौकरी नहीं दिया रही है जो नहीं विवस्ता अरेक्षड की है उससे पिष्डे दलितों का सबसे जादे हक चीना जा रहा है यह मूल भाबना के साथ खिलबार है उसके लिए नारा पीडिये है आज मदरसों का कैंसिल कर दिया गया है एक्ट जो बना था उस नियम और एक्ट को खतम कर दिया गया ति उनको हाक दिनाने का नारा है आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबसे ज़्यादे असरच्छत माहिला है और जो कुछ विवस्था हैं बनाए थी चाहिए वो डायल 100 बनाया था या 1090 बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी इसलिए पीडिये एक बड़ा नारा है जिसके तेधम सबनों को जुड़ने का आपने आदिया अबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंद्र मोदी और बीजेपी वहाँ कहीं आगे आपसे निकल गई लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे ज़्यादा असुरच्चित महलाएं अगर कहीं है तो भार्टी पार्टी की सरकार वे वो आखड़े बताते हैं यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ किसी महला के साथ अन्याय नहीं हो रहा हूँ और जो विवस्था हैं बनाई दी सुरक्षा को ले करके वो सब समाप्त कर दी इनोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी हैं वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.36 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुझान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया अखिलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल लेविल पर पार्टी है और बहुत सारे मददाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है इसलिए नैशनल मुद्दों को लेकर के और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हो काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी नैशनल इमेज नहीं बना पाती है हाला कि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलियें वो एक्जेंप्ररी काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गडवंदन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गडवंदन में इसलिए समाजवादी पार्टी साथ हाई है अमेठी से रहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं कॉंग्रिस पार्टी क्या फैसला लेगी उसके बारे में मैं चर्चा नहीं कर सकता हूँ आपकी निजी राय तो होगी को कॉंग्रिस पार्टी फैसला लेगी हमारा पूरा केडर और पूरा संगठन उसकी मजद करेगा एक उर्जा एक उतसाह बनता है ना मैं यह फैसला नहीं ले सकता हूँ कि को कॉंग्रिस किसको लाएगी लेकिन मैं यह भरोसा दिला सकता हो कि कॉंग्रेस पार्टी जहां भी जिस वित्यासी को उतारेगी जितनी भी गटबंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा फिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखिलेश यादव लड़ने चाहिए लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई ए आएम आएम वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पका करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखिलेश यादव वहां गए तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है आजड़ी आजमखां साब वहां से कई बार रहे हैं लोग सबह के साथ उन्होंने जिताया हैं कि बढर बिधाइक रहे है उनका छेत रहे हैं तो क्या लोक्तद में अनकी राय नहीं लेए तो चुनाव लड़ेंगे जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ आप चुनाव लडने वाले हैं चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे और चुनाव लड़ रहे हैं तो कहां से लड़ेंगे चुनाव लड़ना चीए मैंने इसलिए पहले का चुनाव लड़ना चीए उर्जा और उत्साह आपके कारेकरताओं में तब ही आएगी कि अखिलेश वहिया आगए मैदान में मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ और लोकसवा चुनाव लड़ना लड़ना थे तो हजार में लड़े थे पहली दफाव लेक उसके बास सदन में गया मैं उननीस में में लड़ना हाँ क्योंकि परसिती के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्टीफा देना पड़ा आएगा चुनाओ तो फिर लड़ा जाएगा चुनाओ तो चुनाओ लड़ा जाएगा एक और जो आरोब BJP लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोब में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं आरे यादव उमीदवार मुलायम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसेसरी बहस इसलिए बीजेपी करती क्योंकि बीजेपी मुकाबला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहा हूँ हो सकता मैंने आपका ना देखा हूँ लेकिन वो चैनल अब इस बात पर तो मैं शिकायत दर्ज कराऊंगा अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मैं आप देखना शुरू करूँ लेकिन शर्त ही ही है कि ये ए वी वी पी चैनल न बन जाए हो ही नहीं सकता ये यहाँ पर मैं खुला एलान कर रहा हूँ आप अपनी सीट का नाम बताने को तैयार नहीं मैं खुला एलान कर रहा हूँ ए बी पी न्यूज ए बी पी न्यूज रहेगा आपको रखे आगे रखेगा ए बी वी पी कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना बी जे पी अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ न जाने क्या क्या आरूप लगाते थे वही लोग सुझाव दे रहें कि आप क्या कर रहें ये और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा उसको लगने के लिए फैसला लेगी पार्टी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्ज का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरुन गांदी कुछ नाव लड़ाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले है दर्वाजे नहीं सॉफ्ट कॉर्णर तो रहेगा पार्टी का soft corner है अगर कोई अच्छा प्रत्यासी मिल जाएगा BJP के लोग हमारे प्रत्यासी पे डाका मार रहे हैं अगर कोई उनके party का प्रत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं और एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से BJP ने लोगों को समझाया उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ ब्रश्ताचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वे पक्षो अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है यह बार ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थी हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो बूत का आखरी दिन का management है आखरी दिन का जो management है रात से लेकर के सुबह तक वाला यह परचार खतम होने के बास से लेकर के बोट डालने के समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं मैं नहीं कह सकता हूं सीधा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धनबल है उनके पास वो management है Congress आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्रचार कैसे करें नेताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जाहाज में नहीं बेज सकते विज्यापन नहीं दे सकते इश्टहार नहीं लगा सकते ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है बहुत अच्छा शब्द नहीं है वो हार की खीज है या ये हकीकत है के बले account seize नहीं हो रहे है मुख्यमंत्री सीज हो रहे है आप सोचिए ये हार का डर नहीं है बीजेपी का बीजेपी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो election face करते ये हार चुके हैं इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम कहे जा रहे है क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है जिन किसानों से इन्होंने ये कहा कि आपकी आय दोगनी होगी जिन किसानों को कहा कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको आप बताईए क्या है इन्होंने तयारी की उसके लिए आपने दिल्ली से कहा कि हमने agriculture infrastructure के लिए एक लाग क्रोड रुपे रखे बजट में आप बताईए expressway के किनारे या उत्तफदेश में एक भी मंडी बनाई हो उन्होंने बताओ आखर किस जगह किसान जाकर के MSP ले ले या लावकारी मूले ले ले जिन्होंने ये कहा कि हम आए दोग नहीं कर देंगे क्या किसान की आज महिंगाई इस महिंगाई में आए दोग नहीं हो गई जब डीजल, पैट्रॉल, जीस्टी और हर किटनासक दवाई से लेकर के जरुत की चीज किसान की महिंगी है तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े इसलिए भारती जन्ता पार्टी इस तरह का काम कर रही है इलेक्टर बॉंड्स में इनकी घंटी बज गई उसका जवाब इनके पास नहीं जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे हैं ये चलने वाली नहीं है इस बार इस बार देश का किसान देश का मजदूर देश का नौजमान इनका घंट चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसभा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गुन सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है आप मुझसे बेतर जानते हैं इतने साल आपने राजनीती की है जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता देती है बोट कम हुआ बीजेपी का कम उतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था वही मेरा सवाल है बिपक्ष का बोट बढ़ा इसलिए मैंने आप से कहा बीजेपी अपने मैनेजमेंट से जीत रही है मुद्दों से नहीं जीत रही है अगर मुद्दों से जीत रही होती तो बुनियादी मुद्दे आम जनता के मुद्दे से भादिन तबाड़ी भाग क्यों रही है उसी में अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दूँ 2019 के लोकसभा चुनाव की बात करें तो 6000 रुपे की किसान कल्यान सम्मान निधी बीजेपी लेकर आई लोगों ने हातो हात लिया और राहुल गांदी ये कहते रह गए जी मेरी एक नियाए योजना भी है 72 अजार उपए दूंगा 6000 रुपे महीने के दूंगा और 6000 रुपे साल 500 रुपे महीने वाली योजना को हातो आत ले लिया लोगों ने देश की जनता उस भारत में 80 करोड़ लोगों को यह अनाज दे रहे हैं, राशन दे रहे हैं, खिला रहे हैं, कोई कल्पना कर सकता है, यह अर्थववस्ता क्या है, जहां पर हमारा किसान दुखी है, यह दूसरे लोग लापा रहे हैं, चालिस दशमलव एक फीजदी संपत्ती है, यह सच्चाई है, जो आकड़े दिखने, यह जिम्यदारी समाजवादियों की या और निभिपक्ष के लोगों की है, कि जनता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर के जाए हूं, जनता दुखी ही बैटी है, कोईमन मिनमम प्रोग्राम क्यों नहीं आ रहा है, तो चुनाव आ गए, अधिज़ गोशना हो गई, अधिस उचना जारी हो गई, कोईमन मिनमम प्रोग्राम तो आए गई आएगा, समाजवादी पर्टी का विज़न ड़्ोकुमेंट भी आएगा, और विजन डोकुमेंट कम से कम यह आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती जिनतापाटी की सरकार ने 15 लाख करोड किसान का उद्योग पतियों को कर्ज माफ किया है क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता हमारे विजन डॉकमेंट में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों देश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन वाउन मिनिमम प्रोग्राम में आकरी सवाल योगी कह गए असी में असी आप कितनी सीट जीतने वाले हैं असी हराओ नौगरी पाओ असी हराओ संकट बचाओ असी हराओ लोग्थंद बचाओ कितना हराओ असी में से आप कितने जीतेंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक कौन बच गए अब कोई हो सकता एक हो कोई अच्छा प्रदान मंद्री बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आप आए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में घोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धन्यवाद पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ एडी सीबियाई की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा हैं आपकी पार्टी समेथ 10 दलों ने खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है कॉंग्रस गुरेज कर गई थी तुनमूल कॉंग्रस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उलजन भरी हो जाती है क्या यह समाझवादी particular की बात कर रहे हैं वही तो मैंने कहा कि जो लआप पहुचा सकते हैं कि सरकार में रहकर के वह चंदाण ही बोलाहा सकता है और जिस तरह बीजेपी को मिला है वह चंदाण ही बीजेपी का बीजेपी की किसी के आड में छिपनी सकती है यह electoral bond नहीं है यह BJP का band बजगिया है यह इससे छिपना चाहते है इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे है क्या कलबना कर सकते है आप Congress की बोली बोल रहे हैं कि 5 बजे अपलोड हुआ Election Commission की साइट पर अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और 7 बजे अर्विंद केजरिवाल के यहां E.D. पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ electoral bond की जैसे ही सूशना जारी होती है यह Supreme Court माने Supreme Court की तरफ से और Election Commission की तरफ से C.A. लागु खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा हूँने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे है उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP News नहीं देखते हैं लगता है सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उमीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP channel ना बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ ABVP channel ना बन जाए हम आपको रखे आगे वाले हैं क्योंकि जो और channel है हम जनता को आगे रखने वाले है हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ते जो और channel है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग और डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकार्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकद्मों का क्या जो चाहिए उसको मुकद्मा लगा दिया जूटे मुकद्मे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकद्मे लग रहे हैं यहां पर और उत्तपदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकत में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डेथ में नंबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे जादा असुरच्चित अगर कही है तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके अकड़े कहां है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती ची आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं वताईश सरकार के कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया परकेंदर सरकार हो ये डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रस्टाचार के खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आखड़े आते हैं जो बाते आती हैं चाहे राहूल गांदी ओ, सोनिया गांदी ओ, नाशनल हेरल केस में वो जमानत पर हैं तिजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं ममताब एनरजी उनके बतीजे को, उनके ऊपर कारवाई हो रही है उसमें आपका भी नाम आ जाता है, वो कह रहे हैं यह सबका नंबर लगाने वाले हैं यह भरष्टाचारियों का गटबंदन है यह इंडिया अगर भरष्टाचारियों का गटबंदन है तो जिन पर कभी CBI, ED, Income Tax के छापे लगते थे बाधे जिनता बार्टी में जाते ही उन संस्थाओं का क्या हुआ महराश्ट उठा लीजे आप महराश्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है जो भरष्टी जिनता बार्टी में है उस पर ED, CBI, Income Tax की पहले जाच न चल लही हो जिस समय से ED, CBI, Income Tax की जाच हुई वो BJP में चले गए वो जाच है खतम हो गई बड़े पदों पर बैठे हुए इसी तरह बंगाल में उधारण है इस तरह यूपी में उधारण है और जो लोग भेश्टा चार की बात कर रहे है ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं कभी एक्सप्रेस पे जाईए आप आगरा लखनू पे भी चल लीजिए आप और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन जिसका काम पूरा BJP ने किया पूर्वाणचल एक्सप्रेस उस पे चल करके देख लीजिए आपको डिफरेंस नजरा जाएगा और बुनेलखन एक्सप्रेस जिसका उद्गार्ण प्रदामंती ने किया आज भी काम चल ला है उस पर अगर भेश्टा चार शामिल नहीं था अगर क्वालिटी से कंप्रुमोईज नहीं किया था सरकार ने तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर तो केवल भेश्टा चार लें देने क्या मुनाफ़ा ज़्याद है कमाने देने लोगों को वो भेश्टा चार नहीं है लोगों को पद दे करके खुश करें क्या वो भेश्टा चार नहीं है आप अगर बीजेपी के साथ हैं तो आपको सिक्यूरटी मिल जाएगी कैटिगरी बदल जाएगी क्या वो भेश्टा चार नहीं है लाब देना ज़रूर से ज़्याद है लाब देना, क्या वो भेस्टाइचार नहीं है? पर जन्ता के जहन में BJP पर भेस्टाइचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है, ये बात माuntedे आप? जनता जान गई है कि इन से ज़्यादा भेष्टाचार किसी सरकार ने ने किया होगा इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में क्या उत्तवधिस के सब गड़े बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पाँच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ और कई परिख्षाएं कैंसल क्या ये पिश्टा चार नहीं है इनके बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे क्या स्टीफ ने नहीं पकड़ा उनको और फिर सब चांचे स्टीफ कोई क्यों जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया क्या ये भिष्टा चार नहीं है साट लाग बच्चों का आपने भविस अंदकार में डाल दिया ये बीजेपी के लिए भिष्टाचार नहीं है क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं क्या उगी कल्ब ना कर सकता है कि एक नौज़मान ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख करके जाता है पत्र में कि इन धिग्रियों का क्या होगा अपने माबाप को लिख करके जाता कि मैं जला करके जा रहा हूँ इन धिग्रियों से क्या फाइदा कि मुझे नौकरी नहीं मिल लए इसी तरह फुरुजबाद की एक बेटी जब पेपर कैंसल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने ये भरष्टाचार नहीं है आरख्षण को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर्णा देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भरष्टाचार करकर के आरख्षण खा रही है मुख्वंतीजी सदन में कहते है कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्वंतीजी जारी नहीं कर पाए क्या ये बस्टाचार नहीं है बेमानी नहीं है पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है नारेटिव बिल्डिंग में आप कमजोर पड़ते हैं क्या बीजेपी के मुकाबले बीजेपी पे खजाना है खजाना लुटा रहे हैं वो नारेटिव कैसे क्रेट होगा आप खजाना भर भर करकर गर पैकेज देदेंगे खजाने की बात आई हम चवन्नी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जैन चौधरी से मैंने इंटिव्यू किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवन्नी है पलटने नहीं वाले थे बीजेपी ने पलट दिया उचाल दिया आपकी चवन्नी को तो तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे आखिलेश दो पर क्यों मान गए वो कह साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी चै मिल रही थी और चै में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थी ये बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा लाइंस हुआ ये बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंक से भी कि आपके पास समीकर्ण क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने स्विकार किया केवल एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में करके आए और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ जैनत ऐसे छोड़ कर चले गए राज्यासभा भी दी आपने सवाल ये नहीं है इससे बड़ा सवाल ये कि एक लोगसभा नहीं हमने हमने दुखा खाया दो लोगसभा कोई हमने जिस समय उनके बिधायक आये थे और राजसभा मांग की थी उन्होंने उस समय उनसे मैंने कहा दे कि हमारा साथ देना उन सभी बिधायकोंने कहा दे कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदरशेकर को भी आपने नगीनAh से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो ऑनुभव राह है जिन-जन साथियों को साथ लिया है समाजवाधियों उन्होंने समाजवाधी पार्डी से तो लाव लिया है लेकिन समाज़ादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसले बहुत साथदान है हर चीज से स्वामी प्रसाद मौरिया को माहसचिव बनाया आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा नहीं मैंने रास्ता नहीं दिखाया कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उने पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है उस पर विचार किया रह सकता है एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं यह दिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूं क्या मैं राजसभा की दिमांड पूरी कर सकता हूं क्या मैं मैं एमल्सी की दिमांड पूरी कर सकता हूं या खेल कुछ और है जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है कि यह सब लोग एक और PDA बनाने चले थे कॉंग्रेस के साथ मिलकर और अखिलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे ये कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाओं ने रखा मैं केबल सीधा चल ला हूँ प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए जिस समें शुरुआती दोर में बात वी थी नितीश कुमार जी से उस समें भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख्य विपक्ष की भूमिका में आए तो उसके नेत्वत में इंडिया गडवंदन बनी और वही रास्ता मैंने अपनाया उसी रास्ते पर मैं चल ला हूँ नितीश कुमार का आपने जिखर किया नितीश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाख की खमखां की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहूल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागट बंदन की ओर से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थी नितीश कुमार को अब लेकिन वो ऐसे सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर कर रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रस की एक कमजोरी रही कमजोरी किसी की नहीं है पर सित्यों के हिसाफ से जो इसमें जो कन्फिजन हुआ या जो भी रिंड़े लिए गए वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जन्हें प्रधानमंतरी बना था और बीजेपी की साजिश देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी ख खुले हैं दर्वाजे खुले हैं अब चुनाओ की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गठवंदन पर होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन्स हो गए होते हैं अब तो नॉमिनेशन्स हो रहे हैं तो बहुत देर उचकी है यह आपसी जो विचारधाराओं के मतभेद क इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिख रहा है इंडिया गठवंदन बन चुका है दिख रहा है और हमें उम्मीद है कि भार्थी जंतापार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा भार्थी जंतापार्टी का घमंड का घड़ा इस बार कि आदिए बादी भी हो जाता है अगाड़ा भी हो जाता है अलपसंक्यत भी इस पिश्रा दलित अगडे भी हो जाते हैं आधिऑबादी अदिवासी भी है और पेड़ी, दुखि अगड़ी भी हैई व sì इसमें कम से कम कोशिश की है समाजवादी लोगों ने कि PDA के अम्बरेला कहता है सबको जोड़ा जाए सबका साथ सबका विकास क्या है कम से कम वो कह रहे है नारा दे रहे हैं लेकिन वो नारे का असर नहीं है जो काम करना चाहिए नारे के तेद वो नहीं हो रहा सबका साथ तो है लेकिन गैरा बड़ाबरी नहीं खतम होती सबके साथ में ये PDA जो है वो गैर बड़ाबरी खतम करने का नारा है जो समाजी नया है उसका नारा है PDA अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है किया आपकी तरफ से जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में MY Factor की बही मुस्लिम यादव एक वोट बैंक एक समी करन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है अब वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही आपका PDA यह है बहुजन आदिवासी और पूर जो हैं उन लोगों की वो बात कर रहे हैं आप भी यही कोशिश कर रहे हैं या इस टू लिटल टू लेट यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही जो समाजवादियों नारे कभी 80's में 90's में दिये वही नारे हैं आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदीगाट वो वाला नारा था तो आज PDA वाला नारा है तो कोशिश यही है कि इस अंब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए अपना गुरूप बड़ा किया जाए लोगों को जोड़ा जाए तभी बीजेपी का मुकाबला हो सकता है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और एन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे गरना नहीं कराना चाहते है जो हवादी के हसाब से हक सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे बैठे रहे उन्हें आरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है उनको नौकरी नहीं दिया रही है जो नई विवस्ता आरेक्षड की है उससे पिष्डे दलितों का सबसे ज़्यादे हक चीना जा रहा है यह मूल भाबना के साथ खिलबार है उसके लिए नारा पीडिये है आज मदर्सों का कैंसिल कर दिया गया एक्ट जो बना था उस नियम और एक्ट को खतम कर दिया गया ति उनको हक दिलाने का नारा है आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरूवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबसे ज़्यादे असुरच्छित माहिला है और जो कुछ विवस्थाएं बनाए थी चाहिए वो डाइल 100 बनाया था या 1090 बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी इसलिए PDA एक बड़ा नारा है जिसके तैदम सबनों को जोड़ने का काम करें यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंदर मोदी और बीजे पी वहाँ कहीं आगे आप से निकल गई है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे जादा असुरचित महिलाएं अगर कहीं है तो भारती जिम्ता पार्टी की सरकार वे वो आखड़े बताते हैं यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ, किसी महिला के साथ अन्यायना हो रहा हो और जो विवस्था हैं बनाई दी सुरक्षा को ले करके वो सब समाप्त कर दी इनोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दिये हैं कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.3-6 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुजान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गए आखिलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल लेविल पर पार्टी है और बहुत सारे मद्दाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है इसलिए नैशनल मुद्दों को लेकर के और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हो काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी नैशनल इमेज नहीं बना पाती है हलांकि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलियें वो एक्जेंप्ररी काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव नहो इसलिए एक गडवंदन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गडवंदन में इसलिए समाजवादी पार्टी साथ हाई है अमेठी से राहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं कॉंग्रिस पार्टी क्या फैसला लेगी उसके बारे में चर्चा नहीं कर सकता आपकी निजी राये तो होगी जो भी कॉंग्रिस पार्टी फैसला लेगी हमारा पूरा कैडर और पूरा संगठन उसकी मदद करेगा एक उरजा एक उत्साहा बनता है ना मैं ये फैसला नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रिस किसको लड़ाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि कॉंग्रिस पार्टी जहां भी जिस विर्तियासी को उतारेगी जितनी भी गटबंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा पिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखलेश यादव लड़ने चाहिए लोग सभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखिलेश यादो वहाँ गए लेखे आजम खान साहब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ है अगर किसी लोग सभा सीट को ले करके चर्चा उनसे हुई है तो दूसरे लोग के क्या तकलीफ है आजड़ी आजम खान साहब वहाँ से कई बार रहे हैं लोग सभा के साथ उन्होंने जिताया है कई बार बिधायक रहे हैं उनका छेत रहे हैं तो क्या लोकतन में हम उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी क्या राय दी जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं यह मान कर चलूँ आप चुनाव लड़ने वाले हैं चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे और चुनाव लड़ना चीए तो चुनाव लड़ना चीए मैंने इसलिए पहले का चुनाव लड़ना चीए और जाव उर्जा और उत्साह आपके कारेकरताओं में तब ही आएगी कि अखिलेश वहिया आगए मैदान में मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ और लोकसवा चुनाव लड़ना चीए दो अजार में लड़े थे पहली दफाव लेकर उसके बास सदन में गया मैं 19 में मैं लड़ा क्योंकि परसिति के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्टीफा देना पड़ा आएगा चुनाव तो फिर लड़ा जाएगा चुनाव तो चुनाव लड़ा जाएगा एक और जो आरोप BJP लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोप में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसेसरी बहस इसलिए BJP करती क्योंकि BJP मुकाबला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहा हूँ हो सकता मैंने आपका नहीं देखा हूँ अब इस बात पर तो मैं शुकायद दर्ज कर रहा हूँ अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मैं आप देखना शुरू कर रहा हूँ लेकि शर्त ही ही है कि ये AVVP चैनल न बन जाए हो ही नहीं सकता यह यहाँ पर मैं खुला एलान कर रहा हूँ आप अपनी सीट का नाम बताने को तैयार नहीं मैं खुला एलान कर रहा हूँ ABP News, ABP News रहेगा आपको रखे आगे रखेगा ABVP कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना BJP अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं बात PDA की करते हैं और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी परत्यासी जीतेगा उसको लड़ने के लिए फैसला लेगी पाठी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्स का है फैसला यह ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरुन गांदी को चुनाब लड़ाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले हैं दर्वाजें नहीं, soft corner तो रहेगा, party का, soft corner है, अगर कोई अच्छा प्रतियासी मिल जाएगा, BJP के लोग हमारे प्रतियासी पर डाका मार रहे हैं, अगर कोई उनके party का प्रतियासी आ रहा होगा, अच्छा तो हम विचार करेंगे उस पर, तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं पर एक चीज किया आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से बीजेपी ने लोगों को समझाया उनकी नबस टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ भ्रष्टाचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वे पक्षो अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है यह बार ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थे हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो बूत का आखरी दिन का management है आखरी दिन का जो management है रात से लेकर के सुबह तक वाला यह परचार खत्म होने के बास से लेकर के बोट डालने के समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यही कर रहे है मैं नहीं कह सकता हूं सीधा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धनबल है उनके पास वो management है कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्रचार कैसे करें निताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जाहाज में नहीं बेज सकते विज्ञापन नहीं दे सकते इश्टहार नहीं लगा सकते ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है बहुत अच्छा शब्द नहीं है वो हार की खीज है या ये हकीकत है केबल एकाउंट सीज नहीं हो रहे है मुख्यमंत्री सीज हो रहे है आप सोचिए ये हार का डर नहीं है बीजेपी का बीजेपी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो इलेक्शन फेस करते ये हार चुके हैं इसलिए नेरेटिव बदलने के लिए ये काम किये जा रहे हैं क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है जिन किसानों से इन्हों ने ये कहा कि आपकी आय दोगनी होगी जिन किसानों को कहा कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको आप बताईए क्या है इन्होंने तयारी की उसके लिए आपने दिल्ली से कहा कि हमने एरिकल्चर इंफरेस्टेक्शर के लिए एक लाख क्रोर रुपे रखें बजट में आप बताईए एक्सप्रेस वे के किनारे या उत्तफदेस में एक भी मंडी बनाई हो इन्होंने बताओ आखर किस जगह किसान जाकर के MSP ले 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 या लावकारी मूल ले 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 जिन्होंने ये कहा कि हम आयदोगनी कर देंगे क्या किसान की आज महंगाई इस महंगाई में आयदोगनी हो गई जब डीजल, पैट्रॉल, जीस्टी और हर कीड़नासक दवाई से ले करके जरुत की चीज किसान की महंगी है तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े इसलिए भारती जन्ता पार्टी इस तरह का काम कर रही है इलेक्टर बॉंड्स में इनकी घंटी बजगई उसका जवाब इनके पास नहीं जो ये गारंटी की घंटी बज़ा रहे है ये चलने वाली नहीं इस बार इस बार देश का किसान, देश का मजदूर, देश का नौजवान इनका घंट चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसभा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गुन सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है आप मुझसे बेतर जानते इतने साल आपने राजनीती की है जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता देती है बोट कम हुआ बीजेपी का कम उतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था वही मेरा सवाल है बिपक्ष का बोट बढ़ा इसलिए मैंने आप से कहा बीजेपी अपने मैंने बेनेज्मेंट से जीत रही है अगर मुद्वों से जीत रही होती तो बुन्यादी मुद्जे आम जनता के मुद्जे से भादिन तबाडी उश्वाग क्यों रही है अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दू 2019 के लोगसभा चुनाव की बात करें तो 6,000 रुपए की किसान कल्यान सम्मान ने धी BJP लेकर आई लोगों ने हातो हात लिया और राहुल गांदी ये कहते रहे गए जी मेरी एक न्याय योजना भी है 72,000 रुपए दूँगा 6,000 रुपए महीने के दूँगा और 6,000 रुपए साल 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोसा किया भारती जनता पाटी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई हैं गरीब के उपर, किसान के उपर जो लोग विश्गुरू बनाने की बात कर रहे हैं जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनास दे रहे हैं राशन दे रहे हैं कोई कलपना कर सकता है यह अर्थववस्ता क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है एक फीज़दी जंख संख्या के पास 40.1 फीज़दी संपत्ती है यह सच्चाई है जो आकड़े दिखने यह जिम्यदारी समाजवादियों की या और निबिपक्ष के लोगों की है कि जनता के बीच में इस बार इन सबालों को लेकर के जाए हूँ जनता दुखी ही बैटी है Common Minimum Program क्यों नहीं आ रहा अब तो चुनाव आ गए अधी घोषना हो गई अधी सूचना जारी हो गई Common Minimum Program तो आए गई आएगा समाजवादी पार्टी का Vision Document भी आएगा और Vision Document कम से कम यह आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती इनता पार्टी की सरकार ने 15 लाग करोड किसान का उद्योग पतियों का करज माफ किया है क्या किसानों का करज माफ नहीं हो सकता हमारे Vision Document में होगा के उत्तर प्रदेश के किसानों का करज माफ हो ये सामिल हो हमारे Convon Minimum Program में आखरी सवाल योगी कह गए असी में असी आप कितनी सीट जीतने वाले हैं असी हराओ नौगरी पाओ असी हराओ संकट बचाओ असी हराओ लोग थंद बचाओ कितना हराओ असी में से आप कितने जीतेंगे एक के अलावा सब हर जाएंगे एक के अलावा सब हर जाएंगे एक कौन बच गए अब कोई हो सकता एक हो कोई अच्छा प्रदान मंतरी बचेंगे सिर्फ ये मैं नहीं करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आप आए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धनेवाद पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ एडी सीबियाई की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा हैं आपकी पार्टी समेट दस दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है कॉंगरस गुरेज कर गई थी तुनमूल कॉंगरस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उलजन भरी हो जाती है क्या यह समाजवादी पार्टी उत्तपदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रह करके वो चंदा नहीं बोला जा सकता है और जिस तरह बीजेपी को मिला है वो चंदा नहीं है बीजेपी का बीजेपी किसी के आड में छिप नहीं सकती है यह लेक्टरल बॉन नहीं है ये बीजेबी का बेंड बज गया है ये इससे छिपना चाहते हैं इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं क्या करबना कर तकते हैं आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ एलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और साथ बजे अर्विंद केजरिवाल के हाँ एडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है या सुप्रीम कोर्ड माने सुप्रीम कोर्ड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सी एलाओ उखड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा उने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जादा है कि जो आकड़े निकल करका रहे है उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP न्यूज नहीं देखते हैं सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बैस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP, AVP चैनल न बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ? ABVP चैनल न बन जाए हम आपको रखे आगे वाले हैं हम जनता को आगे रखने वाले हैं हम जनता के मुद्दे उनके सरुकारों का पीछा नहीं चोड़ती है जो और चैनल हैं जिस तरीके से बहस और मुद्दों पे होती हैं उन मुद्दों पे बहस नहीं कर रहे हैं और जबसे credibility चैनलों के खतम हुए है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अर्विंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का, जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आजाएगा अगर डरी होता तो राजनित क्यों करते हम लोग डरी होता और डर सी ये बात समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकॉर्ड मनाने जा रहे हैं जूटे मुकत्मों का क्या जो चाहिए उसको मुकत्मा लगा दिया जूटे मुकत्मे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकदमे लग रहे हैं यहां पर और उत्तपदेश में एक उधार नहीं कई उधार में दे सकता हूं जहां पर जूटे मुकदमे लगा करके लोगों को फसाय गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरच्चित अगर कही हैं तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके आकड़े कहां है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेट मीट के जिसमें देश के प्रदानमंती ची आए बाद में groundbreaking ceremony हुई वो कारकाने कहां लगे हैं बताए सरकार की कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया पर केंदर सरकार हो ये डबल एंजिन जो सरकार है UP की सरकार कहती है बरस्ताचार के खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आखड़े आते हैं जो बाते आती हैं चैराहूल गांदी हो सोनिया गांदी हो नाशनल हैरल केस में वो जमानत पर हैं तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं ममताव एनरजी उनके बतीजे को उनके उपर हुआ ही हो रही है उसमें आपका भी नाम आ जाता है वो कह रहे हैं यह सब का नंबर लगाने वाले हैं यह ब्रश्टाचारियों का गड़बंदन है यह इंडिया अगर ब्रश्टाचारियों का गड़बंदन है तो जिन पर कभी CBI ED इंकम टेस्टे च्छापे लगते थे बाते जिनतां बार्णी में जाते ही उन संस्थाओं का क्या हुआ महराश्ट उठा लीजे आप महराश्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है जो भारते जिनतां पार्टी में है उस पर EDC वे इंकम टेस्ट की पहले जाच न चल लई हो जिस समय से EDC वे इंकम टेक्स की जाच हुई वो बीजेपी में चले गए वो जाचे खतम हो गई बड़े पतों पर बैठे हुए इसी तरह बंगाल में उधारण है इस तरह यूपी में उधारण है और जो लोग भश्टाचार की बात कर रहे हैं यह तमाम सवाल खड़े हुए हैं तो भी एक्सप्रेस पे जाईए आप आगरा लखनू पे भी चल लीजी आप और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया पुर्मानचल एक्सपे उस पे चल करके देख लिए आपको डिफरेंस नजर आ जाएगा और बुनेल है क्यों चल ला है वहां पर तो किवल भरन आप्षटाचार लेंदे случае कैं मुनाफा ज्याद है कमाने देने हैं लोगों को वहिताचार नहीं है किबा करके खुश करने क्या वो भर सचार नहीं है कि आप अगर बीजेपी के साथ है तो आपको सेक्योर्टी मिल जाएगी तो ए ब्रश्टाचार नहीं है। लाब देना, ज़रूर से ज़्याद है लाब देना, क्या वो ब्रश्टाचार नहीं है। कि घ्रेजयान पड़ान कनम संदेट। बीजेपी के सरकार नहीं थी, बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया, और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया, क्या ये भिष्टाचार नहीं है, साथ लाग बच्चों का आपने भविस्थ अंदकार में डाल दिया ये बीजेपी के लिए भिस्टाचार नहीं है क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं क्या उगी कल्ब ना कर सकता है कि एक नौजबान ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख करके जाता है पत्र में कि इन धिग्रियों का क्या होगा अपने माभाप को लिख करके जाता है कि मैं जला करके जा रहा हूं इन धिग्रियों से क्या फायदा कि मुझे नौकरी नहीं मिल लए इसी तरह फुरुजबाद की एक बेटी जब पैपर कैंसल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने ये भरष्टाचार नहीं है आरच्छन को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर्णा देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भरष्टाचार करकर के आरच्छड खा रही है मुख्वंतीजी सदन में कहते है कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्वंतीजी जारी नहीं कर पाए यह बस्ता चार्ड नहीं है बेइमानी नहीं है पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है नारेटव बिल्डिंग में आप कमजोर पड़ते हैं क्या बीजेपी के मुकाबले बीजेपी पर खजाना है खजाना लुटा रहे हैं वो निरेटिव कैसे क्रेट होगा आप खजाना भर भर करके पैकेज देदेंगे खजाने की बात आई हम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जैन चौधरी से मैंने इंटिव्यू किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवणनी है पलटने नहीं वाले थे बीजेपी ने पलट दिया उचाल दिया आपकी चवणनी को तो तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे या खिलेश दो पर क्यों मान गए वो कह साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी चेह मिल रही थी और चेह में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थी ये बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा अलाइंस हुआ ये बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंक से भी कि आपके पास समीकंड क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने सुईकार किया केवले एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने का मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरिंद मलिक उनसे मिलकर के आई और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ जैनत ऐसे छोड़ कर चले गए राज्यसभा भी दी आपने सवाल यह नहीं है इससे बड़ा सवाल यह कि एक लोगसभा नहीं हमने हमने दोका खाया दो लोगसभा कोई हमने जिस समय उनके बिधायक आये थे और राज्यसभा मांग की थी उन्होंने उस समय उन से मैंने का दे कि हमारा साथ देना उन सभी भिधायकों ने का दे कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदरशेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसले बहुत साथ दान है हर चीज़ से स्वामी प्रसाद मौरिय को माहसचिव बनाया, आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा, नहीं मैंने रास्ता नहीं दिखाया, कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं, हम रोकते नहीं उने, पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई, अगर आप कोई जीतने वाला प्र पूरी कर सकता हूं, क्या मैं राजस्वा की दिमांड पूरी कर सकता हूं, क्या मैं मैं MLC की दिमांड पूरी कर सकता हूं, या खेल कुछ और है, जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है, कि ये सब लोग एक और PDA बनाने चले थे, कॉंग्रस के साथ मिलकर, और अखिलेश मैं कि बस सीधा चल ला हूँ प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए जिस समय शुरुआती दोर में बात वी थी नितिश कुमार जी से उस समय भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख्य विपक्ष की भूमिका में आए तो उसके नेत्त में इंडिया गड़बंदन बनी और वही रास्ता मैंने अपनाया उसी रास्तिवे में चल ला हूँ नितिश कुमार का आपने जिक्र किया नितिश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामखा की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितिश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनेतिक भूल थी विपक्षी महागट बंदन की और से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थी नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर के रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रेस की एक कमजोरी रही कमजोरी किसी की नहीं है पर सित्यों के हिसाफ से जो फैसले हो उसमें जो कंफ्यूजन हुआ या जो भी रिंडे लिया गया वह से खुले हैं अब चुनाओ की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गठबंदन पर होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन हो गए होते हैं अब तो नॉमिनेशन हो रहे हैं तो बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचार धाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो इ उसका दबाव काम आता दिख रहा है इंडिया गठबंदन बन चुका है दिख रहा है और हमें उम्मीद है कि भारती जनता पार्टी इस बार हारेगी और जैसे मैंने पहले कहा भारती जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मू हो जाता है अलपसंख्यक भी इस पिश्रा दलित अगड़ी भी हो जाते हैं आदियावादी भी ए अलपसंख्यक भी है आदिवासी भी है और पीड़ी दुखी अगड़ी भी है इसमें इसमें कम से कम कोशिस की है समाजवादी लोगों ने कि PDA के अम्बरेला केता है सब को जोड़ा जाए सबका साथ सबका विकास क्या है कि कम से कम वो कह रहें नारा दे रहें लेकिन वो नारे का असर नहीं है जो काम करना चाहिए नारे के तैद वो नहीं हो रहा सबका साथ तो है लेकिन गैरा बड़ाबरी नहीं खतम होती सबके साथ में यह PDA जो है वो गैर रहे हैं बिहार में, MY factor कि बही मुस्लिम यादव एक vote bank, एक समी करन, वो आपके लिए भी काम करता है, वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है, वो माई बाप पर चले गई, और बाप भी वही है, आपका PDA यह है, बहुजन, आदिवासी और पूर जो हैं, उन लोगों की वो ब इंटीज में दिये, वही नारे हैं आज, लेकिन वही नाम बदल गया, अगर कभी संसुपाने बांदीगाट, वो वाला नारा था, तो आज PDA वाला नारा है, तो कोशिस यही है, कि इस अंब्रेला के अंदर, सब लोगों को शामिल किया जाए, अपना ग्रूप बड़ा किय जाए, लोगों को जोड़ा जाए, तभी बीजेपी का मुकाबला हो सकता है, और सबसे ज़्यादा भेदवाब और एन्या इनी के साथ हो रहा है, आप जादेगर नानी कराना चाहते हैं, जो हाबादी के हिसाब से हग सम्मान मिलना चाहिए, वो नहीं मिल पा रहा है, यहां पिष्डे दलितों का सबसे ज़्यादे हख चीना जा रहा है, यह मूल भाबना के साथ खिलबार है, उसके लिए नारा पीडिये है, आज मदर्सों का कैंसिल कर दिया गया है, एक्ट जो बना था उस नियम और एक्ट को खतम कर दिया गया, ति यह उनको हग देनाने का नारा है, आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है, आदि आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है, क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबसे आदे असुरच्छित महिला हैं, और जो कुछ विवस्था हैं बनाया थी चाहिए वो डाइल 100 बनाया वो सब विवस्था खतम कर दी, इसलिए पीडिये एक बड़ा नारा है, जिसके तैद हम सबनों को जोड़ने का आदिया आदी अबादी पर जोर दिया, यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या, क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आ हर दिन तब पार्टी की सरकार वे वो आखड़े बताते हैं, यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ, और कोई दिन नहीं जाता हूँ तब देश में, जब किसी बेटी के साथ, किसी महिला के साथ अन्यायना हो रहा हूँ, और जो विवस्था हैं बनाई दी सुरक्षा को ले करके वो सब समात कर दी इनोंने? पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कोन है? इसलिए नैशनल मुद्दों को ले करके, और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हों, काम अच्छा हो, लेकिन उसके बावज़ूद भी नैशनल इमेज नहीं बना पाती है। हलांकि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलियें वो एक्जम्प्ररी काम रहे देश के लिए भी, और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो, इसलिए एक गडवंदन बड़ा बनना चाहिए, और उस बड़े गडवंदन में इसलिए समाजवादी पार्टी सा अमेठी से रहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए, उससे और ट्राक्शन बनेगा, मैं कॉंग्रिस पार्टी क्या फैसला लेगी, उसके बारे में चर्चा नहीं कर सकता हूँ, आपकी निजी रायतो होगी, जो भी कॉंग्रिस पार्टी फैसला लेगी, हमारा पूरा केढ़र और पूरा संगठन उसकी मदद करेगा, एक उर्जा एक उतसाहा बनता है ना, मैं ये फैसला नहीं ले सकता हूँ, कि कॉंग्रिस किसको लड़ाएगी, लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ, कि कॉंग्रिस पार्टी जहां भी जिस वित्यासी को उतारेगी, जित आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा, ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए, और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए, तो लड़ेंगे, लोग सभा चुनाव लड़ेंगे, ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएग आजम खान से आप जाकर मिलें, डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई, AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं, या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है, अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखिलेश यादों वहां गई आजम खान साथ के साथ पूरी पार्टी है, हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ हैं, अगर किसी लोकसभा सीट को लेकर के चर्चा उनसे हुई है, तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है, आजम खान साथ वहां से कई बार रहे हैं लोकसभा के साथ, उन्होंने जित तो चुनाव लड़ेंगे जो वो राय देंगे उस पर पार्टी बिचार करेगी क्या राय दी जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं यह मान कर चलूँ आप चुनाव लड़ने वाले चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे और चुनाव लड़ना चीए तो कहां से लड़ना चीए मैंने इसलिए पहले कहा तो चुनाव लग रहे हैं और उर्जा और उत्सा आपके कारेकरताओं में तब ही आएगी कि अखिलेश वहिया आगए मैदान में मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ और लोकसवा चुनाव लड़ लड़े थे पहली दफ़ा तो चुनाव लड़ा जाएगा एक और जो आरोप बीजेपी लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोप में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिकत समय करन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसेसरी बहस इसलिए बीजेपी करती क्योंकि बीजेपी मुकाबला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहा है हो सकता मैंने आपका ना देखा हूँ लेकिन वो चैनल जिसको बात पर तो मैं शिकायोड़ देख रहा हूँ अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मैं आप देखना शूरू कर अए लेकिन शर्त यही है कि ये AVVP चैनल न बन जाए होई नहीं सकता ये यहाँ पर मैं खुला एलान कर रहा हूँ आप अपनी सीट का नाम बताने को तैयार नहीं मैं खुला एलान कर रहा हूँ ABP News, ABP News रहेगा आपको रखे आगे रखेगा ABVP कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं बात PDA की करते हैं जो बात मैं कहना चाहता था कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ न जाने क्या क्या आरोब लगाते थे वही लोग सुझाव दे रहें कि आप क्या कर रहें ये और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा उसको लड़ने के लिए फैसला लेगी पार्टी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्स का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरुन गांदी को चुनाब लड़ाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले हैं दरवाजे नहीं, soft corner तो रहेगा, party का, soft corner है, अगर कोई अच्छा परत्यासी मिल जाएगा, BJP के लोग हमारे परत्यासी पर डाका मार रहे हैं, अगर कोई उनके party का परत्यासी आ रहा होगा, अच्छा तो हम विचार करेंगे उस पर, तो वो खेल आप भी खेल ना जानते हैं, पर एक चीज क्या आप मानेंगे, अखिलेश, आपने मुद्दो की बात की, वो लंबी फेरस्त है, इसमें कोई शक नहीं, कोई शुबा नहीं, दो हजार चौदा में, जिस तरह से बीजेपी ने लोगों को समझाया, उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली, बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार, बहुत हुआ ब्रश्टाचार, बहुत हुई रसोई गैस की मार, अब की बार मुदी सरकार, आपके पास मुद्दे तो हैं पर उसने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वेपक्ष को? इनका जो मैनेजमेंट है, रात से लेकर के सुबह तक वाला, या परचार ख़तम होने के बाद से लेकर के बोट डालने के समय तक, जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है, जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं? मैंने कह सकता हूं सिधा क्योंकि Iliašin Commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो, आप कह सकते हैं, यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धन्द बल है उनके पास वो management है कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि जी हमारे अकाउंट फ्रीज कर दिये 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्लचार कैसे करें नेताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जहाज में नहीं बेज सकते विग्यापन नहीं दे सकते इश्टहार नहीं लगा हैं मुख्यमंत्री सीज हो रहे हैं आप सोचिए ये हार का डर नहीं है बीजेपी का बीजेपी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो election face करते ये हार चुके हैं इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम कहे जा रहे हैं क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है जिन किसानों से इन्हों होगी जिन किसानों को कहा कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको आप बताईए क्या है इन्होंने तयारी की उसके लिए आपने दिली से कहा कि हमने agriculture infrastructure के लिए एक लाग करोड रुपे रखे बजट में आप बताईए expressway के क नहीं ये कहा कि हम आए दोगनी कर देंगे क्या किसान की आज मेंगाई इस मेंगाई में आए दोगनी हो गई जब डीजल पैट्रॉल जीस्टी और हर कीटनासक दवाई से लेकर के जरूत की चीज किसान की मेंगी है तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े इसलि वाली नहीं इस बार इस बार देश का किसान देश का मजदूर देश का नौजमान इनका घमंड चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसभा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गुन सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है आप उनसे बेतर जानते इतने साल आपने राजनीती की है जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता दे क़िए बूट कम हुआ बीजेपी का कम उत्रा नहीं हुआ जतना होना चीए थे वही मेरा सवाल है बिपक्षका बठाणा इसलिए मैंने आपसे कहा बीजेपी अपने मेनेजिमेंट से जीत रही है अगर मुद्रों से जीत रही होती तो बन्यादी मुद्दे आम जंता के मु दिन ता बाड़ी भाग क्यों रही है उसी में अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दूँ 2019 के लोकसबा चुनाव की बात करें तो 6000 रुपए की किसान कल्यान सम्मान निधी BJP लेकर आई लोगों ने हाथो हाथ लिया और राहुल गांदी ये कहते रह गए जी मेरी एक न्याय योजना भी है 72,000 रुपए दूँगा 6,000 रुपए महीने के दूँगा और 6,000 रुपए साल 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोस्वा किया भारती जनता पार्टी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई है गरीब के ऊपर किसान के ऊपर जो लोग विश्गुरू बनाने की बात कर रहे हैं जो लोग कह रहे हैं विकसित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनास दे रहे ह दे रहे हैं कि लान पिला रहे हैं कोई कल्पना कर सकता है यह अर्थवस्ता क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है लेकि दूसरे लोग लापार रहे हैं चालिस दशमलव एक फीजदी संपत्ती है यह सच्चाई है जो आकड़े दिख रहे हैं यह जिमेदारी समाजवाद कि यह और निभभष के लोग की है कि जनता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर गजाए हूं जनता दुखी बैटी है कॉमन मिनिमम प्रोग्राम क्यों नहीं आ रहा तो चुनाव आ गए जोचना हो गई अधी सूचना जारी हो गई समाजवादी पार्टी का विजन डॉकुमेंट भी आएगा और विजन डॉकुमेंट कम से कम यह आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधार अरंड के लिए भार्ती इनन्ता पार्टी की सरकार ने मुंद्रे trouver लाक करोड किसान का वहादियोग कमज माफ किया है क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों देश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन माउन मिनिमम प्रोग्राम में आखरी सवाल, योगी कह गए 80 में 80, आप कितनी सीट जीतने वाले हैं? 80 हराओ, नौगरी पाओ, 80 हराओ, संकट बचाओ, 80 हराओ, लोक्तंद बचाओ, कितना हराओ 80 में से, आप कितने जीतेंगे? एक के अलावा सब हार जाएंगे, एक कौन बच गए? अब कोई हो सकता एक हो कोई अच्छा प्रदानमंतरी बचेंगे सिर्फ ये मैंनीकत त्या करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो جाएगा अखलेश आपाए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धन्यवाद पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ एडी सीबियाई की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा हैं आपकी पार्टी समेट दस दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई हैं कॉंग्रस गुरेज कर गई थी तुनमूल कॉंग्रस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उलजन भरी हो जाती है क्या ये समाजवादी पार्टी उत्तफदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमणे वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं दो सरकार में रहे चरके वह चंदा नहीं बोलाया सकता है और जिस तरह BGP को मिला है वह चंदा नहीं बीजेपी का BJP किसी के आड में छिप नहीं सकती है यह electoral bond नहीं है यह BJP का band बजगिया है यह इससे छिपना चाहते हैं इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे है क्या करबना कर सकते हैं आप Congress की बोली बोल रहे हैं कि 5 बज़े upload हुआ Election Commission की साइट पे upload होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्यौरा और 7 बज़े अरविंद केजरिवाल के यहां ED पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ Electoral bond की जैसे सूशना जारी होती है यह Supreme Court मानि Supreme Court की तरफ से और Election Commission की तरफ से C.A. लागू खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा हूने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं उसे चैनलों पे बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पे तो बहस हो रही है या और मुद्दों पे तो बहस हो रही है आप ABP न्यूज नहीं देखते हैं सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP channel न बन जाए AVP का क्या मसलब हुआ ABVP channel न बन जाए हम आपको रखे आगे वाले है क्योंकि जो और channel है हम जनता को आगे रखने वाले है हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ती जो और channel है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग और डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकार्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकत्मों का क्या जो चाहिए उसको मुकत्मा लगा दिया जूटे मुकत्मे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकत्मे लग रहे हैं यहां पर और उत्तवदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकत में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं का स्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरचित अगर कही है तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके आकड़े कहा है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती जी आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं बतायश सरकार की कारखाने लगए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया पर केंडर सरकार हो यह डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रश्टाचार के खिलाब हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आखड़े आते हैं, जो बाते आती हैं, चैह राहूल गांदी हो, सोनिया गांदी हो, नाशनल हेरल केस में वो जमानत पर हैं, तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं, ममता बैनर जी उनके बतीजे को, उनके उपर कारवाई हो रही है, जिन पर कभी CBI, ED income tax के चापे लगते थे, बाते जनतां पारणी में जाते ही, उन संस्ताओं को क्या हुआ, महराश्च उठा लीजे आप, महराश्च में कोई नेता ऐसा नहीं है, जो बाते जनतां पारणी में है, उस पर ED CBI income tax की पहले जाच न चल लई हो, जिस समय से ED CBI income tax की जाच हुई, वो BJP में चले गए, वो जाचे ख़तम हो गई, बड़े पतों पर बैठे हुए, इससी तरह बंगाल में उधारण है, इस तरह यूपी में उधारण है, और जो लोग भश्टाचार की बात कर रहे हैं, ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं, कभी एक्सप्रेस पर जाईए आप, आगर अलखनू पर भी चल लीजिए आप, और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन, जिसका काम पूरा BJP ने किया, पुर्मानचल एक्सप्रेस उस पर चल करके देख लीजिए, आपको डिफरेंस नजरा जाएगा, और बुनेल खंड एक्सप्रे तो केवल भरस्टाचार लें देने, कि मुनाफ़ा जाद है कमाने देने लोगों को, वो भरस्टाचार नहीं है, लोगों को पद दे करके खुश करने, क्या वो भरस्टाचार नहीं है, आप अगर BJP के साथ हैं, तो आपको सिकुरिटी मिल जाएगी, कैटिगरी बिद जाए यह क्या वो भरस्टाचार नहीं है, लाब देना, जरूर से जादे लाब देना, क्या वो भरस्टाचार नहीं है, पर जनता के जहन में BJP पर भरस्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है, यह बात मानते हैं आप, जनता जान गई है, कि इन से जादा भरस्टाचार किस इसी सरकार ने ने किया होगा। इसका जवाब सरकार के पास क्या है? कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में। क्या उत्तरपदेश के सब गड़्डे बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तेन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पांच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ, और कई परिक्षा हैं कैंसल, कै ये पिश्टा चार नहीं है, इनके जिस प्रदेश में पेपर लीग हुआ, क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी, बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया, और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया, क्या ये पिश्टा चार नहीं है, साथ लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदका बच्चार में डाल दिया, ये बीजेपी के लिए भिस्टा चार नहीं है, क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं, क्या हुआ कल बना कर सकता है कि एक नौजमान, ब्रिजेश पाल ये कहता है, और लिख कर के जाता है पत्र में, कि इन धिग्रियों का क्या होगा, अप दे दी उसने, ये भिस्टा चार नहीं है, आरच्षण को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे, धर्णा देते रहे, इतने सालों से, सरकार उनका भिस्टा चार करकर के आरच्षण खा रही है, मुख्यवंतिजी सदन में कहते हैं, कि जब समाजबादी की सरकार थी, 46 में 56 SDM बन जाते थे, मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है, आज तक मुख्यंतिजी जारी नहीं कर पाए, क्या ये बिस्टा चार नहीं है, बहिमानी नहीं है, पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है, नारेटिव बिल्दिंग में आप कमजोर पड़ते हैं क्य पैकेज दे देंगे, खजाने की बात आई, हम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में, जहन चौधरी से मैं ने इंटिव्यू किया, और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको, मैंने का आप तो चवणनी है, पलटने नहीं वाले थे, यह बात गलत है, और मैंने कई बार इस बात में कहा, कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा, क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा अलाइंस हुआ, यह बात मैंने उनके सामने रखी, और दलोंक से भी, कि आपके पास समीकंड क्या है, और आपका प्रत्यासी कौन है, उसमें बाची में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने का मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरिंदर मेलिक उनसे मिलकर के आई और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ जहनत ऐसे छोड़ कर चले गए राज्या सभा भी दी आपने सवाल यह नहीं है इससे बड़ा सवाल यह कि एक लोग कोई हमने जिस समय उनके विधायक आये थे और राजश्वा मांग की थी उन्होंने तोस समय उनसे मैंने का थै कि हमारा साथ देना उन सभी विधायकों ने का थै कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए क्योंकि अब हमारा जो अनुभव रह है जिन जन सातियों को साथ लिया है, समजवादी उनने, उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है, लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास देख करके नहीं गये, इसमें बहुत साब्धान है हर चीज से स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा नहीं मैंने रास्ता नहीं दिखाया कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उन्हें पलवी पटेल भी अब बाहर चली गई अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है उस पर विचार किया है सकता है एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं यह डिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूँ क्या मैं राजस्वा की डिमांड पूरी कर सकता हूँ क्या मैं एमलसी की डिमांड पूरी कर सकता हूँ यह खेल कुछ और है जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है कि यह सब लोग एक और PDA बनाने चले थे कॉंग्रेस के साथ मिलकर और अखेलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे यह कुछती के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाओ नहीं रखा मैं केबल सीधा चल लाओ प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए जिससे में शुरुआती दोर में बात वी थी नितीश कुमार जी से उससे में भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख विपक्ष की भूमिका में आए तो उसके नेत्वत में इंडिया गडबंदन बनी और वही रास्ता में ने अपनाया उसी रास्तिवे में चल लाओ नितीश कुमार का आपने जिक्र किया नितीश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामखां की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनेतिक भूल थी विपक्षी महागट बंदन की और से बातें बहुत सारी हो सकती है लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थे नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर के रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रेस की एक कमजोरी रही? एक कमजोरी किसी की नहीं है पर स्थित्यों के हिसाब से जो फैसले हो उसमें जो कन्फियूजन हुआ या जो भी रिंड़े लिए गया वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जिन्हें प्रधानमंतरी बना था और बीजेपी की साजिश देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं? दरवाजे खुले हैं? अब चुनाओ की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गठबंदन पर? होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन्स हो गए होते हैं अब तो नॉमिनेशन्स हो रहे हैं तब बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचार धाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो इगो क्लाशेज हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गठबंदन नहीं बन पाया यह जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिख रहा है इंडिया गठबंदन बन चुका है, दिख रहा है और हमें उम्मीद है कि भारती जनता पार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा भारती जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं एक क्लारिफिकेशन चाहूंगा P for पिछड़ा, D for दलित तो है A for क्या है ये आदी आबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है, अल्पसंक्यक भी पिछड़ा दलित अगड़े भी हो जाते हैं आदी आबादी भी है अल्प संकग भी हैं आदिवासी भी हैं और पीडे दुखी अगड़े भी है इसमें इसमें कम से कम कोशिश की है समाजवादी लोगों ने कि पीडिये के अंब्रेला कहता है सबको जोड़ा जाए सबका साथ सबका विकास क्या है कम से कम वो कह रहे हैं नारह दे रहे हैं गहर बराबरी खतम करने का नारा है जो समाजिक नया है उसका नारा है पीडिया अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है क्या आपकी तरफ से जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में MY factor की बही मुस्लिम यादव एक वोट बैंक एक समीकरन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही है आपका PDA यह है बहुजन आदिवासी और पूर जो हैं उन लोगों की वो बात कर रहे हैं आप भी यही कोशिश कर रहे हैं या is it too little too late यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही जो समाजवादियों ने नारे कभी 80s में 90s में दिये वही नारे हैं आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदीगाट वो वाला नारा था तो आज PDA वाला नारा है तो को पीजेपी का मुकाबला हो सकता है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे अर्णानी कराना चाहते हैं जो हबादी के हिसाब से हक सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे बैठे रहे उन्हें आरेक्षड में नई दिया जा रहा है उनको नौकली नी दिया रही है जो नई विवस्ता आरेक्षड की है उससे पिष्डे दलितों का सबसे ज़्यादे हक चीना जा रहा है यह मूल भावना के साथ खिलबाड है उसके लिए नारा पी डिये है आज मदर्सों का कैं पुरा उनके लिए नारा है, आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है, क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते हैं कि सबस्याद है, असुरच्छी तो महिला हैं, और जो कुछ विवस्था हैं बनाया थी चाहिए वो डायल 100 बनाया था या 1090 बनाया था, वो सब जिवस्था खतम कर दी, इसलिए PDA एक बड़ा नारा है, जिसके तैधम समनों को जोड़ने का काम करने हैं, आपने आदी आबादी पर जोर दिया, यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या, क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरश वो आखड़े बताते हैं, यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ, और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में, जब किसी बेटी के साथ, किसी महिला के साथ अन्यायना हो रहा हो, और जो विवस्था हैं बनाई दी सुरक्षा को लेकर के, वो सब समाप्त कर दी इनोंने, आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी हैं, वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाओं में 2.36 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी, कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है, या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें, अगले एक ही बात कर लें, मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जा और बहुत सारे मद्दाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है, इसलिए नैशनल मुद्दों को ले करके, और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हों, काम अच्छा हो, लेकिन उसके बावज़ूर भी नैशनल इमेज नहीं बना पा गडवन्दन बड़ा बनना चाहिए, और उस बड़े गडवन्दन में इसलिए समाज़ादी पार्टी साथ आई है, अमेठी से राहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए, उससे और ट्राक्शन बनेगा, मैं कॉंग्रिस पार्टी क्या फैसला लेगी, उसके बारे में भरोसा दिला सकता हूं, कि कॉंग्रिस पार्टी जहां भी जिस वर्तियासी को उतारेगी, जितनी भी गडवन्दन की सीटे हैं, उन सीटों पर समाज़वादी पार्टी का समर्थक उनका साथ ख़ड़ा दिखाई देगा, अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंग अखलेश यादव, लोकसभा चुनाव लड़ेंगे, ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा, आजम खान से आप जाकर मिलें, डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई, ए आयम आयम वाले आरोप लगा रहे हैं, या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखलेश यादव वहाँ गई, लेखिए, आजम खान साहब के साथ पूरी पार्टी है, हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ हैं, अगर किसी लोकसभा सीट को लेकर के, चर्चा उनसे हुई ह तो दूसरे लोग के क्या तकलीफ है, आजड़ी आजम खान साहब वहाँ से कई बार रहे हैं लोग सबा के साथ, उन्होंने जिताया है कई बार, बिधायक रहे हैं, उनका छेत रहे हैं, तो क्या लोकतन में हम उनकी राय नहीं लेंगे? तो चुनाव लड़ेंगे? जो वो राय देंगे, उस पर पार्टी विचार करेगी, जो राय दी, वो हमारे उनके बीच की है, तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ, आप चुनाव लड़ने वाले हैं, चुनाव मैंने आप से कहा, कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा, चुनाव कहां से लड़ेंग कि अखिलेश वहिया आगए मैदान में, मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ, और लोकसवा चुनाव लड़ने लड़े थे पहली दफ़ा, लेकर उसके बास सदन में गया मैं, 19 में मैं लड़ा, क्योंकि परसिति के साथ से मुझे, परसितियों में मुझे स्तीफा दे बार दे चुके हैं, पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चेहन में तो किया है, लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं, सारे यादव उमीदवार मुलायम सिंग परिवार के ही क्य क्योंकि BJP मुकाबला नहीं कर सकती, मैंने देखा, मैं कई चैनल देख रहा हूँ, हो सकता मैंने आपका न देखा हूँ, लेकिन वो चैनल, जिसको अब इस बात पर तो मैं शुकायत दर्ज कर रहा हूँग, अगर आप नहीं देख रहे हैं तो, मैं आप देखना शुरू कर रहा हूँ, ABP News, ABP News रहेगा, आपको रखे आगे रखेगा, ABVP कता ही नहीं होगा, सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है, क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते, किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे, दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ न जाने क्या क्या आरोब लगाते थे, वही लोग सुझाव दे रहें कि आप क्या कर रहें हैं, और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा, उसको लगने के लिए फैसला लेगी पार्टी, और ये जनता के ब करके चला गया, वरुन गांदी को चुनाब लडाएंगे या समर्थन देंगे, अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है, आपको जानकारी नहीं है, मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है, पर वरुन गांदी के लिए दरवाजे खुले हैं, का पर दिशासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं पर एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से BJP ने लोगों को समझाया उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ ब्रश्टाचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मुदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे ब बेचने का तरीका नहीं आता क्या विपक्ष को अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है यह बार ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थी हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो पूर जो बूत का आखरी दिन का management है आखरी दिन का जो management है रात से लेकर के सुबह तक वाला यह परचार ख़तम होने के बास से लेकर के बोट डालने के समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं मैं नहीं कह सकता हूं सीधा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धनबल है उनके पास वो management है Congress आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्रचार कैसे करें निताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जहाज में नहीं बेज सकते विज्ञापन नहीं दे सकते इश्टहार नहीं लगा सकते ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है बहुत अच्छा शब्द नहीं है वो हार की खीज है या ये हकीकत है के बले अकाउंट सीज नहीं हो रहे है मुख्यमंत्री सीज हो रहे है आप सोचिए ये हार का डर नहीं है बीजेपी का बीजेपी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो इलेक्शन फेस करते ये हार चुके हैं इसलिए नेरिटिव बदलने के लिए ये काम कहे जा रहे है क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है जिन किसानों से इन्हों ने ये कहा कि आपकी आय दोगनी होगी जिन किसानों को कहा कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको आप बताईए क्या इन्हों ने तयारी की उसके लिए आपने दिल्ली से कहा कि हमने agriculture infrastructure के लिए एक लाग क्रोड रुपए रखे बजट में आप बताईए expressway के किनारे या उत्तफदेश में एक भी मंडी बनाई हो उन्होंने बताओ आखिर किस जगह किसान जाकर के MSP ले ले या लावकारी मूले ले ले जिन्होंने ये कहा कि हम आए दोग नहीं कर देंगे क्या किसान की आज महंगाई इस महंगाई में आए दोग नहीं हो गई जब डीजल, पैट्रॉल, जीस्टी और हर कीटनासक दवाई से लेकर के जरुत की चीज किसान की महंगी है तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े इसलिए भारती जन्ता पार्टी इस तरह का काम कर रही है इलेक्टोर बोंड्स में इनकी घंटी बजगई उसका जवाब इनके पास नहीं जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे हैं ये चलने वाली नहीं है इस बार इस बार देश का किसान देश का मजदूर देश का नौजवान इनका घंट चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसभा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गुन सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है आप मुझसे बेतर जानते हैं इतने साल आपने राजनीती की है जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा BJP पर ही क्यों जता देती है बोट कम हुआ BJP का कम उतना नहीं हुआ जितना होना चीए था वही मेरा सवाल है बिपक्ष का बोट बढ़ा इसलिए मैंने आप से कहा BJP अपने मैनेजमेंट से जीत रही है मुद्दों से नहीं जीत रही है अगर मुद्दों से जीत रही होती तो बुनियादी मुद्दे आम जनता के मुद्दे से भादिन तबाड़ी भाग क्यों रही है जी मेरी एक नियाए योजना भी है 72,000 रुपए दूँगा 6,000 रुपए महीने के दूँगा और 6,000 रुपए साल 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोस्वा किया बारति जिनता पार्टी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई है गरीब के ऊपर, किसान के ऊपर जो लोग विश्गुरु बनाने की बात कर रहे है जो लोग कह रहे है विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड़ लोगों को यह अनास दे रहे हैं राशन दे रहे हैं कोई कल्पना कर सकता है यह अर्थवस्ता क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है एक फीज़्दी जन्संख्या के पास 40.1 फीज़्दी संपत्ती है यह सच्चाई है जो आकड़े दिखने यह जिमेदारी समाजवादियों की या और निभिपक्ष के लोगों की है कि जन्ता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर के जाए हूँ जन्ता दुखी ही बैटी है कॉमन मिनिमम प्रोग्राम क्यो नहीं आ रहा तो चुनाव आ गए गोशना हो गई या दी सूचना जारी हो गई कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तो आए गई आएगा समाजवादी पार्टी का विजन डॉक्मेंट भी आएगा और विजन डॉक्मेंट कम से कम यह आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती जन्ता पार्टी की सरकार ने पंतर लाग करोड किसान का उध्योग पतियों का कर्ज माफ किया है क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता हमारे विजन डॉक्मेंट में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों देश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन माउन minimum program में आकरी सवाल योगी कह गए 80 में 80 आप कितनी seat जीतने वाले हैं 80 हराओ नौगरी पाओ 80 हराओ संकट बचाओ 80 हराओ लोगथंद बचाओ कितना हराओ 80 में से आप कितने जीतेंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक कौन बच गए अब कोई हो सकता एक हो कोई अच्छा प्रदान मंत्री बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अखिलेश आप आए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धन्यवाद पाँच में से तीन टॉप पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ EDCBI की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा हैं आपकी पार्टी समेट दस दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है कॉंग्रस गुरेज कर गई थी तो नमूल कॉंग्रस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उल्जन भरी हो जाती है क्या यह समाजवादी पार्टी उत्तप्रदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रह करके वो चंदा नहीं बोला या सकता है और जिस तरह बीजेपी को मिला है वो चंदा नहीं है बीजेपी का बीजेपी किसी के आड में छिप नहीं सकती है यह लेक्टरल बॉन नहीं है यह बीजेपी का बेंड बज गया है यह इससे छिपना चाते हैं इसलिए ध्यान अटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं क्या करबना कर सकते हैं आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ इलेक्शन कमिशन की साइट पर अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्यौरा और साथ बजे अर्विंद केजरिवाल के यहां इडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्शन बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है यह सुप्रीम कोर्ड मानिस सुप्रीम कोर्ड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सी एलाग उखड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा हूँ ने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP News नहीं देखते हैं लगता है सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP channel ना बन जाए AVP का क्या मसलब हुआ ABVP channel ना बन जाए हम आपको रखे आगे वाले है हम जनता को आगे रखने वाले है हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ती जो और channel है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे हैं और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है मैंने channel देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का, जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग बरहमान रिकौर्ड बनाने जारेें जूटे मुकदमे का क्या जो चाहते हैं उसको मुकदमा लगा दिया जूटे मुकदमे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकदमे लग रहे यहां पर और उत्तपदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकत में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डेथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे जादा असुरचित अगर कहीं है तो यहाँ पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डेफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके अकड़े कहां है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती ची आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं वताईश सरकार के कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया परकेंदर सरकार हो ये डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रस्टाचार के खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आंकड़े आते हैं जो बाते आती हैं चैराहुल गांदी ओ, सोनिया गांदी ओ, नैशनल हैरल केस में वो जमानत पर हैं तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं ममता बैनर जी उनके बतीजे को उनके ऊपर कारवाई हो रही है चापे लगते थे, बार्दी जंता पार्टी में जाते ही उन संस्थाओं का क्या हुआ, महराष्ट उठा लीजे आप, महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है, जो भार्दी जंता पार्टी में है, उस पर EDCV income tax की पहले जाच न चल लई हो, जिस समय से EDCV income tax की जाच हुई, वो BJP में चले गए, वो जाचे ख़तम हो गई, बड़े पतों पर बैठे हुए, इसी तरह बंगाल में उधारण है, इस तरह यूपी में उधारण है, और जो लोग भश्टाचार की बात कर रहे हैं, ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं, कभी एक्सप्रेस में जाईए आप, आगर अलखनू पर भी चल लीजी आप, और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन, जिसका काम पूरा BJP ने किया, पुर्माचल एक्सप्रेस उस पर चल करके देख लीजी, आपको डिफरेंस नजर आ जाएगा, और बुन्देल खंड एक्सप्रेस जिसका उद्गार आज भी काम चल ला है उस पर, अगर भष्टाचार शामिल नहीं था, अगर क्वालिटी से कंप्रमोईज नहीं किया था सरकार ने, तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर, तो केवल भष्टाचार लें देने, क्या मुनाफ़ा जाद है कमाने देने लोगों को, वो भष भष्टाचार नहीं है, आप अगर बीजेपी के साथ हैं, तो आपको सिक्यूरटी मिल जाएगी, कैटिकरी बदल जाएगी, क्या वो भष्टाचार नहीं है, लाब देना, जरूर से ज़्याद है लाब देना, क्या वो भष्टाचार नहीं है, पर जनता के जहन में कि फ़ेपार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया ख़र्च हो चुक है गड़्ण मुक्ती में क्या उत्तते इस्ट कせ सब गड़े बंद हो गए है एक बिड़ लिख दो पेपर लिख आने इन पेपर लीख चार पेपर लिख पांच फेपर लिख छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ, और कई परिक्षाएं कैंसल, क्या ये परिक्षा चार नहीं है, इनके बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए, जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे, क्या है स्टीफ ने नहीं पकड़ा उनको, और फिर सब चांचे स्ट पेपर नहीं दिया गया, और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया, क्या ये परिश्टा चार नहीं है, साथ लाग बच्चों का आपने भविस अंदकार में डाल दिया, ये बीजेपी के लिए परिश्टा चार नहीं है, क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं, क क्या फाइदा कि मुझे नौकरी नी मिल लए इसी तरह फुरुजबाद की एक बेटी जब पैपर कैंसल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने ये भरष्टाचार नहीं है आरख्षण को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर ना देते रहे इतने सालों स सरकार उनका ब्रष्टाचार करकर के आरख्षण खा रही है मुख्यवंतिजी सदन में कहते हैं कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्यवंतिजी जारी नहीं कर पाए क्या यह ब्रष्टाचार न है कि खजाना लुटा रहे हैं वो नेरिटिव कैसे क्रेट होगा आप खजाना भर भर करकर गर पैकेज देंगे खजाने की बात आई हम चवन्नी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जैन चौधरी से मैंने इंटर्व्यू किया और मैंने का साथ सीते जह मान गए वो कैर साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी चेह मिल रही थी और चेह में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थी ये बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा लाइंस हुआ ये बा किया केवल एक सवाल मुजफर नगर का था मैंने उनसे का कि अगर मुजफर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंन तैसे छोड़ कर चले गए, राज्या सभा भी दी आपने सवाल ये नहीं है इससे बड़ा सवाल ये कि एक लोग सभा नहीं हमने हमने दोका खाया दो लोग सभा कोई हमने जिस समय उनके बिधायक आये थे और राज्या सभा मांग की थी उन्होंने उस समय उनसे मैंने का दें कि हमारा साथ देना उन सभी बिधायकों ने का दें कि हमा आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदरशेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसले बहुत साथ दान है हर चीज से स्वामे प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा नहीं, मैंने रास्ता नहीं दिखाया कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उन्हें पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है उस पर विचार किया रह सकता है एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं यह डिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूं क्या मैं राजसभा की डिमांड पूरी कर सकता हूं क्या मैं मैं MLC की डिमांड पूरी कर सकता हूं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे, ये कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए। मैंने कोई दाव नहीं रखा, मैं केबल सीधा चल ला हूँ। प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए। जिस समें शुरुआती दोर में बात वी थी नितीश कुमार जी से, उस समें भी यही बात थी, कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख विपक्ष की भूमिका में है, तो उसके नेत्वत में इंडिया गडवंदन बनी, और वही रास्ता मैंने अपनाया, उसी रास्ते पर में चल आ ओं, नितीश कुमार का आपने जिक्र किया, नितीश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती, ये नाक की खामखा की लड़ाई की जी ममताब एनर जी, इनके नाम पर तयार नहीं है, सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर, प्राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागट बंदन की और से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थे नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे प्रधानमंत्री बना था और बीजेपी की साज़िस देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं दर्वाजे खुले हैं अब चुनाव की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गठवंदन पर होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन्स हो गए होते हैं अब तो नॉमिनेशन्स हो रहे हैं तो बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचार धाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो इगो क्लाशेस हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गठवंदन नहीं बन पाया या जो आप कह हो रखा है उसका दबाव काम आता दिख रहा है इंडिया गठवंदन बन चुका है दिख रहा है और हमें उम्मीद है कि भारती जंता पार्टी इस बार हारेगी और जैसे मैंने पहले कहा भारती जंता पार्टी का घमंड का घढ़ा इस बार जंता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं एक लारिफिकेशन चाहूंगा पीफ और पिछडा दीफ और दलित तो है एफ और क्या है यह आधी आबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अल्पसंख्यक भी निए इस पिशडा दलित अगड़े भी हो जाते हैं आधी अबरेला केता है सब को जोड़ा जाए सबका साथ सबका विकास क्या है कि कम से कम वो कह रहें नारा दे रहें लेकिन वो नारे का असर नहीं है जो काम करना चाहिए नारे के तैद वो नहीं हो रहा सबका साथ तो है लेकिन गैरा बड़ाबरी नहीं खतम होती सबके साथ में ये PDA जो है, वो गैर बड़ाबरी खतम करने का नारा है, जो समाजिक नया है, उसका नारा है PDA. अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है किया आपकी तरफ से, जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में, MY Factor, कि मुस्लिम यादव एक वोट बैंक, एक समी करन, वो आपके लिए भी काम करता है, वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है, वो माई बाप पर चले गए, और बाप भी वही है, आपका PDA ही है, बहुजन, आदिवासी और पूर जो हैं, उन लोगों की वो बात कर रहे हैं, आप भी यही कोशिश कर रहे हैं, या is it too little, too late? यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही, जो समाजवादियों नारे कभी 80s में, 90s में दिये, वही नारे हैं आज, लेकिन वही नाम बदल गया, अगर कभी संसुपाने, बांदीगाट, वो वाला नारा था, तो आज PDA व सब लोगों को शामिल किया जाए, अपना गुरूप बड़ा किया जाए, लोगों को जोड़ा जाए, तभी बीजेपी का मुकाबला हो सकता है, और सबसे ज़्यादा भेदवाब और एन्या इनी के साथ हो रहा है, आप जादे गरना नहीं कराना चाहते हैं, जो हाबादिक ह साथ से हग सम्मान मिलना चाहिए, वो नहीं मिल पा रहा है, यहाँ 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे, बैठे रहे, उन्हें आरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है, जो नई विवस्ता आरेक्षड की है, उससे पिष्डे दलितों का सबसे ज़्यादे हग चीना जा रहा ह यह मूल भावना के साथ खिलबार है, उसके लिए नारा पीडिये है, आज मदर्सों का कैंसिल कर दिया गया, एक्ट जो बना था उस ईनियम और एक्ट को खतम कर दिया गया, ति यह उनको हग दिनाने का नारा है, आधिवासियों के साथ भेदवावुरा उनके लिए नारा ह आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरूवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्याद है असुरच्छी तो महिला है और जो कुछ विवस्था है बनाए थी चाहिए वो डाइल हंड्रेड बनाया था या वन जिरो नाइन जिरो बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी इसलिए पीडिये एक बड़ा नारा है जिसके तैद हम सब लोगों को जूड़ने का आदी आबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंदर मोदी और बीजेपी वहाँ कहीं आगे आप से निकल गई लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे जादा असुरचित महिलाएं अगर कहीं है तो भारत इमता पार्टी की सरकार वे वह आखड़े बताते है ये मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता उत्तपदेश में जब किसी बेटी के साथ, किसी महिला के साथ अन्यायना हो रहा हो और जो विवस्ता हैं बनाई दी सुरक्षा को लेकर गे वो सब समाप्त कर दी इनोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी हैं वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.3-6 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें, अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुझान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया अखिलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल इविल पर पार्टी है और बहुत सारे मद्दाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है इसलिए नैशनल मुद्दों को ले करके और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हों काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूत भी नैशनल इमेज नहीं बना पाती है हलाकि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलिये हैं वो एक्जेंप्ररी काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गड़वंदन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गड़वंदन में इसलिए समाजवादी पार्टी साथ आई है अमेठी से रहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं कॉंग्रिस पार्टी क्या फैसला लेगी उसके बारे में चर्चा नहीं कर सकता हूँ आपकी निजी रायत होगी जो भी कॉंग्रिस पार्टी फैसला लेगी हमारा पूरा केड़र और पूरा संगठन उसकी मदद करेगा एक उरजा एक उचसाह बनता है न? मैं ये फैसला नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रिस कुसको लड़ाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि कॉंग्रिस पार्टी जहां भी जिस विर्तियासी को उतारेगी जितनी भी गटबंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ ख़ड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा फिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखिलेश यादव लड़ने चाहिए लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए खिलेश यादव वहां गए लेखे आजम खान साहब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ है अगर किसी लोगसवा सीट को ले करके चर्चा उनसे हुई है तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है आज़णी आजम खान साहब वहां से कई बार रहे हैं लोगसवा के साथ उन्होंने जिताया है कई बार बिधायक रहे हैं उनका छेत रहे हैं तो क्या लोकतत में हम उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी क्या राय दी जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ आप चुनाव लड़ने वाले हैं चुनाव मैंने आपसे कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे और चुनाव लड़ रहे हैं क्योंकि चुनाव लड़ना जी है और लोग सवाद चुनाव लड़ा लड़ा जाएगा तो फिल लड़ा जाएगा तो चुनाव लड़ा जाएगा एक और जो आरोप BJP लगतार आप पर लगाती है वो परिवारवाद का और उस आरोप में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसेसरी बहस इसलिए BJP करती क्यो है अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मैं आप देखना शुरु करना है लेकिन शर्त ही हैं कि यह ए वी वी पी चैनल नहीं ळूँ जाए हाई हो यह नहीं सकता hearings aur यहां पर मैं क्छुदा ऐलान कर रहा हूं अपनी सीट का नाम बताने को तैयार नहीं मैं खुला एलान कर रह ABP News ABP News रहेगा आपको रखे आगे रखेगा ABVP कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना BJP अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं बात PDA की करते हैं जो बात मैं कहना चाहता था कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ नजाने क्या क्या आरोब लगाते थी वही लोग सुझाव दे रहें कि आप क्या कर रहें हैं और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा उसको लड़ने के लिए फैसला लेगी पार्टी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्थ का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरुन गांदी कुछ नाव लड़ाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चर्शा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले है दर्वाजे नहीं सौफ्ट कॉर्णर तो रहेगा पार्टी का सौफ्ट कॉर्णर है अगर कोई अच्छा परत्यासी मिल जाएगा बीजेपी के लोग हमारे प्रत्यासी पे डाका मार रहे हैं अगर कोई उनके पार्टी का प्रत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं पर एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से बीजेपी ने लोगों को समझाया उनकी नबस टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार, बहुत हुआ भ्रष्टाचार, बहुत हुई रसोई गैस की मार, अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वे पक्षो अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है यह बार ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थे हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो बूत का आखरी दिन का management है आखरी दिन का जो management है रात से लेकर के सुबह तक वाला यह परचार खत्म होने के बास से लेकर के बोट डालने के समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं मैं नहीं कह सकता हूं सीधा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धनबल है उनके पास वो management है कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिए 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्रचार कैसे करें निताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जाहाज में नहीं बेज सकते विज्ञापन नहीं दे सकते इश्टहार नहीं लगा सकते ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है बहुत अच्छा शब्द नहीं है वो हार की खीज है या ये हकीकत है केबल एकाउंट सीज हो रहे है मुख्यमंत्री सीज हो रहे है आप सोचिए ये हार का डर नहीं है बीजे पी का बीजे पी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो इलेक्शन फेस करते ये हार चुके हैं इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम कीए जा रहे हैं क्योंकि इनके पास Biraz जवाब नहीं है जिन किसानों से इनों ने ये कहा कि आपकी आए दो गुनी हो गी जिन किसानों को कहा कि फसल बीमा से आपकी फसल के नुकसान की भर पाई नहीं जब कि लाम मिलेगा आपको आप बताईए क्या है इन्होंने तैयारी की उसके लिए आपने दिली से कहा कि हमने एरिकल्चर इंफरेस्टेक्शर के लिए एक लाख क्रोड रुपे रखें बजट में आप बताईए एक्सप्रेस वे के किनारे या उत्तफदेस में एक भी मंडी बनाई हो इन्होंने बताओ आखर किस जगह किसान जाकर के MSP ले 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 या लावकारी मूल ले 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 जिन्होंने ये कहा कि हम आयदोगनी कर देंगे क्या किसान की आज महंगाई इस महंगाई में आयदोगनी हो गई जब डीजल, पैट्रॉल, जीस्टी और हर कीड़नासक दवाई से ले करके जरुत की चीज किसान की महंगी है तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े इसलिए भारती जन्ता पार्टी इस तरह का काम कर रही है इस बार देश का किसान, देश का मजदूर, देश का नौजवान इनका घमंड चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसवा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गुन सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है, आप उनसे बेतर जानते हैं इतने साल आपने राजनीती की है जनता गाली दे कर भी, गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता देती है बोट कम हुआ बीजेपी का कम उतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था वही मेरा सवाल है बिपक्ष का बोट बढ़ा, इसलिए मैंने आप से कहा बीजेपी अपने मेनेजमेंट से जीत रही है मुद्दों से नहीं जीत रही है अगर मुद्दों से जीत रही होती है तो बुनियादी मुद्दे आम जनता के मुद्दे से भादेंता बाड़ी भाग क्यों रही है अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दूँ 2019 के लोकसबा चुनाव की बात करें तो 6000 रुपे की किसान का लियान सम्मान निधी बीजेपी लेकर आई लोगों ने हातो हात लिया और राहुल गांदी ये कहते रहे गए जी मेरी एक न्याय योजना भी है 72,000 रुपे दूँगा 6000 रुपे महीने के दूँगा और 6000 रुपे साल 500 रुपे महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोसा किया भारती जिनता पार्टी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई हैं गरीब के उपर, किसान के उपर जो लोग विश्गुरू बनाने की बात कर रहे है जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनाज दे रहे है राशन दे रहे हैं, खिला पिला रहे है कोई कलपना कर सकता है यह अर्थववस्ता क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है एक फीज़दी जन्ध संख्या के पास क्यों नहीं आरा तो चुनाव आ गए अधि घोषना हो गई अधिस उचना जारी हो गई कोई मिनमम प्रोग्राम तो आए गई आएगा समाजवादी पार्टी का विजन डॉकुमेंट भी आएगा और विजन डॉकुमेंट कम से कम यह आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती इंता पार्टी की सरकार ने पंद्रे लाग करोड किसान का उद्योग पतियों का करज माफ किया है क्या किसानों का करज माफ नहीं हो सकता हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन वाउन मिनिमम प्रोग्राम में आखरी सवाल योगी कह गए असी में असी आप कितनी सीट जीतने वाले हैं? असी हराओ, नौगरी पाओ असी हराओ, संकट बचाओ असी हराओ, लोग्थंद बचाओ कितना हराओ असी में से, आप कितने जीतेंगे? एक के अलावा सब हार जाएंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक कौन बच गए? अब कोई हो सकता, एक हो कोई अच्छा, प्रदान मंत्री बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं कितना करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद, पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आप आए, कीमती वक्त निकाला बहुत-बहुत शुक्रिया इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धन्यवाद पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ E.D.C.B.I. की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा हैं आपकी पार्टी समेट 10 दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है कॉंगरस गुरेज कर गई थी तुनमूल कॉंगरस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उलजन बरी हो जाती है क्या यह समाजवादी पार्टी उत्तप्रदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रह करके वो चंदा नहीं बोला या सकता है और जिस तरह बीजेपी को मिला है वो चंदा नहीं है BJP का, BJP किसी के आड में छिप नहीं सकती है, यह electoral bond नहीं है, यह BJP का band बज गया है, यह इससे छिपना चाहते हैं, इसलिए ध्यान अटा करके दूसरों पे कारवाई कर रहे हैं, क्या करबना कर सकते हैं? कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं, कि पांच बजे अपलोड हुआ, इलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ, पूरा का पूरा ब्योरा, और साथ बजे, अर्विंद केजरिवाल के यहां E.D. पहुंच जाती है, मैं उससे पहले जाता हूँ, इलेक्टरल उसका ध्यान अटाने के लिए, सवाल उससे भी जाता है, कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं, उसे चैनलों पे बहस क्यों नहीं रही है, बदाईयों पे तो बहस हो रही है, या और मुद्दों पे तो बहस हो रही है, आप ABP न्यूस नहीं देखते हैं, लगता है, सीधा चैनल न बन जाए, ए वी पी का क्या मतलब हुआ? अच्छा, ABVP न बन जाए, हम आपको रखे आगे वाले हैं, हम जनता को आगे रखने वाले हैं, जो और चैनल हैं, जस तरीके से बहस और मुद्दों पे होती हैं, उन मुद्दों पे बहस नहीं कर रहे हैं, और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है, मैंने चैनल देखना बंद कर दिया, इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए, जेल जाने का, जेल भेजने का सीजन चल रहा है, मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनित क्यों करते हैं हम लोग, डरी होता, और डर सी ये बास समझ में आ रही है, क्या सरकार और बीजेपी के लोग, ब्रहमान रिकॉर्ड मनने जा रहे हैं जूटे मुकदमों का क्या, जो चाहिए उसको मुकदमा लगा दिया, जूटे मुकदमे लगा यहां पर, और उत्तवदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूं, जहां पर जूटे मुकदमे लगा करके लोगों को फसाए गया है, और एक नहीं हजारों ऐसे हैं, कस्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी, इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं, महलाएं और हैं, कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है, और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें, इसके अकड़े कहां हैं, दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेट मीट के, जिसमें देश के प्रधानमंती ची आए, बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हैं, ब्रष्टाचार के खिलाब हम लड़ाई लड़ रहे हैं, और इसमें आम आदमी के सामने जो आंकड़े आते हैं, जो बाते आती हैं, चहराहूल गांदी हो, सोनिया गांदी हो, नाशनल हरल केस में वो जमानत पर हैं, तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं, ममता हैं, तो जिन पर कभी CBI, ED, Income Test के चापे लगते थे, बाते इंतां बार्णी में जाते ही, उन संस्थाओं का क्या हुआ, महराष्ट उठा लीजे आप, महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है, जो भारते इंतां पार्णी में है, उस पर ED, CBI, Income Test की पहले जाच न चल लग हो, जिस समय से ED, CBI, Income Tax की जाच हुई, वो BJP में चले गए, वो जाचे खतम हो गई, बड़े पतों पर बैठे हुए, इसी तरह बंगाल में उधारण है, इस तरह यूपी में उधारण है, और जो लोग भश्टाचार की बात कर रहे हैं, ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं कभी एक्सप्रेस में जाईए आप, आगर अलखनू पर भी चल लीजिए आप, और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन, जिसका काम पूरा BJP ने किया, पुर्मानचल एक्सप्रेस उस पर चल करके देख लीजिए, आपको डिफ्रेंस नजर आ जाएगा, और बुन तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर, तो केवल भष्टाचार लें देने, कि मुनाफ़ा जाद है कमाने देने हैं लोगों को, वो भष्टाचार नहीं है, लोगों को पद दे करके खुश करने, क्या वो भष्टाचार नहीं है, आप अगर BJP के साथ हैं, तो आपको सि जनता जान गई है, कि इन से जादा भष्टाचार किसी सरकार नहीं किया होगा, इसका जवाब सरकार के पास क्या है, कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में, क्या हो तो पदेश के सब गड़े बंद हो गए, एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पांच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ, और कई परिख्छाएं कैंसल, क्या बशक्षा चाड़ नहीं है, इनके बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए, जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे, क्या जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ, क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी, बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया, और पेपर देते समय क्या वसूला नहीं गया, क्या ये विस्टाचार नहीं है, साथ लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदकार में डाल दिया, ये बीजेपी के लिए विस्टाचार नहीं है, क्या ये नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं, क्या उगी कल्प ना कर सकता है कि एक नौजबान, ब्रिजेश पाल ये कहता है, और लिख करके जाता है पत्र म जब पैपर कैंसिल हो गया, तो उसने आत्मधा कर लिया, जान दे दी उसने, ये भष्टाचार नहीं है, आरच्षण को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे, धरना देते रहे, इतने सालों से, सरकार उनका भष्टाचार करकर के आरच्षण खा रही है, मुख्यवंत ज सरकार थी, 46 में 56 SDM बन जाते थे, मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है, आज तक मुखंतीजी जारी नहीं कर पाए, क्या ये बश्टाचार नहीं है, बेहिमानी नहीं है, पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है, नारेटिव बिल्डिंग में आप कमजोर प खाजाने की बात आई, हम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में, जैन चौधरी से मैंने इंटव्यू किया, और मैंने का, साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको, मैंने का, आप तो चवणनी है, पलटने नहीं वाले थे, बीजेपी ने पलट दिय उचाल दिया आपकी चवणनी को तो, तो मैंने का, साथ सीटे दे रहे थे या खिलेश, दो पर क्यों मान गए, वो कहा, साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी, चेह मिल रही थी, और चेह में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थे, ये बात गलत है, और मैंने कई ब उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा, वो मैंने सुिकार किया, केवल एक सवाल मुझफवर नगर का था, मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं, तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे, पर आपकी पसंद हरेंद मलिक थे, तो उन्होंने कहा, मैं बात करना चाहता हूं उनसे, वो खुद हरेंद मलिक उनसे मिल करके आए, और अपनी बाचीत की, और उसके बाद पता लगा, कि गिंती में साथ छोटा है, दो बड़ा है, दुख हुआ, जैनत ऐसे छोड़ कर चले गए, राज्या सभा भी सवाल यह नहीं है, इस से बड़ा सवाल ही है, कि एक लोगस्वा नहीं हमने दो का गया, दो लोगस्वा कोई हमने, जिस समय उनके विदायकicip आये थे और राइस्वा मांग की थी उनने, उस समय उनसे मैंने का थे कि हमारा साथ देना, उन सब भी विदायकों दे हम आपका स जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसले बहुत साथदान है हर चीज से स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया, आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा, नहीं बहने रास्ता नहीं दिखाया, कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं, हम रोकते नहीं उने, पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई, अगर आप कोई जीतने वाला प् सकता हूँ, क्या मैं राजस्वा की डिमांड पूरी कर सकता हूँ, क्या मैं MLC की डिमांड पूरी कर सकता हूँ, या खेल कुछ और है, जिस पर ज्याद़ चर्चा नहीं हुई है, कि ये सब लोग एक और PDA बनाने चले थे, कॉंग्रस के साथ मिलकर, और अखिलेश को अकेल सीधा चल लाओं प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइंस हो जाए जिससे में शुरुआती दौर में बात हुए थी नितीश कुमार जी से उससे में भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख्य विपक्ष की भूमिक शती, ये नाक की भामखा की लडाई कि जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है, सोनिया गांदी ने जब सेहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनेतिक भूल थी विपक्षी महागटबंदन की और से? बातें बहुत सारी हो सकती है लेकिन समाजवारी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थे नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर के रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रेस की एक कमजोरी रही? कमजोरी किसी की नहीं है पर स्थित्यों के हिसाफ से जो फैसले हो उसमें जो कन्फिूजन हुआ या जो भी रिंड़े लिया गया वही मुझे दिखता है अब चुनाओ की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गठबंदन पर? होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन हो गए होते हैं अब तो नॉमिनेशन हो रहे हैं तो बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचार धाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो इगो क्लाशेस हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गठबंदन नहीं बन पाया या जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिखरा है इंडिया गठबंदन बन चुका है, दिखरा है और हमें उम्मीद है कि भार्धी जनता पार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा, भार्धी जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं, इसमें मैं एक क्लारिफिकेशन चाहूंगा पीफ और पिछड़ा दीफ और दलित तो है, एफ और क्या है ये आदी आबादी भी हो जाता है, अगड़ा भी हो जाता है, अल्पसंक्यक भी पिछड़ा दलित अगड़ी भी हो जाते हैं, आदी आबादी भी है, अल्पसंक्यक भी है, आदिवासी भी है और PDA दुखी अगड़े भी हैं समय इसमें कम से कम कोशिस की है समाजवादी लोगों ने कि PDA के अंब्रेला कहता है सबको जोड़ा जाए सबका साथ सबका विकास क्या है कम से कम वो कह रहे हैं नारा दे रहे हैं लेकिन वो नारे का असर नहीं है जो काम करना चीए नारे के तैद वो नहीं हो रहा सबका साथ तो है लेकिन गेरा बड़ाबरी नहीं खतम होती सबके साथ में ये PDA जो है वो गेर बड़ाबरी खतम करने का नारा है जो समाजी नया है उसका नारा है PDA अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है किया आपकी तरफ से जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में एम वाई फैक्टर की बई मुस्लिम यादव एक वोट बैंक एक समी करन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही आपका पीडिये ही है बहुजन आदिवासी और पूर जो हैं उन लोगों की वो बा रहे हैं आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदीगाट वो वाला नारा थे तो आज पीडिये वाला नारा है तो कोशिस यही है कि इस अंब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए अपना ग्रूप बढ़ा किया जाए लोगों को जोड़ा है तब ही बीजेबी का मुकाबला हो सकता है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे एड़ना नहीं कराना चाहते हैं जो हाबादी के हिसाब से हग सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते दोली बैठे रहे उनने आरैक्षड में नहीं दिया जा रहा है उनको नौकली नहीं दिया रही है जो नयी विवस्था आरैक्षड की है उससे पिषडे दलितों का सबसे ज्यादे हग चीना जा रहा है यह मूल भावना के साथ खिलबार है उसके लिए नारा पी टिए हैं आज मदरसों का कैंसिल कर दिया गया, एक्ट जो बना था उस एनियम और एक्ट को खतम कर दिया गया, ति उनको हक देनाने का नारा है, आदिवासियों के साथ भेदवावड़ा उनके लिए नारा है, आदी अवादी जिसको सुरच्चा की जरूवत है, क्या इनकी सरकार में आ इसलिए PDA एक बड़ा नारा है जिसके तेधम समनों को जोड़ने का आपने आदिया अबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप यह बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंद्र मोदी और बीजेपी वहाँ कहीं आगे आपसे निकल गई है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे जादा असुरचित महिलाएं अगर कहीं है तो भारती इंता पार्टी की सरकार वे वह आखड़े बताते हैं यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ किसी महिला के साथ अन्याय नहीं हो रहा हूँ और जो विवस्थाएं बनाएं दी सुरक्षा को ले करके वो सब समाप्त कर दी इनोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी हैं वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.3 छे प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुजान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया आखिलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल इविल पर पार्टी है और बहुत सारे मद्दाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है इसलिए national मुद्दों को ले करके और कई बार regional party के पास मुद्दे अच्छे हो, काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी national image नहीं बना पाती है हाला कि समाजवादी party ने जो जो फैसलियें वो exemplary काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गड़वंदन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गड़वंदन में इसलिए समाजवादी party साथ हाई है अमेठी से राहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं ये फैसा नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रिस किसको लड़ाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि कॉंग्रिस party जहां भी जिस वित्यासी को उतारेगी जितनी भी गड़वंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी party का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा पिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखलेश यादव लड़ने चाहिए लोग सभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई ए आए मायम वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखिलेश यादो वहां गई देखे आजम खान साहब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ हैं अगर किसी लोगसवा सिट को ले करके चर्चा उनसे हुई है तो दूस्य लोग क्या तकलीफ है। आजड़ी आजमखा साब वहां से कई बार रहे हैं लोगसभा के सांसाथ, उन्होंने जिताया है कई बार, बिधायग रहे हैं, उनका छेत रहे हैं, तो क्या लोकतन में उनकी राय नहीं लेंगे? तो चुनाव लड़ेंगे? जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी, जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है, तो मतलब मैं ये मानकर चलूँ आप चुनाव लड़ने वाले हैं, चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे, और च चलेश वहिया आगए मैदान में, मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ, और लोकसवा चुनाव लड़ने लड़ने लड़े थे पहली दफ़ा, लेकर उसके बास सदन में गया मैं, उननिस में मैं लड़ने, क्योंकि परसिति के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स् आएगा चुनाव तो फिर लड़ा जाएगा चुनाव लड़ा जाएगा, एक और जो आरोब बीजेपी लगतार आप पर लगाती, वो परिवारवाद का, और उस आरोब में, उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं, पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दू मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों? नाम बताने को तैयार नहीं, मैं खुला एलान कर रहा हूँ, एबी पी न्यूज, एबी पी न्यूज रहेगा, आपको रखे आगे रखेगा, एबी वी पी कता ही नहीं होगा. सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है, क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते, किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे, दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को अटा दिया. तो इसी में ही तो वो कहती है ना बीजे पी, अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं, बात पी डिये की करते हैं. कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ न जाने क्या क्या आरोप लगाते थे, वही लोग सुझाव दे रहे हैं कि आप क्या कर रहे हैं और जहां जीतने वाली सीट पे जो भी प्रत्यासी जीतेगा, उसको लगने के लिए फैसला लेगी पार्टी. और ये जनता के बीच में जाने का है, संगर्ज का है, फैसला. ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया. वरुन गांदी कुछ नाव लड़ाएंगे या समर्थन देंगे? अभी इस पर कोई चर्चा नहीं ही, मुझे कोई जानकारी नहीं है. आपको जानकारी नहीं है? मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है. पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले हैं? दर्वाजे नहीं, सॉफ्ट कॉर्णर तो रहेगा, पार्टी का. soft corner है अगर कोई अच्छा परत्यासी मिल जाएगा BJP के लोग हमारे परत्यासी पर डाका मार रहे हैं अगर कोई उनके पार्टी का परत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से BJP ने लोगों को समझाया उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ ब्रश्ताचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वे पक्षो अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है, यह बात ठीक है, कि हम लोग traditional politics करते थे, हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है, और जो बूत का आखरी दिन का management है, आखरी दिन का जो management है, रात से लेकर के सुबह तक वाला, यह परचार खतम होने के बात से लेकर के बोट डालने के समय तक, जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है, जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं, मैं नहीं कह सकता हूं सीधा, क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो, आप कह सकते हैं, यह जो last moment management है, यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं, बीजेपी के पास सरकार है, धनबल है उनके वो management है, कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिए, 115 करोड रुपए रोक लिए, हमारी जेब में पैसे नहीं, प्लचार कैसे करें, नेताओं को रेल में नहीं बेज सकते, हवाई जहाज में नहीं बेज सकते, विज्जापन नहीं दे सकते, इश्तहार नहीं केबल account seize नहीं हो रहे हैं, मुख्यमंत्री seize हो रहे हैं, आप सोचिए, ये हार का डर नहीं है बीजेपी का, बीजेपी हार चुकी है, अगर हार का डर होता तो election phase करते, ये हार चुके हैं, इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम कहे जा रहे हैं, क्योंकि इनके पास जवाब नही ये कहा, कि आपकी आए दोगनी होगी, जिसन किसानों को कहा, कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं, जबकि लाम मिलेगा आपको, आप बताईए क्या है इनोंने तयारी की उसके लिए, आपने दिली से कहा, कि हमने agriculture infrastructure के लिए, एक लाख क्रोड या लावकारी मूले ले ले, जिन्होंने ये कहा, कि हम आए दोगनी कर देंगे, क्या किसान की आज महंगाई, इस महंगाई में आए दोगनी हो गई, जब डीजल, पैट्रॉल, जीस्टी और हर कीटनासक दवाई से लेकर के जरुत की चीज़ किसान की महंगी है, तो इन तम गंटी की घंटी बजा रहे हैं, ये चलने वाली नहीं इस बार, इस बार देश का किसान, देश का मजदूर, देश का नौज़मान, इनका घमंड चूर करने जा रहा है, बोट डाल करके. दोजार बाईस में जब विदानसभा चुना हुए थे, किसान अंदोलन अपने चरम पर था, और उसकी गुन सुनाई दे रही थी, लेकिन एक भरोसा होता है, आप उनसे बेतर जानते हैं, इतने साल आपने राजनीती की है, जनता गाली देकर भी, गरियाकर भी भरोसा बीजेपी का? कम उतना नहीं होए जितना होना चाहिए था. वही मेरा सवाल है. बिपक्ष का बोट बढ़ा. इसलिए मैंने आप से कहा, बीजेपी अपने मैनेजमेंट से जीत रही है, मुद्दों से नहीं जीत रही है. अगर मुद्दों से जीत रही होती तो बनियादी अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दूँ 2019 के लोकसवा चुनाव की बात करें तो 6000 रुपए की किसान कल्यान सम्मान निधी BJP लेकर आई लोगों ने हातो हात लिया और राहुल गांदी ये कहते रहे गए जी मेरी एक नियाय योजना भी है 72,000 रुपए दूँगा 6000 रुपए महीने के दूँगा और 6000 रुपए साल 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोसा किया बार दिनता पार्टी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई हैं गरीब के उपर, किसान के उपर जो लोग विश्गुरू बनाने की बात कर रहे हैं जो लोग कह रहे हैं विकसित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनाज दे रहे हैं राशन दे रहे हैं, खिला और Первा करा है यह काल पना कर सकता है यह अर्थवस्ता क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है एक फीस्दी जंत संख्या के पास चालिस दशमलव एक फीस्दी संपत्ती है यह सच्चाई है जो आकड़े दिखने यह जिम्यदारी समाजवादियों की या और निभिपक्ष के लोगों की है कि जंता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर के जाएं जंता दुखी ही बैटी है कॉमन मिनिममम प्रोग्राम क्यों नहीं आ रहा है अब तो चुनाव आ गए गोशना हो गई या दी सूचना जारी हो गई कॉमन मिनिममम प्रोग्राम तो आए गई आएगा समाजवादी पार्टी का विजन डॉकुमेंट भी आएगा और विजन डॉकुमेंट कम से कम यह आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती जिनता पार्टी की सरकार ने पंतरे लाग करोड किसान का उध्योग पतियों का कर्ज माफ किया है क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों देश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन वाउन मिनिमम प्रोग्राम में आखरी सबाल योगी कह गए 80 में 80 आप कितनी सीट जीतने वाले हैं 80 हराओ नोगरी पाओ 80 हराओ संकट बचाओ 80 हराओ लोग थन्द बचाओ कितना हराओ 80 में से आप कितने जीतेंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक कौन बच गए अब कोई हो सकता एक हो कोई अच्छा प्रदान मंद्री बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं किता करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं एक के अलावा सभारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आप आए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धनेवाद पांच में से तीन टॉप पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ EDCBI की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा हैं आपकी पार्टी समेट 10 दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है कॉंगरस गुरेज कर गई थी तुनमूल कॉंगरस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उलजन भरी हो जाती है यह समाजवादी पार्टी उत्तपदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रहकरके वो चंदा नहीं बोला या सकता है और जिस तरह BJP को मिला है वो चंदा नहीं है BJP का BJP किसी के आड़ में छिप नहीं सकती है यह ELEECTORALD PORN नहीं है यह BJP का BEND बज गया है यह इससे छिपना चाते हैं इसलिए ध्यान अटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं क्या करबना कर सकते हैं आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ एलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्यौरा और साथ बजे अर्विंद केजरिवाल के यहां इडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है या सुप्रीम कोर्ड मानिए सुप्रीम कोर्ड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सीए लागू खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा उने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP News नहीं देखते हैं लगता है सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP channel ना बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ ABVP channel ना बन जाए हम आपको रखे आगे वाले है हम जनता को आगे रखने वाले है हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ती जो और channel है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे हैं और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है मैंने channel देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का, जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकॉर्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकदमों का क्या जो चाहिए उसको मुकदमा लगा दिया जूटे मुकदमे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकदमे लग रहे हैं यहां पर और उत्तपदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकत में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डेथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे जादा असुरच्चित अगर कहीं है तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डेफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके अकड़े कहां है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती ची आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं बताईश सरकार के कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया परकेंदर सरकार हो यह डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रस्टाचार के खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आखड़े आते हैं जो बाते आती हैं चैराहुल गांदी हो सोनिया गांदी हो नाशनल हैरल केस में वो जमानत पर हैं तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं ममताब एनर जी उनके बतीजे को उनके उपर कारवाई हो रही है उसमें आपका भी नाम आ जाता है वो कह रहे हैं यह सबका नंबर लगाने वाले हैं यह भरष्टाचारियों का गटबंदन है यह इंडिया अगर भरष्टाचारियों का गटबंदन है तो जिन पर कभी CBI ED income tax के छापे लगते थे बारष्टाचा बारटी में जाते ही उन संस्ताओं का क्या हुआ महराष्ट उठा लीजे आप महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है जो भरष्टाचा बारटी में है उस पर ED CBI income tax की पहले जाच न चल लई हो जिस समय से ED CBI income tax की जाच हुई वो BJP में चले गए वो जाचे खतम हो गई बड़े पतों पर बैठे हुए इसी तरह बंगाल में उधारण है इस तरह यूपी में उधारण है और जो लोग भष्टाचार की बात कर रहे हैं ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं सरकार में बने हुए डिजाइन जिसका काम पूरा BJP ने किया पुर्मानचल एकस पर चल करके देख लिए आपको डिफरेंस नजरा जाएगा और बुन्देल खंड एकस पर जिसका उद्गार्ण प्रदामन दिजी ने किया आज भी काम चला है उस पर अगर भेश्टाचार शामिल नहीं था अगर क्वालिटी से कंप्रोमोईज नहीं किया था सरकार ने तो आज भी काम क्यों चला है वहाँ पर तो केवल भेश्टाचार लें देने क्या मुनाफ़ा ज़्याद है कमाने देने लोगों को भेश्टाचार नहीं है लोगों को पद दे करके खुश करें क्या वह भेश्टाचार नहीं है आप अगर बीजेपी के साथ हैं तो आपको सिक्यूरटी मिल जाएगी कैटिगरी बदल जाएगी क्या वह भेश्टाचार नहीं है लाब देना, जरूरत से ज़्यादे लाब देना, क्या वो भेष्टाचार नहीं है? पर जनता के जहन में BJP पर भेष्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है, ये बात मानते हैं आप? जनता जान गई है कि इन से ज़्यादा भैस्टाचार किसी सरकार ने ने किया होगा इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में क्या होत्तरपदेश के सब गड़े बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पाँच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ और कई परिख्षाएं कैंसल कैये पिश्टा चार नहीं है इनके बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे क्या STF ने नहीं पकला उनको और फिर सब चांचे STF कोई क्यों जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया क्या ये भिष्टाचार नहीं है साट लाग बच्चों का आपने भविस्थ अंदकार में डाल दिया ये बीजेपी के लिए भिष्टाचार नहीं है क्या ये नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं क्या होगी कल्प ना कर सकता है कि एक नौजबान ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख करके जाता है पत्र में कि इन दिग्णियों का क्या होगा अपने माभाप को लिख करके जाता है कि मैं जला करके जा रहा हूं इन दिग्णियों से क्या फाइदा कि मुझे नौकरी नी मिल रहे, धर्णा देते रहे, इतने सालों से, सरकार उनका भष्टाचार करकर के आरक्षड खा रही है, मुख्यवंतिजी सदन में कहते हैं, कि जब समाजवादी की सरकार थी, 46 में 56 SDM बन जाते थे, मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है, आज तक मुख्यंतिजी जारी न मड़ा जाता है, नारेटिव बिल्डिंग में आप कमजोर पड़ते हैं क्या बीजेपी के मुकाबले, बीजेपी पे खाजाना है, खाजाना लुटा रहे हैं वो, नेरेटिव कैसे क्रेट होगा, आप खाजाना, भर भर करकर के पैकेज दे देंगे, खाजाने की बात आई, हम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में, जहन चौधरी से मैंने इंटिव्यू किया, और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको, मैंने का आप तो चवणनी है, पलटने नहीं वाले थे, बीजेपी ने पलट दिया, उचाल दिया आपकी चवणनी को तो, तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे या खिलेश, दो पर क्यों मान गए वो कहा है, और साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी, चेह मिल रही थी, और चेह में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थी, ये बात गलत है, और मैंने कई बार इस बात में कह कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा, क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा अलाइंस हुआ, ये बात मैंने उनके सामने रखी, और दलोंक से भी, कि आपके पास समीकंड क्या है, और आपका प्रत्यासी कौन है, उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा, वो मैंने सुईकार किया केवल एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे का कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने कहा मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरिंद मलिक उनसे मिल करके आई और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ जैनत ऐसे छोड़ कर चले गए राज्यासवा भी दिया आपने शवाल ये नहीं है इससे बड़ा सवाल ये कि एक लोगसवा नहीं हमने हमने धोका खाया दो लोगसवा कोई हमने जिस समय उनके बिधायक तो और राज्यासवा मांग की थी उन्होंने उस समय उनसे मैंने कहा द electrics क्या है रहा है, जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें, उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है, लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए, इसमें बहुत साथ दान है हर चीज से, हर प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया, आ बाहर चली गई? अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है, उस पर विचार किया यह सकता है. एक सीट पर, आप तीन सीटें मांग रहे हैं, और कुछ भी मांग रहे हैं, यह डिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूँ. क्या मैं राजसभा की डिमांड पूरी कर सकता हूँ? क् खेल कुछ और है जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है कि ये सब लोग एक और PDA बनाने चले थे कॉंग्रेस के साथ मिलकर और अखिलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे ये कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाव नहीं रखा मैं किबस सीधा चल ला हूँ प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए जिससे में शुरुआती दौर में बात हुए थी नितिश कुमार जी से उससे में भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख विपक्ष की भूमिका में आए तो उसके नेत्वत में इंडिया गडवंदन बनी और वही रास्ता मैंने अपनाया उसी रास्तिवे में चल ला हूँ नितिश कुमार का आपने जिकर किया नितिश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामखां की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनियां गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागट बंदन की ओर से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थी नितीश कुमार को अब लेकिन वो एजसे सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर के रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रस की एक कमजोरी रही कमजोरी किसी की नहीं है परस्तितियों के हिसाफ से जो फैसले हो उसमें जो कंफ्यूजन हुआ या जो भी रेंड़े लिए गए वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जन्हें प्रधानमंतरी बना था और बीजेपी की साजिश देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं दर्वाजे खुले हैं अब चुनाओ की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गठबंदन पर होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन्स हो गए होते हैं अब तो नॉमिनेशन्स हो रहे हैं तो बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचार धारा के मतभेद को तो छोड़िये जो इगो क्लाशेज हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गठबंदन नहीं बन पाया यह जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिख रहा है इंडिया गठबंदन बन चुका है दिख रहा है और हमें उ फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं एक क्लारिफिकेशन चाहूंगा पीफ और पिछड़ा दीफ और दलित तो है एफ और क्या है यह आधी आबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अल्पसंक्यक भी नहीं इस पिछड़ा दलित प्राजवादी लोगोंने कि PDA के अम्बरेला के तैस सब को जोड़ा जाए सब का साथ सब का विकास क्या है कि कम से कम वो कह रहें नारा दे रहें लेकिन वो नारे का असर नहीं है जो काम करना चाहिए नारे के ताहिद वह नहीं हो रहा सब का साथ तो है लेकिन गैरा आपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है क्या आपकी तरफ से जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही है आपका PDA यह है बहुजन आदिवासी और पूर जो हैं उन लोगों की वो बात कर रहे हैं आप भी यही कोशिश कर रहे हैं या इस टू लिटल टू लेट ने यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही जो समाजवादियों ने नारे कभी 80s में 90s में दिये वही नारे हैं आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदीगाट वो वाला नारा था तो आज PDA वाला नारा है तो कोशिश यही है कि इस अम्रेला के अं निद्वाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे हरनानी कराना चाहते हैं जो हवादिय के हसाब से हक सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे बैठे रहे उन्हें आरेक्षड में नी दिया जा रहा है उनको नौकरी आज मदर्सों को कैंसिल कर दिया गया है एक्ट जो बना था उस नियम और एक्ट को खतम कर दिया गया तिये उनको हको दिनाने का नारा है आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है क्या इनकी सरकार में आक उस सब विवस्ता खतम कर दी। इसलिए PDA एक बड़ा नारा है जिसके तेधम समनों को जोडने का आपने आदिया अबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या। क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंद्र, मोदी और बीजेपी वहाँ कहीं आगे आप से निकल गई है। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे ज़्यादा असुरचित महिलाय अगर कहीं है तो भार्टी इम्ता पार्टी की सरकार वे वह आखड़े बताते हैं ये मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ, किसी महिला के साथ अन्याय नहीं हो रहा हूँ और जो विवस्था हैं बनाई दी सुरक्षा को ले करके वो सब समाथ कर दी इनोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दिये हैं वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.3-6 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें, अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुझान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया अखिलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल इविल पर पार्टी है और बहुत सारे मद्दाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है इसलिए नैशनल मुद्दों को ले करके और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हों काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी नैशनल इमेज नहीं बना पाती है हाला कि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलिये हैं और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गडवंदन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गडवंदन में इसलिए समाजवादी पार्टी साथ आई है अमेठी से राहूल गांदी को चमाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं कॉंग्रिस पार्टी क्या फैसला लेगी उसके बारे में मैं चर्चा नहीं कर सकता आपकी निजी रायत होगी जो भी कॉंग्रिस पार्टी फैसला लेगी हमारा पूरा केड़र और पूरा संगठन उसकी मदद करेगा एक उरजा, एक उत्साह बनता है ना? मैं यह फैसला नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्स को लडाएगी, लेकिन मैं यह भरोसा दिला सकता हूँ कि कॉंग्रेस पार्टी जहांभी जिस वर्तिासिको उतारेगी, जितनी भी गटबन्दन की सीटे हैं, उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा पिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखलेश यादव लड़ने चाहिए लोग सभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखिलेश यादो वहाँ गए देखे आजम खान साहब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ है अगर किसी लोग सभा सीट को ले करके चर्चा उनसे हुई है तो दूसरे लोग के क्या तकलीफ है आजड़ी आजम खान साहब हो हाँ से कई बार रहे हैं लोग सभा के साथ उन्होंने जिताया है कई बार बिधायक रहे हैं उनका छेत रहे हैं तो क्या लोकतन में हम उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी क्या राय दी जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ आप चुनाव लड़ने वाले हैं चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे और चुनाव लड़ना चीए मैंने इसलिए पहले का चुनाव लड़ना चीए और जाओ और उत्साह आपके कारेकरताओं में तब ही आएगी कि अखिलेश वहिया आगए मैदान में मैं कई बार लोगसाव लड़ चुका हूँ और लोगसाव चुनाव लड़ना लड़ना भी दो हजार में लड़े थे पहली दफ़ा लेकि उसके बास सदन में ग्या मैं उन्निस में मैं लड़ाँ हाँ क्योंकि परसिति के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्टीफा देना पड़ा आएगा चुनाओ तो फिर लड़ा जाएगा चुनाओ तो चुनाओ लड़ा जाएगा एक और जो आरोप BJP लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोप में उसके तो आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार क यह क्यों यह अननेसेसरी बहस इसलिए बीजेपी करती को कि बीजेपी मुकाबला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहा हूं हो सकता मैंने आपका ना देखा हूं लेकिन वो चैनल जिसको अब इस बात पर तो मैं शुकायद दरज कर आँगा अगर आप नहीं चेश्क नहीं नहीं है यहां पर मैं खुलान कर रहा हुँ आप अपनी सीध का नाम बताने को तईयार नहीं मैं खुला एलान कर रहा हूँ a b p news a b p news रहेगा आपको रखे आगे रखेगा बीवी नहीं होगा, सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है, क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते, किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे, दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया, तो इसी में ही तो वो कहती है ना, BJP अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं, बात PDA की करते हैं, जो बात मैं कहना चाहता था, कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ, नजाने क्या क्या आरोब लगाते थे, वही लोग सुझाव दे रहें कि आप क्या कर रहें ये, और जहां जीतने वाली सीट प है, फैसला, यही ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया, वरुन गांदी कुछ नाव लड़ाएंगे या समर्थन देंगे, अभी इस पर कोई चर्शा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है, आपको जानकारी नहीं है, मुझे कोई वाकई म प्रत्यासी मिल जाएगा, बीजेपी के लोग हमारे प्रत्यासी पर टाका मार रहे हैं, अगर कोई उनके पार्टी का प्रत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर, तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं, पर एक चीज क्या आप मानेंगे, अखिलेश आपने मुद्दो की बात की, वो लंबी फेरस्त है, इसमें कोई शक नहीं, कोई शुबा नहीं, दो हजार चौदा में, जिस तरह से बीजेपी ने लोगों को समझाया, उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली, बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार, बहुत हुआ ब्रष्टा अब की बार बीजेपी हार, और अब की बार 400 हार, यह हमारा नारा है, यह बार ठीक है, कि हम लोग traditional politics करते थे, हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है, और जो बूत का आखरी दिन का management है, आखरी दिन का जो management है, रात से लेकर के सुबह तक वाला, यह परचार ख़तम होने के बास से लेकर के बोट डालने किस समय तक? जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है, जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं? मैं नहीं कह सकता हूं सीधा, क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो, आप कह सकते हैं, यह जो last moment management है, यह कोई BJP की होशारी नहीं, BJP के पास सरकार है, धनबल है उनके पास, वो management है. कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये, 115 करोड रुपए रोक लिए, हमारी जेब में पैसे नहीं, प्रचार कैसे करें, निताओं को रेल में नहीं बेज सकते, हवाई जहाज में नहीं बेज सकते, विग्यापन नहीं दे सकते, इश्तहार नहीं लगा सकते, ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है, बहुत अच्छा शब्द नहीं है, वो हार की खीज है या ये हकीकत है, केबल account seize नहीं हो रहे हैं, मुख्यमंत्री seize हो रहे हैं, आप सोचिए, ये हार का डर नहीं है बीजेपी का, बीजेपी हार चुकी है, अगर हार का डर होता election face करते हैं, ये हार चुके हैं, इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम किये जा रहे हैं, क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है, जिन किसानों से इन्हों ने ये कहा, कि आपकी आय दोगनी होगी, जिन किसानों को कहा, कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुक्सान की भरपाई नही जबकि लाम मिलेगा आपको, आप बताईए क्या है इन्हों ने तयारी की उसके लिए, आपने दिली से कहा, कि हमने agriculture infrastructure के लिए एक लाग करोड रुपे रखें बजट में, आप बताईए एक्सप्रेस वे के किनारे, या उत्तफदेश में एक भी मंडी बनाई हो इन्होंने गई, जब डीजल, पैट्रॉल, GST और हर कीड़नासक दबाई से लेकर के जरूत की चीज किसान की महंगी है, तो इन तमाम सबालों का जवाब ना देना पड़े, इसलिए भारती जनता पार्टी इस तरह का काम कर रही है, इलेक्टर बॉंड्स में इनकी घंटी बज गई, उसका जवाब इनके पास नहीं, जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे हैं, ये चलने वाली नहीं इस बार, इस बार देश का किसान, देश का मजदूर, देश का नौजवान, इनका घमंड चूर करने जा रहा है, बोट डाल करके. दोजार बाइस में जब विदान सबा चुना हुए थे, किसान अंदोलन अपने चरम पर था, और उसकी गुन सुनाई दे रही थी, लेकिन एक भरोसा होता है, आप मुझसे बेतर जानते हैं, इतने साल आपने राजनीती की है, जनता गाली देकर भी, गरियाकर भी भरोसा ब बीजेपी का, कम उतना नहीं होए जतना होना चाहिए था, वही मेरा सवाल है, बिपक्ष का बोट बढ़ा, इसलिए मैंने आप से कहा, बीजेपी अपने मेनेजमेंट से जीत रही है, मुद्दों से नहीं जीत रही है, अगर मुद्दों से जीत रही होती ही, तो एकिसान कल्यान सम्मान निधी बीजेपी लेकर आई लोगों ने हातो हात लिया और राहूल गान्दी यह कहते रहे गए जी मेरी एक नियाए योजना भी है बहत्तर हजार उपए दूंगा छह हजार उपए महीने के दूंगा और छह हजार उपए साल पांत सो रुपए महीने गृष्दा वाली योजना को आतवात लिया लोगोंने। देश की जनता भरोस्वाकी अब भारधिते उन-पार्टी पर। लेकिन इधर जू पुरिशानी आई गरीब के उपर किसान के ऊपर। जो लोग विष्ध कुरू बनाने की बात कर रहे हैं। जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनास दे रहे हैं राशन दे रहे हैं खिला पिला रहे हैं कोई कलपना कर सकता है यह अर्थववस्ता क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है एक फीज़दी जंध संख्या के पास 40.1 एक फीज़दी संपत्ती है यह सच्चाई है जो आकड़े दिख रहे हैं यह जिम्यदारी समाजवादियों की या और निप्पक्ष के लोगों की है कि जंता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर के जाए हो जंता दुखी ही बैटी है कॉमन मिनिममम प्रोग्राम क्यों नहीं आ रहा अब तो चुनाव आ गए अधी घोशना हो गई अधी सूचना जारी हो गई कॉमन मिनिममम प्रोग्राम तो आए गई आएगा समाजवादी पार्टी का विजन डॉकुमेंट भी आएगा और विजन डॉकुमेंट कम से कम यह आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती जंता पार्टी की सरकार ने पंद्रे लाक करोड किसान का उद्योग पतियों का कर्ज माफ किया है क्या किसानों का करज माफ नहीं हो सकता, हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा, कि उत्तरप्रदेष के किसानों, देश के किसानों का करज माफ हो, ये सामिल हो हमारे कौनमान मीनिमम प्रुग्राम में. आकरी सवाल, योगी कह गए 80 में 80, आप कितनी सीट जीतने वाले हैं? 80 हराओ, नौगरी पाओ, 80 हराओ, संकट बचाओ, 80 हराओ, लोक्तंद बचाओ कितना हराओ असी में से आप कितनी जीतेंगे? एक के अलावा सब हार जाएंगे, एक कौन बच गए? अब कोई हो सकता एक हो कोई अच्छा प्रधानमंत्री बचेंगे सिर्फ ये मैं नहीं करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आपाए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धन्यवाद पाँच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ एडी सीबियाई की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा हैं आपकी पाटी समेट 10 दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है कॉंग्रस गुरेज कर गई थी तुनमूल कॉंग्रस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उलजन बरी हो जाती है क्या कि यह समाजवादी पार्टी उत्तपर देश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमादे वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रहकर के वो चंदा नहीं बोला जा सकता है और जिस तरह BJP को मिला है वो चंदा नहीं है BJP का BJP किसी के आड में छिप नहीं सकती है यह electoral bond नहीं है यह BJP का band बज गया है यह इससे छिपना चाहते हैं इसलिए ध्यान अटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे है क्या करबना कर सकते हैं आप Congress की बोली बोल रहे हैं कि 5 बजे upload हुआ इलेक्शन कमिशन की साइट पे upload होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और 7 बजे अर्विंद केजरिवाल के यहां ED पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ electoral bond की जैसे ही सूशना जारी होती है यह Supreme Court माने Supreme Court की तरफ से और election commission की तरफ से CA LAO खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा उने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं उसे चैनलों पे बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पे तो बहस हो रही है या और मुद्दों पे तो बहस हो रही है आप ABP न्यूज नहीं देखते हैं सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP channel न बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ ABVP channel न बन जाए हम आपको रखे आगे वाले है हम जनता को आगे रखने वाले है हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ते जो और channel है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है मैंने channel देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अर्विंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनित क्यों करते हैं और डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकॉर्ड मनने जा रहे हैं जूटे मुकत्मों का क्या जो चाहिए उसको मुकत्मा लगा दिया जूटे मुकत्मे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकदमे लग रहे हैं यहां पर और उत्तवदेश में एक उधान नहीं कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकदमे लगा करके लोगों को फसाय गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते महिलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरच्चित अगर कही है तो यहां पर है जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके आकड़े कहां है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेट मीट के जिसमें देश के प्रदानमंती ची आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे है बताए सरकार की कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया पर केंदर सरकार हो ये डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रश्टाचार के खिलाब हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आंकड़े आते हैं जो बाते आती हैं चैराहुल गांदी हो सोनिया गांदी हो नाशनल हेरल केस में वो जमानत पर हैं तेजस्वी आदव को समन दिये जा रह ही है उसमें आपका भी नाम आ जाता है वो कह रहे हैं यह सब का नंबर लगाने वाले हैं यह भ्रश्टाचारियों का गड़बंदन है यह इंडिया अगर भ्रश्टाचारियों का गड़बंदन है तो जिन पर कभी CBI ED income test से चापे लगते थे बाते इंतां पार्टी में जा जाच न चल लए हो जिस समय से EDC way income tax की जाच हुई वो बीजेपी में चले गए वो जाचे खतम हो गई बड़े पतों पर बैठे हुए इसी तरह बंगाल में उधारण है इस तरह यूपी में उधारण है और जो लोग भश्टाचार की बात कर रहे हैं यह तमाम सवाल लीजिए आप और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया पूर्मान चल एक से उस पर चल करके देख लिए आपको डिफरेंस नजर आ जाएगा और बुनेल खंड एक्स पर जिसका उद्गाडन परतावन दिजी ने किया आज भी ब्रश्टाचार लें देने कि मुनाफ़ा जादे कमाने देने लोगों को वो ब्रश्टाचार नहीं है लोगों को पद दे करके खुश करें किया वो ब्रश्टाचार नहीं है आप अगर बीजेपी के साथ हैं तो आपको सिकुरिटी मिल जाएगी कैटिगरी बदल जाएगी क्या वो भेष्टाचार नहीं है लाब देना जरूर से ज़्यादे लाब देना क्या वो भेष्टाचार नहीं है पर जनता के जहन में BJP पर भेष्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है ये बात मानते हैं जनता जान गई है कि इन से ज़्यादा भेष्टाचार किसी सरकार ने नहीं किया होगा इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में क्या उत्तपदेश के सब गड़े बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पाँच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ और कई परिख्षाएं कैंसल कैये परिश्टाचार नहीं है इनके बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे क्या स्टीएफ ने नहीं पकड़ा उनको और फिर सब चांचे स्टीएफ कोई क्यों जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया क्या ये भिस्टाचार नहीं है साट लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदकार में डाल दिया ये बीजेपी के लिए भिष्टाचार नहीं है क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं क्या उगी कल्ब ना कर सकता है कि एक नौज़मान ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख करके जाता है पत्र में कि इन धिग्रियों का क्या होगा अपने माभाप को लिख करके जाता कि मैं जला करके जा रहा हूँ इन धिग्रियों से क्या फायदा कि मुझे नौकरी नहीं मिल लए इसी तरह फुरुजबाद की एक बेटी जब पेपर कैंसल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने यह भर्ष्टाचार नहीं है आरच्षण को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर्णा देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भर्ष्टाचार करकर के आरच्षण खा रही है मुख्वंती जी सदन में कहते है कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुखंती जारी नहीं कर पाए क्या यह बिस्टाचार नहीं है पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है नारेटिव बिल्डिंग में आप कमजोर पड़ते हैं बीजेपी के मुकाबले बीजेपी पर खजाना है खजाना लुटा रहे हैं वो नेरेटिव कैसे क्रेट होगा आप खजाना भर भर करकर गेर पैकेज देंगे खजाने की बात आई अम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जहन चौधरी से मैंने इंटिव्यू किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवणनी है पलटने नहीं वाले थे बीजेपी ने पलट दिया उचाल दिया आपकी चवणनी को तो तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे या खिलेश दो पर क्यों मान गई वो कहा साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी चै मिल रही थी और चै में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थी ये बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा अलाइंस हुआ ये बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंक से भी कि आपके पास समीकंड क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने स्विकार किया केवल एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे का कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरंदर मलिक थे तो उन्होंने का मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरंदर मलिक उनसे मिल करके आई और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ? जहन तैसे छोड़ कर चले गए राज्यसभा भी दी आपने सवाल ये नहीं है इससे बड़ा सवाल ये कि एक लोगसभा नहीं हमने हमने धोका खाया दो लोगसभा कोई हमने जिस समय उनके बिधायक आये थे और राज्यसभा मांग की थी उन्होंने उस समय उन से मैंने का थे कि हमारा साथ देना हूँ उन सभी बिधायकों ने का थे कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसले बहुत साथदान है हर चीज से स्वामी प्रिसाद मौरिया को महा सचिव बनाया, आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा, नहीं मैंने रास्ता नहीं दिखाया, कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं, हम रोकते नहीं उने, पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई, अगर आप कोई जीतने वाला प क्या मैं राजस्तवा की डिमांड पूरी कर सकता हूं, क्या मैं एमेस्टी की डिमांड पूरी कर सकता हूं, या खेल कुछ और है, जिस पर जादा चर्चा नहीं हुई है, कि ये सब लोग एक और PDA बनाने चले थे, कॉंग्रस के साथ मिलकर, और अखिलेश को अकेला दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे ये कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाओं नहीं रखा मैं के बद सीधा चल ला हूं प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए जिस समय शुरुवाती दोर में बात वी थी नितीश कुमार जी से उस समय भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख्य विपक्ष की भूमिका में आए तो उसके नेत्वत में इंडिया गडवंदन बनी और वही रास्ता मैंने अपनाया उसी रास्तिवे में चल ला हूं नितीश कुमार का आपने जिक्र किया नितीश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामखा की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहूल गांदी का ये कहना क्या राजनेतिक भूल थी विपक्षी महागट बंदन की ओर से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थी नितीश कुमार को अब लेकिन वो एजसे सीमी रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर के रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रस की एक कमजोरी रही कमजोरी किसी की नहीं है पर सित्यों के हिसाफ से जो फैसले वो इसमें जो कन्फूजन हुआ या जो भी रिंड़े लिए गए वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जन्हें प्रधानमंतरी बना था और बीजेपी की साजिश देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते अब चुनाओ की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गटबंदन पर होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन्स हो गए होते अब तो नॉमिनेशन्स हो रहे हैं तो बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचारधाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो इगो क्लाशेज हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गटबंदन नहीं बन पाया या जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिख रहा है इंडिया गटबंदन बन चुका है, दिख रहा है और हमें उम्मीद है कि भारती जनता पार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा भारती जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं, इसमें मैं एक क्लारिफिकेशन चाहूंगा P for पिछड़ा, D for दलित तो है, A for क्या है ये, आदी आबादी भी हो जाता है, अगड़ा भी हो जाता है, अल्पसंक्यक भी पिछड़ा, दलित, अगड़े भी हो जाते हैं, आदी आबादी भी है, अल्पसंक्यक भी है, आदिवासी भी है, और पीड़े दुखी अगड़े भी हैं इसमें कम से कम कोशिस की है, समाजवादी लोगों ने, कि पीड़े के अंब्रेला केता है, सब को जोड़ा जाए, सब का साथ सब का विकास क्या है, कम से कम वो कह रहे हैं नारा दे रहे हैं, लेकिन वो नारे का असर नहीं है, जो काम करना चाहिए नारे के तैद वो नहीं हो रहा, स का ना रहा है पीडिया अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है क्या आपकी तरह आपकी तरफ से जो तेजस्वी भी कर रहे हैं भिहार में एम वाई फैक्टर की बई मुस्लिम यादव एक वोट बैंक एक समी करन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही है आपका पीडिये ही है बहुजन आदिवासी और पूर जो हैं उन लोगों की वो यह वही नारे हैं आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदीगाट वो वाला नारा थे तो आज पीडिये वाला नारा है तो कोशिस यही है कि इस अंब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए अपना गुरूप बढ़ा किया जाए लोगों को मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे बैठे रहे उन्हें आरेक्षण में नहीं दिया जा रहा है उनको नौकरी नहीं दिया रही है जो नई विवस्ता आरेक्षण की है उससे पिष्डे दलितों का सबसे जादे हग चीना जा रहा है यह मूल भाबना के स है उसके लिए नारा पीड़ी है आज मरदर सों का कैंसे लिए गया है एक्ट जो बना था उस एन्नियम और एक्ट को खतम कर दिया गया तिया उनको हख देलाने का नारा है आधिवासीयों के साथ भिधवाव उनके लिए नारा है आधिय आवादि जिसको सुरच्चा की बनाया था या 1090 बनाया था वो सब वेवस्ता खतम कर दी इसलिए PDA एक बड़ा नारा है जिसके तेधम समनों को जोड़ने का आपने आदिया अबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पा महिलाए अगर कहीं है तो भारते जिम्ता पार्टी की सरकार वे वो आखड़े बताते हैं यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूं और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ किसी महिला के साथ अन्याय नहीं हो रहा हो और जो विवस्ता हैं बनाई दी सुर जोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुजान कॉंग्रस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया अखिलेश के और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हों काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूर्द भी नैशनल इमेज नहीं बना पाती है हलांकि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलियें वो एक्जंप्लरी काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस र और ट्राक्शन बनेगा मैं कॉंग्रिС्भाटी क्या फैसला लेगी उसके बारे में चिर्चा नहीं कर सकता है आपकी निजी रायत ऊगी जो भी कॉंग्रिस पार्टी फैसला लेगी हमारा पूरा कैठर और पूरा संगठन उसकीमदद करेगा एक उर्जा एक उतसाहा बनता है ना मैं ये फैस्टा नहीं ले सकता हूं कि Congress किसको लड़ाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूं कि Congress Party जहां भी जिस वित्यासी को उतारेगी जितनी भी गड़बंदन की सीटे है उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा फिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखलेश यादव वहां गई लेकिए आधरी आजमखाँ साब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ है अगर किसी लोगसभा सीट को लेकर के चर्चा उनसे हुई है तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है आधरी आजमखाँ साब वहां से कई बार रहे हैं लोगसभा के साथ उन्होंने जिताया है कई बार बिधायक रहे हैं उनका छेत रहे है तो क्या लोकतत में हम उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे नहीं जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ आप चुनाव लड़ने वाले हैं चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे और चुनाव लड़ना चीए तो कहां से लड़ेंगे चुनाव लड़ना चीए मैंने इसलिए पहले का चुनाव लड़ना चीए उर्जा और उत्सा आपके कारेकरताओं में तभी आएगी कि अखिलेश वहिया आगए मैदान में मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ दो हजार में लड़े थे पहली दफ़ा लेकर उसके बाद सदन में गया मैं उन्निस में मैं लड़ा क्योंकि परसिति के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्टीफा देना पड़ा आएगा चुनाव तो फिर लड़ा जाएगा चुनाव तो चुनाव लड़ा जाएगा एक और जो आरोब बीजेपी लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोब में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समी करन पीडिये वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसेसरी बहस इसलिए बीजेपी करती क्योंकि बीजेपी मुकाबला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहा हूँ हो सकता मैंने आपका नहीं देखा हूँ लेकिन वो चैनल जिसको एक नाफिगाए जाता अब इस बात पर तो मैं शुकायत दर्ज कर रहा हूँग बीपी न्यूज रहेगा आपको रखे आगे रखेगा एबी वीपी कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना बीजे पी अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं बात पी डिये की करते हैं जो बात मैं कहना चाहता था कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ नजाने क्या क्या आरोप लगाते थे वही लोग सुझाव दे रहें कि आप क्या कर रहें ये और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा उसको लगने के लिए फैसला लेगी पार्टी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्स का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरुन गांदी कुछ नाव लडाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले है दर्वाजे नहीं सॉफ्ट कॉर्णर तो रहेगा पार्टी का सॉफ्ट कॉर्णर है अगर कोई अच्छा प्रत्यासी मिल जाएगा बीजेपी के लोग हमारे प्रत्यासी पे डाका मार रहे है अगर कोई उनके पार्टी का प्रत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं और एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से बीजेपी ने लोगों को समझाया उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ भ्रष्टाचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वेपक्ष को अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है यह बार ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थे हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो बूत का आखरी दिन का management है आखरी दिन का जो management है रात से लेकर के सुबह तक वाला यह परशार खतम होने के बास से लेकर के बोट डालने के समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं मैं नहीं कह सकता हूं सीधा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धन्द बल है उनके पास वो management है Congress आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्रचार कैसे करें नेताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जहाज में नहीं बेज सकते विज्ञापन नहीं दे सकते इश्टहार नहीं लगा सकते ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है बहुत अच्छा शब्द नहीं है वो हार की खीज है या ये हकीकत है के बल एकाउंट सीज नहीं हो रहे हैं मुख्यमंतुरी सीज हो रहे हैं आप सोचिये ये हार का डर नहीं है बीजेपी का बीजेपी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो election face करते ये हार चुके है इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम किय जा रहे है क्योंकि इनके पास ने ये कहा, कि आपकी आए दोगनी होगी, जिसन किसानों को कहा, कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं, जबकि लाम मिलेगा आपको, आप बताईए क्या है इनों ने तयारी की उसके लिए, आपने दिल्ली से कहा, कि हमने एरिकल्चर एक लाग क्रोड रुपे रखें बजट में, आप बताईए एक्सप्रेस्वे के किनारे, या उत्तफदेश में एक भी मंडी बनाई हो इनोंने बताओ, आखिर किस जगह किसान जाकर के MSP ले ले या लावकारी मू ले ले ले, जिनोंने ये कहा, कि हम आई दोगनी कर देंग क्या किसान की आज मेंगाई, इस मेंगाई में आई दोगनी हो गई, जब डीजल, पैट्रॉल, जीस्टी और हर कीटनासक दवाई से ले करके जरूत की चीज किसान की मेंगी है, तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े, इसलिए भारती जनता पार्टी इस तरह क काम कर रही है, इलेक्टोर बोंड्स में इनकी घंटी बच गई, उसका जवाब इनके पास नहीं, जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे हैं, ये चलने वाली नहीं है इस बार, इस बार देश का किसान, देश का मजदूर, देश का नौजमान, इनका घमंड चूर करने जा र रही थी, लेकिन एक भरोसा होता है, आप मुझसे बेतर जानते हैं, इतने साल आपने राजनीती की है, जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता देती है, बोट कम हुआ बीजेपी का, कम उतना नहीं हुआ जितना होना चीए था, वही मेरा सव बिपक्ष का बोट बढ़ा, इसलिए मैंने आप से कहा, बीजेपी अपने मेनेजमेंट से जीत रही है, मुद्दों से नहीं जीत रही है, अगर मुद्दों से जीत रही होती तो बुनियादी मुद्दे आम जनता के मुद्दे से भातिन तबाटी भाग क्यों रही है, बीजय को ने हाथओ हाथ लिया, ऑर राहुल गांदी ये कहते रह गए, मेरी एक न्याय योजना भी है, 72 हजार उपए दुंगा, 6 हजार उपए महीने के दुंगा, और 6 हजार उपए साल, 500 रुपए महीने वाली योजना को हाथवात ले लिया लोगों ने. देश की जनता भरोस्वा किया अब भारती जनता पार्टी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई है गरीब के उपर किसान के उपर जो लोग विश्गुरू बनाने की बात कर रहे हैं जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनाज दे जहां पर हमारा किसान दुखी है जनता के बीच में इस बार इन सबालों को लेकर कर जाये हो जनता दुखी बैटी है common minimum program क्यों नहीं आ रहा है तो चुनाव आ गए अधी घोषना हो गई अधी सूचना जारी हो गई common minimum program तो आए गई आएगा समाजवादी party का vision document भी आएगा और vision document कम से कम यह आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भारती इंता पाटी की सरकार ने 15 लाग करोड किसान का उध्योग पतियों को कर्ज माफ किया है क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता हमारे vision document में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों देश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन माउन minimum program में आकरी सवाल योगी कह गए 80 में 80 आप कितनी seat जीतने वाले हैं 80 हराओ नौगरी पाओ 80 हराओ संकट बचाओ 80 हराओ लोगथंद बचाओ कितना हराओ 80 में से आप कितने जीतेंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक कौन बच गए अब कोई हो सकता है एक हो कोई अच्छा प्रदान मंतरी बचेंगे सिर्फ ये मैं नहीं करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जूहन को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आपाए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धन्यवाद पाँच में से तीन टॉप कर गई थी तुनमूल कॉंग्रेस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उल्जन भरी हो जाती है क्या यह समाजवादी पार्टी उत्तरप्रदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रह करके वो चंदा नहीं बोलाया सकता है और जिस तरह बीजेपी को मिला है वो चंदा नहीं है बीजेपी का बीजेपी किसी के आड में छिप नहीं सकती है यह लेक्टरल बॉन नहीं है यह बीजेपी का बेंड बजगिया है ये इससे छिपना चाहते हैं इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं क्या करबना कर सकते हैं आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ एलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्यौरा और साथ बजे अर्विंद केजरिवाल के यहां इडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है या सुप्रीम कोर्ड माने सुप्रीम कोर्ड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सी एलाओ उख़ड दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा हूँने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जादा है कि जो आकड़े निकल कर का रहे है उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP न्यूज नहीं देखते हैं सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP चैनल न बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ ABVP अच्छा ABVP न बन जाए हम आप को रखे आगे वाले हैं हम जनता को आगे रखने वाले हैं हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ती जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से क्रेडिबिल्टी चैनलों की खतम हुई है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रहमान रिकॉर्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकदमों का क्या जो चाहिए उसको मुकदमा लगा दिया जूटे मुकदमे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकदमे लग रहे हैं यहां पर और उत्तवदेश में एक उधान नहीं कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकदमे लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डैथ में नंबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं वो बेटियां सबसे ज़्यादा असुरचित अगर कही हैं तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके अकड़े कहां हैं दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती जी आये बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो प्रधाने कहां लगे हैं वताई सरकार की कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नुकरियों रुजगार मिल इन्वेस्टमेंट पर केंडर आजाता है वो कह रहे हैं यह सब का नंबर लगाने वाले हैं यह ब्रश्टाचारियों का गड़बंदन है यह इंडिया अगर ब्रश्टाचारियों का गड़बंदन है तो जिन पर कभी CBI ED इंकम टेक्स के चापे लगते थे बाते जिनतां बार्णी में जाते ही उन संस्ताओं का क्या हुआ महराष्ट उठा लीजे आप महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है जो भार्दी जनता पार्टी में है उस पर ED CBI इंकम टेक्स की पहले जाच न चल लए हो जिस समय से EDC वे इंकम टेक्स की जाच हुई वो बीजेपी में चले गए वो जाच है खतम हो गई बड़े पदों पर बैठे हुए इसी तरह बंगाल में उधारण है इस तरह यूपी में उधारण है और जो लोग भश्टाचार की बात कर रहे हैं यह तमाम सवाल खड़े हुए हैं कभी एक्सप्रेस पे जाईए आप आगर लखनू पर भी चल लीजिए आप और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया पुर्वांचल एक्सप्रेस उस पर चल करके देख लीज और बुनेलखन एक्सप्रेस जिसका उद्गार्ण प्रदावंधी ने किया आज भी काम चल ला है उस पर अगर भष्टाचार शामिल नहीं था अगर क्वालिटी से कंप्रमोईज नहीं किया था सरकार ने तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर तो केवल भष्टाचार लेन देने कि मुनाफ़ा जादा कमाने करें लोगों को वह भष्टाचार नहीं है लोगों को पद दे करके खुश करंए वह भष्टाचार नहीं है आप अगर बीजेपी के साथ है तो आपको security मिल जाएगी category बतल जाएगी किया वह भष्टाचार नहीं है लाब देना जरू ज़्यादा बहेश्टाचार किसी सरकार ने ने किया होगा। इसका जवाब सरकार के पास क्या है? का 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में। क्या उत्रबभदेश के सब गड़े बंद हो गए? 1 पेपर लीग, 2 पेपर लीग, 3 पेपर लीग, 4 पेपर लीग, 5 पेपर लीग, 6 पेपर लीग, 7 पेपर लीग, 8, 9 और कई परिखें कैंसल, क्या ये पिश्चार नहीं है इनके BJP के कारकरता नेता पकड़े गये, जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थी क्या STF ने नहीं पकड़ा उनको और फिर सब चांचे STF कोई क्यों जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया क्या ये भिष्टाचार नहीं है साट लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदकार में डाल दिया ये बीजेपी के लिए भिष्टाचार नहीं है क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे है क्या कोई कल्प ना कर सकता है कि एक नौजबान ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख करके जाता है पत्र में कि इन धिग्रियों का क्या होगा अपने माभाप को लिख करके जाता है कि मैं जला करके जा रहा हूं इन दिग्रियों से क्या फाइदा कि मुझे नौकरी नहीं मिल लए इसी तरह फुरुजबाद की एक बेटी जब पैपर कैंसिल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने ये भरष्टाचार नहीं है आरच्छन को लेकर कि 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर्णा देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भरष्टाचार करकर के आरच्छन खा रही है मुख्यवंतिजी सदन में कहते है कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्यंतिजी जारी नहीं कर पाए क्या यह बश्टा चार नहीं है बेमानी नहीं है पर वो आरोप आज भी आप पर मदा जाता है narrative building में आप कमजोर पड़ते हैं क्या BJP के मुकाबले BJP पर खजाना है खजाना लुटा रहे हैं वो निरेटिव कैसे क्रेट होगा आप खजाना भर भर कर गर पैकेज दे देंगे खजाने की बात आई हम चवन्नी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जैन चौधरी से मैं ने इंटव्यू किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवन्नी है पलटने नहीं वाले थे बीजेपी ने पलट दिया उचाल दिया आपकी चवन्नी को तो तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे या खिलेश दो पर क्यों मान गए वो कह साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी चेह मिल रही थी और चेह में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थी ये बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रत्यासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा अलाइंस हुआ ये बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंक से भी कि आपके पास समीकंड क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने सुईकार किया केवले एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने का मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरिंद मलिक उनसे मिल करके आई और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ जैनत ऐसे छोड़ कर चले गए राजय सभा भी दी आपने सवाल यह नहीं है इससे बड़ा सवाल यह कि एक लोगसभा नहीं हमने हमने धोका खाया दो लोगसभा कोई हमने जिस समय उनके बिधायक आये थे और राजसभा मांग की थी उन्होंने उस समय उन से मैंने का दे कि हमारा साथ देना उन सभी भिधायकों ने का दे कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन-जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसले बहुत साथ दहान है हर चीज से स्वामी प्रसाद मौरिय को महा सचिव बनाया, आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा, नहीं मैंने रास्ता नहीं दिखाया, कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं, हम रोकते नहीं उने, पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई, अगर आप कोई जीतने वाला प्र कर सकता हूँ, क्या मैं राजसवा की डिमाज़ कर सकता हूँ, क्या मैं एमेसी की डिमाढ़ पूरी कर सकता हूँ, प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए जिस समें शुरुआती दोर में बात वी थी नितीश कुमार जी से उस समें भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख्य विपक्ष की भूमिका में आए तो उसके नेत्वत में इंडिया गडवन्दन बनी और वही रास्ता में अपनाया उसी रास्तिवे में चल ला हूँ नितीश कुमार का आपने जिक्र किया नितीश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामखा की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहूल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागट बंदन की ओर से? बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थी नितीश कुमार को अब लेकिन वो ऐसे सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर के रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रेस की एक कमजोरी रही एक कमजोरी किसी की नहीं है पर स्थित्यों के इसाफ से जो फैसले हो इसमें जो कन्फियूजन हुआ या जो भी रिड़े लिए गया वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जन्हें प्रधानमंतरी बना था और बीजे होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन हो गए होते हैं अब तो नॉमिनेशन हो रहे हैं तो बहुत देर हो चकी है यह आपसी जो विचारधाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो इगो क्लाशिस हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गटबंदन नहीं बन पाया या ज चुका है दिख रहा है और हमें उम्मीद है कि भारती जनता पार्टी इस बार हारेगी और जैसे मैंने पहले कहा भारती जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं क्लारिफिकेशन चाहूंगा अगड़े भी हो जाते हैं आदियवादी भी है अल्फ संकग भी है आदिवासी भी है और पीड़े दुखी अगड़े भी है इसमें इसमें कम से कम कोशिश की है समाजवादी लोगों ने कि PDA के अम्ब्रेला कहता है सबको जोड़ा जाए सबका साथ सबका विकास क्या है कम से कम वो कह रहे हैं नारा दे रहे हैं लेकिन वो नारे का असर नहीं है जो काम करना चाहिए नारे के तैद वो नहीं हो रहा सबका साथ तो है लेकिन गैरा बराबरी नहीं खतम होती सबके साथ में ये PDA जो है वो गैर बराबरी खतम करने का नारा है जो समाजी नया है उस का ना रहा है PDA अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है किया आपकी तरफ से जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में MY factor कि मुस्लिम यादव एक वोट बैंक एक समी करन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही आपका PDA यह है बहुजन आदिवासी और पूर जो हैं उन लोगों की वो बात कर रहे हैं आप भी यही को कोशिस समाजवादियों के हमेशा रही जो समाजवादियों ने नारे कभी 80's में 90's में दिये वही नारे आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संस्वपाने बांधी घाट वो वाला नारा था तो आज PDA वाला नारा है तो कोशिस यही है कि इस अम्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए, अपना ग्रूप बड़ा किया जाए, लोगों को जोड़ा जाए, तभी BJP का मुकाबला हो सकता है, और सबसे ज़्यादा भेदवाब और अन्या इन्हीं के साथ हो रहा है, आप जाधी अर्णानी कराना चाहते हैं, जो हावादी के हिसाफ से हग सम्मान मिलना चाहिए, वो नहीं मिल पा रहा है, यहाँ 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे, बैठे रहे, उन्हें आरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है, जो नई विवस्ता आरेक्षड की है, उससे पिष्डे दलितों का सबसे ज़्यादे हग चीना जा रहा है, यह मूल हाको दिनाने का नारा है, आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है, आदि आवादी जिसको सुरच्छा की जरूवत है, क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्यादे असुरच्छी तो महिला हैं, और जो कुछ विवस्ता हैं बनाया थी, चाह यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या, क्या आप यह बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम हैं और नरेंदर मोदी और बीजे पी, वहां कहीं आगे आप से निकल गई हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबस्याद असुरचित महिलाएं अगर कहीं हैं, तो भारती जिनता पार्टी की सरकार बे वह आखड़े बताते हैं, यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ, और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में, जब किसी बेटी के साथ, किसी महिला के साथ अन्याय नहीं हो रहा हूँ, और जो कोट बैंक पर सिमट गई थी, कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है, या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें, अगले एक ही बात कर लें, मुसलमानों में सेंद मारी ना कर जाए, या उनका रुझान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा, तो कॉंग्रेस के इसलिए नैशनल मुद्दों को ले करके, और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हों, काम अच्छा हो, लेकिन उसके बावज़ूत भी नैशनल इमेज नहीं बना पाती है, हाला कि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलियें, वो एक्जेंप्रेरी काम रहे देश के लिए भी, और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो, इसलिए एक गडवन्दन बड़ा बनना चाहिए, और उस बड़े गडवन्दन में इसलिए समाजवादी पार्टी साथ हाई है, अमेठी से राहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए, उस की मदद करेगा. एक उरजा एक उत्साहा बनता है, ना? मैं ये फैस्दा नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रिस किसको लड़ाएगी, लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि कॉंग्रिस पार्टी जहां भी जिस विर्तियासी को उतारेगी, जितनी भी गडवन्दन की सीटे हैं, उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा. अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे? पिछली बार लोकसभा लड़ा फिर चोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपन बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे? अखलेश यादव लड़ने चाहिए लोकसभा चुनाव लड़ेंगे? ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा. आजम खान से आप जाकर मिलें, देड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई, AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं, या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है, अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखलेश यादव वहां गए? देखिए, आधिने अजम खान स आपके साथ पूरी पार्टी है, हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ हैं, अगर किसी लोकसभा सीट को ले करके चर्चा उनसे हुई है, तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है? आधिने अजम खान साब हो, हहां से कई बार रहे हैं लोकसभा के साथ, उन्होंने जित राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी, क्या राय दी? जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है, तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ आप चुनाव लडने वाले हैं, चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे चुनाव लड़ रहे हैं, तो कहां से लड़ेंगे? चुनाव लड़ना चीए, मैंने इसलिए पहले का, चुनाव लड़ना चीए, उर्जा और उत्साह, आपके कारेकरताओं में तब ही आएगी कि अखिलेश वहिया आगए मैदान में, मैं कई बार लोक सवा लड़ चुका तो चुनाव लड़ा जाएगा, एक और जो आरोब बीजेपी लगतार आप पर लगाती, वो परिवारवाद का, और उस आरोब में, उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं, पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ, कि इस बार आपने एक जातिगत समय कर अपने उमीदवारों के चेहन में तो किया है, लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं, सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों? यह अननेसेसरी बहस इसलिए बीजेपी करती, क्योंकि बीजेपी मुकाबला नहीं कर सकती, मैंने देखा, मैं कई चेहनल देख रहा हूँ, हो सकता मैंने आपका नहीं देखा हूँ, लेकिन वो चेहनल, जिसको एक नाप पर तो मैं शुकाय दर्ज कराँगा, अगर आप नह नहीं, मैं खुला एलान कर रहा हूँ, ABP News, ABP News रहेगा, आपको रखे आगे रखेगा, ABVP कता ही नहीं होगा, सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है, क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते, किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे, दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया, तो इसी में ही तो वो कहती है ना, BJP, अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं, बात PDA की करते हैं, जो बात मैं कहना चाहता था, कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ, नजाने क्या क्या नहीं है, और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी परत्यासी जीतेगा, उसको लड़ने के लिए फैसला लेगी पार्टी, और ये जनता के बीच में जाने का है, संगर्स का है, फैसला, ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया, वरुन गांदी को चुनाब लड़ाएंगे या समर्थन देंगे, अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है, आपको जानकारी नहीं है, मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है, पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले हैं, दर्वाजे नही अगर कोई अच्छा प्रत्यासी मिल जाएगा बिजै पी के लोग हमारे प्रत्यासी पर ढरा रहा हो इसने पर कोई यद्हार का प्रत्यासी आरा हो पॉली और पकड़ ली, बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार, बहुत हुआ ब्रश्टाचार, बहुत हुई रसोई गैस की मार, अब की बार मोधी सरकार, आपके पास मुद्दे तो हैं, परोषने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता किया वेएपक्षों. अब की बार BJP हार, और अब की बार 400 हार, यह हमारा नारा है, यह बार ठीक है, कि हम लोग traditional politics करते थे, हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है, और जो बूत का आखरी दिन का management है, आखरी दिन का जो management है, रात से लेकर के सुबह तक वाला, यह परचार खतम होने के बास से लेकर के बोट डालने के समय तक, जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है, जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं, मैं नहीं कह सकता हूँ सीधा, क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो, आप कह सकते हैं, यह जो last moment management है, यह कोई BJP की होशारी नहीं, BJP के पास सरकार है, धनबल है उनके पास, वो management है, कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये, 115 करोड रुपए रोक लिए, हमारी जेब में पैसे नहीं, प्रचार कैसे करें, निताओं को रेल में नहीं बेज सकते, हवाई जहाज में नहीं बेज सकते, विग्यापन नहीं दे सकते, इश्तहार नहीं लगा सकते, ये विद्वाविलाब जो शब्द होता है, बहुत अच्छा शब्द नहीं है, वो हार की खीज है या ये हकीकत है, के बले account seize नहीं हो रहे हैं, मुख्यमंत्री seize हो रहे हैं, आप सोचिए, ये हार का डर नहीं है बीजेपी का, बीजेपी हार चुकी है, अगर हार का डर होता तो election face करते हैं, ये हार चुके हैं, इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम कही जा रहे हैं, क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है, जिन किसानों से इन्होंने ये कहा, कि आपकी आय दोगनी होगी, जिन किसानों को कहा, कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुक्सान की भरपाई नह जबकि लाम मिलेगा आपको, आप बताईए क्या है, इन्होंने तयारी की उसके लिए, आपने दिली से कहा, कि हमने agriculture infrastructure के लिए एक लाग करोड रुपे रखें बजट में, आप बताईए, एक्सप्रेस वे के किनारे, या उत्तफदेश में एक भी मंडी बनाई हो इन्होंने हो गई, जब डीजल, पैट्रॉल, GST और हर कीड़नासक दबाई से लेकर के जरूत की चीज किसान की महंगी है, तो इन तमाम सबालों का जवाब ना देना पड़े, इसलिए भारती जनता पार्टी इस तरह का काम कर रही है, इलेक्टर बॉंड्स में इनकी घंटी बज गई उसका जवाब इनके पास नहीं, जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे हैं, ये चलने वाली नहीं इस बार, इस बार देश का किसान, देश का मजदूर, देश का नौजवान, इनका घमंड चूर करने जा रहा है, बोट डाल करके। की है, जनता गाली दे कर भी, गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता देती है? बोट कम हुआ बीजेपी का, कम उतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था, वही मेरा सवाल है, बिपक्ष का बोट बढ़ा, इसलिए मैंने आप से कहा, बीजेपी अपने मेनेजमेंट से जीत रही है, मुद्दों से नहीं जीत रही है, अगर मुद्दों से जीत रही होती ही, तो बुनियादी मुद्दे आम जन्ता के मुद्दे से भादिन तबाड़ी भाग क्यों रही है? उसी में अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दूँ, 2019 के लोकसबा चुनाव की बात करें, तो 6,000 रुपे की किसान कल्यान सम्मान निधी, बीजेपी लेकर आई, लोगों ने हातो हात लिया, और राहुल गांदी ये कहते रह गए, जी मेरी एक नियाए योजना भी है, 72 रुपे दूँगा, 6,000 रुपे महीने के दूँगा और 6,000 रुपे साल, 500 रुपे महीने वाली योजना को आतवात ले लिया, लोगों ने, देश की जनता भरोस्वा किया बारती जनता पार्टी पर, लेकिन इधर जो परेशानी आई हैं गरीब के उपर, किसान के उपर, ज रखता है, यह अर्थववस्ता क्या है, जहां पर हमारा किसान दुखी है, एक पीस्दी जन्ध संख्या के पास, 40.1 एक फीस्दी संपत्ती है, यह सच्चाई है, जो आकड़े दिखने, यह जिमेदारी समाजवादियों की, या और निभिपक्ष के लोगों की है, कि जनता क जारी हो गई, कौमन मिनिममम प्रोग्राम तो आए गई आएगा, समाजवादी पार्टी का विजन डॉकुमेंट भी आएगा, और विजन डॉकुमेंट कम से कम यह आएगा, कि किसान को हम रात क्या दें, उधारंड के लिए, भारती जनता पार्टी की सरकार ने 15 लाग करो हो हमारे कौन माउन मिनिममम प्रोग्राम में, आकरी सवाल, योगी कह गए असी में असी, आप कितनी सीट जीतने वाले हैं? 80 हराओ, नौगरी पाओ, 80 हराओ, संकट बचाओ, 80 हराओ, लोक्तंद बचाओ, कितना हराओ असी में से, आप कितनी जीतेंगे? एक के अलावा सब हार जाएंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक कौन बच गए कोई हो सकता एक हो कोई अच्छा प्रदान मंत्री बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आप आए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ EDCBI की कारवाई चल रही थी 30 में से 14 हैं आपकी पार्टी समेट 10 दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई हैं कॉंगरस गुरेज कर गई थी तो नमूल कॉंगरस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उल्जनबरी हो जाती है क्या यह समाजवादी पार्टी उत्तपदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार मेरे करके वो चंदा नहीं बोला या सकता है और जिस तरह बीजेपी को मिला है वो चंदा नहीं है बीजेपी का बीजेपी किसी के आड में छिप नहीं सकती है यह लेक्टरल बॉन नहीं है यह बीजेपी का बैंड बज गया है यह इससे छिपना चाते हैं इसलिए ध् अंगरेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ इलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और साथ बजे अर्विंद केजरिवाल के हाँ एडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है या सुप्रीम कोड माने सुप्रीम कोड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सी ए लागु खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा हुने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर तो बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP News नहीं देखते हैं लगता है सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP चैनल न बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ ABVP अच्छा ABVP न बन जाए हम आपको रखे आगे वाले हैं हम जनता को आगे रखने वाले हैं हम जनता के मुद्दे उनके सरुकारों का पीछा नहीं चोड़ते जो और चैनल हैं जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्नों पर बहस नहीं कर रहे हैं और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आजाएगा अगर डरी होता तो राजनेत क्यों करते हैं हम लोग डरी होता हम और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकार्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकदमों का क्या जो चाहिए उसको मुकदमा लगा दिया जूटे मुकदमे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकदमे लग रहे हैं यहां पर और उत्तवदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकत में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरच्चित अगर कही हैं तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्ट्मेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्ट्मेंट हुआ है और उस इन्वेस्ट्मेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके अकड़े कहां है दो आयोजन हुए इन्वेस्ट्मेट के जिसमें देश के प्रधानमंती ची आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं बताएश सरकार के कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया पर केंदर सरकार हो ये डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रस्टाचार के खिलाब हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आंकड़े आते हैं जो बाते आती हैं चैराहुल गांदी हो सोनिया गांदी हो नाशनल हेरल केस में वो जमानत पर हैं तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं ममताब एनर जी उनके बतीजे को उनके उपर कारवाई हो रही है उसमें आपका भी नाम आ जाता है वो कह रहे हैं यह सबका नंबर लगाने वाले हैं यह भरष्टाचारियों का गड़बंदन है यह इंडिया अगर भरष्टाचारियों का गड़बंदन है तो जिन पर कभी महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है जो भरष्टाचारियों पर भरष्टाचारियों के पहले जाच न चल लए हो जिस समय से एडियों सीवे इंकम टेक्स की जाच हुई वो बीजेपी में चले गए वो जाचे खतम हो गई बड़े पदों पर बैठे हुए इसी तरह बंगाल में उधारण है इस तरह यूपी में उधारण है और जो लोग भरष्टाचार की बात कर रहे है ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं कभी एक्सप्रेस पे जाईए आप आगरा लखनू पे भी चल लीजिए आप और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया पुर्वांचेल एक्सप्रेस उस पे चल करके देख लीजिए आपको डिफरेंस नजर आ जाएगा और बुनेलखन एक्सप्रेस जिसका उद्गार ने पुर्दावन दिजी ने किया आज भी काम चल ला है उस पर अगर भरस्टाचार शामिल नहीं था अगर क्वालिटी से कंप्रमोईज नहीं किया था सरकार ने तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर तो केवल भरस्टाचार लें देने कि मुनाफ़ा जादा कमाने देने लोगों को वो भरस्टाचार नहीं है लोगों को पद दे करके खुश करने क्या वो भरस्टाचार नहीं है आप अगर बीजेपी के साथ हैं तो आपको सेक्यूर्टी मिल जाएगी category बिदे जाएगे, क्या वो भष्टाचार नहीं है? लाब देना, जरूर से ज़्यादे लाब देना, क्या वो भष्टाचार नहीं है? पर जनता के जहन में BJP पर भष्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है, ये बात मानते हैं आप? जनता जान गई है, कि इन से ज़्यादा भष्टाचार किसी सरकार नहीं किया होगा, इसका जवाब सरकार के पास क्या है? कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में, क्या उत्तपदेश के सब गड़े बंद हो गए? एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पाँच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ, और कई परिख्छाएं कैंसल, क्या ये बिश्टाचार नहीं है, इनके BJP के कारकरता नेता पकड़े गए, जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे, क्या STF ने नहीं पकड़ा उनको, और फिर सब चांचे STF कोई क्यों, जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ, क्या हुआ BJP के सरकार नहीं थी, बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया, और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया, क्या ये बिश्टाचार नहीं है, 60 लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदकार में डाल दिया, ये BJP के लिए बिश्टाचार नहीं है, क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं, क्या होगी कल बना कर सकता है कि एक नौजमान, ब्रिजेश पाल ये कहता है, और लिख करके जाता है पत्र में, कि इन धिग्रियों का क्या होगा, अपने माभाप को लिख करके जाता है, कि मैं जला करके जा रहा हूं, इन धिग्रियों से क्या फैदा, कि मु कि धर्णा देते रहे इतने सालों से सरकार उनका बेश्टाचार करकर के आरक्षड़ खा रही है मुख्यवंतिजी सदन में कहते हैं कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDIM बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्यंतिजी जारी नहीं कर पाए कि यह बस्ता चार नहीं है बहिमानी नहीं पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है नारेटिव बिल्डिंग में आप कमजोर पड़ते हैं क्या बीजेपी के मुकाबले बीजेपी पर खाजाना है कि खाजाना लुटा रहे हैं वो नेरेटिव कैसे क्रेट होग आप खाजाना भर भर करकर यह पैकेज देंगे खड़े करना चाह रहे थी यह बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रतियासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा आलाइंस हुआ यह बात मैंने उनके सामने रखीड़ें और दलों से भी कि आपके पास समीकर्ण्ट क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्हों ने कहा वो मैंने सुईकार किया केवल एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परवार को लणाना चाहते है तो हम उसपर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हर STEM मलिक थे और उन्हों ने ज़ब मेरी पसंद हरन्द मलिक थे तो उन्हों ने कहा में बात करना चाहता हूं से वो large FC मिलक गई और अपनी बाचीत की और उसके पता लगा, कि गिंती में साथ छोटा है, दो बड़ा है, दुख हुआ, जैन तैसे छोड़ कर चले गए, राज्या सभा भी दिया आपने, सवाल ये नहीं है, इस से बड़ा सवाल ये कि एक लोग सभा नहीं हमने, हमने धोका काया, दो लोग सभा कोई हमने, जिस समय उनके बि है कोने का था कि हम आपका साथ देंगे, लेकिन वो साथ नहीं दे पाए, चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया, क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है, जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्होंने, उन्होंने समाजवादी पा समाजवादी को कुछ खास दे करके नहीं गए, इसने बहुत साथ दान है हर चीज से, स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया, आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा, नहीं बहने रास्ता नहीं दिखाया, कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं, हम रोकते नहीं हुने हैं, पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई, अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है, उस पर विचार किया है सकता है, एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं, और कुछ भी मांग रहे हैं, यह डिमांड में नहीं पूरी कर सकता हूं, क्या मैं राजस के साथ मिलकर, और अखिलेश को अकेला चोडने वाले थे, और आपने खेल दिया चर्खा दाओ, मैंने तो सुना, आप होकी के खिलाडी थे, यह कुछती के गुर, नेता जी से सीख लिए, मैंने कोई दाओ नहीं रखा, मैं केबल सीधा चल ला हूं, प्रदेश और देश के लोग चाहते थे, कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइंस हो जाए, जिससे में शुरुआती दोर में बात हुए थी, नितीश कुमार जी से, उससे में भी यही बात थी, कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख्य विपक्ष की भूमिका में है, तो उसके नेत्त में इं ममता बैनर जी, इनके नाम पर तयार नहीं है, सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर, राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनेतिक भूल थी, विपक्षी महागटबंदन की और से, बातें बहुत सारी हो सकती है, लेकिन समाजवादी लोग उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थे, नितीश कुमार को, अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे, सोच वो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल, जिसे प्रधानमंती बनना था, उसे सीम होकर के रिटायर कर देंगे, तो इसमें कॉंग्रस की एक कमजोरी र बनना था, और बीजेपी की साजिश देखे, उन्हें ऐसे मुख्योंती रिटायर कर देंगे, मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं, दरवाजे खुले हैं, अब चुनाव की तारीक आ गई है, अब क्या बहस करें गठवंदन पर, होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन हो गए होते हैं, अब तो नॉमिनेशन हो रहे हैं, तो बहुत देर हो चुकी है, यह आपसी जो विचार धाराओं के मतभेद को तो छोड़िये, जो इगो क्लाशेस हैं, उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गठवंदन नहीं बन पाया, या जो आप कह रहे थे, ED, CBI, IT, इनको जो छोड़ रखा है, उसका दबाव काम आता दिखरा है, इंडिया गठवंदन बन चुका है, दिखरा है, और हमें उम्मीद है कि भार्धी जनता पार्टी इस बार हारेगी, और जैसा मैंने पहले कहा, भार्धी जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी, आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं, इसमें मैं एक क्लारिफिकेशन चाहूंगा, P for पिछडा, D for दलित तो है, A for क्या है ये, आधी आबादी भी हो जाता है, अगड़ा भी हो जाता है, अल्पसंक्यक भी, पिछडा दलित, अगड़े भी हो जाते ही है, समाजवादी लोगों ने, कि PDA के अंबरेला कहता है, सब को जोड़ा जाए, सब का साथ सब का विकास क्या है, कम से कम वो कह रहे हैं, नारे का असर नहीं है, जो काम करना चाहिए, नारे के तैद वो नहीं हो रहा, सब का साथ तो है, लेकिन गैरा बड़ाबरी नहीं खतम होती सब के साथ में, ये PDA जो है, वो गैर बड़ाबरी खतम करने का नारा है, जो समाजिक नया है, उसका नारा है PDA, अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है क्या आपकी तरफ से, जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में, MY Factor, कि मुस्लिम यही है, बहुजन, आदिवासी और पूर जो हैं, उन लोगों की वो बात कर रहे हैं, आप भी यही कोशिश कर रहे हैं, या इस टू लिटल टू लेट? यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही, जो समाजवादियों नारे कभी 80s में, 90s में दिये, वही नारे हैं आज, लेकिन वही नाम बदल गया, अगर कभी संसुपाने, बांदीगाट, वो वाला नारा था, तो आज PDA वाला नारा है, तो कोशिश यही है, कि इस अम्रे भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है, आप जादे गर्णानी कराना चाहते हैं, जो हवादिक हिसाब से हक सम्मान मिलना चाहिए, वो नहीं मिल पा रहा है, यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे, बैठे रहे, उन्हें आरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है, उ जो नई विवस्ता आरेक्षड की है, उससे पिष्डे दलितों का सबसे जादे हक चीना जा रहा है, यह मूल भाबना के साथ खिलबार है, उसके लिए नारा पीडिये है, आज मदरसों का कैंसिल कर दिया गया, एक्ट जो बना था उस एनियम और एक्ट को खतम कर दिया गया ति उनको हक दिनाने का नारा है, आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है, आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है, क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते हैं कि सबसे जादे असुरच्छी तो महिला हैं, और जो कुछ विवस्ता हैं बना आदी आबादी पर जोर दिया, यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या, क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंद्र मोदी और बीजे पी वहाँ कहीं आगे आप से निकल गई है, लेकिन सबस किसी बेटी के साथ, किसी महिला के साथ अन्यायना हो रहा हो, और जो विवस्ताएं बनाएं दी सुरक्षा को ले करके, वो सब समाप्त कर दी इनोंने, आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दिये हैं, वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.3-6 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट ग कर लें, मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए, या उनका रुजान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा, तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया अखिलेश यादव के लिए, कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल इविल पर पार्टी है, और बहुत सारे मद्दाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है, इसलिए नैशनल मुद्दों को ले करके, और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हों, काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी national image नहीं बना पाती है हाला कि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलियें वो exemplary काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गड़वंदन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गड़वंदन में इसलिए समाजवादी पार्टी साथ आई है अमेठी से राहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं कॉंग्रिस पार्टी क्या फैसला लेगी उसके बारे में मैं चर्चा नहीं कर सकता हूँ आपकी निजी राय तो होगी जो भी कॉंग्रिस पार्टी फैसला लेगी हमारा पूरा केड़र और पूरा संगठन उसकी मदद करेगा एक उर्जा एक उत्साहा बनता है ना मैं ये फैसला नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रिस किसको लड़ाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि कॉंग्रिस पार्टी जहां भी जिस वित्यासी को उतारेगी जितनी भी गड़बंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ ख़ड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा फिर चोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखलेश यादव वहां गए लेखे आजम खान साहब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ है अगर किसी लोगसभा सीट को लेकर के चर्चा उनसे हुई है तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है आज़णी आजम खान साहब वहां से कई बार रहे हैं लोगसभा के साथ उन्होंने जिताया है कई बार बिधायक रहे हैं उनका च्छेथ रहे हैं तो क्या लोकत्त में उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी क्या राय दी जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं ये मान कर चलूं आप चुनाव लड़ने वाले हैं चुनाव मैंने आपसे कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे और चुनाव आते बहुत लड़ना चीए और लोग सवा चुनाव लड़ा जाएगा तो फिर लड़ा जाएगा तो चुनाव लड़ा जाएगा एक और जो आरोब BJP लगतारा पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोब में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उम्मीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उम्मीदवार हैं सारे यादव उम्मीदवार मुलायम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसरी बहस इसलिए बीजेपी करती क्योंकि बीजेपी मुकाबला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहा हूँ हो सकता मैंने आपका न देखा हूँ लेकिन वो चैनल अब इस बात पर तो मैं शुकायद दर्ज कराऊंगा अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मैं आप देखना शुरू करना हूँ लेकिन शर्त ही ही है कि ये ए वी वी पी चैनल न बन जाए होई नहीं सकता ये यहाँ पर मैं खुला एलान कर रहा हूँ आप अपनी सीट का नाम बताने को तयार नहीं मैं खुला एलान कर रहा हूँ ए बी पी न्यूज ए बी पी न्यूज रहेगा आपको रखे आगे रखेगा ए बी वी पी कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना बी जे पी अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं जो बात मैं कहना चाहता था कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ न जाने क्या क्या आरोप लगाते थे वही लोग सुझाव दे रहे हैं कि आप क्या कर रहे हैं ये और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा उसको लड़ने के लिए फैसला लेगी पार्टी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्ज का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ित करके चला गया वरुन गांदी कुछ नाम लड़ाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले है दर्वाजे नहीं सॉफ्ट कॉर्णर तो रहेगा पार्टी का soft corner है अगर कोई अच्छा परत्यासी मिल जाएगा BJP के लोग हमारे परत्यासी पर डाका मार रहे हैं अगर कोई उनके पार्टी का परत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं और एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से BJP ने लोगों को समझाया उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ ब्रश्ताचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वे पक्षको अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है यह बात ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थे हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो पूर जो बूत का आखरी दिन का management है आखरी दिन का जो management है रात से लेकर के सुबह तक वाला या परचार खतम होने के बात से लेकर के बोट डालने के समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं मैं नहीं कह सकता हूँ सीधा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धन्द बल है उनके पास वो management है Congress हारोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिए 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्रचार कैसे करें नेताओं को रेल में नहीं बेज सकते हवाई जहाज में नहीं बेज सकते विग्यापन नहीं दे सकते इश्तहार नहीं लगा सकते यह विद्वा शब नहीं है वो हार की खीज है या यह हकीकत है के बल एकाउंट सीज नहीं हो रहे हैं मुख्यमंत्री सीज हो रहे हैं आप सोचिए यह हार का डर नहीं है बीजेपी का बीजेपी हार चुकी है अगर हार का डर होता तो election phase करते यह हार चुके हैं इसलिए narrative बदलने के लिए यह काम किये जा रहे हैं क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है जिन किसानों से इन्होंने ये कहा कि आपकी आय दोगनी होगी जिन किसानों को कहा कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको आप बताईए क्या है इन्होंने तैय कि उसके लिए आपने दिल्ली से कहा कि हमने एरिकल्चर इंफरेस्टेक्शर के लिए एक लाख क्रोड रुपए रखे बजट में आप बताईए एक्सप्रेस्वे के किनारे या उत्तफदेश में एक भी मंडी बनाई हो उन्होंने बताओ आखिर किस जगे किसान जाकर के MSP ल करके जरुत की चीज किसान की महंगी है तो इन तमाम सबालों का जवाब ना देना पड़े इसलिए भारती जनता पार्टी इस तरह का काम कर रही है इलेक्टोर बॉंड्स में इनकी घंटी बज गई उसका जवाब इनके पास नहीं जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे हैं ये चलने वाली नहीं है इस बार इस बार देश का किसान देश का मजदूर देश का नौजमान इनका घंट चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसभा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गुन सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है आप उनसे बेतर जानते इतने साल आपने राजनीती की है जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता दे बोट कम हुआ बीजेपी का कम उतना नहीं हुए जितना होना चाहिए था वही मेरा सवाल है बिपक्ष का बोट बढ़ा इसलिए मैंने आप से कहा बीजेपी अपने मेनेजमेंट से जीत रही है मुद्दों से नहीं जीत रही है अगर मुद्दों से जीत रही होती तो बुन तो 6,000 रुपए की किसान का लियान सम्मान निधी, BJP लेकर आई, लोगों ने हाथो हाथ लिया, और राहुल गांदी ये कहते रह गए, जी मेरी एक न्याय योजना भी है, 72,000 रुपए दूगा, 6,000 रुपए महीने के दूगा, और 6,000 रुपए साल, 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने, देश की जनता भरोस्वा किया अब भारति जनता पार्टी पर, लेकिन इधर जो परेशानी आई हैं गरीब के उपर, किसान के उपर, जो लोग विश्गुरु बनाने की बात कर रहे हैं, जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा, उस भारत में 80 करोड़ लोगों को यह अनाज दे रहे हैं, राशन दे रहे हैं, खिला पिला रहे हैं, कोई कल्पना कर सकता है, ये अर्थववस्था क्या है, जहां पर हमारा किसान दुखी है, लेकि दूसे लोग लापा रहे हैं, विजन डॉकुमेंट भी आएगा, और विजन डॉकुमेंट कम से कम यह आएगा, कि किसान को हम रात क्या दें, उधारंड के लिए, भारती जिन्तापाटी की सरकार ने, पंत्रे लाग करोड किसान का, उद्योग पतियों का कर्ज माफ किया है, क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता, हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा, कि उत्तर प्रदेश के किसानों, देश के किसानों का कर्ज माफ हो, ये सामिल हो हमारे कौन माफ मिनिमम प्रोग्राम में, आखरी सवाल, योगी कह गए असी में असी, आप कितनी सीट जीतने वाले हैं? असी हराओ, नौकरी पाओ, असी हराओ, संकट बचाओ, असी हराओ, लोक्तंद बचाओ, कितना हराओ असी में से, आप कितने जीतेंगे? एक के अलावा सब हार जाएंगे, एक के अलावा सब हार जाएंगे एक कौन बच गए अब कोई हो सकता एक हो कोई अच्छा प्रदान मंतरी बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आपाए कीमती वक्त निकाला बहुत बहुत शुक्रिया इस सत्र में घोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धनेवाद पांच में से तीन टॉप पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ EDCBI की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा है आपकी पार्टी समेट दस दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है कॉंग्रस गुरेज कर गई थी तुनमूल कॉंग्रस भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उल्जन भरी हो जाती है क्या यह समाजवादी पार्टी उत्तरफदेश की बात कर रहे है और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रह करके वो चंदा नहीं बोलाया सकता है और जिस तरह बीजेपी को मिला है वो चंदा नहीं है बीजेपी का बीजेपी किसी के आड में छिप नहीं सकती है यह लेक्टरल बोन नहीं है यह बीजेपी का बेंड बजगिया है यह इससे छिपना चाहते हैं इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे है क्या कर बना कर सकते है आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बज़े अपलोड हुआ इलेक्शन कमिशन की साइट पर अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और साथ बज़े अर्विंद केजरिवाल के यहां इडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसी सूशना जारी होती है या सुप्रीम कोर्ड माने सुप्रीम कोर्ड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सी ए लागु खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा हूने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे है उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है यह और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP News नहीं देखते हैं लगता है सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP चैनल न बन जाए AVP का क्या मसलब हुआ ABVP चैनल न बन जाए ABVP न बन जाए हम आपको रखे आगे वाले हैं हम जनता को आगे रखने वाले हैं हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ती जो और चैनल है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से क्रेडिबिल्टी चैनलों की खतम हुई है मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग और डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकार्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकदमों का क्या जो चाहिए उसको मुकदमा लगा दिया जूटे मुकदमे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकदमे लग रहे हैं यहाँ पर और उत्तवदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकत में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरच्चित अगर कही है तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके अकड़े कहां है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती जी आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं वतायश सरकार के कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया पर केंदर सरकार हो ये डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है आप रश्टाचार के खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आखड़े आते हैं, जो बाते आती हैं, चैह राहूल गांदी हो, सोनिया गांदी हो, नाशनल हेरल केस में वो जमानत पर हैं, तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं, ममता बैनर जी उनके बतीजे को, उनके उपर कारवाई हो रही है, जिन पर कभी CBI, ED, Income Tax के चापे लगते थे, बाते जनतां पार्ड़ी में जाते ही, उन संस्ताओं को क्या हुआ, महराश्च उठा लीजे आप, महराश्च में कोई नेता ऐसा नहीं है, जो बाते जनतां पार्ड़ी में है, उस पर ED, CBI, Income Tax की पहले जाच न चल लई हो, ज जिसरे UP में उधारन हैं, और जो लोग भष्टाचार की बात कर रहे हैं, ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं, कभी Express में जाईए आप, आगरा लखनू पे भी चल लीजिए आप, और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन, जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया, पु जिसका उधगार ने पृधामन दिजी ने किया, आज भी काम चला है उस पर, अगर भष्टाचार शामिल नहीं था, अगर क्वालिटी से कंप्रमोईज नहीं किया था सरकार ने, तो आज भी काम क्यों चला है वहाँ पर, तो केवल भष्टाचार लें देने, क्या पर जनता के जहन में बीजेपी पर भष्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है, ये बात मानते हैं आप, जनता जान गई है, कि इन से जादा भष्टाचार किसी सरकार ने ने किया होगा, इसका जवाब सरकार के पास क्या है, कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में, क्या उत्तरपदेश के सब गड़े बंद हो गए, एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पांच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ, और कई परिक्षा हैं कैंसल, कै ये पिस्ता चार नहीं है इनके बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे क्या स्टीफ ने नहीं पकड़ा उनको और फिर सब चांचे स्टीफ कोई क्यों जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया क्या ये भिस्टाचार नहीं है साथ लाग बच्चों का आपने भविस्थ अंदकार में डाल दिया ये बीजेपी के लिए भिस्टा चार नहीं है क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं क्या उगी कल्प ना कर सकता है कि एक नौजबान ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख कर के जाता है पत्र में कि इन धिग्रियों का क्या होगा अपने माभाप को लिख करके जाता है कि मैं जला कर के जा रहा हूं इन धिग्रियों से क्या फाइदा कि मुझे नौकरी नी मिल लएग इसी तरह फुर्जबाद के बेटी जब पैपर कैंसिल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उ कि मुख्यवंतिजी सदन में कहते हैं कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्यंतिजी जारी निकर पाए कि यह बस्त चार निया बीमानी निया पर वो आरोप आज भी आप पर मड़ा जाता है नारेट व बिल्डिंग में आप कमजोर पड़ते हैं क्या BJP के बीजेपी पे खजाना है, खजाना लुटा रहे हैं वो, नेरेटिव कैसे क्रेट होगा, आप खजाना भर भर करके पैकेज देदेंगे, खजाने की बात आई, हम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में, जैन चौधरी से मैंने इंटर्व्यू किया और मैंने का, साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको, मैंने का, आप तो चवणनी है, पलटने नहीं वाले थे, बीजेपी ने पलट दिया, उचाल दिया आपकी चवणनी को तो, तो मैंने का, साथ सीटे दे रहे थे या खिलेश, दो पर क्यों मान गए वो कह, साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी, चै मिल रही थी, और चै में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थे, ये बात गलत है, और मैंने कई बार इस बात में कहा, कि जो उन्होंने प्रतियासी कहा, क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा लाइंस हुआ, ये बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंक से भी कि आपके पास समीकंड क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने सुईकार किया केवले एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने कहा मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद कर चले गही राजयसभा भी दी आपने? सवाल ये नहीं है. इससे बड़ा सवाल ही, एक लोगसभा नहीं हमने खोगा काया, दो लोगसभा होई हमने. जिस समय उनके बिधायक आये थे और राजसभा मांग जो कर चंद्र शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन-जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्होंने समाजवादी पार्टी से लाव लिया है लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गये इसमें बहुत साब्धान है हर चीज से स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा नहीं मैंने रास्ता नहीं दिखाया कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उन्हें पलवी पटेल भी अब बाहर चली गई अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है उस पर विचार किया रह सकता है एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं यह डिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूं क्या मैं राजसभा की डिमांड पूरी कर सकता हूं क्या मैं एमलसी की डिमांड पूरी कर सकता हूं यह खेल कुछ और है जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है कि यह सब लोग एक और PDA बनाने चले थे कॉंग्रेस के साथ मिलकर और अखेलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे यह कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाओ नहीं रखा मैं केबस सीधा चल लाओ प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए जिससे में शुरुआती दोर में बात वी थी नितीश कुमार जी से उससे में भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख विपक्ष की भूमिका में आए तो उसके नेत्त में इंडिया गडबंदन बनी और वही रास्ता मैंने अपनाया उसी रास्तिवे में चल लाओ नितीश कुमार का आपने जिक्र किया नितीश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामका की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहूल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागट बंदन की और से बातें बहुत सारी हो सकती है लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थे नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े CM ही रिटायर हो जाएंगे सोचो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे CM होकर के रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रेस की एक कमजोरी रही? एक कमजोरी किसी की नहीं है पर स्थित्यों के हिसाफ से जो फैसलियों उसमें जो confusion हुआ या जो भी रिंड़े लिए गया वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जन्हें प्रधानमंत्री बना था और बीजेपी की साजिश देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं दरवाजे खुले हैं अब चुनाओ की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गठबंदन पर होली का तेवार ना होता तो nominations हो गए होते हैं अब तो nominations हो रहे हैं तब बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचार धाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो ego clashes हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गठबंदन नहीं बन पाया या जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिखरा है इंडिया गठबंदन बन चुका है दिखरा है और हमें उम्मीद है कि भार्थी जंता पार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा भार्थी जंता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जंता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं कि ऐसे फैरीकेशन चाहूंगा P और पिछड़ा, D और दलित तो है A फॉर क्या है इसपर आधि-अबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अलपसंख्यक भी इसपर पिछड़ा दलित अगड़ी भी हो जाते हैं अधि-अबादी भी है अलफ संकध भी है, आदिवासी भी है और पीडिद दुखी अगड़ी भी है इसमें इसमें कम से कम कोशिस किये है समाजवादी लोगों ने कि पीडिये के अंब्रेला केहत है सबको जोड़ा जाए सबका साथ सबका विकास क्या है कम से कम वो कह रहे हैं नारा दे रहे हैं लेकिन वो नारे का असर नहीं है जो काम करना चाहिए नारे के तैद वो नहीं हो रहा है सबका साथ तो है लेकिन गैरा बराबरी नहीं खतम होती सबके साथ में यह PDA जो है वो गैर बराबरी खतम करने का नारा है जो समाजी नया है उसका नार करन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है अब वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही है आपका PDA यह है बहुजन, आदिवासी और पूर जो है उन लोगों की वो बात कर रहे हैं आप भी यही कोशिश कर रहे हैं यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही जो समाजवादियों नारे कभी 80's में, 90's में दिये वही नारे हैं आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने, बांदीगाट वो वाला नारा था तो आज PDA वाला नारा है तो कोशिश यही है कि इस अंब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए अपना गुरूप बड़ा किया जाए, लोगों को जोड़ा जाए तभी बीजेपी का मुकाबला हो सकता है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे एड़ना नहीं कराना चाहते है जो हवादी के हिसाब से हक सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे, बैठे रहे उन्हें आरेक्षण में नहीं दिया जा रहा है उनको नौकरी नहीं दिया रही है जो नहीं विवस्ता अरेक्षण की है उससे पिष्डे दलितों का सबसे ज़्यादे हक चीना जा रहा है यह मूल भाबना के साथ खिलबाड है उसके लिए नारा पीडिये है आज मदर्सों का कैंसिल कर दिया गया है एक्ट जो बना था उस नियम और एक्ट को खतम कर दिया गया ति यह उनको हग दिलाने का नारा है आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्यादे असरच्छत माहिला है और जो कुछ विवस्था है बनाया थी चाहे वो डायल 100 बनाया था या 1090 बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी इसलिए पीडिये एक बड़ा नारा है जिसके तेधम समनों को जोड़ने का काम करें आपने आदिया अबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंद्र मोधी और बीजेपी वहाँ कहीं आगे आप से निकल गई है लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे ज़्यादा असुरचित महिलाएं अगर कहीं है तो भार्टी जिम्ता पार्टी की सरकार वे वो आखड़े बताते हैं यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ किसी महिला के साथ अन्यायना हो रहा हो और जो विवस्थाएं बनाई दी सुरक्षा को लेकर के वो सब समात कर दी नोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी है वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.3-6 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुजान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया अखिलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल लेविल पर पार्टी है और बहुत सारे मद्दाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है इसलिए नैशनल मुद्दों को लेकर के और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हो काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी नैशनल इमेज नहीं बना पाती है हलाकि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलियें वो एक्जेंप्ररी काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराब न हो इसलिए एक गडवन्दन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गडवन्दन में इसलिए समाजवादी पार्टी साथ आई है अमेठी से रहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं कॉंग्रिस पार्टी क्या फैसला लेगी उसके बारे में चर्चा नहीं कर सकता आपकी निजी रायतो होगी जो भी कॉंग्रिस पार्टी फैसला लेगी हमारा पूरा कैढ़र और पूरा संगठन उसकी मदद करेगा एक उरजा एक उत्साहा बनता है न मैं ये फैसला नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रिस किसको लाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि कॉंग्रिस पार्टी जहां भी जिस वित्यासी को उतारेगी जितनी भी गटबंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा पिर चोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखलेश यादव लड़ने चाहिए लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पका करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखलेश यादव वहां गई देखे आधिड़ आजमखान साथ के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ है अगर किसी लोगसभा सीट को ले करके चर्चा उनसे हुई है तो दूसरे लोग क्या तकलीफ है आधिड़ आजमखान साथ वहां से कई बार रहे हैं लोगसभा के साथ उन्होंने जिताया है कई बार बिधायक रहे है उनका छेतर है तो क्या लोकतत में हम उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे नहीं जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी क्या राय दी जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ आप चुनाव लडने वाले है चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे और चुनाव लड़ रहे हैं तो कहां से लड़ेंगे तो चुनाव लड़ रहे हैं और जाओ आपके कारेकरताओं में तब ही आएगी कि अखिलेश वहिया आगए मैदान में मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ और लोकसवा चुनाव लड़े थे पहली दफ़ा तो चुनाव लड़ा जाएगा एक और जो आरोप बीजेपी लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोप में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समय करन पीडिये वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसेसरी बहस इसलिए बीजेपी करती को कि बीजेपी मुकामला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहा हूँ हो सकता मैंने आपका नहीं देखा औ लेकिन वो चैनल जिसको एक penser जाति अब इस बात पर तो मैं शिबाइध दर्ज कर रहा हूँगा रहेगा, आपको रखे आगे रखेगा, A, B, V, P कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है, क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना, BJP, अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं, बात PDA की करते हैं हाँ, जो बात मैं कहना चाहता था कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ, नजाने क्या क्या आरूप लगाते थी वही लोग सुझाव दे रहें कि आप क्या कर रहें ये और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा उसको लगने के लिए फैसला लेगी पार्टी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्स का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरुन गांदी कुछ नाब लड़ाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चर्शा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले हैं दर्वाजे नहीं सौफ्ट कॉर्णर तो रहेगा पार्टी का सौफ्ट कॉर्णर है अगर कोई अच्छा प्रत्यासी मिल जाएगा बीजेपी के लोग हमारे प्रत्यासी पे डाका मार रहे है अगर कोई उनके पार्टी का प्रत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं और एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से बीजेपी ने लोगों को समझाया उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार बहुत हुआ भ्रष्टाचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वेपक्षो अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है यह बार ठीक है कि हम लोग traditional politics करते थे हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है और जो बूत का आखरी दिन का management है आखरी दिन का जो management है रात से लेकर के सुबह तक वाला यह परचार खत्म होने के बास से लेकर के बोट डालने के समय तक जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है जो आप क्या इशारा यही कर रहे है मैं नहीं कह सकता हूं सीदा क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो आप कह सकते हैं यह जो last moment management है यह कोई बीजेपी की होशारी नहीं बीजेपी के पास सरकार है धनबल है उनके पास वो management है कॉंग्रेस आरोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये 115 करोड रुपए रोक लिए हमारी जेब में पैसे नहीं प्रचार कैसे करें नेताओं को rail में नहीं बेज सकते हवाई जहाज में नहीं बेज सकते विग्यापन नहीं दे सकते इश्टहार नहीं लगा सकते ये विद्वा विलाब जो शब्द होता है बहुत अच्छा शब्द नहीं है वो हार की खीज है या ये हकीकत है के बले, अकाउंट सीज नहीं हो रहे हैं, मुख्यमंत्री सीज हो रहे हैं, आप सोचिए, ये हार का डर नहीं है बीजेपी का, बीजेपी हार चुकी है, अगर हार का डर होता तो इलेक्शन फेस करते, ये हार चुके हैं, इसलिए narrative बदलने के लिए ये काम कही जा रहे हैं, क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है, जिन किसानों से इन्होंने ये कहा, कि आपकी आय दोगनी होगी, जिन किसानों को कहा, कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको, आप बताईए क्या इन्होंने तयारी की उसके लिए, आ उत्तफदेस में एक भी मंडी बनाई हो इन्होंने बताओ आखिरकार किस जगे किसान जाकर के MSP ले ले या लावकारी मूले ले ले जिन्होंने ये कहा कि हम आय दोगनी कर देंगे क्या किसान की आज महंगाई इस महंगाई में आय दोगनी हो गई जब डीजल, पैट्रॉल, जीस्टी और हर किटनासक दबाई से लेकर के जरुत की चीज किसान की महंगी है तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े, इसलिए भारती जन्ता पार्टी इस तरह का काम कर रही है इलेक्टोर बॉंड्स में इनकी घंटी बज गई, उसका जवाब इनके पास नहीं, जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे हैं ये चलने वाली नहीं है इस बार, इस बार देश का किसान, देश का मजदूर, देश का नौजवान, इनका घंट चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसभा चुना हुए थे, किसान अंदोलन अपने चरम पर था, और उसकी गुन सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है, आप मुझे से बेतर जानते हैं इतने साल आपने राजनीती की है, जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता देती है बोट कम हुआ बीजेपी का, कम उतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था वही मेरा सवाल है बिपक्ष का बोट बढ़ा, इसलिए मैंने आप से कहा, बीजेपी अपने मेनेजमेंट से जीत रही है मुद्दों से नहीं जीत रही है अगर मुद्दों से जीत रही होती तो बुनियादी मुद्दे आम जन्ता के मुद्दे से भातिन तबाड़ी भाग क्यों रही है उसी में अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दूँ 2019 के लोकसबा चुनाव की बात करें तो 6,000 रुपए की किसान कल्यान सम्मान ने धी BJP लेकर आई लोगों ने हातो हात लिया और राहुल गांदी ये कहते रह गए जी मेरी एक न्याय योजना भी है 72,000 रुपए दूँगा 6,000 रुपए महीने के दूँगा और 6,000 रुपए साल 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोस्वा किया भारती जनता पार्टी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई है गरीब के उपर, किसान के उपर जो लोग विश्गुरु बनाने की बात कर रहे है जो लोग कहरें विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनास दे रहे है राशन दे रहे हैं, खिला पिला रहे है कोई कलपना कर सकता है यह अर्थववस्था क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है यह दूसरे लोग लाप पार रहे है लेकर के जाए हो, जनता दुखी ही बैटी है कॉमन मिनिममम प्रोग्राम क्यों नहीं आ रहा तो चुनाव आ गए, अधी घोषना हो गई, अधी सूचना जारी हो गई कॉमन मिनिममम प्रोग्राम तो आए गई आएगा समाजवादी पार्टी का विजन डॉकुमेंट beginningกा और विजन डॉकुमेंट कम से कम ही आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारंड के लिए भार्टी इंता पार्टी की सरकार्ण ने पंतरे लाग करोड किसान का उद्योक पतियो कका गर्ज माफ किया है क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा कि उत्तर प्रदेश के किसानों देश के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन वाउन मिनिमम प्रोग्राम में आखरी सवाल योगी कह गए 80 में 80 आप कितनी सीट जीतने वाले हैं 80 हराओ नौगरी पाओ 80 हराओ संकट बचाओ 80 हराओ लोक्थंद बचाओ कितना हराओ 80 में से आप कितने जीतेंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक कौन बच गए अब कोई हो सकता एक हो कोई अच्छा प्रदान मंत्री बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं कते है करता हूँ एक के अलावा सब हारने वाले हैं चार जून को देखते हैं दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा अखलेश आपाए कीमती वक्त निकाला बहुत-बहुत शुक्रिया इस सत्र में घोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है बहुत धनेवाद 5 में से 3 टॉप 5 में से 3 टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ EDCBI की कारवाई चल रही थी 30 में से 14 हैं आपकी पार्टी समेट 10 दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है Congress गुरेज कर गई थी तुनमूल Congress भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उल्जन भरी हो जाती है क्या यह समाजवादी पार्टी उत्तरपदेश की बात कर रहे है और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रह करके वो चंदा नहीं बोला जा सकता है और जिस तरह बीजेपी को मिला है वो चंदा नहीं है बीजेपी का बीजेपी किसी के आड में छिप नहीं सकती है यह लेक्टरल बॉन नहीं है यह बीजेपी का बेंड बज गया है यह इससे छिपना चाहते हैं इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे है क्या करबना कर सकते है आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ इलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और साथ बजे अर्विंद केजरिवाल के यहां इडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है यह सुप्रीम कोड माने सुप्रीम कोड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सी ए लागु खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा हूने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP News नहीं देखते हैं लगता है सीधा सवाल नहीं देखते हैं यहीं बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP channel न बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ ABVP channel न बन जाए हम आपको रखे आगे वाले है क्योंकि जो और channel है हम जनता को आगे रखने वाले है हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ते जो और channel है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है मैंने channel देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग और डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रहमान रिकार्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकत्मों का क्या जो चाहिए उसको मुकत्मा लगा दिया जूटे मुकत्मे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकत्मे लग रहे हैं यहां पर और उत्तवदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकत में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरच्चितगर कही हैं तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके अकड़े कहा है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती जी आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं बताई सरकार की कारखाने लगए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया पर केंदर सरकार हो ये डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है ब्रष्टचार के खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आखड़े आते हैं, जो बाते आती हैं, चहराहूल गांदी हो, सोनिया गांदी हो, नाशनल हेरल केस में वो जमानत पर हैं, तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं, ममताब एनरजी उनके बतीजे को, उनके उपर कारवाई हो रही है, उ जिन पर कभी CBI, ED income tax के छापे लगते थे, बार्दी जनताँ पार्टी में जाते ही, उन संस्थाओं का क्या हुआ? महराश्ट उठा लीजे आप. महराश्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है, जो भार्दी जनताँ पार्टी में है, उस पर ED CBI income tax की पहले जाच न चल लही हो. जिस समय से ED CBI income tax की जाच हुई, वो BJP में चले गए, वो जाच है खतम हो गई. बड़े पदों पर बैठे हुएं. इसी तरह बंगाल में हो धारण है, इस तरह यूपी में हो धारण है, और जो लोग भेश्टा चार की बात कर रहे हैं, ये तमाम सवाल खड़े हुए हैं, कभी एक्सप्रेस पे जाईए आप, आगर लखनू पे भी चल लीजिए आप, और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन, जिसका काम पूरा BJP ने किया, पूर्वाण चल एक्सप्रेस पे चल करके देख लीजिए, आपको डिफरेंस नजर आ जाएगा, और बुन्देल खन एक्सप्रेस पे जिसका उद्गाडन प्रदामन दिजी ने किया, आज भी काम चल ला है उस पर, अगर भरष्टाचार शामिल नहीं था, अगर क्वालिटी से कंप्रमोईज नहीं किया था सरकार ने, तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर, तो केवल भरष्टाचार लें देने, क्या मुनाफ़ा जाद है कमाने देने लोगों को, वो भरष्टाचार नहीं है, लोगों को पद दे करके खुश करने, क्या वो भरष्टाचार नहीं है, आप अगर बीजेपी के साथ हैं, तो आपको सिक्यूरिटी मिल जाएगी, कैटिगरी बदल जाएगी, क्या वो भरष्टाचार नहीं है, लाब देना, जरूर से ज़्यादे लाब देना, क्या वो भरष्टाचार नहीं है, पर जनता के जहन में, बीजेपी पर भरष्टाचार कारोप, चस्पा नहीं हो पा रहा है, ये बात मानते हैं आप, जनता जान गई है, कि इन से ज़्यादा, भेष्टाचार किसी सरकार ने नहीं किया होगा इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में क्या होत्तापदेश के सब गड़े बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पाँच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ और कई परिख्षाएं कैंसल कहिए परिश्टाचार नहीं है इनके BJP के कारकरता नेता पकड़े गए जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे क्या STF ने नहीं पकड़ा उनको और फिर सब चांचे STF कोई क्यों जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ क्या हुआ BJP के सरकार नहीं थी बैठ करके हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया क्या ये भिष्टाचार नहीं है 60 Laak बच्चों का आपने भविस्त अंदकार में डाल दिया ये BJP के लिए भिष्टाचार नहीं है क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं क्या कोई कल बना कर सकता है कि एक नौजमान ब्रिजेश पाल ये कहता है और लिख करके जाता है पत्र में कि इन धिग्रियों का क्या होगा अपने माभाप को लिख करके जाता है कि मैं जला करके जा रहा हूं इन दिग्रियों से क्या फायदा कि मुझे नौकरी नहीं मिल लए इसी तरह फुरुजबाद की एक बेटी जब पैपर कैंसल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने ये भरष्टाचार नहीं है आरच्छन को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर्णा देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भरष्टाचार करकर के आरख्षड़ खा रही है मुख्यवंतिजी सदन में कहते है कि जब समाजवादी की सरकार थी 46 में 56 SDM बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची कहा है आज तक मुख्यंतिजी जारी नहीं कर पाए क्या यह बश्टा चार नहीं है बेमानी नहीं है पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है narrative building में आप कमजोर पड़ते हैं क्या BJP के मुकाबले BJP पर खजाना है खजाना लुटा रहे हैं वो narrative कैसे create होगा आप खजाना भर भर करकर गर पैकेज दे देंगे खजाने की बात आई हम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जहन चौधरी से मैं ने interview किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवणनी है पलटने नहीं वाले थे बीजेपी ने पलट दिया उचाल दिया आपकी चवणनी को तो तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे आखिलेश दो पर क्यों मान गए वो कह साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी चेह मिल रही थी और चेह में भी उमीदवार अपने खड़े करना चाह रहे थी ये बात गलत है और मैंने कई बार इस बात में कहा कि जो उन्होंने प्रतियासी कहा क्योंकि जिस पार्टी से भी हमारा अलाइंस हुआ ये बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंक से भी कि आपके पास समीकंड क्या है और आपका प्रतियासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने सुईकार किया केवले एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते है तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने कहा मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरिंद मलिक उनसे मिल करके आए और अपनी बाचीत की और उसके बाद पता लगा कि गिंती में साथ छोटा है दो बड़ा है दुख हुआ जहनत ऐसे छोड़ कर चले गए राज्यासभा भी दिया आपने सवाल ये नहीं है इससे बड़ा सवाल ये कि एक लोगसभा नहीं हमने हमने धोका खाया दो लोगसभा कोई हमने जिस समय उनके बिधायक आये थे और राजसभा मांग की थी उन्होंने उस समय उनसे मैंने का दे कि हमारा साथ देना उन सभी बिधायकों ने कहा था कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए इसमें बहुत साथ दान है हर चीज से स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा नहीं बहने रास्ता नहीं दिखाया कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उन्हें पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है उस पर विचार किया सकता है एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं यह डिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूं क्या मैं राजस्वा की डिमांड पूरी कर सकता हूं क्या मैं MLC की डिमांड पूरी कर सकता हूं या खेल कुछ और है जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है कि ये सब लोग एक और PDA बनाने चले थे Congress के साथ मिलकर और अखिलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे ये कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाओ नहीं रखा मैं केबस सीधा चल ला हूं प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए जिससे में शुरुआती दोर में बात हुए थी नितिश कुमार जी से नाम पर तयार नहीं है सोनियां गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितिश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागट बंदन की और से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थी नितिश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर के रिट लेकिन मूल बात यही है कि जिन्हें प्रधानमंत्री बना था और बीजेपी की साज़िस देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं दर्वाजे खुले हैं अब चुनाव की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गठबंदन पर होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन्स हो गए होते हैं अब तो नॉमिनेशन्स हो रहे हैं तो बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचार धाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो ego clashes हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गटबंदन नहीं बन पाया या जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिख रहा है इंडिया गटबंदन बन चुका है दिख रहा है और हमें उम्मीद है कि भार्धी जनता पार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा भार्धी जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप PDA का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं एक क्लारिफिकेशन चाहूंगा पीफ और पिछड़ा दीफ और दलित तो है एफ और क्या है ये आधी आबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अलपसंक्यक भी इस पिश्ड़ा दलित अगड़े भी हो जाते हैं आधी अबादी भी है अलपसंक्यक भी है आधिवासी भी है और पीड़े दुखी अगड़े भी है इसमें कि इसमें कम से कम कोशिस की है समाजवादी लोगों ने कि पीड़े के अंब्रेला केता है सबको जोड़ा जाए सबका साथ सबका विकास क्या है कम से कम वो कह रहे हैं नारा दे रहे हैं लेकिन वो नारे का असर नहीं है जो काम करना चाहिए नारे के तैद वो नहीं हो रहा है सबका साथ तो है लेकिन गैरा बराबरी नहीं खतम होती सबके साथ में ये PDA जो है वो गैर बराबरी खतम करने का नारा है जो समाजिक नया है उसका नारा है पीडिया अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है किया आपकी तरफ से जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में MY Factor कि बही मुस्लिम यादव वोट बैंक एक समी करन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है अब वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही आपका PDA यह है बहुजन आदिवासी और पूर जो हैं उन लोगों की वो बात कर रहे हैं आप भी यही कोशिश कर रहे हैं या is it too little too late यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही जो समाजवादियों नहारे कभी 80s में 90s में दिये वही नहारे हैं आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदीगाट वो वाला नहारा था तो आज PDA वाला नहारा है तो कोशिश यही है कि इस अंब्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए अपना ग्रूप बड़ा किया जाए लोगों को जोड़ा जाए तभी बीजेपी का मुकाबला हो सकता है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे एड़ना नहीं कराना चाहते हैं जो हवादी के हसाफ से हग सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे बैठे रहे उन्हें आरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है उनको नौकरी नहीं दिया रही है जो नहीं विवस्ता अरेक्षड की है उससे पिष्डे दलितों का सबसे ज़्यादे हग चीना जा रहा है यह मूल भावना के साथ खिलबार है उसके लिए नारा पीडिये है आज मदर्सों का कैंसल कर दिया गया एक्ट जो बना था उस नियम और एक्ट को खतम कर दिया गया ति यह उनको हग दिनाने का नारा है आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्यादे असरच्छित माहिला है और जो कुछ विवस्थां बनाए थी चाहिए वो डाइल 100 बनाया था या 1090 बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी इसलिए पीडिये एक बड़ा नारा है जिसके तेधम सबनों को जुड़ने का आपने आदिया अबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंद्र मोदी और बीजेपी वहाँ कहीं आगे आपसे निकल गई लेकिन सबसे बड़ी बात है कि सबसे जादा असुरच्चित महलाएं अगर कहीं है तो भार्टी पार्टी की सरकार वे वो आखड़े बताते हैं यह मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ किसी महला के साथ अन्यायना हो रहा हूँ और जो विवस्था हैं बनाई दी सुरक्षा को ले करके वो सब समाप्त कर दी इनोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी हैं वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.36 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अलप सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुझान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया अखलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नैशनल लेविल पर पार्टी है और बहुत सारे मद्दाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कौन है इसलिए नैशनल मुद्दों को लेकर के और कई बार रिजनल पार्टी के पास मुद्दे अच्छे हो काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी नैशनल इमेज नहीं बना पाती है हाला कि समाजवादी पार्टी ने जो जो फैसलियें वो एक्जेंप्ररी काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गडवन्दन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गडवन्दन में इसलिए समाजवादी पार्टी साथ हाई है अमेठी से राहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं कॉंग्रिस पार्टी क्या फैसला लेगी उसके बारे में चर्चा नहीं कर सकता आपकी निजी राय तो होगी जो भी कॉंग्रिस पार्टी फैसला लेगी हमारा पूरा कैडर और पूरा संगठन उसकी मदद करेगा एक उरजा एक उत्साहा बनता है ना मैं यह फैसला नहीं ले सकता हूँ कि कॉंग्रिस किसको लड़ाएगी लेकिन मैं यह भरोसा दिला सकता हूँ कि जिस प्रित्यासिय को उतारेगी जितनी भी गड़बंधन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी पार्टी का समर्थक उनका साथ खड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा पिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखलेश यादव लड़ने चाहिए लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए है अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए खिलेश यादव वहां गई लिए अधिनी आजम खाहर साब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ है अगर किसी लोगसभा सीट को लेकर के चर्चा उनसे हुई है तो दूसे लोग किया तकलीफ है आधिनी आजम खाहर साब वहां से कई बार रहे हैं लोक सबा गे साथ उन्होंने जिताया है कई बार बिधायक रहे हैं, उनका छेत रहे है तो क्या लोकतत में हम उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे नहीं, जो वो राय देंगे उसपे पार्टी विचार करेगी क्या राय दी? कहां से लड़ेंगे और चुनाव लड़ेंगे मैंने इसलिए पहले का चुनाव लड़ेंगे और जाओ और उत्साह आपके कारिकर्ताओं में तब ही आएगी कि अखिलेश भही आ गए मैदान में मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूं तो हजार में लड़े थे पहली दफ़ा लेक उसके बाद सदन में गया मैं 19 में मैं लड़ा क्योंकि परसिति के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्टीफा देना पड़ा आएगा चुनाओ तो फिर लड़ा जाएगा चुनाओ तो चुनाओ लड़ा जाएगा एक और जो आरोप BJP लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोप में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समी करन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं सारे यादव उमीदवार मुलाइम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसेसरी बहस इसलिए ब्यजे पी करती क quickly ब्यजे पी मकाबला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देखरा हूँ हो सकता मैंने आपका ना देखा हूँ लेकिन वो चैनल जिसको एक नापसे जाय जातो… अब इस बात पर तो मैंशलाइठ दर्ज कराऊंगा बी पी न्यूज रहेगा आपको रखे आगे रखेगा ए बी वी पी कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना बीजे पी अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं बात पी डिये की करते हैं जो बात मैं कहना चाहता था कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ नजाने क्या क्या आरोब लगाते थे वही लो और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्ज का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरुन गांदी को चुनाब लड़ाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले है दर्वाजे नहीं सौफ कॉप्स कोर्णुर तो रहेगा पाटी कोशोफ्ट कॉर्णर है कि कोई अच्छा प्रतियासी मिल जाएगा बीजे पी लोग हमारे प्रत्यासीbook डाका मार रहें अगर उनके पाटी का प्रतियासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बचार करेंगे उसपर को सब जाया, उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली, बहुत हुई पेट्रल डीजल की मार, बहुत हुआ भ्रष्टाचार, बहुत हुई रसोई गैस की मार, अब की बार मोधी सरकार, आपके पास मुद्दे तो हैं, परोशने का तरीका नहीं, और उसे बेचने का तरीका नहीं आता कि अवे पक्ष को, अब की बार, BJP हार, और अब की बार, 400 हार, यह हमारा नारा है, यह बार ठीक है, कि हम लोग, traditional politics करते थे, हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है, और, जो बूत का, आखरी दिन का management है, आखरी दिन का जो management है, रात से लेकर के सुबह तक वाला, यह परचार ख़तम होने के बाद से लेकर के बोट डालने के समय तक, जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है, जो आप क्या इशारा यहीं कर रहे हैं, मैं नहीं कह सकता हूं सीधा, क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो, आप कह सकते हैं, यह जो last moment management है, यह कोई BJP की हुशारी नहीं, BJP के पास सरकार है, धनबल है उनके पास, वो management है, कॉंग्रेस आरोप लगाती है, कि जी हमारे account freeze कर दिये, 115 करोड रुपए रोक लिए, हमारी जेब में पैसे नहीं, प्रचार कैसे करें, निताओं को रेल में नहीं बेज सकते, हवाई जहाज में नहीं बेज सकते, विज्यापन नहीं दे सकते, इश्टाहार नहीं लगा सकते, ये विद्वाविलाब जो शब्द होता है, बहुत अच्छा शब्द नहीं है, वो हार की खीज है या ये हकीकत है, के बले account seize नहीं हो रहे हैं, मुख्यमंत्री seize हो रहे हैं, आप सोचिए, ये हार का डर नहीं है बीजेपी का, बीजेपी हार चुकी है, अगर हार का डर होता तो election face करते, ये हार चुके हैं, इसलिए narrative बदलने के लिए, ये काम किये जा रहे हैं, क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है, जिन किसानों से इन्हों नहीं ये कहा, कि आए दोगुनी होगी, जिन किसानों को कहा, कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुकसान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको, आप बताईए क्या है इन्हों ने तैयारी की उसके लिए, आपने दिल्ली से कहा, कि हमने agriculture infrastructure के लिए, एक लाग क्रोड रुपे रखें बजट में, आप बताईए एक्सप्रेस वे के किनारे, या उत्तफदेस में एक भी मंडी बनाई हो नोंने बताओ, आखर किस जगह किसान जाकर के MSP ले ले, या लावकारी मूले ले ले, जिन्हों ने ये कहा, कि हम आए दोगनी कर देंगे, क्या किसान की आज महंगाई, इस महंगाई में आए दोगनी हो गई, जब डीजल, पैट्रॉल, जीस्टी, और हर किटनासक दबाई से ले करके, जरुत की चीज किसान की महंगी है, तो इन तमाम सवालों का जवाब ना देना पड़े, इसलिए भारती जन्ता पार्टी, इस तरह का काम कर रही है, इलेक्टर बॉंड्स में इनकी घंटी बजगई, उसका जवाब इनके पास नहीं, जो ये गारंटी की घंटी बज़ा रहे हैं, ये चलने वाली नहीं है इस बार, इस बार देश का किसान, देश का मज़दूर, देश का नौजवान, इनका घंट चूर करने जा रहा है, बोट डाल करके, दोजार बाइस में जब विदानसभा चुना हुए थे, किसान अंदोलन अपने चरम पर था, और उसकी गुन सुनाई दे रही थी, लेकिन एक भरोसा होता है, आप मुझे से बेतर जानते, इतने साल आपने राजनीती की है, जनता गाली दे कर भी, गरिया कर भी भरोसा, बीजेपी पर ही क्यों जता देती है? बोट कम हुआ बीजेपी का, कम उतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था, वही मेरा सवाल है, बिपक्ष का बोट बढ़ा, इसलिए मैंने आप से कहा, बीजेपी अपने मेनेजमेंट से जीत रही है, मुद्दों से नहीं जीत रही है, अगर मुद्दों से जीत रही होती ही, तो बुनियादी मुद्दे आम जन्ता के मुद्दे से भातिन तबाड़ी भाग क्यों रही है, भाग ती भातिन तबाड़ी अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दूँ, 2019 के लोकसबा चुनाव की बात करें, तो 6,000 रुपे की किसान का लियान सम्मान निधी, बीजेपी लेकर आई, लोगों ने हातो हात लिया और राहुल गांदी ये कहते रहे गए, जी मेरी एक न्याय योजना भी है, 72,000 रुपे दूँगा, 6,000 रुपे महीने के दूँगा, और 6,000 रुपे साल, 500 रुपे महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने, देश की जनता भरोस्वा किया भारती जनता पार्टी पर, लेकिन इधर जो परेशानी आई हैं गरीब के उपर, किसान के उपर, जो लोग विश्गुरु बनाने की बात कर रहे हैं, जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा, उस भारत में 80 करोड़ लोगों को यह अनास दे रहे हैं, राशन दे रहे हैं, खिला पिला रहे हैं, कोई कल्पना कर सकता है, ये अर्थववस्था क्या है, जहां पर हमारा किसान दुखी है, ये दूसरे लोग आपा रहे हैं, विजन डॉकुमेंट भी आएगा, और विजन डॉकुमेंट कम से कम यह आएगा, कि किसान को हम रात क्या दें, उधारंड के लिए, भारती इंता पार्टी की सरकार ने, पंत्रे लाग करोड किसान का, उद्योग पतियों का कर्ज माफ किया है, क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता, हमारे विजन डॉकुमेंट में होगा, कि उत्तर प्रदेश के किसानों, देश के किसानों का कर्ज माफ हो, ये सामिल हो हमारे कौन माफ मिनिमम प्रोग्राम में, आखरी सवाल, योगी कह गए असी में असी, आप कितनी सीट जीतने वाले हैं? असी हराओ, नौगरी पाओ, असी हराओ, संकट बचाओ, असी हराओ, लोक्थंद बचाओ, कितना हराओ असी में से, आप कितनी जीतेंगे? एक के अलावा सब हार जाएंगे, यह मैं नहीं करता हूँ, एक के अलावा सब हारने वाले हैं, चार जून को देखते हैं, दूद का दूद, पानी का पानी हो जाएगा, अखलेश आप आए, कीमती वक्त निकाला, बहुत-बहुत शुक्रिया, इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रही है, बहुत धन्यवाद, पाँच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे, उनके खिलाफ एडी सीबियाई की कारवाई चल रही थी, तीस में से चौदा हैं, आपकी पार्टी समेट दस दलों ने तो खुलासा कर दिया था, अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई हैं, कॉंगर गुरेज कर गई थी, तो नमूल कॉंगरस भी गुरेज कर गई थी, यहां बात थोड़ी सी उल्जन बरी हो जाती है क्या, यह समाजवादी पार्टी उत्तपदेश की बात कर रहे हैं, और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का, कि जो लाप पहुचा सकते हैं, सरकार मे रहे करके, वो चंदा नहीं बोला या सकता है, और जिस तरह बीजेपी को मिला है, वो चंदा नहीं है बीजेपी का, बीजेपी किसी के आड में छिप नहीं सकती है, यह लेक्टरल बॉन नहीं है, यह बीजेपी का बैंड बज गया है, यह इस से छिपना चाते हैं, इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं क्या कर्बना कर तकते हैं आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं कि पांच बजे अपलोड हुआ एलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और साथ बजे अर्विंद केजरिवाल के यहां एडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ इलेक्टरल बांड की जैसे ही सूशना जारी होती है यह सुप्रीम कोर्ड माने सुप्रीम कोर्ड की तरफ से और एलेक्शन कमिशन की तरफ से सीय लागु खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा उने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जादा है कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पर बहस हो रही है या और मुद्दों पर बहस हो रही है आप ABP News नहीं देखते हैं लगता है सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उमीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP channel न बन जाए AVP का क्या मसलब हुआ ABVP channel न बन जाए हम आपको रखे आगे वाले है क्योंकि जो और channel है हम जनता को आगे रखने वाले है हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ते जो और channel है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है, उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे हैं और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है, मैंने चैनल देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अर्विंद केजरिवाल जेल गए, जेल जाने का, जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आजाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हैं हम लोग डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रहमान रिकार्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकदमों का क्या जो चाहिए उसको मुकदमा लगा दिया, जूटे मुकदमे लगा दिये लोगों पर जूटे मुकदमे लग रहे हैं यहां पर और उत्तपदेश में एक उधान नहीं, कई उधान में दे सकता हूँ जहां पर जूटे मुकत में लगा करके लोगों को फसाए गया है और एक नहीं हजारों ऐसे हैं कस्टोडियल डैथ में नमबर वन यूपी इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं महिलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरच्चित अगर कही है तो यहां पर हैं जो लोग दावा करते थे कि इन्वेस्टमेंट आया है इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया साथ साल बात बताएं कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है और उस इन्वेस्टमेंट के तहट नौकरी और रोजगार मिलें इसके अकड़े कहा है दो आयोजन हुए इन्वेस्टमेंट मीट के जिसमें देश के प्रधानमंती ची आए बाद में ग्राउंड ब्रिकिंग सेर्मेनी हुई वो कारखाने कहां लगे हैं बताएश सरकार की कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरियों रोजगार मिल गया पर केंदर सरकार हो ये डबल एंजिन जो सरकार है यूपी की सरकार कहती है बरस्टाचार के खिलाब हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आंकड़े आते हैं, जो बाते आती हैं, चैहराहूल गांदी हो, सोनिया गांदी हो, नाशनल हेरल केस में वो जमानत पर हैं, तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं, ममताव एनरजी उनके बतीजे को, उनके उपर कारवाई हो रही है, जिन पर कभी CBI, ED, Income Tax के चाहपे लगते थे, बाते इनतां पार्ड़ी में जाते ही, उन संस्थाओं का क्या हुआ, महराष्ट उठा लीजे आप, महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है, जो भार्दी इनतां पार्टी में है, उस पर ED, CBI, Income Tax की पहले जाच न चल लई हो जिस समय से ED, CBI, Income Tax की जाच हुई, वो बीजेपी में चले गए, वो जाच है खतम हो गई, बड़े पतों पर बैठे हो गई, इसी तरह बंगाल में उधारण है, इस तरह यूपी में उधारण है, और जो लोग भश्टाचार की बात कर रहे हैं, ये तमाम सवाल खड़े सरकार में बने हुए डिजाइन, जिसका काम पूरा बीजेपी ने किया, पुर्वांचल एकसे उस पर चल करके देख लिए, आपको डिफरेंस नजर आ जाएगा, और बुन्देल खंड एकस पर जिसका उद्गाडन परतामन दिजी ने किया, आज भी काम चला है उस पर, भी करने ही, लोगों को पाद दे करके खुश करने क्या वो भी भी को अचान नहीं है, आप अगर बीजेपी पी के साथ हैं, तो आपको सिक्यूर्टी मिल जाएगी, ग्री बिदेए किया वो भी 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 पर जान जाएगी है, लाब देना, ज़रूर से जादे लाब द कि इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़ा मुक्ती में क्या उत्रपदेश के सब गड़े बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पांच पेपर लीग, छे पेपर लीग, साथ पे के नाम पर पैसा लेते थे के स्टीएफ ने नी पकड़ा उनको और फिर सब जांचे स्टीएफ कोई क्यों जिस प्रदेश में पेपर लीक हुआ क्या हुआ बीजेपी के सरकार नहीं थी बैठकर के हजारों लोगों को पेपर नहीं दिया गया और पेपर देते समय क्या बसूल हैं क्या होई कल्ब ना कर सकता है कि एक росс्णमान बिजेश पाल यह बांट है और लिख खर कर कि जाता है पत्र चाहिए कि अपने बहज्द चला हो जारां घठाते कि मैं ज़टा कर के जा रहा हूं इन दिग्णियों को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे, धर्णा देते रहे, इतने सालों से, सरकार उनका भष्टाचार करकर के आरक्षड़ खा रही है, मुख्वंतिजी सदन में कहते हैं, कि जब समाजवादी की सरकार थी, 46 में 56 SDM बन जाते थे, मैंने पूछा वो 46 में 56 वाली सूची क आज तक मुखंतिजी जारी नहीं कर पाए, क्या यह बस्ता चार नहीं है, बहिमानी नहीं है, पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है, नारेटिव बिल्डिंग में आप कमजोर पड़ते हैं, क्या बीजेपी के मुकाबले, बीजेपी पर खाजाना है, खाजाना ल और मैंने का, साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको, मैंने का, आप तो चवन्नी है, पलटने नहीं वाले थे, बीजेपी ने पलट दिया, उचाल दिया आपकी चवन्नी को तो, तो मैंने का, साथ सीटे दे रहे थे या खिलेश, दो पर क्यों मान गए वो कहा है, साथ सूत भी हमारा अलाइन्स हुआ, ये बात मैंने उनके सामने रखी, और दलों से भी, कि आपके पास समीकर्ण क्या है, और आपका प्रत्यासी कौन है, उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा, वो मैंने सुईकार किया, केवल एक सवाल मुझफवर नगर का था, मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परेवार को लगनाना चाते हैं, तो हम उस पर भी बिचार कर लेंगे, पर आपकी पसंद हरंदर मलिक थे, और उन्होंने जब मेरी पसंद हरंदर मलिक थे, तो उन्होंने कहा, मैं बात करना चाता हूं उनसे, वो खुद कर अच्छय वाज्या ने हैं। क्योंकि अब हमारा जो भी बिधायकों ने का था कि हम आपका साथ देंगे लेकिन वो साथ नहीं दे पाए चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्होंने समाजवादी पार्टी स कुछ खास दे करके नहीं गए इसने बहुत साथ दान है हर चीज से स्वामी प्रसाद मौरिया को महा सचिव बनाया आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा नहीं दिखाया कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं हम रोकते नहीं उन्हें पल्लवी पटेल भी अब बा मांग रहे हैं और कुछ भी मांग रहे हैं यह दिमांड में नहीं पूरी कर सकता हूं क्या मैं राजस्वा की दिमांड पूरी कर सकता हूं क्या मैं MLC की दिमांड पूरी कर सकता हूं या खेल कुछ और है जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है कि यह सब लोग एक और PDA पनाने चले थे कॉंग्रेस के साथ मिलकर और अखिलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे ये कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाओं ने रखा मैं किवल सीधा चल ला हूं प् कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख्य विपक्ष की भूमिका में आए तो उसके नेत्त में इंडिया गड़बंदन बनी और वही रास्ता मैंने अपनाया उसी रास्तिवे में चल ला हूं नितीश कुमार का आपने जिक्र किया नितीश कुमार का जाना इंडिया के लिए एक बड़ी शती ये नाक की खामखा की लड़ाई की जी ममता बैनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनतिक भूल थी विपक्षी महागडबंदन की और से बातें बहुत सारी हो सकती हैं लेकिन समाजवारी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थे नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीमी रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कितनी कंफ्यूजन हुआ या जो भी रेंड़े लिए गए वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जन्हें प्रधानमंतरी बना था और बीजेपी की साजिश देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंति रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं तो बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचार धाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो इगो क्लाशिस हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गटबंदन नहीं बन पाया या जो आप कह रहे थे एडी सीबी आई आई टी इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम इन्डिया गटभंदन बन चुका है दिख राए और हमें उम्मीद है कि भारती जनता पार्र डी इस बार自 जनता पार्डे का घंप का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप PDA का formula लेकर चले हैं इसमें मैं एक clarification चाहूंगा P for पिछड़ा, D for दलित तो है A for क्या है ये आदी आबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अल्प संख्यक भी पिछड़ा दलित अगड़ी भी हो जाते हैं आदी आबादी भी है अल्प संकक भी है, आदिवासी भी है और PDA दुखी अगड़ी भी है इसमें इसमें कम से कम कोशिस की है समाजवादी लोगों ने कि PDA के umbrella कहता है सबको जोड़ा जाए सबका साथ सबका विकास क्या है कम से कम वो कह रहे हैं नारा दे रहे हैं वो गैर बड़ाबरी खतम करने का नारा है जो समाजवादी नया है उसका नारा है PDA अपने वोट बैंक का दायरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है क्या आपकी तरफ से जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में MY Factor कि मुस्लिम यादव एक वोट बैंक के एक समी करन वो आपके लिए भी काम करता है वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है आप वो माई बाप पर चले गए और बाप भी वही है आपका PDA यह है बहुजन आदिवासी और पूर जो है उन लोगों की वो बात कर रहे हैं आप भी यही कोशिश कर रहे हैं या इस टू लिटल टू लेट यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही जो समाजवादियों ने नारे कभी 80s में 90s में दिये वही नारे आज लेकिन वही नाम बदल गया अगर कभी संसुपाने बांदी गाठ वह वाला नारा थे तो आज PDA वाला नारा है तो कोशिश यही है कि इस अम्रेला के अंदर सब लोगों को शामिल किया जाए अपना ग्रूप बड़ा किया जाए लोगों को जोड़ा जाए तभी BJP का मुकाबला हो सकता है और सबसे ज़्यादा भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है आप जादे यर्णानी कराना चाहते है जो हवादी के हसाफ से हग सम्मान मिलना चाहिए वो नहीं मिल पा रहा है यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे, बैठे रहे उन्हें आरेक्चण में नहीं दिया जा रहा, उनको नौकरी नहीं दिया रही है जो नई विवस्ता आरेक्चण की है उससे पिशड़े दलितों का सबसे ज़्यादे हग चीना जा रहा है यह मूल भाबना के साथ खिलवाड है उसके लिए नारा पीटिये है आज मदरसों को Cancel कर दिया गया Act जो बना था उस AND नियम और Act को ख़तम कर दिया गया ति ये उनको हग दिनाने का नारा है आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है आदी अवादी जिसको सुरच्छा की जरुवत है क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबस्याद है असरश्चित माहिला है और जो कुछ विवस्था है बनाए थी चाहिए वो डाइल 100 बनाया था या 1090 बनाया था वो सब विवस्था खतम कर दी इसलिए पीडिये एक बड़ा नारा है जिसके तैदम सबनों को जोड़ने का आधिया अबादी पर जोर दिया यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंदर बताते हैं ये मैं अकेला नहीं कह रहा हूँ और कोई दिन नहीं जाता हो तब देश में जब किसी बेटी के साथ किसी महिला के साथ अन्याय नहीं हो रहा हो और जो विवस्ताएं बनाएं दी सुरक्षा को ले करके वो सब समाप्त कर दी नोंने आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दी हैं वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में 2.3 प्रतिशत वोट बैंक पर सिमट गई थी कॉंग्रेस कमजोर कड़ी है या मन में कहीं डर था कि अल्प सिंख्यक की भी बात कर लें अगले एक ही बात कर लें मुसल्मानों में सेंद मारी ना कर जाए या उनका रुजान कॉंग्रेस की तरफ तो नहीं जा रहा तो कॉंग्रेस के साथ गड़बंदन मजबूरी हो गया आखिलेश यादव के लिए कॉंग्रेस पार्टी क्योंकि नाशनल Civile पर पार्टी है और बहुत सारे मददाता इस बात पर विचार करते हैं कि नैशनल पार्टी कोन है इसलिए national मुद्दों को ले करके और कई बार regional party के पास मुद्दे अच्छे हो, काम अच्छा हो लेकिन उसके बावज़ूद भी national image नहीं बना पाती है हाला कि समाजवादी party ने जो जो फैसलियें वो exemplary काम रहे देश के लिए भी और हमारी कोशिस रही कि बोटों में बिखराव न हो इसलिए एक गड़वन्दन बड़ा बनना चाहिए और उस बड़े गड़वन्दन में इसलिए समाजवादी party साथ आई है अमेठी से राहूल गांदी को चुनाव लड़ना चाहिए उससे और ट्राक्शन बनेगा मैं Congress Party क्या फैसला लेगी उसके बारे में चर्चा नहीं कर सकता आपकी निजी राय तो होगी जो भी Congress Party फैसला लेगी हमारा पूरा कैडर और पूरा संगठन उसकी मदद करेगा एक उर्जा एक उत्साहा बनता है न मैं ये फैसला नहीं ले सकता हूँ कि Congress किसको लड़ाएगी लेकिन मैं ये भरोसा दिला सकता हूँ कि Congress Party जहां भी जिस वित्यासी को उतारेगी जितनी भी गड़बंदन की सीटे हैं उन सीटों पर समाजवादी Party का समर्थक उनका साथ ख़ड़ा दिखाई देगा अखलेश यादव लोकसभा चुनाव लड़ेंगे पिछली बार लोकसभा लड़ा पिर छोड़ दिया क्योंकि आपने विदान सभा लड़ा और नेता प्रतिपक्ष बनना आपने बेहतर समझा ये चुनाव आते ही इसलिए कि लड़ना चाहिए और कोई चुनाव छोड़ना नहीं चाहिए तो लड़ेंगे अखलेश यादव लड़ने चाहिए लोकसभा चुनाव लड़ेंगे ये बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आजम खान से आप जाकर मिले डेड़ दो घंटे आपकी मुलाकात हुई AIMIM वाले आरोप लगा रहे हैं या इशारा कर रहे हैं कि नहीं जी वो रामपुर के लिए अपना नाम पक्का करने के लिए और उनका समर्थन मांगने के लिए अखिलेश यादो वहाँ गई लेखे आजणी आजम खान साहब के साथ पूरी पार्टी है हम सब समाजवादी लोग उनके परिवार के साथ है अगर किसी लोकसभा सीट को ले करके चर्चा उनसे हुई है तो दूसरे लोग के क्या तकलीफ है आजणी आजम खान साहब वहाँ से कई बार रहे हैं लोगसभा के साथ उन्होंने जिताया है कई बार बिधायक रहे हैं उनका छेत रहे है तो क्या लोकतत में उनकी राय नहीं लेंगे तो चुनाव लड़ेंगे जो वो राय देंगे उस पर पार्टी विचार करेगी क्या राय दी? जो राय दी वो हमारे उनके बीच की है तो मतलब मैं ये मान कर चलूँ आप चुनाव लडने वाले हैं चुनाव मैंने आप से कहा कि बहुत जल्दी आपको पता लग जाएगा चुनाव कहां से लड़ेंगे? और चुनाव लडने वाले हैं तो कहां से लडने हैं? चुनाव लडने जीए, मैंने इसलिए पहले का चुनाव लडने जीए, उर्जा और उत्सा आपके कारेकरताओं में तभी आएगी कि अखिलेश वहिया आगए मैदान में मैं कई बार लोकसवा लड़ चुका हूँ और लोकसवा चुनाव लडने लड़े थे पहली दफ़ा लेकर उसके बाद सदन में गया मैं 19 में मैं लड़ा हूँ क्योंकि परसिती के साथ से मुझे परसितियों में मुझे स्टीफा देना पड़ा आएगा चुनाव तो फिर लड़ा जाएगा चुनाव तो चुनाव लड़ा जाएगा एक और जो आरोब BJP लगतार आप पर लगाती वो परिवारवाद का और उस आरोब में उसके तो जवाब आप इतनी बार दे चुके हैं पर मैं अपना सवाल अब इसमें जोड़ दूँ कि इस बार आपने एक जातिगत समीकरन PDA वाला खेल अपने उमीदवारों के चैन में तो किया है लेकिन जहां तक यादव उमीदवार हैं आरे यादव उमीदवार मुलायम सिंग परिवार के ही क्यों यह अननेसरी बहस इसलिए बीजेपी करती क्योंकि बीजेपी मुकामला नहीं कर सकती मैंने देखा मैं कई चैनल देख रहू हो सकता मैंने आपका न देखा हो लेकिन वो चैनल अब इस बात पर तो मैं शुकायद दर्ज कराऊंगा अगर आप नहीं देख रहे हैं तो मैं आप देखना शुरू करना है लेकिन शर्त ही ही है कि ये ए वी वी पी चेनल न बन जाए होई नहीं सकता ये यहां पर मैं खुला एलान कर रहा हूँ आप अपनी सीट का नाम बताने को तयार नहीं मैं खुला एलान कर रहा हूँ ए बी पी न्यूज ए बी पी न्यूज रहेगा आपको रखे आगे रखेगा ए बी वी पी कता ही नहीं होगा सब को आगे रखने वाली बात तो बहुत अच्छी है क्योंकि दूसरे लोग सब को आगे नहीं देख सकते किसी गाड़ी के पीछे बैठे थे दूसरे दिन उन्होंने उसको गाड़ी के आगे बैठे वाले को हटा दिया तो इसी में ही तो वो कहती है ना बी जे पी अपने परिवार को आप बढ़ावा देते हैं कि जो लोग समाजवादी पार्टी के खिलाफ न जाने क्या क्या आरूब लगाते थे वही लोग सुझाव दे रहें कि आप क्या कर रहें ये और जहां जीतने वाली सीट पर जो भी प्रत्यासी जीतेगा उसको लगने के लिए फैसला लेगी पार्टी और ये जनता के बीच में जाने का है संगर्ज का है फैसला ये ऐसा नहीं है कि हमने किसी को नाम दे दिया और वो चीज़ करके चला गया वरुन गांदी कुछ नाव लड़ाएंगे या समर्थन देंगे अभी इस पर कोई चर्चा नहीं मुझे कोई जानकारी नहीं है आपको जानकारी नहीं है मुझे कोई वाकई में जानकारी नहीं है पर वरुन गांदी के लिए दर्वाजे खुले है दर्वाजे नहीं सौफ्ट कॉर्णर तो रहेगा पार्टी का soft corner है अगर कोई अच्छा प्रत्यासी मिल जाएगा BJP के लोग हमारे प्रत्यासी पर डाका मार रहे हैं अगर कोई उनके party का प्रत्यासी आ रहा होगा अच्छा तो हम बिचार करेंगे उस पर तो वो खेल आप भी खेलना जानते हैं और एक चीज क्या आप मानेंगे अखिलेश आपने मुद्दो की बात की वो लंबी फेरस्त है इसमें कोई शक नहीं कोई शुबा नहीं 2014 में जिस तरह से BJP ने लोगों को समझाया उनकी नब्स टटोली और पकड़ ली बहुत हुई petrol डीजल की मार बहुत हुआ ब्रश्ताचार बहुत हुई रसोई गैस की मार अब की बार मोदी सरकार आपके पास मुद्दे तो हैं परोशने का तरीका नहीं और उसे बेचने का तरीका नहीं आता क्या वे पक्षो अब की बार BJP हार और अब की बार 400 हार यह हमारा नारा है, यह बात ठीक है, कि हम लोग traditional politics करते थे, हमारे पास कोई marketing strategy नहीं है, और जो बूत का आखरी दिन का management है, आखरी दिन का management है, रात से लेकर के सुबह तक वाला, या परचार खतम होने के बात से लेकर के बोट डालने के समय तक, जिसमें धनबल का भी इस्तमाल होता है, जो आप क्या इशारा यही कर रहे हैं, मैं नहीं कह सकता हूँ सीधा, क्योंकि election commission पता नहीं कहां से क्या देख रहा हो, आप कह सकते हैं, यह जो last moment management है, यह कोई BJP की होशारी नहीं, BJP के पास सरकार है, धनबल है उनके पास, वो management है, Congress हारोप लगाती है कि जी हमारे account freeze कर दिये, 115 करोड रुपए रोक लिए, हमारी जेब में पैसे नहीं, प्रचार कैसे करें, निताओं को रेल में नहीं बेज सकते, हवाई जहाज में नहीं बेज सकते, विग्यापन नहीं दे सकते, इश्तहार नहीं लगा सकते, यह विदव don't seize नहीं हो रहे हैं, मुख्यमंत्री seize हो रहे हैं, आप सोचिए, यह हार का डर नहीं है बीजेपी का, बीजेपी हार चुकी है, अगर हार का डर होता तो election phase करते, यह हार चुके हैं, इसलिए narrative बदलने के लिए यह काम कहे जा रहे हैं, क्योंकि इनके पास जवाब नहीं है, जिन किसानों से इन्होंने ये कहा, कि आपकी आयदोगनी होगी, जिन किसानों को कहा, कि फजल बीमा से आपकी फजल के नुक्सान की भरपाई नहीं जबकि लाम मिलेगा आपको, आप बताईए क्या इन्होंने तैयारी की उसके लिए, आपने दिली से कहा, कि हमने agriculture infrastructure के है बजट में आप बताईए एक्सप्रेस वे के किनारे या उत्तफदेश में एक भी मंडी बनाई हो इन्होंने बताओं आखर किस जगे किसान जा करके MSP ले ले या लावकारी मूह ले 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 जिन्होंने ये कहा कि हम आय दोगनी कर देंगे क्या किसान की आज मेंगाई इस मे यताप 빠र्टी इस तरहका काम कर रही है,ल्यक्ताब बोंड में इनकी घंटी बज गई उसका जवाब इनकी पास नहीं, जो ये गारंटी की घंटी बजा रहे हैं ये चलने वाली नहीं है इस बार इस बार देश का किसान देश का मजदूर देश का नौजवान इनका घमंड चूर करने जा रहा है बोट डाल करके 2022 में जब विदानसभा चुना हुए थे किसान अंदोलन अपने चरम पर था और उसकी गून सुनाई दे रही थी लेकिन एक भरोसा होता है आप मुझसे बेतर जानते हैं इतने साल आपने राजनीती की है जनता गाली दे कर भी गरिया कर भी भरोसा बीजेपी पर ही क्यों जता देती है बोट कम हुआ बीजेपी का कम उतना नहीं हुआ जितना होना चाहिए था वही मेरा सवाल है बिपक्ष का बोट बढ़ा इसलिए मैंने आप से कहा बीजेपी अपने मेनेजमेंट से जीत रही है मुद्दों से नहीं जीत रही है अगर मुद्दों से जीत रही होती तो बुनियादी मुद्दे आम जंता के मुद्दे से भाधिन तबाटी भाग क्यों रही है भाधिन तबाटी उसी में अगला सवाल अखिलेश में ये जोड़ दू 2019 के लोगसबा चुनाव की बात करें तो 6,000 रुपए की किसान का लियान सम्मान ने धी बीजेपी लेकर आई लोगों ने हाथो हाथ लिया और राहुल गांदी ये कहते रह गए जी मेरी एक न्याय योजना भी है 72,000 रुपए दूंगा 6,000 रुपए महीने के दूंगा और 6,000 रुपए साल 500 रुपए महीने वाली योजना को आतवात ले लिया लोगों ने देश की जनता भरोसा किया बारती जनता पाटी पर लेकिन इधर जो परेशानी आई है गरीब के उपर, किसान के उपर जो लोग विश्गुरु बनाने की बात कर रहे है जो लोग कह रहे हैं विक्सित भारत बनेगा उस भारत में 80 करोड लोगों को यह अनास दे रहे हैं राशन दे रहे हैं, खिला पिला रहे हैं कोई कलपना कर सकता है यह अर्थववस्था क्या है जहां पर हमारा किसान दुखी है एक फीज़दी जंत संख्या के पास 40.1 एक फीज़दी संपत्ती है यह सच्चाई है जो आकड़े दिखने यह जिम्यदारी समाजवादियों की या और निपिपख्ष के लोगों की है कि जंता के बीच में इस बार इन सवालों को लेकर के जाए हो जंता दुखी ही बैटी है Common Minimum Program क्यों नहीं आ रहा आप तो चुनाव आ गए गोशना हो गई अधी सूचना जारी हो गई Common Minimum Program तो आए गई आएगा समाजवादी पार्टी का Vision Document भी आएगा Vision Document कम से कम यह आएगा कि किसान को हम रात क्या दें उधारणड के लिए भारती जिनता पार्टी की सरकार ने 15finder लाग करोड किसान का उद्योग पतियों के कर्ज माफ किया है क्या किसानों का कर्ज माफ नहीं हो सकता हमारे Vision Document में होगा कि उत्तर प्रदेस के किसानों देस के किसानों का कर्ज माफ हो ये सामिल हो हमारे कौन माओन मिनिमम प्रोग्राम में आखरी सवाल योगी कह गए असी में असी आप कितनी सीट जीतने वाले हैं असी हराओ नौगरी पाओ असी हराओ संकट बचाओ असी हराओ लोगथंद बचाओ कितना हरा हो असी में से, आप कितने जीतेंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे एक के अलावा सब हार जाएंगे, एक कौन बच गए अब कोई हो सकता, एक हो कोई अच्छा प्रदान मंद्री बचेंगे सिर्फ यह मैं नहीं करता हूँ, एक के अलावा सब हारने वाले हैं, चार जून को देखते हैं, दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा, अखलेश आ पाए, कीमती वक्त निकाला, बहुत बहुत शुक्रिया, इस सत्र में गोशना पत्र के बस इतना ही नमस्कार मुस्कुराते रह बहुत धनेवादा, पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे, उनके खिलाफ एडी सीबियाई की कारवाई चल रही थी, तीस में से चौदा हैं, आपकी पार्टी समेट दस दलों ने तो खुलासा कर दिया था, अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई हैं, कॉंगरस कर गई थी, यहां बात थोड़ी सी उल्जन बरी हो जाती है, क्या, यह समाजवादी पार्टी उत्तरपदेश की बात कर रहे हैं, और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का, कि जो लाप पहुचा सकते हैं, सरकार में रह करके, वो चंदा नहीं बोलाया सकता है, और जिस से छिपना चाहते हैं, इसलिए ध्यान अटा करके, दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं, क्या करबना कर सकते हैं, आप कॉंग्रेस की बोली बोल रहे हैं, कि पांच बजे अपलोड हुआ, इलेक्शन कमिशन की साइट पे अपलोड होना शुरू हुआ, पूरा का पूरा ब्यो जब उसका कोई असर नहीं दिखा उने, साड़े चार साल बाद, कानून तो बन गया था, उसका ध्यान अटाने के लिए, सवाल उससे भी जाता है, कि जो आकड़े निकल करका रहे हैं, उसे चैनलों पर बहस क्यों नहीं रही है, बदाईयों पर बहस हो रही है, या और देखते हैं, सीधा सवाल नहीं देखते हैं, यही बहस हो रही है लगातार, मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ, और मुझे उम्मीद है, और मुझे भरोसा है, ABP, AVP चैनल ना बन जाए, ABP का क्या मसलब हुआ? ABVP चैनल ना बन जाए, हम आपको रखे आगे वाले हैं, हम जनता को आगे रखने वाले हैं, हम जनता के मुद्दे उनके सरुकारों का पीछा नहीं चोड़ती हैं, जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती हैं, उन मुद्दों पर बहस नहीं कर हैं, और जब से क्रेडिबिल्टी चैनलों की खतम हुई हैं, मैंने चैनल देखना बंद कर दिया, इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ. अर्विंद केजरिवाल जेल गए, जेल जाने का, जेल भेजने का सीजन चल रहा है, मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आ जाएगा? अगर डरी होता तो राजनित क्यों करते हैं हम लोग? डरी होता हम, और डर सी ये बास समझ में आ रही है, क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकॉर्ड मनने जा रहे हैं जूटे मुकदमों का क्या? जो चाहिए उसको मुकदमा लगा दिया, जूटे मुकदमे ल भाण में दे सकता हूं, जहां पर जूटे मुकदमे लगा करके लोगों को फसाए गया है, और एक नहीं हजारों ऐसे हैं, कस्टोडियल डैथवे नंबर वन यूपी, इसको डिनाय कैसे कर सकते हैं, महिलाएं और बेटियां सबसे ज़्यादा असुरच्चित अगर कही हैं, तो यहां पर हैं, जो लोग दावा करते थे, कि इन्वेस्टमेंट आया है, इन्होंने डिफेंस एक्सपो किया, साथ साल बात बताएं, कि कहां पर इन्वेस्टमेंट हुआ है, और उस इन्वेस्टमेंट के तहत नौकरी और रोजगार मिलें, इसके आकड़े कहा हैं, दो सरकार की कारखाने लग गए, और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोजगार मिल गया, पर केंदर सरकार हो, यह डबल एंजिन जो सरकार है, यूपी की सरकार कहती है, ब्रस्टाचार के खिलाब हम लड़ाई लड़ रहे हैं, और इसमें आम आदमी के सामने जो माकड़े आते हैं, जो बाते आती हैं, चैराहुल गांदी हो, सोनिया गांदी हो, नाशनल हैरल केस में वो जमानत पर हैं, तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं, ममता बैनर जी उनके बतीजे को, उनके उपर कारवाई हो रही है, उसमें आपका भी नाम आ जाता है, वो कह रहे हैं, यह सब का नंबर लगाने वाले हैं, यह भ्रष्टाचारियों का गटबंदन है, यह इंडिया, अगर भ्रष्टाचारियों का गटबंदन है, तो जिन पर कभी CBI, ED, Income Test के चापे लगते थे, बाते इंतां पार्टी में जाते ही, उन संस्थाओं का क्या हु जिस समय से EDC वे Income Tax की जाच हुई, वो BJP में चले गए, वो जाचे खतम हो गई, बड़े पतों पर बैठे हुए, इसी तरह बंगाल में उधारन है, इस तरह यूपी में उधारन है, और जो लोग भष्टाचार की बात कर रहे हैं, यह तमाम सवाल खड़े हुए हैं, कभी एक्सप्रेस पे जाईए आप, आगर अलखनू पे भी चल लीजी आप, और समाजवादी सरकार में बने हुए डिजाइन, जिसका काम पूरा BJP ने किया, पुर्मानचल एक्सप्र उस पे चल करके देख लीजी, आपको डिफरेंस नजर आ जाएगा, और बुनेल खंड एक् तो केवल भष्टाचार लें देने, कि मुनाफ़ा जाद है कमाने देने लोगों को, वो भष्टाचार नहीं है, लोगों को पद दे करके खुश करें, क्या वो भष्टाचार नहीं है, आप अगर BJP के साथ हैं, तो आपको सिकुरिटी मिल जाएगी, कैटिगरी बदल जाए क्या वो भष्टाचार नहीं है, लाब देना, जरूर से जादे लाब देना, क्या वो भष्टाचार नहीं है, पर जनता के जहन में BJP पर भष्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है, ये बात मानते हैं, जनता जान गई है, कि इन से जादा भष्टाचार किसी सरकार ने किया होगा इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़्डा मुक्ती में क्या उत्तपदेश के सब गड़े बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग, चार पेपर लीग, पांच पेपर लीग, छे पेपर पेपर लीग, साथ पेपर लीग, आठ, नौ और कई परिक्षाएं कैंसल, क्या ये परिक्षाचार नहीं है, इनके बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए, जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे, क्या है स्टीएफ ने नहीं पकड़ा उनको, और फिर सब चांचे जा गया और पेपर देते समय क्या बसूला नहीं गया, क्या ये प्रिस्टाचार नहीं है, साथ लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदकार में डाल दिया, ये बीजेपी के लिए प्रिस्टाचार नहीं है, क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं, क्या होई कि मुझे नौकरी नी मिल लए इसी तरह फुरुजबाद के एक बेटी जब पैपर कैंसल हो गया तो उसने आत्मधा कर लिया जान दे दी उसने ये भरष्टाचार नहीं है आरच्छन को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे धर ना देते रहे इतने सालों से सरकार उनका भ चपन एस्टीम बन जाते थे मैंने पूछा वो 46 में चपन वाली सूची कहा है आज तक मुक्वंतिजी जारी नहीं कर पाए क्या यह बस्ता चार नहीं है बहिमानी नहीं पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है नारेटिव बिल्डिंग में आप कम जोर पड़ते है है क्या बीजेपी के मुकाबले बीजेपी पर खजाना है खजाना लुटा रहे है वो नेरेटिव कैसे क्रेट होगा आप खजाना भर भर करकर पैकेज देंगे खजाने की बात आई हम चवणनी की बात से थोड़ा सा विश्यांतर हो गए थे बीच में जहन चौधरी से मैं इंटिव्यू किया और मैंने का साथ सीटे जहां मिल रही थी आपको मैंने का आप तो चवणनी है पलटने नहीं वाले थे बीजेपी ने पलट दिया उचाल दिया आपकी चवणनी को तो तो मैंने का साथ सीटे दे रहे थे या खिलेश दो पर क्यों मान गए वो कह साथ सू से भी हमारा अलाइंस हुआ ये बात मैंने उनके सामने रखी और दलोंग से भी कि आपके पास समीकर्ड क्या है और आपका प्रत्यासी कौन है उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा वो मैंने स्विकार किया केवल एक सवाल मुझफवर नगर का था मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किसी परिवार को लगनाना चाहते हैं तो हम उस पर भी विचार कर लेंगे पर आपकी पसंद हरेंदर मलिक थे और उन्होंने जब मेरी पसंद हरेंदर मलिक थे तो उन्होंने कहा मैं बात करना चाहता हूं उनसे वो खुद हरेंदर मलिक उ और उसके बाद पता लगा, कि गिंती में साथ छोटा है, दो बड़ा है. दुख हुआ? जैनत ऐसे छोड़ कर चले गए, राज्या सभा भी दी आपने? सवाल ये नहीं है. इससे बड़ा सवाल ये, कि एक लोग सभा नहीं हमने दोका काया. दो लोग सभा कोई हमने, जिस समय उनके बिधायक आये थे, और राजसभा मांग की थी उन्होंने. उस समय उनसे मैंने काया दे कि हमारा साथ देना. उन सभी बिधायकों ने काया दे कि हम आपका साथ देंगे. लेकिन वो साथ नहीं दे पाए. चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया. क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है, जिन जिन साथियों को साथ लिया है समाजवादी उन्हें, उन्होंने समाजवादी पार्टी से तो लाव लिया है, लेकिन समाजवादी पार्टी को कुछ खास दे करके नहीं गए. इसले बहुत साथ दान है हर चीज़ से. स्वामी प्रशाद मौरिया को महा सचिव बनाया, आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा. नहीं, बहने रास्ता नहीं दिखाया. कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं. हम रोकते नहीं हुने हैं. पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई. अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है, उस पर विचार किया रह सकता है. एक सीट पर आप तीन सीटे मांग रहे हैं, और कुछ भी मांग रहे हैं, यह डिमांड मैं नहीं पूरी कर सकता हूँ. क्या मैं राजस्वा की डिमांड पूरी कर सकता हूँ? क्या मैं MLC की डिमांड पूरी कर सकता हूँ? या खेल कुछ और है, जिस पर ज़्यादा चर्चा नहीं हुई है, कि ये सब लोग एक और PDA बनाने चले थे कॉंग्रेस के साथ मिलकर और अखिलेश को अकेला चोड़ने वाले थे और आपने खेल दिया चर्खा दाओं मैंने तो सुना आप होकी के खिलाडी थे ये कुष्टी के गुर नेता जी से सीख लिए मैंने कोई दाओं ने रखा मैं कि बस सीधा चल लाओं प्रदेश और देश के लोग चाहते थे कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइंस हो जाए जिससे में शुरुआती दोर में बात हुए थी नितीश कुमार जी से उससे में भी यही बात थी कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख विपक्ष की भूम शती यह नाक की खामका की लड़ाई की जी मम्ता बेनर जी इनके नाम पर तयार नहीं है सोनिया गांदी ने जब सह्मती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर राहुल गांदी का यह कहना क्या राजने तिक भूल थी विपक्षी महागणडबंदन की ओर से बातें बहुत सारी हो सकती है लेकिन समाजवादी लोग तो उन्हें प्रधानमंती देखना चाहते थे नितीश कुमार को अब लेकिन वो एज़े सीम ही रिटायर हो जाएंगे सोच वो बीजेपी की कितनी बड़ी चाल जिसे प्रधानमंती बनना था उसे सीम होकर रिटायर कर देंगे तो इसमें कॉंग्रेस की एक कमजोरी रही कमजोरी किसी की नहीं है पर सित्यों के हिसाफ से जो फैसले हो उसमें जो कन्फिूजन हुआ या जो भी रिंड़े लिया गया वही मुझे दिखता है लेकिन मूल बात यही है कि जिन्हें प्रधानमंतरी बना था और बीजेपी की साज़िस देखिए उन्हें ऐसे मुख्यवंती रिटायर कर देंगे मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं दर्वाजे खुले हैं अब चुनाओ की तारीक आ गई है अब क्या बहस करें गटबंदन पर होली का तेवार ना होता तो नॉमिनेशन्स हो गए होते हैं अब तो नॉमिनेशन्स हो रहे हैं तो बहुत देर हो चुकी है यह आपसी जो विचारधाराओं के मतभेद को तो छोड़िये जो इगो क्लाशेस हैं उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गटबंदन नहीं बन पाया या जो आप कह रहे थे ED, CBI, IT इनको जो छोड़ रखा है उसका दबाव काम आता दिखरा है इंडिया गटबंदन बन चुका है दिखरा है और हमें उम्मीद है कि भार्धी जनता पार्टी इस बार हारेगी और जैसा मैंने पहले कहा भार्धी जनता पार्टी का घमंड का घड़ा इस बार जनता फोड़ देगी आप पीडिये का फॉर्मूला लेकर चले हैं इसमें मैं एक लारिफिकेशन चाहूंगा पीफ और पिछडा दीफ और दलित तो है एफ और क्या है ये आधी आबादी भी हो जाता है अगड़ा भी हो जाता है अलपसंख्यक भी और समाजवादी पार्टी के राष्ट्रिय अध्यक्ष अखलेश यादव है अखलेश एक वो पुरानी काहवत है कि दिल्ली की गदी का रास्ता लखनव से होकर गुजरता है हम लखनव में बैठे हैं रास्ता कितना पत्रीला कितना नुकीला है या एक्सप्रेस वे बनता दिख रहा है आपको मैं सबसे पहले आपका धनेवा देता हूँ और जहां से बाद शुरू हुई है कि देश का रास्ता प्रधार मंती की कुर्सी का रास्ता यूपी से निकलता है जिन लोग को 14 में जिताया था जनता ने 24 में उनको हटाने का काम जनता करेगी भारती जनता पार्टी का घमन का घड़ा इस बाद जनता 2024 में तोड़ देगी योगी आदिते ना थाए थे अभी वो कह रहे हैं अस्सी की अस्सी जीतने वाला हूँ इस बार में सीते मैंने सुना था उनका अस्सी में अस्सी बोल ले थे जीत के बारे में नहीं बता रहे थे इसका मतलब यह है कि अस्सी इस बार उत्तरप्रदेश से वो हारने जा रहे हैं और जनता ने मन मन बनाया कि अस्सी हराओ भाजपा हटाओ अस्सी हराओ भाजपा हटाओ पर बिछड़े सभी बारी-बारी का भी कुछ खेल हो रहा है आपके साथ जैन चौधरी चले गए, स्वामी प्रसाद मौरिय, अब पलवी पटेल, स्वामी देव मौरिय उनकी भी नाराजगी की खबरे आ रही हैं ये लोग आपका साथ क्यों छोड़ जाते हैं? साथ नहीं छोड़ रहे हैं उनकी जो डिमांड से उनकों मैं पूरा नहीं कर पा रहा हूँ हमारा लक्ष है भार्दी इंता पाड़ी को हराना कई दलों का लक्ष है अपना दल बनाना अपने दल बनाने में और भादिर इंता पार्टी को हराने के बीच मुझे तै करना है कांग्रेस पार्टी के साथ गड़बंदन है इंडिया गड़बंदन में मैं साथ हूँ उनके PDA हमारी स्ट्रेटेजी है इसलिए बहुत सारे साथी जो समय समय पर जुड़े थे उनका डिमांड बहुत ज़ादा है इसलिए मैं उनको एकमोडेट नहीं कर पा रहा हूँ ये सतरंगी आपने एक गड़बंधन बनाया था 2022 में ओंपरकाश राजबर का नाम मैं है कहना भूल गया था आप बहुती नादान हैं मासूम है शरीफ है या राजने ते घाग है कि जिन्हें राज्यसबा भी बेजते हैं मंत्री भी बना देते हैं सब आपका साथ छोड़ कर चले जाते है अब वो चवन्नी वाली बात तो मैं नहीं कहूंगा कि उस पर भरोसा था मुझे कि समाजवादियों का साथ देंगे लंबे समय तक लेकिन भारती जन्ता पार्ठी ने उन्हें तोड़ने का काम किया है आज जो कुछ देने को है वो भारती जन्ता पार्ठी के पास है किसी को सिक्योर्टी मिल लई है किसी को मंत्री का पद मिल ला है किसी को और कुछ मिलना है पैकेज के तहे चल रहे है सवाल वो नहीं है सवाल यह होना चाहिए कि आज भारती जनता पार्टी जनता की मुद्दे से क्यों भाट रही है जो जनता की मुद्दे उनसे क्यों भाग रही है चरम सीमा पर महंगाई है भेष्टा चार चरम सीमा पर है इनकी सरकार में जो अन्याय हो रहा है वो आकड़े दिखाई दे रहे हैं कोई कल्पना कर सकता है भारत जैसे देश में जो NCRB का आकड़ा कहता है कि जब से भादिंता पाड़ी की सरकार आई है एक लाग किसानों ने आत्मत्या किये जो लोग ये कहते थे कि हम आई दो गुनी करेंगे चौजी चंसीन जी को इन्होंने भारत रतन दिया स्वामी नाथन जी को भारत रतन दिया क्या ये MSP भी नहीं दे सकते और MSP कोई बड़ी डिमांड नहीं है ये सम्माने किसानों का क्या ये सम्मान मी सरकार नहीं दे सकती उनको वो दिन रात मेहनत करते हैं फसल पैदा करते हैं और देश की अर्थवरस्ता को बचाते हैं जो खाने को देता हो जो पहनने को कपड़ा देता हो उसको हाग को सम्मा नहीं दे सकती सरकार इससे ज्यादा खराब लोग तंतर में और कौन सी सरकार होगी तो इसलिए ये सरकार और भारती जनता पार्टी खास कर जनता से भाग रही है जनता के मुद्दों से भाग रही है इसलिए भाजपा का नाम भारती है जनता पार्टी के साथ जनता के मुद्दों से भागती हुई पार्टी का नाम होना ची इनका पर यही आरोप हाँ बोलिये ना बात पूरी कीजे भारती है या मुद्दों से भागती हुई पार्टी पर यही आरोप क्या आप पर नहीं लगेगा आपने एक लंबी फेरिस्त गिनवादी, महंगाई है, बेरोजगारी है, आप नकल की बात कहना भूल गए, जो नकल हो रही है, पर्चे लीक हो रहे हैं, फरवरी के महीने में तीन पर्चे लीक हुए, लेकिन आप सडकों पर उतरते नहीं दिखते हैं, वो अखिलेश यादव आराम परस्त हो गए हैं, लेजी हो गए हैं, समाजवादी कभी आंदोनों से पीछे नहीं हटी, हम लोग आंदोनों से कभी पीछे नहीं हटें, और आने वाले सबे में जो पढ़नाम आएंगे, आप देख लेना, जो फार्मूला बताया था मैंने, बार्टी दिनता लाग बच्चे ऐसे हैं, जिनके पेपर लीक हुए हैं, अलग अलग परिशाओं के जो पेपर लीक हुए, अगर हम टोटल उनका हिसाब किताब लगाएं, तो साथ लाग बच्चे हैं, उनके माबाप को जोड़ दें, तीन सदसे हो गए, तीन का हम अगर गुड़ा कर दें, तो साथ लाग इंटू तीन एक करोड असी लाग और एक करोड असी लाग अगर हम भाग दे दें असी लोग सवा से तो दो लाग पच्छिस हजार बोट हर लोग सवा से कम हो रहा है जिसका जवाब भारती जनता पार्टी के पास नहीं है यही नौजमान भारती जंता पार्टी को हटाने का काम करें और अगनी बीर कौन स्विकार करेगा अगनी बीर एक लद्दाक के नेता भूख अर्थाल बे बैठें 15, 16, 17 दिन हो गए उनकी क्या मांग है उनकी मांग है कि जमीन बचें हमारी चीन से एक रिजंगला का एक मेमूरियल था वो मेमूरियल तोड़ दिया गया जो लोग भड़ती होते थे भारत की फौज में वो आज भारत की फौज में नहीं भड़ती हो सकते या वो स्विकार नहीं कर रहे अगनी बीर जैसी बबस्ता तो क्या ये देश सुरक्षा देगा जहां नौजमान बर्दी पहनना चाहता था सम्मान की नौकरी करना चाहता है ये सरकार उनकी भी नौकरी चिन रही तो एक करोड असी लाक और ये अगनी वीर से सरकार कैसे बचेगी इसलिए हर मुद्दे से भारती जंता पार्टी भागती नजर आ रही है ये जंता के मुद्दों का सामना नहीं कर सकती सड़क पे गड़े हैं सड़कों पे गड़ों के लिए भजट कोई कल्पना कर सकता है कि सास साल में 40,000 कोड रुपय कर्च हो गया हो गड़ा मुक्ती में हो आज भी सड़कों पे गड़े है योगी आदितेनात ने तो यहां पर मैं बीच में आपको ठोक रहा हूँ ताल ठोक कर गए है कि हमारा रेविन्यू सर्प्लस बजट हो गया है लेकिए ये रेविन्यू सर्प्लस शब्द अच्छा है लेकिए मुक्षमेंती जी उसके बैक्राउंड में नहीं जानते है क्योंकि अधिकारियों ने बोल दिया आपने हमने सुन लिया लोगों को लगता होगा रेविन्यू सर्प्लस कोई बड़ी चीज है अगर रेविन्यू सर्प्लस है बड़ी चीज तो ये बगल में कैंसर इंस्ट्यूट बना हुआ इसमें इलाज क्यों गरीब कर नहीं हो पा रहा ये जो कैंसर इंस्ट्यूट बगल में सौ मीटर के दूरी है और उससे भी करीब अचल भ्हारी बाजबे के जी जी के नाम पर उनिवर्स्टी है जो पिछले पांस साथ से नहीं बन पाई अगर रेविन्यू सर्प्लस है तो गरीब अस्पताल से बापिस क्यों आ रहा है गरीब को दवाई क्यों नहीं मिल नहीं इलाज क्यों नहीं मिल ला इस्टेशर क्यों नहीं मिल ला वीलचेर क्यों नहीं मिल लाई योगी अजितना तो कहते हैं कि सारी कंपनियां कतारे लगा कर खड़ी हुई है निवेश करने के लिए उत्तर प्रदेश में पहले कभी ये सुरेतिहाल था ही नहीं जिस जगह पर हम लोग बैठे हैं जो प्लैन टाउंशिप हमें दिखाई दे रही है एक modern urban planning की टाउंशिप दिखाई दे रही है ये किसी ने बनाई है तो नेता जी और समाजवादियों ने बना करके दिया है उसकी वज़े से आपको एक ये investment की जगह मिल लही है अगर ये centrum hotel जो बना है निता जी ने उस समय अगर प्लैन न किया होता तो क्या ये centrum hotel बन गया होता है यहां पर हाउसिंग के जो प्रॉट्स कटे हुए यहां पर आसपास देखिए आप कितने बड़े पेमाने पर लोग रहने लगे हैं मिदान तक हॉस्पिटाल आ गया ये चगजरिया जो बगल से आपका investment का एक hub बना था जहां पर stadium है जहां international match होते हैं ये सरकार बताए कि 7 साल में एक world class stadium क्यों नहीं बना पाए जिसमें international match हो जाए अगर कहीं और नहीं बनाते गोरकपुर में बना देते गोरकपुर में ना बनाते तो कम से कम प्रधानमंती जी के छेत में ब classio mall जो बना है वो सरकार का mall था पहला एक example दिया समाजबादी सरकार ने कि हाँ सरकार भी एक world class mall बना सकती है हम लोगों ने mall बना है समाजबादी ने इनकी सरकार आई दो हजा करोड की चीज़ को 400 करोड में बीज़ दिया यह है इनका development और यह जितना आपको investment दिखाई दे रहा है इस अंसल township में high tech city में यह तभी possible हुआ है जब समाजबादी सरकार में इतना planned city बना है और केबल यह urban area के लिए नहीं जहां यह खतम होता है अंसल वहीं पर एक पांच लाग लीटर किसान के लिए अमूल का procurement का plant लगा है उसी के बगल में पांच लाग लीटर प्रतिदिन का procurement मिल को वो पराग का plant लगा है दस लाग लीटर का procurement लगा है अगर मुख्यंतीजें आये थे तो यह बताएं जो revenue surplus की बात करना है उन्होंने अपनी सरकार में इ किलोमीटर के आसपास कौन सा नया project कौन सा नया development किया उन्होंने योगी आतितरनात कह रहे हैं चपन लाख लोगों को पक्के मकान बनवा कर दिये पौने तीन करोड लोगों के लिए शौचाले उन्होंने बनवा कर दिये और उससे बड़ी ताल उन्होंने ठोकी कि दंगा म करवाता है उसका ये संगठन है सरकार हमेशा गरीबों को घर देती है पहले इंदरावास मिला करते से समाजवादी सरकार थी इंदरावास के साथ साथ लुही आवास देने का काम शुरू हुआ इनकी सरकार में प्रधानमंती आवास देने का काम शुरू हुआ हमें और आप वो गाउं ढूंडना चाहिए, जो इनके सांसदॉं ने गौद लिया था और भूल जाएए सांसदों का, जो सबसे प्रधान सांसद हैं उन्होंने जो गाउं गौद लिया था, उस गाउं की सिती क्या है क्या वहां सवचाले में पानी आ रहा है क्या गरीबों के परियाप्त घर बन गए क्या बिजली का बिल उनका फ्री है क्या जो जन सुवधाय होती है वो मिल नहीं है अगर जो देश के सबसे प्रधान सांसद है उनका गाउं, गोद लिया गाउं अगर नहीं सुधरा है तो उत्तफदेश का गाउं कोई सुधरा नहीं होगा इनकी सरकार में दिल्ली और लखनों की डेबल इंजिनर की सरकार ने गाउं के लिए वो विकास नहीं किया जो विकास का ये दावा ठोपकी ये बात आप लोगों को क्यो नहीं समझा पा रहे हैं ये आपकी नाकामी है और देखिए, मैं सीधी बात करने वाला आदमी हूँ मेरे कारिक्रम का नाम भी सीधा सवाल है क्या मीडिया से भी आपको शिकायत है कि मीडिया मोदी सरकार की नाकामियों पर परदादारी भी करती है और विपक्ष अगर मुद्दा उठाए उससे पुरजोर तरीके से दिखाया नहीं जाता अभी हाली में सबसे बड़ा मुद्दा इलक्टरल बॉन का आया है क्या सफाई देगी भारती जिंता पार्टी क्या यह चंदा है चंदा तो विपक्ष को मिल सकता है क्योंकि वो किसी को लाव नहीं पहुचा सकते किसी की मदद नहीं कर सकते किसी को डरा नहीं सकते किसी के काम नहीं आ सकते तो अगर विपक्ष को कुछ इंडेस्टियल हाउसे ने Corporate Houses ने अगर सयोग किया है मदद किया तो एक बार को चंदा माना जा सकता है लेकिन जिस तरह की लिस्ट आ रही है आकड़े आ रहे है पांच में से तीन टॉप पांच में से तीन टॉप डोनर्स जो थे उनके खिलाफ EDCBI की कारवाई चल रही थी तीस में से चौदा है आपकी पार्टी समेट दस दलों ने तो खुलासा कर दिया था अब तो पूरी डीटेल सामने आ गई है Congress गुरेज कर गई थी तो नमूल Congress भी गुरेज कर गई थी यहां बात थोड़ी सी उलजन भरी हो जाती है यह समाजवादी पार्टी उत्तपरदेश की बात कर रहे हैं और अगर देश के प्रमाने वही तो मैंने का कि जो लाप पहुचा सकते हैं सरकार में रहकर के वह चंदा नहीं बोला जा सकता है और जिस तरह B.J.P. को मिला है वह चंदा नहीं है B.J.P. का BJP किसी के आड में छिप नहीं सकती है यह electoral bond नहीं है यह BJP का band बजगिया है यह इससे छिपना चाहते हैं इसलिए ध्यान हटा करके दूसरों पर कारवाई कर रहे हैं क्या कलबना कर सकते हैं आप Congress की बोली बोल रहे हैं कि 5 बजे upload हुआ Election Commission की साइट पे upload होना शुरू हुआ पूरा का पूरा ब्योरा और 7 बजे अर्विंद केजरिवाल के यह एडी पहुंच जाती है मैं उससे पहले जाता हूँ electoral bond की जैसे ही सूशना जारी होती है यह Supreme Court माने Supreme Court की तरफ से और Election Commission की तरफ से C.A. लागू खड़ दिया जब उसका कोई असर नहीं दिखा उने साड़े चार साल बाद कानून तो बन गया था उसका ध्यान अटाने के लिए सवाल उससे भी जाता है कि जो आकड़े निकल कर का रहे हैं उससे चैनलों पे बहस क्यों नहीं रही है बदाईयों पे तो बहस हो रही है या और मुद्दों पे तो बहस हो रही है आप ABP न्यूज नहीं देखते हैं सीधा सवाल नहीं देखते हैं यही बहस हो रही है लगातार मैं चैनल देखना बंद कर दिया हूँ और मुझे उम्मीद है और मुझे भरोसा है ABP AVP channel ना बन जाए AVP का क्या मतलब हुआ ABVP channel ना बन जाए हम आपको रखे आगे वाले है हम जनता को आगे रखने वाले है हम जनता के मुद्दे उनके सरोकारों का पीछा नहीं चोड़ती जो और channel है जिस तरीके से बहस और मुद्दों पर होती है उन मुद्दों पर बहस नहीं कर रहे है और जब से credibility चैनलों की खतम हुई है मैंने channel देखना बंद कर दिया इसलिए तो मैं आपके सामने बैठा हूँ अरविंद केजरिवाल जेल गए जेल जाने का जेल भेजने का सीजन चल रहा है मन में कोई डर तो नहीं कि अगला नंबर मेरा आजाएगा अगर डरी होता तो राजनीत क्यों करते हम लोग और डरी होता और डर सी ये बास समझ में आ रही है क्या सरकार और बीजेपी के लोग ब्रह्मान रिकॉर्ड बनाने जा रहे हैं जूटे मुकत्मों का क्या जो चाहिए उसको मुकत्मा लगा दिया जूटे मुकत्मे लगा दिये लोगों पर जुटे मुकद में लग रहे हैं याँ अतंबदेस में एक उधाण नहीं, कई उधाण में दे सकता हूँ जहां पर जुटे मुकद में लगाकर कि लोगों को फवसाये गया है और एक नहीं, हजारों ऐसे हैं कस्टोलेयेल डेथ रे नमबर वन यूपी इसको deny कैसे कर सकते महिलाएं वो बेटियां सबसे ज़्यादा असुरचित अगर कही है तो यहाँ पर है जो लोग दावा करते थे कि investment आया है इन्होंने defense expo किया साथ साल बात बताएं कि कहाँ पर investment हुआ है और उस investment के तहत नौकरी और रोज़गार मिलें इसके आकड़े कहा है दो आयोजन हुए investment meet के जिसमें देश के प्रदानमंती ची आए बाद में groundbreaking ceremony हुई वो कारखाने कहां लगे है बताए सरकार की कारखाने लग गए और उन कारखाने लगने से इतनों को नौकरी और रोज़गार मिल गया पर केंदर सरकार हो ये double engine जो सरकार है UP की सरकार कहती है ब्रश्टाचार के खिलाफ हम लड़ाई लड़ रहे हैं और इसमें आम आदमी के सामने जो आखड़े आते हैं जो बाते आती हैं जो राहूल गांदी हो सोनिया गांदी हो नाशनल एरल केस में वो जमानत पर हैं तेजस्वी आदव को समन दिये जा रहे हैं ममता बैनर जी उनके बतीजे को उनके उपर कारवाई हो रही है उसमें आपका भी नाम आ जाता है वो कह रहे हैं सबका नंबर लगाने वाले हैं ये भरष्टाचारियों का गढ़बंदन है ये इंडिया अगर भरष्टाचारियों का गढ़बंदन है तो जिन पर कभी CBI ED income test से चापे लगते थे बाते जिनता बार्टी में जाते ही उन संस्थाओं का क्या हुआ महराष्ट उठा लीजे आप महराष्ट में कोई नेता ऐसा नहीं है जो भरष्टी जनता पार्टी में है उस पर ED CBI income test की पहले जाच न चल लए हो जिस समय से ED CBI income test की जाच हुई वो बीजेपी में चले गए वो जाच है खतम हो गई बड़े पतों पर बैठे हुए इसी तरह बंगाल में उधारण है इस तरह यूपी में उधारण है और जो लोग भष्टाचार की बात कर रहे है ये तमाम सवाल खड़े हुए है कभी एक्सप्रेस में जाईए आप आगरा लखनू पे भी चल लीजी आप इसे उस पर चल करके देख लीजी आपको डिफ्रेंस नजरा जाएगा और बुन्देल खंड एक्सप्रेस जिसका उद्गार्ण प्रतामन दीजी ने किया आज भी काम चल ला है उस पर अगर भष्टाचार शामिल नहीं था अगर quality से compromise नहीं किया था सरकार ने तो आज भी काम क्यों चल ला है वहाँ पर तो केवल भष्टाचार लें देने क्या मुनाफ़ा जाद है कमाने देने लोगों को वो भष्टाचार नहीं है लोगों को पद दे करके खुश करें क्या वो भष्टाचार नहीं है आप अगर BJP के साथ हैं तो आपको security मिल जाएगी category बदल जाएगी क्या वो भष्टाचार नहीं है लाब देना जरूर से ज़्याद है क्या वो भष्टाचार नहीं है पर जनता के जहन में BJP पर भष्टाचार कारोप चस्पा नहीं हो पा रहा है ये बात मानते हैं आप जनता जान गई है कि इन से ज़्यादा भष्टाचार किसी सरकार नहीं किया होगा इसका जवाब सरकार के पास क्या है कि 40,000 करोड रुपया खर्च हो चुका है गड़्डा मुक्ती में क्या उत्तपदेश के सब गड़्डे बंद हो गए एक पेपर लीग, दो पेपर लीग, तीन पेपर लीग चार पेपर लीग, पाँच पेपर लीग छे पेपर लीग, साथ पेपर लीग आठ, नो और कई परिख्षाएं कैंसल, क्या ये बिश्टाचार नहीं है, इनके बीजेपी के कारकरता नेता पकड़े गए, जो नौकरी के नाम पर पैसा लेते थे, क्या स्टीफ ने नहीं पकड़ा उनको, और फिर सब चांचे स्टीफ कोई क्यों, जिस प्रदेश में पेपर लीक हु नहीं है, साथ लाग बच्चों का आपने भविस्ट अंदकार में डाल दिया, ये बीजेपी के लिए भिस्टाचार नहीं है, क्या इन नौकरी के बारे में बात कर रहे हैं, क्या उई कल्ब ना कर सकता है कि एक नौजमान, ब्रिजेश पाल ये कहता है, और लिख कर के जाता तो उसने आत्मधा कर लिया, जान दे दी उसने, ये भष्टाचार नहीं है, आरच्षण को लेकर के 69,000 बच्चे यहां बैठे रहे, धरना देते रहे, इतने सालों से, सरकार उनका भष्टाचार करकर के आरच्षण खा रही है, मुख्वंतीजी सदन में कहते हैं, कि जब स कर पाए, क्या ये बश्टाचार नहीं है, बेमानी नहीं है, पर वो आरोप आज भी आप पर मढ़ा जाता है, नारेटिव बिल्डिंग में आप कमजोर पड़ते हैं, क्या बीजेपी के मुकाबले, बीजेपी पर खजाना है, खजाना लुटा रहे हैं वो, नेरेटिव कैस आपको, मैंने का, आप तो चवन्नी है, पलटने नहीं वाले थे, बीजेपी ने पलट दिया, उचाल दिया आपकी चवन्नी को तो, तो मैंने का, साथ सीटे दे रहे थे अखिलेश, दो पर क्यों मान गए वो कह, साथ सूत कुछ नहीं मिल रही थी, चेह मिल रही थी, और च के सामने रखी, और दलोंक से भी, कि आपके पास समीकंड क्या है, और आपका प्रतियासी कौन है, उसमें बाचीत में जो जो उन्होंने कहा, वो मैंने सुईकार किया, केवल एक सवाल मुझफवर नगर का था, मैंने उनसे कहा कि अगर मुझफवर नगर में आप अपने किस करना चाहता हूं उनसे, वो खुद हरिंद मलिक उनसे मिल करके आए, और अपनी बाचीत की, और उसके बाद पता लगा, कि गिंती में साथ छोटा है, दो बड़ा है, दुख हुआ, जैनत ऐसे छोड़ कर चले गए, राज्यसभा भी दी आपने, सवाल ये नहीं है, इससे ब समय उनसे मैंने का दे कि हमारा साथ देना, उन सभी भिधायकों ने का दे कि हम आपका साथ देंगे, लेकिन वो साथ नहीं दे पाए, चंदर शेकर को भी आपने नगीना से उमीदवार नहीं बनाया, क्योंकि अब हमारा जो अनुभव राह है, जिन जिन साथियों को साथ ल महां सच्छिव बनाया, आखिरकार बाहर का रास्ता दिखाना पड़ा, यह ने रास्ता नहीं दिखाया, कुछ लोग अपने आप चले जाते हैं, हम रोकते नहीं, पल्लवी पटेल भी अब बाहर चली गई, अगर आप कोई जीतने वाला प्रत्यासी है, उस पर विचार किया मैं रास्ता की डिमांड पूरी कर सकता हूं, क्या मैं एमलस्ती की डिमांड पूरी कर सकता हूं, यह खेल कुछ और है, जिस पर ज्यादा चर्चा नहीं हुई है, कि यह सब लोग एक और PDA बनाने चले थे, कॉंग्रेस के साथ मिलकर, और अखिलेश को अकेला चोड़ने वा लोग चाहते थे, कि समाजवादी और कॉंग्रेस का एलाइन्स हो जाए, जिस समय शुरुआती दोर में बात हुई थी, नितीश कुमार जी से, उस समय भी यही बात थी, कि समाजवादी पार्टी क्योंकि मुख विपक्ष की भूमिका में आये, तो उसके नेत्वत में अमताब एनरजी इनके नाम पर तयार नहीं है, सोनिया गांदी ने जब सहमती जता दी थी नितीश कुमार के नाम पर, राहुल गांदी का ये कहना क्या राजनेतिक भूल थी, विपक्षी महागटबंदन की और से, बातें बहुत सारी हो सकती है, लेकिन समाजवादी लोग करके रेटाइर कर देंगे, तो इसमें कॉंग्रेस की एक कमजोरी रही? एक कमजोरी किसी की नहीं है, पर सित्यों के हिसाफ से जो फैसले हो, इसमें जो कन्फिूजन हुआ या जो भी रेंड़े लिए गया है, वही मुझे दिखता है, लेकिन मूल बात यही है, कि जन्हें प्रधानमंतरी बना था, और बीजेपी की साजिश देखिए, उन्हें ऐसे मुख्यवंति रिटाइर कर देंगे, मायवती के लिए रास्ते आपके अभी खुले हैं, दरवाजे खुले हैं, अब चुनाव की तारीक आ गई है, अब क्या बहस करें गटवंदन पे, होली का त यहार ना होता तो नॉमिनेशन्स हो गए होते हैं, अब तो नॉमिनेशन्स हो रहे हैं, तो बहुत देर हो चुकी है, यह आपसी जो विचारधाराओं के मतभेद को तो छोड़िये, जो इगो क्लाशेस हैं, उसकी वज़े से इंडिया मुकमल गटबंदन नहीं बन पाया, यह जो आप कह रहे थे, ED, CBI, IT, इनको जो छोड़ रखा है, उसका दबाव काम आता दिख रहा है, इंडिया गटबंदन बन चुका है, दिख रहा है, और हमें उम्मीद है कि भार्धी जनता पार्टी इस बार हारेगी, और जैसा मैंने पहले कहा, भार्धी जनता पार्टी तो है, एफ और क्या है, यह आधी-ाबादी भी होजाता है, अगरा भी होजाता है, अल्पसंक्यक भी, पिश्रा, दलिट, अगरे भी हो जाते हैं, आदी-ाबादी भी है, अदिवासी भी हैं, और पीडे दुखी अगरे भी हैं इसमें, कम से-कम कोशिस किये है समाजवारी तोट्डैक जोड़ा जाने के कि टेल के अम्बरेला केहता है सबको जड़ाजाए तक सबका साथ सबका भिकास क्या एक है कि persistence वह कहरे नारह दे रहें लेकिन वह नारे का असर नहीं है जो काम करना शार ये नारे के तैद वो नहीं हो रहा, सबका साथ तो है, लेकिन गैरा बड़ाबरी नहीं खतम होती सबके साथ में, ये PDA जो है, वो गैर बड़ाबरी खतम करने का नारा है, जो समाजी नया है, उसका नारा है PDA, अपने वोट बैंक का दाइरा भी बढ़ाने की एक कोशिश है क जो तेजस्वी भी कर रहे हैं बिहार में, MY Factor की मुस्लिम यादव एक वोट बैंक, एक समी करन, वो आपके लिए भी काम करता है, वो तेजस्वी के लिए भी काम करता है, अब वो माई बाप पर चले गए, और बाप भी वही है, आपका PDA ही है, बहुजन, आदिवासी और पूर जो हैं, उन लोगों की वो बात कर रहे हैं, आप भी यही कोशिश कर रहे हैं, या इस टू लिटल टू लेट? यह कोशिश समाजवादियों के हमेशा रही, जो समाजवादियों नहारे कभी 80s में, 90s में दिये, वही नहारे हैं आज, लेकिन वही नाम बदल गया, अगर कभी संसुपाने, बांदीगाट, वो वाला नहारा था, तो आज PDA वाला नहारा है, तो कोशिश यही है, कि इस अ भेदवाब और अन्या इनी के साथ हो रहा है, आप जादे एड़नानी कराना चाहते हैं, जो हाबादिक हिसाफ से हक सम्मान मिलना चाहिए, वो नहीं मिल पा रहा है, यहां 69,000 के बच्चे आंदोलन करते रहे, बैठे रहे, उन्हें आरेक्षड में नहीं दिया जा रहा है, जो नई विवस्ता अरेक्षड की है, उससे पिष्डे दलितों का सबसे जादे हक चीना जा रहा है, यह मूल भाबना के साथ खिलबार है, उसके लिए नारा पीडिये है, आज मदरसों का कैंसल कर दिया गया है, एक्ट जो बना था उस एनियम और एक्ट को खतम कर दिया गय ति उनको हक दिनाने का नारा है, आदिवासियों के साथ भेदवावरा उनके लिए नारा है, आदी आवादी जिसको सुरच्छा की जरूवत है, क्या इनकी सरकार में आकड़े नहीं बताते कि सबसे जादे असरच्छीत माहिला हैं, और जो कुछ विवस्ता हैं बनाएं थी आदिया अबादी पर जोर दिया, यही आपकी सबसे कमजोर कड़ी भी है क्या, क्या आप ये बात इमानदारी से मानेंगे कि समाजवादी पार्टी का आकरशन महिलाओं में बहुत कम है और नरेंदर मोदी और बीजे पी वहाँ कहीं आगे आप से निकल गई है, लेकिन सब किसी बेटी के साथ, किसी महिला के साथ अन्यायना हो रहा हो, और जो विवस्ता हैं बनाएदी सुरक्षा को लेकर के, वो सब समाप्त कर दी इनोंने, आपने 17 सीटें कॉंग्रेस को दिये हैं, वो कॉंग्रेस जो 2022 के चुनाव में दो दशमलब